अलो सुदेट नमस्कार तो वेलकम टू टू दी सूपर रिविजन ओफ सी इंटर्मिडेट अकाउंट जो कि आपका बेटा पेपर नंबर वन है और ये है बेटा उसका मेरे थन का पार्ट नंबर टू पार्ट नंबर वन जो है वो आप लोग को बेटा डिस्क्रिप्शन में का लिंग मिल जाएगा वो कुछ दिन पहले इसी चैनल पर आप लोग के लिए मैं लेके आया था एंड जिसके अंदर मैंने आल्मोस्स चैप्टर कवर के थे ये जो पार्ट नंबर टू बेटा आप लोग के लिए आ रहा है इसके अंदर में अच्छे तो हमारे जो चैप्टमेंट ओनली ठीके ना तो वही सेंडर है वही आपका सेहर है और फ्रेमवर्क फर प्रिवेशन प्रेजेंटेशन कई वर बच्टे इस टॉपिक को छोड़के जाने की सोचते है तो इसको मत छोड़के जाना है ये भी इंपोर्टेंट है जल्दी में आदे घंटे म कम से कम समय में आप लोग के लिए maximum output निकाली जा सेगे वीडियो की description में आप लोग को जो मैंने notes इस्तेमाल किये है पूरे के पूरे आप लोग के लिए वो एक आप लोग को link मिल जागा जिसके अंदर पूरे इस वाले जो marathon है जो super revision part 2 है इसके single में आपके पास एक ही file आप Chems भी आप लोग के लिए डली भी है chapter by chapter topic by topic even AS by AS the reason is chapters और AS की ताकि आप बच्चों को कोई भी specific AS या कोई भी specific chapter भी revise करने तो आप उसको कर सकते हैं ठीकिना मैंने important questions को लिए हुए conceptually सारी चीजों cover किया वा है and make sure आप इसका भरपूर फायदा उठाए अपने इसाब से अप questions खुद भी try करें but जो बच्चे मेरे से मेरे regular batch में November 23 के PW platform पे पड़े थे उन बच्चों के लिए मैंने इस वीडियो के पूरे अंत में जब पूरी खतम हो जाएक important question के list भी दे रखी है जो मेरे regular batch के बच्चे उनके लिए ताकि वो बच्चे अगर कुछ extra practice करना चाहे तो कर सकते हैं जो बाकी बच्चे वो अपने लल पे मेरे marathon में मैंने maximum चीज़े cover के उसके लावा वो RTP, PYQ या ICA statement के और questions कर सकते हैं वो आप लोगे अराम से बेटा निकल जाएंगे हो जाएंगे क्योंकि मैंने अपनी तरफ से कम से कम समय जैसे मैंने बोला maximum output आप लोगे ले सारी करके आनी है और अपने पास पेपर को बढ़िया तरीके से देखे आने ताकि हमारी exemption जो है और इवन exemption से भी जादा बहुत जबर्दस नंबर आप लोगे पेपर में ठीक है जी तो अब बेटा शुरू करते इस पर्टिकुलर चैप्टर की revision को सो थैंक यू बेटा अप अपने पास अच्छे से इस revision को अपने पास में देखिए और उसका भरपूर फायदा उठाए है अलो सुडेंट नमस्कार आपका स्वाकत है इस पर्टिकुलर लेच्चर के अंदर में और मैं हमेशा की तरह उमीद करूंगा का एकदम आप बढ़िया होंगे मजन होंगे त सबसे पहले हम अपने पास में चेक करेंगे कि इस चेप्टर की प्राइमरिली वेटेज कितनी ही रही है एक्जाम में स्टार्टिंग से लेके हैंड तक एंडी कें कंक्लूड की मोरलेस इस चेप्टर से पाइब मार्स का जनली अभी तक कोश्चन आ रहा है और वो जो कोश् इस प्रेटरिंग अंदर में तोटल में टॉटल में कैंगिमरीशन को लेका हम सबसे पहले करेंगे फिर ऑर फिर हम बात करेंगे कंपनी की ब्यानेच सीट और प्लीरेशन को लेके तो तो अव्यों पिट्लिक जॉस नहीं राटिकोलर लिम्येशों को चाल दी है कि जो टोटल रेमुनरेशन है पब्ली कंपनी के द्वारा डेरेक्टर्स को वो किसी फनेंशल एर में एक्सीट नहीं कर सकती 11 परसेंट आफ दी नेट प्रॉफिट ऑफ दा कंपनी फॉर डैट फनेंशल यर्ट जो भी सेक्शन इन के लिए बोला गया है कि अगर यह कंपनी में सिर्फ एक ही होल टाइम डिरेक्टर एक ही है तो उस केस में उसको मैक्सम पांच ही दे सकते हैं सर अबर अगर एक ही है तो उसको पांच है और अगर एक से जादा है बेटा तो 10 परसेंट सबको मिला के गया ठीक ना फिर आता पार्ट टाइम है पार्ट तरेंटार प्एक प्डे सकते हैं पर अगर आपके पास में नहीं तो फिर पास इम्रान पर तर्जिम्मेवार समय जाधा तो ऑगर है तो यह उसकी रिम्मissen अब अगर हम देखे 11 कैसे बनता है 11 बनते है उपर वाले का मैक्सिम है 10 और अगर उपर वाला आ रहा है उगर उपर वाला आ बैसिकली होल टाम डिरेक्टर बन रहा है तो उसकेज में नीचे वाले की मैक्सिम वन ही बन सकती है यह दिर कांट भी 10 प्लस थ्री क्योंकि थ्री तभी आएगा जो उपर वाला नहीं होगा तो इसके वजह से जो ओवर ओल रेमुंडेशन है वह मैक्सिम कितनी मंति है 11 परसेंट जो सबको मिला आके ठीक है अब अगली चीज़ आते हैं हमने यह प्रॉफिट्स जो लेने जिस परसेंटेज अप्लाई करनी वह कैसे आता है तो उसके लिए बैटा दो एप्रोच बोली गई है एक ओते फॉर्वर्ड एप्रोच एक ओते बैक्वर्ड एप्रोच यह कहते हम सीधा तीज़ा चलेंगे सही सही चलेंगे जो हमारा बेटची के लिए जीपी आता है क्योंकि में तो आप बेसिकली क्या ले रहे हो ओपनिंग परचेस डियरेक्ट एक्समें क्लोजिंग शॉक सेल्स यही चीज़े ले रहे हो ठीके ना उसमें क्या कर रहे है हम उसमें सही इंकम एड कर देंगे सही का मतलब हो है वह इंकम जो हमारको इस पर्टिकुलर टॉपिक के जो आजाएका net profit for the purpose of manageable remoderation जिसके ओपर परसेंटेज अप्लाई करनी है पर there is another approach called a backward approach जिसमें क्या करते हैं सबसे last वाले net profit से चालू कर रहे है जो सबसे last में आया है सब कुछ करने के बाद जो computed है अभी अब इसमें तो सारे खर्चे सारे income आ चुकी है अब जो allowed खर्चे अ इंकम से पहले ली जा चुके तो उसको कुछ नहीं करेंगे वो सही है पर जो गलत खर्चे माइनस हो गए है और जो गलत income से एड होगी है उनको reverse कर देंगे तो गलत income से इसमें एड हुई है क्योंकि उसके प्रफिट जाता तो उन्हें माइनस कर देंगे और जो dislod खर्चे इसमें माइनस हो चुके जिसकी वेसे प्रफिट कम हो चुक है उन्हें एड बैक कर देंगे तो अंसर मारा आजेगा ने पर दोनों से सेम आता है आप जिस मर्जी से कर सकते बकायदा आपको जीपी दिया वह एंपी दिया वह और सारा ट्रेडिंग परम लाके तो आप किसी वहले आते हमारे लाउड खर्चे लाउड खर्चे वह जिनको परमीसिबल माना गया फॉर दी पर्पोस अमेंजल रेमडेशन तो वह कौन से बिटा सारे बिजनस के नॉर्मल खर्चे कोई सेलरी रेंट प्रिंटिंग से टेलीफोन ट्रेवलिंग सब खर्चा आगे इंट्र आपकी शेड्यूल टू ही माइनस करी जाएगे शेड्यूल टू में गिवन अबेटर देफिशन के आपके आस रेट को लेगे तो वहीं के इसाफ से मतलब कंपनी जकी जब आ रही है तो देफिशन हम कंपनी जकी लाओ करेंगे अगर आपने कोई और तरीके से निकाल के डा से जिनने नहीं लिना कोई भी प्रकार की बेटा प्रोवीजन अलाउड नहीं है प्रोवीजन फटेक्स प्रोवीजन फर डाउट फुले वह नहीं कोई भी प्रकार की एप्प्रोप्रियेशन अलाउड नहीं क्योंकि हम प्रॉफिट चाते है वे आपके पास जो नेट प्र प्रजेक्ट इलीगल या वोलेंटरेल लाउड नहीं है या कमिशन सेलरी टू एनेजर हम यह निकालना चाहते हैं सर हम निकालना चाहते हैं प्रॉफिट पॉर्पोस ओ मैनेजल रेमुडिशन जितनी आपने इस साल में मैनेजल रेमुडिशन ओल्रेडी दे चुकियो वह नहीं है इलिगल वॉलेंटरिल ली कर्च अलाउड नहीं है और आपके आज में मैनेजल रेमुडिशन लाउड नहीं है देन लाउड इंकम कौन से हैं जो सही इंकम से जीने लेना है सबसीडी कौवर्मेंट से विल रही है जिसे बाउंटी कहते प्रॉफिट ओं सेल और फि यहां पर हमारे पास मेटा लेटर से लेटर से बिटा हमारा एसेट है जिसकी डवलुडीवी छे लाग है और अल्टिमेटली उसकी कॉस्ट जो है वह 10 लाग है और आपने उसे सेल किया है मान लीजे 13 लाग में एक एसेट जिसकी ओरिजिनली खरीदा था 10 लाग में आज वह किताव में दिख रहा है चे लाग का और उसे बेचा है 13 लाग में तो बेटा मेरा टोटल प्रॉफिट कितना हुआ सर्टोटल में प्रॉफिट वह जो प्रॉफिट है विच इस 4 लाग वह रेविन्यू नेचर का है वह वह अलाउड है जितना आपने उसको उसकी ओरिजिनल कॉस से भी उपर में बेच दिया जो कि हमारा बनता है तीन लाग का प्रॉफिट वह कैपिटल नेचर का है और वह अलाउड नहीं है वह अलाउ सेट की ओरिजिनल कॉस्स तक पर बेचा गया उतने एक्षेंट का प्रॉफिट जो है वह वह जितना उसकी कॉस्स से भी उपर में बेच दिया वह वह कैपिटल नेचर का वह लाओ नहीं है जितना कॉस्ट से उपर में बेचा नौ बेटा इसी से लेटिड मैं कोशन कराता अग्जाम में आ रहा है तो 5 मार्क का इसाम की कोशन में आप देखेंगे मोरोलेस कवर करूंगा यहां पर जिससे इसे मिल जाएगा देखें पेपर वाला भी होगया और कहीं ना कहीं मार पास में कॉस्टेप्र भी रिवाइस हो गया तो वह यहां पर क्योशन क्या दे रहे पॉलिंग इस दा ड्राफ्ट पी एनेल दे रहा वीटा ब्राउन लिंटीड इस साल का जिसके अंदर में उसने क्या क्या दिया है बैलेंस ब्रॉट डाउन बैलेंस फ्रॉं ट्रेडिंग कॉंट तो बेटा समझ आता है कि वह जीपी है यह बैलेंस ब्रॉट डॉट डॉट लास्ट येर का प्रॉफिट जो लास हम तो करेंट की बात कर रहे हैं तो इसे नहीं लेंगे बाद में जबाएंगे सबसेडी या प्रॉफिट ऑन सेल फॉर्पिट शेर है इधर सारे खर्चे देदी अलगला और नीचे करें डेप्शन फिक्स एसेट्स पर शेडियूल टू क इसे लुकि करा देता हैं तो अपने पास चलते सबसे बहूं और समय बैक्वर्भ एपरोज भेट इसे जर महीं से चालू होंगे तो यह आएगा 38 15 890 येस सर सब्सीडी आएगी येस सर ये लाउट है प्रॉफिट ऑन सेल और फॉर्पिटिट शेर नहीं है बैलेंस ब्रॉट डाउन ये तो सर लास्ट ये का इसे थोना लेना है तो यही दोनों चीज़ आ रहे है जी पी आ रहे है और सब्स आएगा यह सब कविश्म एस सर सेल्स कमिशन यगा यह सब को तर नहीं तो यह नहीं एक थृटा आएगा यह सब को ये पांचों के ब्स चाते है एडमिन कर चाहे ड़टेश्मेंट सेल्सक्मिनशंन डिरेक्टर फ्स इंटरस्ट ओ दि karş पांचो के पांचो आपके पास या आगे पांचो के पांचो माइनस होंगे यह क्या आएगा डेप्रीदेशं से चेक कर लेते हैं यही यही लीए ठीके नव पिर आपके पास कोई और चीज राट चीज बेटा जो हमारे को लेनी हो तो दस बोलते, फोल टाइम के साथ पाट टाइम भी बोल देता, तो दो फोल टाइम, एक पाट टाइम भी तो गैरा बनता, तो यह मैक्सम पूझा, हमने सीधा गैरा बता दिया, तो यह हमारा फाइनल आंसर आजे का बटा, 294051, अब अगर हम अपने पास में कर रहे है किस से, हम कर रहे हैं बैखवड ब्रोच से, तो वी विल चार्ट फाम अलाउड वाली तो सही एडिट है उसको कुछ नहीं करना अब डिसलाउड को रिवर्स करना है अब डिसलाउड को खर्चे हमारे रिवर्स होंगे तो मैनिजल रेमुनरेशन बेटा 275,550 वो एड हो गया 482,565 वो एड हो गया डेपरिशन अलाउड नहीं है जो पील में दिये पर कौन सी अलाउड है सर 515675 तो गलत एड कर दी डेपरिजेशन वैसे तो अलावल खर्चा है पर आस पर कंपनीज एक्ट लाउड है तो जो पील में डली पी है वो गलत अली वे उसे रिवर्स की और सही वाली माइनस की सही वाली माइनस की फिर प्रोविजन फो टेक्स आपके पास मेटा एड हो होगी सही वाला जो डेफिशन था वो माइनस हो जाना तो क्योंकि वो डला ही नहीं तो यह हमारा अंसर बेटा दोनों से चेक कर लो आज जैसे मट जी कर लो मैतमेटिकल बात है सही-सही कर लो आप रिवर्स कर लो जैसे बिलो आंसर से वहांगा पेपर में कोई भी एक अपर उन्होंने बोले अगर profits की कमी है नील profits है तो हम एक criteria ले लेरे बेटा effective capital हम company की effective capital देखते और उसके बेस पे maximum सालाना पर आपके पास में यह maximum एक बार इससे कम दिना चाहते हो दे दो तो अगर इफेक्टिव कैटल बेटा जो सीखेंगे कैसे आती है अगर वो नेगिटीव या 5 क्रोड से कम है तो मैक्सिमम 60 लैक देख सकते है यह यह का है तो एक तरीके से 5 लैक पर मत हो गया पांस से सो क्रोड है पिटा तो 84 लैक हो गया बढ़ती जा रही है 100 तो 250 क्रोड हो गया तो 120 लैक और 250 क्रोड है नभाव है तो जैसे इंकम टेक्स मोज़ा स्लैब बन गया तो 120 लैक स्टो उपर तक आही गया था प्लस जितना 250 से उपर है उसका 0.01 परसेंट जितना तू तीन सो क्रोड है तो 120 लैक तो हही जो एक्सेस है 50 क्रोड उसका 0.01 परसेंट वो कर देंगे लिमिट को अंग्रीज कर सकता है अगर एक साल से कम काम किया तो प्रो राटा हो जाएगा अगर तीन मेने काम किया तो यह तो यह तो 3 और 120 120 प्लस पॉइंट 0.01 परसें में कोशन ने बेटा जो एक्टिव कैसे आती है तो एक्टिव कैटिव मतलब है अमाउन डिप्लॉइड इन दा बेसिकली बिजनस आपने कितना एफेक्टिवली पैसा लगाया तो हमारे पास क्या आगया पेड़ प्रेफिटल बेटा आ रही नहीं आथा रिजर्व सर्फ प्लस में प्रीमियम आ जाएगा बट रिवेल्यूएशन रिजर्व नहीं लेंगे क्योंकि वह नोश्चनल रिजर्व है वह अन्रिलाइज रिजर्व है इसलिए वह नहीं लेना फिर लॉंग टर्म बॉरिंग्स भी आ जाएगी बैटा सिरफ ह बात करें तो प्लस आपकी लॉंग टर्म बॉरिंग्स आ रही है विच इस डिमेंग्चर डिपॉजिट पेबल आफ्टर वन यह यह सारी चीजा देगी फायदे आड़ कर रहे तो लॉसिद माइनस कर देंगे तो लॉसिद माइनस होगे कोई प्रीमिनर एक्सपेंस अभी त पैसा क्हीं और इंवेच्र कर दिया किसी है कि यृति पैसा नहीं लगाना इसल् ankles को माइनस कर दिया पर अगर आगर प्रभात लिम्टिड का एक नॉन इंवेस्टमेंट कंपनी है बैलेंशीट दे रहा है 31 मार्च 22 की जिसके अंदर में जिसके अंदर में उसने हमें दे रखा है लाइबिलिटीज के अमाउन दे रखे अलग अलग करके नीचे रिजर्व सर्प्लस से सारी चीज़े शेर सस्पे ना मिशना इंवेस्टमेंट होना सप्केक चैस तो में तो इसने डोनों ही पूछ लिए की हैऊ ओना ले कि कि अगर वो नॉनान इंविश्मेंटे तो क्या करेंगे अगर वो इंवेस्टे कर ना होत Cool फरक सिर्फ लास्ट में आता है entitled माइनस करना होता है वाकि सब सेम चलता रहते हैं सबसे पहले क्या मारे पास में प्रेफरेंस आईगी सब्सक्राइब लेनी है कितना पैसा लगाव है सब्सक्राइब नहीं आएगा तो यह दोनों चीज़े आगी 30 और 192 तो दोनों यह आगी कि फिर शेर सब्सक्राइब वह अप्लिकेशन बनी थी जिसके लॉट में पेंडिकें सेक्योर्टी में आएगा कैपिटल जब में टोटल में तीन लाग तो रिवेलुएशन है तो कितना ही लोगे सर तिरफ 90 लेंगे क्योंकि रिवेलुएशन नहीं लेना रिवेलुएशन नहीं लेना तो वन लैक आ जाएगा और वन लैक भी आगया ठीक है ना देन फिर डिवेंचर आएंगे यह सर पब् ठीक है ना देन क्रेटर्स आएंगे नो सब्सक्राइब कैस्क्राइब लोन फ्रों में आए शॉर्ट टम दे रहां इसलिए नहीं आएगा लॉंग तम होता था पक्का था लॉंग तम होता था पक्का था इन्वेस्मेंट इन शेयर डिवेंचर्स और पी अनल का डेबिट ब इसलिए माइनस नहीं होगा तो हमारी क्या निकल के आगी बेटा इफेक्टिव कैपिटल यह आ गई और अगर हमें रेमुद्रेशन कोई पूछे का था बेटा दोनों की वेल्यू परक सिरफ इन्वेस्मेंट्स का है दोनों की वेल्यू बेटा अप्टू फाइफ करोड है दोनों की वेल्यू अप्टू 5 रोड पांच करोड से कमी है ना तो मैक्सम कितनी मंते है रेमूरेशन 60 लैक पर अगर बस लैप वाइस देखूं तो अपके पास में यह लिमिट सी हमारी और इसमें दोनों की वेल्यू पांच करोड से कमी बैठ रही है तो अल्टीमेटली 60 पर एनम ही बैठती है 60,00,00 पर एनम ही आपके पास में बैठेगी जो हमारी वेल्यू बनती है ठीके ना तो यह हमारा क्या हो जाएगा प्रेटा कोश्चन क्या हो जाएगा कंप्लीट हो जाएगा इससे रिलेटिट भी और यह टॉपिक पूरा रिवाइज हो जाता है अगला बैठा मारे पास में कॉंसेप्ट ऑफ डिविडेंट कब दे सकती है सर कंपनी डिविडेंट अभी दे सकते है जब उसको प्रॉफिट होंगे डिविडेंट क्या होता है डिस्रिविशन और प्रॉफिट टूदा शिरोल्डर पहले किसको देते हो सर प्रेफरेंस वालों को जो उनको देना है फिक्स रेट देना उसके बाद किसको दो कि एकुटी वालों को जितना आप देना चाओ डिविडेंट के अगर पोस्चन में परसेंटेज दी है तो वह अप्लाई होगी बेटा जनरली ऑन दी पेड़ अप कैपिटल जितना पैसा उन्होंने लगाया सकते हैं ठीना आ रहें आपका केटल का पैसा वापिस करें डिविडेंघ्टेंस ऑलों को जनली किस्के कोई डिविडिन कॉल से इडवांस पे नहीं होता कंपनी तब तक डिविडिन नहीं दे सकती बेटा जब तक उसके पिछले सालों के लॉसिस और जितनी डेशन अभी तक प्रोवाइड फॉर अन एब्सॉप डेशन जो बोलते जो अभी तक हमारी लॉसिस से सेट अप नहीं हो है और हम यह चाते कि हम डिविडिन तो देना चाते हैं महार पर रिजर्व पढ़े जनरल रिजफ revenue reserve में पढ़ा है तो बेटा रिजर्व में भेजने के समय जिन सालों में profit सोगा तो कोई condition नहीं पर कहता है अगर free reserve से पैसा निकालना चाहते हो न तो थोड़ी सी conditions meet करनी पढ़ेगी थोड़ी सी condition meet करनी पढ़ेगी अगर वो conditions पूरी करोगे तो ही general reserve revenue reserve से amount use कर पोगे अगर पी एनल में कम पड़ा और वो conditions क्या है तीन conditions अगर reserve से अपने पास में देना चाहते हो तीनों पूरी हो नीचे और में तो कम देना पड़ेगा पहली condition के dividend का rate exceed नहीं कर सकता पिछले तीन सालों की आवरेज से तो पिछले तीनों अगर आप reserve को यूज करना चाहते हैं तो आपको 10 या 10 से कमी देना पढ़ेगा दूसरा maximum जो आप reserve से निकालना चाहते हो जब reserve से amount use करना चाहते हो वह paid up capital plus reserve के 10% या उससे कमी होना चाहिए मजब आप एक बार में paid up capital of reserve के 10% ज्यादा पैसा यूज नहीं कर सकते हैं विड्रॉव नहीं कर सकते हैं विड्रॉव नहीं कर सकते हैं विड्रॉव करने के बाद कम से reserve में कितना रहना चाहिए क्या था 15% of the paid up capital का कम से कम 15% reserve maintain होने चाहिए यह नहीं होना चाहिए पिछले सालों की सारी पुंजी एक ही बार में बांट के खतम करो रखो retain earnings रखो तो कम से कम paid up capital का 15% होना चाहिए यह कब करना है जब पी एनल में balance कम है profit इस साल कम कमाई और हम अपने reserves को यूज करना चाहते है ठीक है ना तो यहां पर बेटा हमारे पास एक example है basically question है RTP का question है बेटा सेडी मेर्ट में भी ऐसा same question है तो question के company को inadequacy of the profits in the year ending 31st March और वो declare करना चाहते 10% dividend से बताओ the amount जो यूटलाइज कर सकता है according to the rules जो हमारे बने विए एक कुड़ी शेयर capital जर्नलिजाब रिवैलेशन नेट प्रॉफिट और average जिवेंट पिछले पांच सालों का पांच लिख रहा तीन लिख रहा है तो पढ़ा कितना है सिर्फ 142 500 तो पढ़ा 142 500 देना चाहते हो आपके पास में पांच लाग तो शॉर्ट फॉल होगी न तो कितना है उसी से दे सकते ना 25 लाग से उस करने जाते हो ओवराल देखने को तो मिल रहा है कर सकते हो पर कंडिशन पूरी करने पढ़ेगी पहली कंडिशन की जो हमारा डिविडिन का रेट पिछले तीन सालों की का जालोंगे अरे से करेंगे कən दूसरी कंडिशन पेड आप केड़ियह करेंगे वह पलोंगे त्र साड़े साथ लाग तों साड़े साथ लाग में बात करने वीड़ॉ करने कि वह आपके capital plus reserves के 10% से कमी बैट रहा है जो मांट आप निकालना चाहते है और अगर आप निकाल लोगे तो कितना बचेगा सर बचेगा 25 लग माइनस दिस इतना यह मांट paid up capital के 15% या उससे जाना होना चाहिए तो 15% कितना बनता है साथ लाग तो क्या यह मांट ज्यादा है यह सर 2142 500 कि इस मोड़न 750 कि इस मोड़न 750 तो यह मांट क्योंकि बेटा ज्यादा है तो हम अपने पास reserves कोई से पैसा निकाल सकते तो conclusion क्या आया सिंस तीनों कंडिशन पूरी होगी तो कंपनी विड्रॉव कर सकते इतना मांट प्रिजर्व से और इसली अपना 10% जो देना चाहते दे सकते अगर बेटा प्रेफरेंश यह कैटल भी होती तो वह पेड़व कैटल सेकंड लिमिट और थर्ड लिमिट जो में आया वह लिया जाता और जो प्रॉफिट था उसमें से पहले प्रेफरेंश माइनस करते हैं फिर इकूटी का आता तो शॉट पाल पता चलती क्योंकि प्रेफरेंश वालों को डिमिट पहले दिया जाएगा ना तो उसके बाद पता चलता ठीकि ना बड़ येस सर नेक्स बेटा जो हमारा टॉपिक आता है इसमें तैट इस अबाउट दी मेकिंग ऑफ दी बैलेंस शीट में कवर होती है बैलेंस शीट पीनल कैश फ्लो शेटमेंट नोट्स जो गाउंस हमें बैलेंस शीट और पीनल जो बनानी होती है वो शेडियूल थी टूदा कंपनी चेक सांब से बनानी होती है और पार्ट वन में बैटा फॉरमेट दिया गए बैलेंस शीट का और पार्ट टू में पीेंड का जनली जो बनाया जाता है हमेशा पहले पहले के फिगर रोड़िचनली जो रखी感नों पहले पहले है सब्सक्राइब कॉल टन पेड़ बैलेशीट के सामने जो यहां भार आने वह तो पेड़ यहां नहीं पर आपकी डिस्क्लोजर के तौर पर दिखाई जाएगी रिजर्व सर्फ में सारे जब्स आ जाएंगे पी एनल जन रिजर्व सेक्यूरिटी पिम जो भी है वह सब आ जाता वह यहीं आता है अगर हमारा टोटल भी नेगेटिव आ गया तो भी वह बेटा यहीं पर दिखाया जाता है वह यहीं दिखता है सा माइनस आइटम फिर मनी रिसीव डगें शेयर वारंट एक स्पेस्टिविक आपके पास चीज रहती है कोई शेयर अप्लिकेशन मनी पड़ी है जो पैंडिंग अलाट्मेंट है जैसे उपर जिसको मों कंसीडर नहीं करते थे फैक्टिव यह वह आ जाता है फिर दो है एक नॉन करेंट है नॉन करेंट वह है जो एक साल के बाद पेवल है रिख वह जो विदिन वनियर वैसे टिस नॉट वनियर इंडियर अच जाइड करने के लिए current और non current नॉन करन में ध्यान देने वाली बारी बात बेटा long term warring के debentures loan जो भी है वो सारे दिख जाते हैं definite accessibility बाइचांद देने long term provisions है other long term liability current में short term warring जो ली ही एक साल से कम पिरेड के लिए even जितनी installments long term warring की payable within one year है जितनी installments आपकी long term warring की जो payable within one year है वो भी कहां दिखती है आपके पास में short term warring के अंदर में वो भी कहां दिख लिए होते बेटा short term warring के अंदर में सो हमारे पास में कि जो चीज आते है बेटा current maturities of the long term warring वो separately यहीं दिखते है short term में जो लोन लिया तो लंबे समय के लिए पूरी payment 105 साल बात करनी है पर थोड़ी सी payment अगले एक साल में करनी है मानलों 10 लाग में से एक लाग अगले एक साल में देना तो वह जो एक लाग है वो दिखेगा short term warring और जो बाकी 9 लाग है वो दिखेगा long term warring पहले इस एक लाग का हूं अधर करन लियाबिल्टी भी निखाते है अब शौट तम में आता है तो शौट तम में दोनों चीज़ा आ जाती है ठीक है फिर आपके पास ट्रेड पेवल है अधर करन्ट लियाबिल्टी से है डिविडेंट पेवले ऑव ले अउसेडिंगे सेडेंस शाफल यहीं आता है शौट तम भीजिए प्रोविजिए प्रोविजिन फोर एक टैक्स प्रोविजिन फोर आपका डाउट फूल एघ्ट भी दिखाता तो चनल यहम् डेर्स में मैं से चाहा है माईनक्स करते तो एक प्रतेक्स यहां पर आजा तो ठीक है फिर assets में non current और करण नौन करण में क्या pp and intangible टैजिबल होगा पी-p in tangible capital wap जौ इसका बन रहा होता है भी बन के त्यार नहीं हो और एक जो इसका बन रहा होता है बनके त्यार नहीं अब और development होगी no current इंवेस्टमेंट्स है जो लंबे समय के लिए करी गई है कोई डेफ़ेट एक्स एसे लॉंग टर्म एडवांसिट और अधर करन्ट एसे में क्या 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 करन्ट जो है विदिन वनियर के लिए इंवेंट्री ट्रेडर है बेसिकली तो एक ही प्रकार का शौक होता है शौक इंट्रेड मैनुफेचर रहे तो तीन प्रकार का शौक होता है रॉम टेल डबली फिनिश गूर्ट इवन लूस्टूल्स को हम यहां दिखा सकते हैं मानते वे कि वह बिसिकली मान लिए पीपी की इसमें दिखा देते हैं आपके जितने वह सिक्समें से जाधा बोलते अलग से तो सेपरेट इसकलोजर की बात आती है कैश और गये और हाथ है तो हम दिखाते कि कितना के साथ पड़े कितना अंगे साथ को साथ में यह नहीं के साथ में में होना चाइए फिर आपके पास बेटा कुछ होती है contingent liabilities and commitment जो बेसिकली क्या जो आउटसाइड दी बैलेंशीट दिखती है जो बैलेंशीट का पाटने क्योंकि पता नहीं पे करने पड़ेगी कि नहीं पे करने पड़ेगी इनका पता नहीं है अभी दे आर एक्चुली डिपेंदेंग और नौन अप्रिंग ऑफ सटेन अंसर्टेन फ्यूचर इवेंट जो हमारे कंट्रोल में नहीं होता है ठीक है तो जैसे क्लेम कोई अगेंशी कंपनी नौरेक्नाइज कोई केस चल रहे जी अभी तक उसका कोई आउटकम नही क्योंकि अगर प्रॉविट होगा तो देना पड़ेगा अगले सालों में एस्टिमेटिट अमाउंट आप कॉंट्रेक्ट्स रिमेनिंग टूवी एक्जीक्यूट्ट अपनाने का बेसिक लिए आपका मालेजिए कोई कॉंट्रेक्ट हो चुक है कि आप हमें फिक्स बनाके अब आया नहीं आपकी चार पर यहां आ जाएंगे बाकी चार पर यहां पर आजएंगे क्योंकि कल को वह कमनी ने कर मंगाए बाकी चार आपको देने पड़ेंगे तो वह आगया बिल्डिसकाउंट इना यह ने बीके वर बिल्ड रॉकर एलिंट ने बी लिम्टिट के वर माल लीजे अब एने वह बिल्ड जो है डिसकाउंट कर लेता है बैंक से जब तक डिव डेट नहीं आती तब तक वह कॉंटिजिए में को पैसे नहीं दे तो बैंक सबसे बहले आता है रेविन्यू फ्रॉम प्रेशन विचीज जो बेन इंकम है जो आप काम कर रहे है और अधर इंकम यहां पर आगी कोई इंट्रस जीज़े मिल रहे है वह यहां पर आ जाएगी टोटल हो जाएगा इंकम का वह आ गया खर्चों बेटा क्या करना कॉस्ट आ और यह क्या रहा है ओपनिंग स्टॉक प्लस परचेज़ेज इस माइनस क्लोजिंग स्टॉक यह सिरव बेटा रॉम टिल का है एप्लीकेबल ओनली टू मैनुफेच्चरर ठीक है ना चाहिए इवन इस से रिलेटी डिरेक्ट एक्समेंस वो भी यहां डाल सकती हो ठीक है पर उसकी तो सीधा कंदम्शन डाल दी ट्रेडर की परचेज़ आगी अब चेंज इन इंवेंट्री आया का फिनिश गूड्स का और डबलू आईपी का यह मैनुफेच्टर में क्योंकि तीन प्रकार की इंवेंट्रियों से रॉम टेल डबलू एपी फिनिश गूड्स रॉम ट इंकम वाली साइड होता ना तो यह क्लोजिंग मैनिस उपनिक होता ठीक ना तो यह से आ रहा है इंप्लॉई बेनिफिट में आ गया सेलरी वेज़िज यह चीज़ आगी फैनेंस कोस्ट में इंट्रस्ट वंडिवेंचर बगएरा का बैंक लोन का इंट्रस्ट यह चीज़ लागी डेप्रीजेशन का खर्चा आ गया पीपी पे और इंटेंजिबल और बाकी जितने भी खर्चे सारे हो गया तो टोटल खर्चे करेंगे ना आपने उसके आद यह पूरा फॉर्मेट आपको नहीं ऐसा करना आपको सिरफ निकालना प्रॉफिट बिफोर टेक्स टेक् चीज़ है यह अलग-अलग अकाउंटिंग जो एडवांस अकॉंट में करते हैं उसके बेस पर बेटा यहां पर में हम जब कोश्चन करते हैं तो हमें ध्यान रखना है आपका क्योंकि PNL खतम हो जाते हैं कहां पे हमारा प्रोप्रोप्रेशन होती है वो कैसे दिखाई जा बाती है तो मान लीजे कंपनी का प्रोफिट साल का 20 लाग आया PNL से पहले से पढ़ा 3 लाग का प्रोफिट पिछले साल का शेर केप्टल 50 लाग के डिविडेंट 10 परसें दिकलेर किया और रिजर्व में बेजरो 5 परसें तो यहां दो एप्रोप्रोप्रियेशन से एक डि जब भी जनलालिजम में बेजएंगे ऐसा परसेंटाइज हमेशा करण यर के प्रॉफिट की तो फिसले साल का तो सारी अप्रोप्रोप्रिशन करने के बाद है तो पिछले साल अगर कहो जा चुका होगा करण यर का करने और डिविडेंड जो होते हमेशा पेट आप के लका होगा तो एकुटी कैपिटल है आपकी 50 लाइक उसका 10 परसेंट पांच लाग देते तो तभी है जब प्रॉफिट से देना प्रॉफिट में से पर परसेंटेज किस पर लगते है कैपिटल में तो आपका यह पीनल का बैलेंस बज गया और जो यह रिजर्व बेजा है यह जर् सब्सक्राइब का सब्सक्राइब का आपका अजर करन्ट लाइबिटी में नौ बेटा कुछ हमारी ऐसी चीज़े अज़स्मेंट जो में पता हो नहीं चाहिए बिपोर वी अच्छली थिंक अप आप मेकिंग दा फाइनल कॉन बहुत बेसिक है ऐस पर शिडियू 3 तो मानलो और और अजर्णिंग शेलरी कहा जाएगा सर अधर करन्ट लाइबिटी में पर अगर ट्रायल बैलेंस में दिया वेटा फिर सर्ट्रायल बैलेंस में फिर कोई लोग चाहिए नहीं ना फिर तो एंट्री डश्च चुकिया बस खर्चा चला जाएगा पीनल में वन लैक और आउट्सेंडिंग सेलरी सीधा चलागे अधर करन्ट लाइबिटी में करन्ट लाइबिटी में बात ही कहता होगी ट्रायल बैलेंस सिंगल एफेक्ट एड्जस्मेंट टू इफेक्ट फिर मचीनरी के ऊपर एक लाग के नीचे डेप्शन देथी 10 परसेंट तो दो प्रिटेशन डल चुकिए वो पीएनल में गई और पीपी जो है वो सीधा कितना ही दिखेंगा 150 के नाम से क्योंकि अल्रेडी वेल्यू कम हो चुकी है तभी तो डेफिशन ट्रायल बेलेंस में दिख रहा है फिर अगर हमारे पास मेटा एक्कुमिलेटी डालक से दे कॉस्ट पर दे रहा है तो सीधा कॉस्ट पर लग जाएगा दो लाग फे डारुडी पर दे रहा तो टू लैक में से 50 माइनस होगा 150 पर लगेगी डेफिशन तो टू लैक का 10% 20 आया और 150 का 10% 50 नाया डिपेंड कर रहा है मैसर कौन सा कोश्चन बताया हमेशा जब भी अलग कर दे दिख जाते हैं प्रेजेंटेशन माइनस करके दिखते हैं पर है तो सेपरेट अकॉंट पर यहां पर देप्शन टू ऐसे डाल रहें नो यह पासिंग एंट्री डेप्रिशन टू एक्यूमलेटी डेप्शन इसलिए और वह एक्यूमलेटी को बैलेंस शीट में करते ह ठीक है यह सर देन बेटा अगली चीज आती है यहां पर कि अगर बाइचांस सीधा ही दे दिया तीनों चीज़े मशीनरी एक्यूमलेटी डेप्शन टू एक्यूमलेटी तो डेप्शन कर जागे आप एनल में एसेट और एक्यूमलेटीड बैलेंस शीट में आगे माइनस हो प्याल में सेपरेटली और चेंज इन इन्वेंटी दिखाऊंगे ट्रेडर आना क्योंकि एक ही शौक दे रहे तो चेंज इन्वेंटी कैसे आता है ओप्णिंग माइनस क्लोजींग ओप्निंग माइनस क्लोजिंग फिप्टी माइनस सटी 20 आगया तो हम यहां पर ऐसे नहीं चाहिए और जो क्लोजिंग जाता है सर करेंट एसे दिख जाता है हमारे पास में धैट इन्वेंट्री जो है उनके सिंगल इफेक्ट होगे बाइचांस बेटा अगर हमारे पास में यहां पे ट्रायल बैलेंस में ध्यान समझेंगे अगर क्लोजिंग पहले से दिया तो पेटा जो पर्चेज़ी ते फिर वह एड़्जस्टी के लाही जाती है क्योंकि एंट्री ड़ चुकि है क्लोजिंग टूज़्ज़ी चुकि तो उसमें ओपनिंग और लौजिंग एड़्जस्मेंट आ चुकी है तो वह उपनिंग प्लस already purchase और inventory का सब कुछ effect करने के बाद है और you cannot bifurcate तो इसले आप नहीं कर सकते तो ऐसे ही दिखाएंगे ठीके ना बेटा येस सर और हमारे पास बेटा inventory कहां दिखी balance sheet में ठीके ना अगर लिखाया अलग से इसके अलावा कि closing shock 20,000 जादा है opening से अब आप identify कर सकते है closing shock 50 है और वो opening से 20,000 जादा है तो opening 30 हुआ you know opening plus purchase minus closing equal to 3,000,000 and you know opening and closing तो purchase आजेगी बेटा 320 क्योंकि आप खुद देखो opening 30 plus 320 purchase minus closing 50,000,000 के बराबर होगे ना तो purchase भी निकल अब आप अपनी presentation ऐसे कर सकते हो जैसी format मांगता है क्या purchase अलग दिखाओ change in inventory अलग दिखाओ change in inventory कैसे आ रहा है opening minus closing 30 minus 50 net effect 3,000,000 ही है पराब presentation दिखा सकते हो तो दिखानी है format के साब से क्योंकि हम कम दिखा सकते present और closing shock हमारा inventory side पर दिखेगा 50,000 ठीके ना उसमें कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है ठीके जी कि यहां तक तो बेटा हमार पास यह वाली adjustment क्लिर हो जाती है इसके बाद कुछ में dividend related भी आपको बताने जारा हूं तो कि जहां बच्चों कर दो यह आपके साथ बेटा अलग से यहीं पर डिसकस कर लेता हूं ताकि हमें confusion ना अब dividend related में क्या है अगर dividend trial balance में मतलब उसकी चीज़े गीवन है तो मान लो dividend payable दियाव है क्रेट में ट्राइल बलेंस में तो entry अल्रेडी डल चुके होगी बेटा पीनल टो dividend payable डल चुके तभी तो वह आ रहा है अब प्रॉफिट अल्रेडी कम हो चुका है अब सिर्फ लैबिल्टी साइट पर दिखाना है कहां पर अधर करेंट लैबिल्टी में दिख जाएगा करेंट अगर हमारा dividend paid दिख रहा या interim dividend paid दिख रहा 30 था उते तो इसी की वैसे आया अगो न मतलब यह से सेलरी होता है अगर 31 मार्च या उससे पहले अगर 31 मार्च या उससे पहले अगर 31 मार्च के बाद किया गया तो हम उसकी कोई entry नहीं लेंगे उसके उसी तारीक होती है जिस दिविदेंट डिकलेयर होता है जिस दिविदेंट डिकलेयर होता हम सिरफ डिस्क्लोजर नोट में देके चोड़ देंगे नीचे चाहे कोशन के बढ़ा में इफेक्ट अभी लेंगे अगर वह 31 मार्च उससे पहले हो रहा है उसके बाद वह जिस साल हो रहा है उस साल में होगा तो डिविदेंट डिकलेयर की तो एंट्री डाल रहे प्रॉफिट कम करोगे लाइबिटी त्राइल बेलेंस में था तो एंट्री डाल चुगे तो सिंगल इफेक्ट है तो वह सिंगल इफेक्ट नॉर्मल तरीके से आपके पास बनाओ ठीक है यह सब इसके लाब एक और पर उसमें बाद में आऊंगा सब्सक्राइब करना दीजे बैलेंस शीट जो है 31 मार्च की एस पर रिक्वाइट भाई शेड्यूल 3 तुदा कंपनी से डेविट क्रेट करके दे रखा है सारी चीज़े आपको दे दिए हम पर एक एक करकार के डालेंगे और कुछ इंफोर्मेशन है अब यह इंफोर्मेश करना पते है कितने बोनस के तौर पर इशू किये कितने अधर देन कैश इशू किये तो इसका डिस्क्लोजर कौन से नोट में आए हम सिर्फ मार्किंग करके रख लेते शेयर कैफ्टल ताकि जब वो नोट पर आएंगे तो इसका ध्यान रखेंगे ट्रेड रिसीवल में 55,000 एक लोन लियावाता स्टेट फनेंस कॉर्पोरेशन से वाइप पोटिकेशन प्लांटर मेशिनली सेक्यूर है उसके अंदर में 10,000 का एक्रूड इंट्रस जुड़ावाए तो इसका रेलिवेंस आएगा लॉंग टर्म बोर्रेंग में जो लोन हमने लियावाए और जो बैं नहीं दिए उसका नहीं आएका तो हमारे पास क्या होता है सबसे पहले क्या होता है आपके पास में फॉर्मेट बन जाता है तो आप इसको देखेंगे उसका डालएंगे तो यहां पे आपके पास में क्या दिया बैटा 15,00,00 शेर कैपिल है जो की 10 रुपे के हिसाब से और क सब्सक्राइब क्योंकि वो कैपिटल का पार्टन उसके उपर इंट्रस्ट भी देते तो यह पंद्रा लाग में पांचर माइनस होगे और साथ में पहला पॉइंट है उसका भी रेलिवेंस आएगा पंद्रा लाग मदलब फिफ्टी दाउजन शेर्स होगे तो हम जब शेर केटल का पेटा एकुटी एंड लिबिल्टी शेरोल्डर फंड शेर केपिल दिखेगा तो आना फॉर्टी नाइंटी फ़े माइनस होगे पर वो प्रेजंट कैसे हो रहा है वो प्रेजेंट हो रहे इस इस अगर कुछ लिखा था बीजार बोनस चेर तो बस इसमें लिखने आउट ऑफ दिबाव 20,000 शेर्स पर बेसिकली आपका इस इशुट बाइव बोनस तो पंद्रा लाग है कॉली निर यही माइनस किया तो नेट केपिल आपकी आगे नेट केपिल आपकी आगी 14,95 तो फि यह दोनों चीज़े आ जाएगी कोई एप्रोप्रियेशन की बात नहीं तो यह दोनों चीज़े डल जाएगी 270 और 106,800 तो 270 भी आगया 106,800 भी आगया 376,800 हो गया जो हमारा रिजर्व सेंसर प्लस है और वह उपर आपके पास में 376,800 यहां ठिक हो गया फिर आती है नॉन क्राइंट लाविल्टिंगा लॉन्न वह रहें नॉमें लॉन्स बगयरा का देखना है तो कौन काउन से लोन है वह हम देख लें तो टिक कर लेंगे सो बीड़ा लोन के में हमारे परस लोन फ्रॉंट फरॉन फ्रॉन धिसीट फ्रॉन प्रॉपरेशन है 210 और इसके लाभए अगले एक साल में तो वो जाता है शॉट टम बारिंग पर एक्रूड इंट्रस्ट है सो हमारा तो दो लाक ही आएगा ने आपर दो लाक और 165 आ रहा होगा कि उचल शॉट जाएंगे मारे 165 और damn ठीका इंट्रस्ट हावारेद्ट है क्या है करेंट लेवलएंगे तो बनाने के का स footage सेवंटी तेफ्यत यह ओं दिखता है शॉर्ट टरं प्रोवीजें में सो चॉर्ट प्रोविजेंस में बनाना है आइटम डिफरेंट है आपको एक का भी यह बनाना है फिर आपकी बेटा यह देखेंगे तो आपके सारी आइटम जो क्रेइट वाली थी वो टिक हो गई रिस्पेक्टिव नोट में डल गई अब आते हैं एसेट पर नॉन करेंट एसेट पीपी एंटेंजिबल सबस मेशिनरी इसके लावा और तो नीचे और कोई भी नहीं है तो यह तीनों चीज़े दिखनी है बिटा हमारे पास में सो लेंट पीपी में आपके पास दिख जाएगा लेंट तो डिरेक्ली आगे साड़े पांच लाग यह साड़े पांच लाग था बिटा बिल्डिंग और प्लाण मेशिन दी की यह जो वैल्यू जाई क्या दे रखिए साड़े डवलू डीवी और नीचे इंकी कॉस अलग से दिये वाइस हो ताकि आप प्रेजेंटेशन वाइस दिखा सके कॉस माइनस डेप्शन करके यह वैल्यू इटा आफ्टर डेप्रिजेशन है नीचे कॉस अलग से दे तो बिल्डिंग की कॉस्ट है साड़े पांच लाग अभी वैल्यू प्रेजेशन के लिए कॉस लिख दी ताकि माइनस डेप्शन कर सके सेम तरीके से यह 560 आफ्टर है और पहले कितनी है 625 तो 625 में से माइनस करना है हमने तो 560 आया का बिटा तो तो 560 हमारे पास कब आयेगा अगर डेप्शन कितनी है 65 है तो वही आ गया तीनों को आड़ करेंगे तो 1595 हमारा टोटल बन जागा पी पी ए का इस कोई भी इंटेंजिबल नहीं है तो कोई भी नहीं आ रहा पी पी आ फिर आती है आपके पास में अगली चीज इन्वेंटर सुन गजा इसमें से 55 दिउ फॉर मोड दन इसमें से तो जितने दिउ फॉर मोर दन 6 में से वाल अगए बाकी ललेफ दन 6 मद होगे तो 295 में से आपके ड्यू लेस्थ दन 6 मंद दोनों आगे टोटल 295 ड्यू फर मोर्दन 6 मंद डाला और लेस्थ दन 6 मंद आ गया नॉर्मल तरीके से लिख देंगे ठीके ना देन कैसे एंड बेटा कैश इन दिया 3730 कैश इन डाल दिया आपके पास में 37 300 का उसमें कोई दिख से जडियूल बेंक के साथ बाक्य 15 नॉन डशेडूल के साथ है जो दे दिया हमारे पास में cash छल्रेजड मेंक के अंदर मेंशेन कर दिया पंद्रह वो है जो नौन शेडूल के साथ नॉन बलिक सकते है विस शेडूल विज नॉन शेडूल 270 और फंद रजा टोटल 285 बस उस यहां पर एटा यह सच कोई अजस्ट्मेंट वाला पॉइंट नहीं था यह आता है एक डिस्क्लोजर बेस कोशिन सिरफ बैलेंशीट ना नहीं है जिन जिन पॉइंट का डिस्क्लोजर दिया है उन उनका रेलिवेंस में जाके करने आप पहले अपनी टैगिंग करके रख लो ताकि जब उस नोट पर सिरफ उस पॉइंट को देखो उससे क्या होता है आपको बार बार हर बार में पूरे कोश्चन को नहीं देखना एक ही बार आपने टैगिंग कर दी है पांच छे चार पांच जो भी देता है अगर इस टाइप का कोश्चन आ रहे है अगला बेटा हम इजाम में जो आया था जुलाई 21 में वह देखने जा रहे है तो कोश्चन आपके असान था ट्राइल बैलेंस दे रहे है एच लिम्टेड का 31st मार्स 21 का अब यहां पर पी और बीस नुमर का जनली जब आता है तो पी औल भी आ रहा है तो पी औल और बैलेंस शीट दोनों ह सब्सक्राइब करता है कि जो हमारे पास में पर अभी तक आपने उनको फोर फीट नहीं किया तो मानलो 20,000 एकुडी शेयर से 10 वाले पुली कॉल्डप और कॉली नेरियर है 3000 शेयर पर दोर करें तो आप कैसे दिखाओगे कॉल्डप कितनी है 20,000 इंटू 10 दोला यहीं माइनस हो गया 3000 इंटू 2,600 तो यह पेड़ आ गया और कलको का डिविडेंट का वो रेट देता है 5 10,000 इंटू 10 परसंट जो भी है 194 पे लाएगा पेड़ यह सबसे पहली प्रेसेंटेशन अगर सिरफ कॉली नेरियर है वहीं माइनस होके दिख्या अब अगला आता है कॉली नेरियर था हमार को कोशन कहता है हमने 4 feature कर लिया 31 मार्ट से पहले था पर पिर रीशू नहीं किया पोर फीट कर लिया रीशू नहीं किया अगर पोर फीट कर लिया तो पटा के एंट्री डलती है सर एंट्री डलती है share capital शेर कैंसल कर देंगे 3000 इंटू 10 जितना कॉलड अप है शेर फोर फीचर में चला जाएगा जितना आज तक आया है वो जब्त कर लिया तीनेजार इंटू आठ क्योंकि दो रपे अगर पैंडिंग है तो आठ आ चुके न और कॉलिनेर रिवर्ट्स हो गया तीनेजार इंटू अब आपका शेर केपिल के नोट बनाने की रूप रेख तो अभी भी कैपिटल का जो भार बैलेंशीट में वैल्यू दिखेंगे वन ना इंटीपोर ही दिखेंगे पर अब डिफरेंट है टोटल में शेर जो है वो तो 17,000 यह इसू बाकी तो पैसा अब किया वह है और अगर डिविडेंट देना होगा बिटा अब कितने में दोग सब्सक्राइंट का दो से कांट वह बहto Gold कलने में तो 3,000 इंटू 5 पर गांट में दो न है वह वह है फेसेज़ करें तों में हिक दो GBbey जाय है तो और क्यापिटल रिजाफ आ जाएगा यह तीन रुपे के साब से जो था वह नौजार यहां पर जाएगा कैपिटल रिजाफ संसर फ्लस में तीन लिजार इंटु तीम और अब अगर डिवीडेंट देना है तो कितना वे दोगे सट डिवीडेंट देंगे अब हम लोग टू ल तीनों केसिस के लिए आपके लिए यहां पर एक चार्ट सा ही बना दिया जिसके अंदर में मरको सेजिस क्लियर हो जाएगी और बैलेंशीट की प्रेजेंटेशन समझा जाएगी हमारा जो कोश्चन है जैसे मैं इस पर आता हूं अब यह हमारा जो कोश्चन करने जा रहे इ और जो इशूड है उसमें बता रहा है कुछ फूर फीचर इशू का तो इसका अगले पॉइंट में कुछ बेटा बता रहा है कि डिरेक्टर्स ने डिविडेंट डिक्लेयर किया पांच परसंट का इकुटी बे इकत्रिस मार्च को और ट्रांस्फरिंग अमांट जैट में बिडिक्टर्स जनरल इजव इग्नोर टेक्सेशन तो अगर जुरस बढ़े कि जनरल इजव यूज कर लेना तो यह हमारा बेटा डिवीडेंट का पॉइंट आ गया जिसके हम दो इफेक्ट्स देने की बात करेंगे कि कंपनी ने इंडिपेंडेंट वेल्यूर की वेस पे बिष क्या रेवेल्यू कर रा लेंड ठीज लैक्स पे बढ़ाने के लिए बड़ाने के लिए बनत लेंग टूमर्य वेल्यज रिजाब ऑıl 12,00,00 क्योंकि 24-36 पे लेके जाना है तो 12,00,00 से वेल्यू बढ़ जाएगे और वो रिवेलेशन रिजर्व में आपके चला जाएगा ठीक है ना वो रिवेलेशन रिजर्व में आपके पास जाता है अगर वेल्यू बढ़ा रहे हो अगला कुछ की बैलिचीड में सिस्पंके दिक रहे हमारे में आता है तो तो सब्सक्रेंस बेढ़ कुछय पता रहा है लखेंफिशन दिख रहा है के तो बेचा साल के सावर इन उसकी तो कॉस्त तो एक्म लेटिड आपके पास में 30 है तो नेट वेल्य और बैश्य होगी 70 के कॉस्छिए्ट को 30 में बेच थर्डू में बेचा सोरी 40 में 70 के मशिनरी को 40 में बेचा है तो अबने एंट्री बेंग two suspense जाल दी जबकि हमें तो क्या करना चाहिए था बैंक काउंट डेवेट लॉस आता है क्योंकि सेवंटी थाउजन की चीज़ को फट्टी बेचूंगा तो थर्टी का लॉस हो जाएगा ना बिटा तो हमें यहां पर थर्टी का लॉस रिकॉर्ड करना पड़ेगा और एसेट और एक्युम्लेटि को कम करना पड़ेगा जिससे सस्पेंज कायब होगा डेप्रिजेशन का रेट बता दिया उसने टेन पर्सेंट रॉन कॉस्ट है तो स्टेट लाइन मैस्ट हो गया और अमॉर्टाइज बन फिफ्ट अब गुडविल को भी करना है तो गुडविल को भी अमॉर्टाइज करेंगे कह रहा है बैलें शीट बना दो और प्यानल बना दो आपके पास मैं एसपर शेडियूल त्री पिछले साल की फिगर और टेक्सेशन गारा जो भी अग्नॉर क चलते हैं तो बैलेंशीट है यह रा बेटा आपका पी अनल तो महारे पास पी अनल रिलेटीड ट्रांसेक्शन सोड़ी सी कमी है यहां पर तो सबसे पहले बेटा जैसे सेल्स है तो सेल्स हमारे पास में आ जाएगी बेटा 60 लाग दे रखी तो यह सेल्स आ जाएगी इसके यहां पर कोई भी और चीज़ नहीं है तो सेल्स हमारी सीधा दिखी रेविन्यू फ्रॉप्र उप्रेशन 60 लाग देन एक्सपेंसिज में बेटा हमारे पास आ जाएगा यहां पे एक्सपेंसिज में हमारी पर्चेजिस दे रखे विच इस एड्जस्टीड पर्चेश इस 22 22, 32, 100 आ जाएगा आपका एड्जस्टीड पर्चेश फिर आता है पेटा हमारा फनेंस कॉस्ट बेसिकल इंप्लॉई बेनिफिट आपके पास है नहीं तो यह पनेंस कॉस्ट में आपकी बेटा क्या चीज़ आगी सर डिबेंग्चर इंट्रस थर्टी सिक्स था हो जो की पेटा हमारा इंट्रस्ट और बेंचर चाहित का नोट भी हम देख लेते हैं यह रहा अगले वाले यहीं से देख लेते हैं फिट टोटल डाल देंगे अगला आता है पेटा डेप्रीजेशन विगरा का तो डेप्रीजेशन और मॉटाइजेशन के लिए प्लांड मशिनरी क पेटा 770 की प्लांटर मशिनरी तो दे दी पर इसमें पेटा इस पे थोड़ी न आप 10% लगा दोगे प्रॉब्लम थी पॉइंट नंबर 4 की आपने फस्ट बेचा भी एक लाग की कॉस्ट वाली को तो 770 में से एक लाग की फस्ट बेच दी एंट्री उसकी डाली नहीं अभ एक लाग माइनस होगे बाकी का दस पर सेंट आएगा 67,000 जिसे बाद में हम एसेट में से माइनस कर देंगे और गुडविल की अमोर्टाइजेशन तो गुडविल इसका एक इफेक्ट हमारा हो गया दो दो टिक हो जाएंगे अभी बाद में अभी हमारे पास बिठा गुड अगली चीज क्या आती है यहां पर मैं जो की हमारी बनती है अधर एक्समेंस की अधर में बाकि डल जाएंगे फेक्टरी का कर्चा आ गया 15 लाग डाल दिया फिर हमारे पास आगया बिठा एड्मिनेस्टेशन कर्चे सेलिंग कर्चे तीन लाग और 14 लाग तो तीन लाग औ और 14 लाग डाल दिया ठीके ना इसके अलावा तो यहां पर कोई खर्चा नहीं है अब मारा आया जो बेटा प्लांट था प्लांट को बेचा उसका लॉस 30,000 जो रिकॉर्ड करने क्योंकि वन लैक माइनस 30 उसकी डबलू डी बनती है 70 70 की चीज को 40 में बेचा तो 30 का लॉस ह तुमारे टोटल खर्च आगे 32 30 तो यह हमारे बेटा पीनल वाले हो जाएंगे 317 यह था टोटल करा आपका प्रॉफिट लॉस आगया निकल के इस साल का प्रॉफिट बनेटी फोर नाइन हंड़ पनेटी पोर नाइन हंड़ जो कि कहां चला गया बेटा पीनल में आ उसमें से 1849 यह आपका इस साल का प्रॉफिट आगे इस साल का प्रॉफिट आगे नौवी कन मूब तू आपके पास जो बेटा पीनल वाले पार प्लीट हो गया अब बेटा बैलेंशीट पे जब जाना है हमने यह मार पास बैलेंशीट आगी सबसे पहले एकुटी पांच लाग दस लाग टोटल होगे 15 लाग नौ अगर यह पूर डिस्क्लोजर उली प्रिस्क्लोजर आपके पास प्रॉफिट अब इस चुट्राइब के लिए बेटा उसने मुझे जो कैप्टल देके रखे थी वह दे रखे यह 8,5,000 और यह पूरी 5,000 प्राब्लम प्रे क्योंकि वह फुली आपके पर्स पेड़न कॉलड़ अप होगी ना कॉलड़न पेड़ इकुटी वालो कैसा नहीं है इकुटी का नीचे पॉइंट में लिख रहा है के रहा जो इशूड कैप्टल है हमारी ओपनिंग में थी 720 जो कि 6000 फूली पेड़ थे इन से पूरा आ चुका क्या 90 फूली पेड़ तो क्या यह लास्ट केस आ गया यह सर तो लास्ट केस अब आये क्योंकि री इशू कर दिया तो अब एंट्री डाल चुके हो बेटा अल्रेड़ी तभी तो वह ज्यादा दिख रहा है अट लाग पांजा तो बेटा जब आपने पहले पोर फीट किया ह कि वह तो फ़ोर फीचर के शेर फोर फीचर में कितना लेके गयोंगे सब्सेर फोर cricket में लेके गयोंगे हमारा 60 के हिसाब से क्योंकि जितना आयवाधा तो किस्टी तो कव दिशंद क मैं ओं जब एकर फॉर दिरी मौन के ओं दिय तो हमने इसू इसुट कीया तो दसका तो हमारे पास में कितना आ गया स्वाइंटू पचास पांच हेजर यह अमट कहा जाएगा जो आपका प्रॉफिट और हमारे क्या शियर सारे के सारे फुली पैड़ अगे यस तो अल्टिमेटली जो बिटा यह आट लाग पांच जा रहे हैं दो इससे होगे आठ के 8000 फूली पेड़ पोगे जो इसमें पांचार एक्स्वा दिख रहा है वह एक्चुली में कैप्टल में जाने तो वह हमारा स्प्लिट हो जाएगा तो अल्टिमेटल हमारे शेर्ट जो आठ हेदार है वह तो एक पूली पेड़ अपके साफ से आठ लग जो की जाना चाहिए था तो वह एंटरी आपकी करेक्ट होगी वह एंटरी आपकी करेक्ट होगी तो यह हमारे पास में शेर प्च्रप्ट अल्बटा पेहला पूंट पूरय का पुरा अब आता है हमारा 되지 challenge ओ इस याग़् एस साल घर अ और हमने dividend भी देना हमने अप dividend कितना देना उसने बोला था मैं सर डिवीडेंड कोश से ने नीचे जाके बोला था 31 मार्च को डिवीडेंच दिया है और इकुटी वाले कितनी है आठ लाग की कैप्टल जो भी हमने करी आठ लाग की कैप्टल है उस पर पांच परसेंट तो यह हो गया 40 प्लस 30 70,000 तो प्रॉफिट कम हो के कितने रहें कि 186,900 और डिविडेंट पेवल का सेकेंड इफेक्ट क्या हो गया अगर यही बेटा ध्यान सुनों अगर मेरे प्रॉफिट से कम होते मानलों प्रॉफिट होते 60 तो देना 70 है तो दस में जनरलिजब से कम करते थे अब यहान हमें वह कंडीशन नहीं लगाता जनली फुल फ्लेज कोश्चन में जो मैंने सिखाई थी तीन कंडीशन लगती है वह हम फुल फ्लेज हो कह रहा है तो हम यूज कले प्रॉफिट कम पढ़ते दूसरी चीज अगर बेटा कोश्चन में डिविडेंट बोलता कि तीन अपरेल चार अप प्रॉफिट कम पढ़ते हैं जनल जब्स करते हो कही रहे और दूसरा अगर देते ही कतिस मार्च के बाद तो उसका कोई रेलिवेंस नहीं होना था ठीक है ना तो डिविडेंट का मारे पास में दोनों-दोनों इफेक्ट आपके होगे डिविडेंट प्रॉफिट भी कम कर देता के अग्वेंट अग्यों अगला यह लैंड वाला पॉइंट था टा था ठीके जाना तो अटिक बनेकर बने थी 24 लाग तो बारा लाग निवेलेशन जब यह का आएका अब हम बाकी चीज़े देख लेते अभी एक बार के लिए लाइबिल्टी साइड की तो यहां तक हमारे पास में बेटा कैपिटल हो चुका है अब लॉंग टर्म बारिंग आपके पास रहे अधर करन लाइबिल्टी भी हो गया था ठीक है ना अगर कोई आउट्सेंडिंग इंट्रस्ट वगा रही हो था वो भी बही आता है हमार पास जो बचा बेटा वो लॉं नोट बनाने के कोई जूरत नहीं हो सीधा भी लिख दो no need to make the note वो दिया वहाँ यहां पर इसलिए है वैसे लाइंट्रस नहीं है वो सीधा भी आजाएगा वो सीधा भी आजैगा सो यह मारे पास में अब हमारे हाथ है जो एस से चलते हैं इंटैजिबल सबसे पहले बटा पीपी पे चलते है इंटैजिबल पर लग से आ जाएंगे ऑप्रेब वाले में लैंड हो चुका है अप्लान और वे मैं ऋपनिंग में कितना था। यह हमारा प्लांटल मशिंणरी का व्यल्यू रह तो यह उस में कि Carol ऑप और इसमेंटी देपनिट brag करनी है को М This is the option कैसे आप्सिट कि यह पिटा और अपनिंग कितनी है स्फ़न है 172 ओपनिंग कितने 172 जो बेचा था उसकी कितनी थी सर 30,000 टो एक्विलेटेटेश कम होगी से कॉस्से कम होगी एक्विलेटेश से माइनस 30 प्लस 67 तो 2009 बनता बेटा एक्टिम्लेटिट का जो यहां पे उन्होंने बताया नहीं था कैसे आ रहा है वो हमने डिसकस कर लिया तो यह रहाएगी वैल्यू 461 नेट में क्योंकि कॉस्ट से कॉस्ट कम होगी जब एक्टिम्लेट से एक्टिम्लेट कम होगी और इस साल की डेप्शन से खर्चा डल गया और एक्टिम्लेट बढ़ गी तो वह 2009 करके 462 बना गया तो हमारा फिक्स एसट भी टिक हो जाएगा और वह पॉइंट आपका पूरे का पूरा क्या हो गया सस्पेंस वाला खतम हो गया अब आपके पास बेटा इसमें गुडविल दे रखे ती साड़े बा वेल्यू रहेगी जो की इंटेंजिबल में दिखरी है तो यह वैल्यू दोनों की दोनों बैलेंस शीट में आ जाएगी 461 और दस लाग बाकी चीज़े आपके पास अगर देखते वह स्रेट पॉरवड पॉइंट सारे हो चुके है तो ट्रेड रिसेवल डिरेक्टली आगे प्लीज में इसका नोट बना दीजिए फिर भी क्योंकि बैंक अलग से है कैश अलग होता है तो इसलिए इंवेंटरी डाल सकते हैं तो आपका मैच कर जाएगा सारी अध्यस्मेंट्स होगी जब भी अध्यस्मेंट्स बेटा आती है ना प्लीज मेरी यहां पर एक हमबल रि बेटा आप अपने पास्मेंट को समझे और उसके एफेक्स को देख लें वो कहां कहान है ठीक है अब यहां पे ना इस नोट लाइक है नॉर्मल कोई सिंगल एंट्री का जैप्टर कुछ है कि आप साथ की साथ डाल रहे क्योंकि देखो फॉर्मेट जो है वह पहले एक बना साइफ फिल आंसर बाद में प्रोवाइट करना तो सब्सक्राइब पहले तो इसलिए नोट नंबर आपके पास कोई दिक्कत पर वह इकठे दिखे फॉर्मेट में चाहिए पहले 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 चीज करके करेंगे पैरलली नहीं हो सकता है यहां पर इसके साथ ही बेटा हमारा जो यह पर्टिकुलर आपका यह चैप्टर था यह मैंने पूरे का पूरा इंट्वेंट आपका डिस्कॉस कर लिया कोशन भी आपको करा दिया इसी टाइप के कोशन आते डिस्क्लोजर वेस है जो दस नमर का था पी एनल बैलन शीट है वहां पर ध्यान रखना है मैं अच्छे तरीके से त्यारी करते रहे है मेरी बेस्ट विश्च और ब्लैसिंग समयशा से आप सही बच्चों के साथ में टेकर स्वेंट और बाइब मुलाकात होगे अगली वीडियो में बाइब दों आयवे इस अवाझारी में अकार्ट कि अेख्लों लृट स्ओं और निविटतर पर खीण 1910 , 2020 sura 이ेkommen शेट्मेंट बैट है विए सट्यॉव जेटमेंट वाली कवर नहीं करते हैं, जिसमें significant risk of change in value होते हैं, like investment in share. हम उसको कवर नहीं करते हैं, specifically हमारे पास कहा गया है. तो हमने क्या क्या लेना है cash, bank, cash equivalent, मतलब ऐसी marketable securities, जिनका maturity प्रयर फ्टिवी मेंन्स है, पर उसमें वह नहीं लेना, जिसके में significant risk of change in value होते हैं, लाइक investment in share यह होता है बेटा आपके पास में cash का मतलब यहाँ पे flow का मतलब होता है इन तीन चीजों का cash bank cash equivalent का आना और जाना which is your inflow and outflow which is your inflow and outflow अगर यह चीज़े आ रही है तो वह inflow होगा अगर यह चीज़े जा रही है तो outflow होगे और एक होगया statement क्या कभी आपने बच्छपन में रिसीट एंड पेमेंट अकाउंट बनाया कैश एंड मेंग को ना यह सर सिंगल एंट्री में इतनी बार ना थे एंपो की चप्टर ना थे बस वही है उसे ही हमने सेट्मेंट फॉर्म में कनवर्ट कर दिया और वही आपकी कैश फ्लो सेट्मे प्लेन आए बैंक में बेटा कोई भी मूडमेंट अगर में की नहीं आएगे लिए इंवेशी इंकाउंट बना रहे है बैंक में पैसा डिपॉजिट करा है बैंक से पैसा निकाला तो वह एकठे में तो नहीं आएगा ना इकठे में नहीं आएगा अब हमारे कुछ इंफ्लोज के एक्जामपल है जैसे cash sale हो रही है पैसा रहा है डेटर से पैसा मिला इंवेस्मेंट के उपर इंटरस मिला शेयर्स इशू करें डिवेंचर इशू करें लोन लिया पैसा आ रहा है इंफ्लो है जाने का यहीं चीजें डलनी है यहीं चीजें सारी डलनी है पर हम यह कहते हैं हम अपने पास में यह सारी चीजों को हम यह सारी चीजों को कितनी activities में बाढ़ते बेटा we divided into three activities हम इसको तीन हिस्सों में divide कर देते हैं वो तीन हिस्से बेटा किलाए जाते operating investing और financing operating का बेटा मतलब होता है जो हमारी principle जो मेन हम धंदा कर रहे हैं जो मेन business कर रहे है principle revenue producing activities जो अभी मैं समझाओंगा investing होती है fixed assets और investments का खरीदना और उनका बेचना पुंजी कठी करना fixed assets और investment और financing हो गया operating investing के अलावा जो business में funds आ रहे हैं और उनका पैसे का आना और जाना शेयर सीचु करना debenture सीचु करना इंको उपर पैसा इंको देना dividend interest और इंके पैसे की वापसी करना सो ultimately बेटा आपके पास में जो है अब ब्रांच के लिए समय नहीं मिलेगा हम उसको लेकर लास्ट में बात कर लेंगे होता क्या है कि आप जितने चैप्टर्स हो रहे हैं उसका ध्यान नहीं हमें जो नहीं पारा नहीं किसी कार इंवर्स हम उसको उच रहा है बस वहीं हो जाए मैंने बोरा था वह पढ़ा भी यूट्यूब कह रहा पे आपके पास में आप उन से अपना क्या है बेटा एक अपरेटिंग वाले इन फ्लोज ऑपरेटिंग का क्या है का है कैस सेल कलेक्शन प्रों डेटर ट्रेड कमिशन ओल्री ऐसी आपके पास में cash purchase of goods, creditor को पैसा दिया, operating खर्चे पे करे, operating खर्चे मतलब business के खर्चे, salary, rent, wages, admin, selling, distribution, खर्चे, income tax पे किया, यह सारे क्या है, operating outflows है, यह सारे क्या operating outflows है, यह सारे क्या operating outflows है, ठीकिना, income tax paid अगर अकेला लिखा है, तो always operating, अगर वो किसी activity के साथ लिख दिया, fixed asset के बेशने पर capital gain tax दिया, तो वो आपका किस में जाएगा, वो investing में जाएगा, otherwise, अकेला word income tax will always be operating, ठीक है न, फिर आपके पास अगला आता है बेटा, जो हमारे पास है, अगली वाली transaction जो investing की है, fixed assets का खरीदना, investments का खरीदना, किसी को loan advance देना, यह तीनों activities है बेटा, आपके पास में, यह तीनों activities है, investing का outflow, और फिर fixed assets का बेचना, investments का बेचना, loan advance जो दिया था, उसके पैसे वापिस आना, और investments के उपर income मिलना, क्योंकि वो जो चीज़ है, उसके उपर जो income आएगी, वो भी इसी में आएगा, so, वो ultimately हो गया, investing का inflow, वो हो गया, investing का inflow, और last में, जो shares issue करे, equity वाले, preference वाले, या debentures या loan लिया, यह सारे कौन से होगे, financing का inflow, financing का inflow, जो business में, पैसा आ रहा है, operating investing के लावा, जो share debentures, loan लिया, इंका आना, पर और cash, है, sir, हमने shares issue करे, other than cash, वो भी आते है, यार, simple सी बात है, जो चीज़े, cash and bank account में आएगी, वो ही लोगे, तो यह चीज़ जो आ रहे है, वो cash ही आ रहा है, और इंको वापिस करना, या इंके ओपर return देना, वो हो गया, प्रोक्रेस दोगे, वो investing में जाएगा, इनके ऊपर in writing commission दोगे, मान लो तो वो जिस activities related खर्च है, उसमें आएगा, तो यह financing आउट्टों गया, हमने सारी चीज़ों का ultimately क्या है, तीन हिस्सों में cash and bank को डाल दे, बस यहां क्या नहीं डला, opening और closing, सारी receipt, सारी payments आगी, इनफ्लोर आउट्टों के opening और closing ने आया, तो इसी को हमने बेटा statement में convert कर दिया, आप activity पर activity करेंगे, उस activity का inflow माइनस आउट्टों करते जाएंगे, तो सबसे पहले क्या आया, cash flow from operating, cash flow from investing, cash flow from financing, और हर activity का निकालने का तरीका कैसे, इनफ्लो माइनस आउट्टों, हर activity का निकालने का तरीका क्या, इनफ्लो माइनस आउट्टों, आप net निकालते जाएंगे, प्लस या माइनस में, प्लस है तो cash generated from है, माइनस है तो cash used in होता है, और जैसी तीनों को add करेंगे, वो बन जाएगा, net increase या decrease in cash and cash, आप जैसी opening balance add करेंगे, आपका closing आ जाएगा, जो आपके पास में balance sheet वगारा में, या जैसे भी वो दिया होगा, तो आपका वो telly हो जाएगी cash flow, मतलब कर balance दिया हो है, तो operating, investing, financing, तीनों को किया, एक बार टोटल, opening डाला, वो closing के प्राबर होगे, अब बेटा इसमें, जो investing और financing है, उसमें तो हमेशा cash वाली value जाएगी, जो मैंने बताई, पूरे chapter में, irrespective, जो मर्जी होजए, दुनिया इधर की उधर होजए, investing और financing में cash वाली value जाएगी, पर जो operating वाल है न, उसमें हमारे दो तरीके होते हैं करने के, कितने तरीके होते हैं, दो तरीके होते, एक होता है, बेटा, direct method, और एक होता है, बेटा, indirect method, एक होता है, बेटा, direct, और indirect, but ये direct और indirect, का role is only for operating, only for operating, it has a use, not for investing, और financing, में, नहीं है, सिरफ operating में उसका रूल होता है ठीक है ना direct method और indirect method जो आता है direct method वो है जो अभी values बताई cash sale collection from data trade commission cash purchase payment to creator income tax दिया खर्चे पेकर यह सारी आपकी कौन सी है चीजे यह सारी है direct वाली indirect वाला different आएगा वो अलग से बताऊंगा ठीक है अब हमारे पास जो चीज आती है हमने क्या करना है direct method में सारी receipts जाली पहले जो पेमेंट्स है आप साथ साथ करते चलो दो चीजों को बस ध्यान रखने सेपरेटली दिखाना होता है यहां पर बाकियों में एक चीज को अगर होता है वो दो चीज आपके पास में क्या है बेटा वो दो चीज है एक income tax paid refund के बाद और एक बेटा extraordinary अगर कोई चीज है हट के जो routine में नहीं है मानलो कोई बहुत बड़ा code का case था एकदम से जीत गए लेट से आपके पास में जो government grant हम बोलते है न refund हो रही है जैसे हमने कल एस 12 में सीखा था कोई भी जो routine के आपके पास go down में आग लग गई उसका insurance company से claim मिला है तो वह आपके पास में यह ऐसी चीज है जो रेक्रिंग नहीं जो बिजनस से routine है बिजनस से related बना नहीं कर रहें बिजनस चल रहा उसी से बट वह ultimately अगर मैं बोलू वह हटके तो उन्हें अलग से दिखाने सेम तरीके से पर अगर fix asset का destroy हुआ उसका claim मिला तो वह investing में जाएगा अलग से वह investing में जाएगा स्टॉक का हुआ तो वह direct में आगा fix asset को उसे अलग दिखाने तो income tax और extraordinary यहां लग आएगा बाकी activities में भी अगर income tax तो नहीं होता पर extraordinary अगर है तो वह अलग से आएगा उसकी presentation last में अलग से करने इसको ध्यान में रखना है उसको ध्यान में रखना है ठीक है और final आ जाएग हमें cash flow statement बनानी है इस साल की using the direct method वह information भी ऐसे दे रहा है कि जो direct method भी लग सकती है indirect method के लिए वह हमें net profit बगारा देगा जो आगे सीखेंगे यहां वह sale purchase की value देगा जिससे cash sale collection from data डाल पाएंगे तो जैसे सबसे पहले क्या दे रहा है सबसे पहले दी total sales 398 करोड है जिसमें स cash sale आपकी कितने 262 क्रोड तो क्या cash sale आएगा yes sir cash sale कितने 262 क्रोड तो cash sale हमारी आ जाएगी 262 क्रोड वो किसमें आएगा operating activity में तो तीन हिस्से आएंगे बटा operating investing और financial sales तो आपने सबसे पहले क्या डाला सबसे पहले डाला cash sale तो cash sale कितने 262 तो यह डाल दिया ठीक है न बटा टोटल नहीं डाल सकते 398 क्रोड 398 गलत हो जाना 262 है cash sale और collection from debtors उसने सीधा दे दिया वो भी 134 क्रोड तो 134 क्रोड क्रोड क्लेक्षन कही बार वो collection की value नहीं देग तो आप account बना लेंगे opening डाला credit sale डाली closing डाला तो collection यहां दे दिया तो easily आ ठीक है न अब आपके पास में यहां पर में बेटा collection from debtors आ जाएगा 134 ठीक है फिर purchases आगी बेटा परचेज आगी परचेज बेटा आपके पास में इस साल में 220 है जिसमें च्रेडिट 80% है तो cash कितनी हुई सर cash हुई 20% तो 220 का 20% cash purchase हुई उतना पैसा तो अभी चला गया 220 का 20% तो वो कितना हो गया cash purchase is 44 और बाकी हमारी क्या होई credit purchase अब credit purchase के लिए मैं क्या बना लूंगा account तो account में opening उसने creditors का balance दिया 84 है वो credit balance होता है closing है 92 और credit कितनी हुई 220 का 80% जो credit purchase हुई 176 और बाकी आपके पास क्या आगी 176 प्लस 84 माइनस 92 168 की payment आगी two creditors यह आगी creditors को जो पेखिया जो creditors को पेखिया वो भी आपके पास आजेगा 168 वो डल गया payment to credit आप account बना दो या bracket में करके दिखा दो account ना लो गया आपके लिए सान रहत है ठीक है ना तो यह आपकी payment आग supplier जो other consumer services के उने भी 19 क्रोड दिये क्या ये भी हमारे पास में obvious सी बात है कि हमारे normal business की येस सर कंजूबल सर्विस है तो ये भी इसी में आ जाएंगे किस में sir operating में 19 क्रोड और आ गया salaries wages ऐसे कोई भी खर्चेब आएंगे employees को दिये 20 क्रोड रुपे in cash वो भी यहां पर आएगा तो हमारे पास में 20 क्रोड रुपे की value ये भी payment में आगी आपकी payment to employees की ये भी operating में आगी फिर fully paid preference shares वाले जो है 32 क्रोड के उन्हें redeem किया equity shares face value 20 क्रोड वाले जो है उन्हें fully paid up दे रहे at a premium of 20% अभी हमारे पास में अभी रीडीम कर रहे preference वा लोग ये किस में जाएगा सरे financing में जाएगा बिल्कुल सही preference shares को redeem करा तो redeem किया पैसे दिये गए और equity shares को allot करा तो allot करा आपके पास में तो वह आ जाएगा मैं सो हमारे पास में क्या होगा 32 क्रोड की redemption करी पैसा दिया और issue करे शेयर किस पर आपके पास premium पे प्रीमियम पर प्रीमियम करें मुझे कोई मतलब नहीं यह को पैसे की वैलु देखने कितना पैसा उया कितना पैसा है बात खत्म सो पैसा गया 32 पैसा आया 24 तो बोगल या-ब तो बीस करोड़ पर बीस परसंत प्रीमियुम ऐए तो आपके पास में 24 क्रोड़ पैसा आया है are good i can do we 있erd दिफेंचेराργ को अमने 20 venture holders को 20 के बतले 10% extra दे के 22 करोड देना है और उनको पैसा नहीं दिया share पकड़ा दिये conversion कर दी क्या यह आएगा नो सर यह non cash यह नहीं आएगा यह नहीं आएगा this is non cash it will not come it will not come not a cash transaction 26 करोड रुपे हमने पेह किया income tax का यह सर आएगा operating में आएगा अलग से आता है ठीके ना income tax का फिर एक नहीं मशीनरी थी 25 करोड की वो भी खरीदी पार्ट exchange of old machinery ओहो एक नहीं मशीनरी खरीदी पर पुरानी देखे कहते हैं पुरानी की किताबों की वेल्यू तो हमारी 13 करोड थी किताबों की वेल्यू हमारी जो थी 13 करोड थी और कहते है नेगोसेशन के दूरू वेंडर ने एगरी किया कि इसको लेके जाएगा 15 करोड में हमारा वेंडर अच्छा निकला मेरी 13 करोड की मशीन की वेल्यू उसने 15 लगाई अब मैंने जो उससे नहीं खरीदी वो तो 25 की खरीदी पुराने की वेल्यू उसने 15 करोड देने हैं 15 की वो मशीन ही ले गया तो मैं कितने दूँँगा सर 10 करोड दूँगा वो कैश में दे रहा हूं तो मैं 10 करोड का अपना क्या रिकॉर्ड करूंगा आउट लो जो पर्चेश ऑफ मशीन रिका है 10 करोड इन्वेस्चिंग में किसमें इन्वेस्चिंग में आएगा यह 10 करो कोचलाid पर इनंवेस्ट्मेंट्स 18 क वाली कॉस ही को बेचा 2 क्रोड के लॉस में तो कितने बेचा 5-いज़ आधा 0 pH की चीज को 2 क्रोड के लॉस पेचा तो 16 क्रोड में बेचा इन्वेस्ट्मेंट्स का इन्वेस्टिंग एक्तिविटी में आएगा mow investing activity में आगा सुला क्रोड ठीक है कि न गेंवेस्टिंग में आ गया ठीक सब तिर तिविडेंट दिया पंध्रा क्रोड का सर डिविडेंट देना हों गया financing में पे की बिविडेंट आपका फ नाएंशिंग में आ गया 19 को opening में 2 क्रोड का cash था तो यह 2 क्रोड का बेटा आपके पास में जो cash है वो opening दिया हम सारी activities का डालेंगे एक एक का जाएगा तो यह 145 आया था 19 यह 119 प्लस में आ गया generated from ठीके ना और फिर आपके पास यह भी 6 प्लस में आ गया यह 25 माइनस में आ गया आपका नेट में बना इंक्रीज 100 का आपने जैसी opening एड किया तो आपका closing आ गया 102 यहां पर आप टेली नहीं कर सकते बिटा आप टेली तभी कर सकते जो opening और closing दिया हो जब नहीं दिया होगा तो आपके पास आप को ही ठीक डालना है ताकि वो ठीक रहे डिविडेंट सिरफ पेड़ वाला ही आएगा सारी चीज़े सिरफ financing में और investing में हमेशा cash वाली value आएगी जिस शुट भी absolutely clear irrespective of any method since direct method था तो इसमें operating की भी cash वाली value जाई इसमें operating की भी cash वाली value जाई क्या यह बात हमें clear है yes sir यह बात हमें clear है यहां तक हमें समझ आ जाता है this was our direct method this was our direct method now comes our indirect method अब बेटा हमारे पास में अगला method आता है indirect यह indirect method का बेटा आपके पास में जो है वीजी बेटा branch chapter की revision मैं एक बार बोल रहा हूं ध्यान से सुन लेंगे और फिर द्वारा उसमें spamming नहीं करेंगे वीजी बेटा branch chapter की revision नहीं हो पाएगे कारणवर्स because of the less available time तो आप क्या करें YouTube पे आप search करेंगे मेरे नाम से मेरी पुरानी और marathon बहुत सारी पढ़ी है YouTube पे आप उससे जाके branch के chapter को revise कर लेंगे इस बार वो नहीं हो पाएगा ठीक है बाकी सारे chapters मैं revise करा रहा हूं जितने अब भी chapters कुछ थे मैंने कल revise करा है कुछ आज revise करा रहा हूं कुछ मैंने पिछले महीने वीडियो चाली थी उसका playlist में playlist आपको share description के अंदर उसमें वो मिल जाएंगे ठीक है ना और वह आप branch को अलग से कर लेंगे अब प्लीज आप spam नहीं करेंगे ठीक है बेटा हाँ कि अरे मैं सर पर लिखे रहांगा branch का chapter यूटूब पर सर्च करके देख लो हाँ ठीक है कि हुआ कि मैं सर पर लिखे रहा है मैं branch आज नहीं कराने बाला अरे दिक्कत ही गत्म हो जाएगे दिक्कत ही गत्म हो जाएगे बिलकुल ऐसे ही करना चाहिए अब थोड़ी दिर में एक और बच्चा आएगा आप देख लिए थोड़े बच्चे भी और आएंगे बीच बीच में सेशन वह लें अरे branch कब करा रहे ब्रांच कब करा रहे कि अगर मेरी बीवी ने अगर देख लिया ना कि अगर मैंने ऐसी कोई चीज अपने माथे बे लिखी है तो फिर देख ले ना क्या मेरे धावड धावड होगी हुप हाँ हैं चलो अच्छा बही आपके पास अगला मैंतोड कौन सा रहा है indigenous method का अगला मैंठ Carlos विट्र लबा रहा है सारी चीजे करने के बाद यह net profit कहां से आता है यह प्रोश तब लगते हैं whenever the two balance sheets are given whenever the net profit is given whenever you don't have the information of sales और purchase जब आपको sales purchase की information नहीं पता होती तो आप indirect method लगाते है primarily वैसे तो कहा ही गया है कि companies बगार के लिए AS3 के साब से आपको indirect method से ही cash flow बनानी क्योंकि इसका logic है हम यह जान सके कि P&L में जो net profit आ रहे हैं वह आपके cash से कैसे टैली कर रहे हैं हम उसको टैली करने जा रहे हैं सो हम शुरू करते net profit which is increase in P&L अब जो balance sheet में P&L लिखा होता है रिजर्व surplus में P&L वो सारी appropriations के बाद है सब कुछ हो चुका है opening में P&L 10 सा closing में P&L 30 है तो यानिके इस साल P&L में 20,000 का net increase आया क्या वो सारी की सारे increases के बाद है सारे के सारे appropriations के बाद ही yes now that will be your charting point that will be your charting point सारे आपके पास में जो है ultimately appropriations के बाद तो हम क्या करते है closing balance of P&L में से opening balance of P&L minus कर देंगे तो ultimately यह आ जागा net increase हमारे पास में जो इस साल का हुआ और उस साल का हुआ अब जितनी भी हमने साल में appropriations करी होती है appropriations जैसे का होते हम dividend declare करते हैं हम किसी reserve में भेजते हैं वह हम सारी reverse कर देंगे dividend देने से profit कम हो जाता है तो हम उसे add कर देंगे reserve में transfer करने से profit कम हो जाता है extraordinary income रिकॉर्ड करी होगी आप उसे भी reverse कर देंगे तो यू विल रिवर्स आल दी appropriations the provision for tax and the extraordinary item to अपने पास में reach net profit before taxation and extraordinary which is step number one है तो आप उस पर पहुंच जाएंगे मैं exact derivation जो लेच्चर में समझाता हूं उस पर भी नहा हूंगा फिर भी आपको अगर reserve provision for tax refund of tax अगर income के रूप में दिखाया तो माइनस हो गया extraordinary का अगर loss था तो add हो गया अगर फाइदा था तो माइनस हो गया यह सारी चीज़े आप reverse कर दोगे खर्चों को add back income को minus तो आप पहुंच जाओगे profit before tax and extraordinary अब आपके P&L में बेठा अब आपके P&L में यह जो P&L आ रहा है this is profit before tax and extraordinary नाओ आपके P&L में बहुत सारी non cash और non operating चीज़े पढ़िए है we have to deal only with operating we have to deal only with operating आप P&L में interest on the venture भी डाल रहे हो आप depreciation भी डाल रहे हो income on investment भी डाल रहे हो fixed asset को बेचा उसका profit loss भी डाल रहे हो तो माल लो income on investment dividend on investment भी माइनस कर देंगे profit on sale investment भी माइनस interest on debenture, interest on loan, depreciation, underwriting commission, goodwill amortize करी यह सारे add हो जाएंगे so adjustment for non cash and non operating चीज़े depreciation, interest, premium expense, discount, goodwill, patent amortize, loss on sale on investment सारे add हो यह plus हो गे interest income, dividend income, rental income, profit on sale on investment यह माइनस होगे क्यों क्योंकि यह P&L में गई है income के तौर पर इनसे profit ज्यादा देखर है पर यह बेटा तभी होंगे अगर यह P&L में गई है जब यह P&L में गई है तभी होंगे items उपर नीचे हो सकते हैं उसमें कोई दिक्कत नहीं है आपका आ जाएगा profit before working capital changes इसे मैं दूसरा तरीका भी बोल सकता हूँ इससे अगर आप नीचे से देखोगे तो आपने काफी चीज़े reverse करके उपर पहुंच गे ट्रेडिंग काउंट के उपर से देखोगे तो इससे पता है क्या बोल सकते हो जीपी माइनस ऑपरेटिंग खर्चे जीपी तक आता है जीपी में से ऑपरेटिंग खर्चे सिरफ माइनस की है अपने business के salary वगरा जो डलीवी होगी P&L में salary rent वगरा तो उपर से आओगे तो वो अगर नीचे से जाओगे तो उपर आगे अब बिटा P&L में गई है क्या credit sale credit purchase खर्चे गई है accrual case आप से जबकी जबकी मेरे operating activity में direct method में आती है cash sale collection from debtor payment to creator खर्चों की actual payment तो मुझे क्या करना है मुझे changes in working capital डालना पड़ेगा changes in working capital तो उसमें simple सी बात है अगर आपके बेटा current asset में गिरावट हुई है debtor opening में एक लाख है closing में 70 है तो बेटा यानि के collection जादा होई होगी तो add कर देंगे अगर बढ़ रहे है तो collection कम हुई है माइनस कर देंगे तो current assets का rule क्या है अगर वो increase हुए है तो minus decrease होई है तो add आपके पास में current liabilities में अगर बढ़ रही है तो आपके पास में add decrease होई है तो minus current liabilities कम होने का मतला payment ज्यादा करी या आउट फ्लो होगया बढ़ रही है तो कम पे किया तो saving हो गया तो इतना add होगया आपके पास में तो simple सी बात है पर यहां सिरफ कौन से वाले current asset current liabilities है अब आपरेटिंग वाले अब आउट्चेंडिंग इंट्रस्ट का चेंज रोटी न डालेंगे आउट्चेंडिंग इंट्रस्ट का रिवेंश आएगा किसमें financing में यहां सिरफ operating वालों का आएगा operating वालों का आएगा अब हमारे पास में यह सारी चीज़े करके आपके पास आगया cash generated from operation और उसके पास फिर दो ही चीज़े बचते इंकम टेक्स पेड refund of tax purchase करके जो भी है और एक extraordinary का अगर कोई पैसा मिला claim वगरा का तो वह एड हो जाएगा तो वह जैसी आपने किया बैसी आपके पास में क्या हो जाएगा तभी की तभी आपके पास में क्या आजाएगा फाइनली direct method से आंसर आजाएगा कुछ चीज़ों का बेटा आपके प deduction भी बनाना है accumulated deduction तभी बना सकते हो तभी बना सकते हो जब उसका opening और closing दोनोर गीवन होगी उस case में asset account cost पे बन रहा है क्योंकि deduction accumulated पर पढ़िए अगर accumulated नहीं है तो फिर asset account WDV पर बन रहा है तो accumulated बनेगा कब only जब opening closing accumulated given होगी और यह आप बनाओगे क्यों क्योंकि इससे न इकल के आ सकते fix asset कितने में खरीदा कितने बेचा एनी केन बी और बैलेंसी फिगर या डेप्शन या परचेस की फिर आता है बेटा आपको कभी भी आपने change consider नहीं करना दो चीजों का provision for tax और dividend payable का provision for tax और dividend payable का क्योंकि हम हमेशा क्या मानते हैं अगर कुछ नहीं बोल रहा ओपनिंग वाला pay किया है closing वाला provide for की है तो अगर provision for tax opening में 1,500,000,000 तो मैं 50 का नहीं बोलेको मनें बोलेको पिछले साल वाली 1,000,000 ती वह इस साल दी है और जो इस साल दी है वह इस साल पी इले मेडल है तो अगर हमार को कुछ नहीं लिखा तो हम यह मानते हैं opening वाली paid और closing वाली प्रोवाइड पॉर ठीक है ना और अगर आपको उसने पेमेंट किया प्रोवाइड पॉर की वैल्यू अलग से दे दी जो की मैच नहीं कर रही ओपनिंग और अगर क्लोजिंग से तो आप बनाएंगे दूसरी वैल्यू निकालने के लिए तो अकाउट बनाएंगे दूसरी वैल्यू को निकालने के लिए ठीक है न याँ पर हमारे पास में क्या चीज दिया रखेंगे औरerca को प्रोवाइट फ़र मानेंगे अगर कुछ नहीं लिखा अगर अलग से कोई वैल्यू दे दी डिक्लियर की आप प्रोवाइट फ़र की पेमेंट की तो आप दूसरी वैल्यू के लिए क्या करेंगे अब यहां पर चीज आती है काजल बेटा आउट्चेंडिंग इंट्रस्ट और डिबेंचर तो पेमेंट निकालने के लिए आउट्चेंडिंग का रेलिवेंस तो उसी में जाएगा न ठीक है तो वह चीज इसलिए हमने बोली देन बेटा यह मैंने फिक्स एसेट का आपके ल स्कॉस्ट दे रखी हमें मानलों बारा लाग और सोला लाग और एक्क्यूम्लेटिट दे रखी है कहता एक मशीन जिसकी बुक वेल्यू है नाइन्टी थाउजन डेप्शन जिस पे लग चुकी है सिक्षी उसको बेचाए बीस जार के लॉस है और एक और मशीन है बेटा ना तो आप अलग-अलग ही अकाउंट बनाएंगे क्या बनाएंगे बेटा अलग-अलग ही अकाउंट बनाएंगे तो इस केस में बेटा आपको क्या करना पड़ेगा इस केस में बेटा आपके पास जो है ध्यान से सुनेंगे आपके पास plant machinery का opening डाला बाराला और सूलर लाग accumulated का डाला आपका 3,00,00,00 और 5,00,00 ठीक है ना accumulated का कितना डाला 3,00,00,00 और 5,00,00 यह हमने डाल दिये opening लोगी अब आपने जो एक तो machine खरीदी है तो जो खरीदी है बेटा आपके पास में वो खरीदे 90,000 की तो entry बनी होगी machine to share capital to premium या आपकी 90,000 की आगी split होगे यह split होगे जिसका cash flow में कोई रोल नहीं आगा machinery account में तो आएगा machinery में आगा तो machinery to share capital to premium होगे और फिर हमने एक बेची है अब जो बेची हो उस पर accumulated कितनी लगी आज तक 60 तो 60 से accumulated कम हो गई और वह इधर आ गई यह बैचा कितने पे सर 90 की book value वाली है 20 के loss में पीचा कितने हैं सर 27,000 में बेचा और 20 का loss हो गया 70,000 में बेचा और 20 का loss हो गया तो 70 भेचा और 20 का loss हो belongs हिर वाख और आपके पास आपके पास में इस एकाउंट से हमें किया आगी बैलेंसिंग फिगर उस सबस्क्राइब फिरागी आपने कितने की खरीदी है और इस लागी जो नहीं कहाय का जाएकश का जाएका डिकर में फानेंसिंग में तो कुछ नहीं है इन्वेस्टिंग में आपके पास में जो खरीदा और बेचा वो आएगा जो बेचा उसकी वेल्यू और जो खरीदा उसकी वेल्यू है इन्वेस्टिंग में जाएगी पैसा आ रहा और जा रहा हूं operating में क्योंकि P&L में इसमें से कुछ values गई होगी एक loss गया होगा एक depreciation गई होगी तो वह P&L में गई होगी खर्चों के रूप में नुकसान के रूप में तो उन्हें add back कर देंगे उन्हें क्या कर देंगे add back कर देंगे in indirect method इन indirect method तो उसको हमें add back करना पड़ेगा depreciation को भी और loss on sale of fixed asset को भी वह P&L में गया होगा तो उन्हें add back कर देंगे ठीक है अब बेटा हम अपने पास में question पर चलते जिस question के जरी हम यहां पर समझेंगे कि यह आपके पास कैसे solve किया जाता है इसके question को question को कैसे solve किया जाता है मुस्पर आते है ठीक है फॉलेंग आर्दी summarize balance sheet दे रहा है बेटा आपको on 31st March 21 and 22 प्लीज हमेशा एक चीज़ का ध्यान रखें question में question जैसे मर्जी balance sheet दे सकता है कभी पहले opening फिर closing या पहले closing फिर opening आप उसको ध्यान में रखेंगे क्यों क्योंकि वह change समझने के लिए तो dates पे ध्यान देंगे तो यहां पहले opening है यह वाली और यह वाली closing प्लीज ठीक है अब हमें यह सारी चीज़े दे रहा है 31st March को machinery भी खरीदिया 125 की machinery और खरीदिये बेटा परचेस की for consideration of 1,00,000 equity shares के तौर पे income tax provide किया गया investments को बेचा 10,000 के profit में जो केप्टर जर्म में किया कोई machinery बेची नहीं है और डेप्शन लेंड और बिल्डिंग पे लगे 20 यह आपको सारे points लिख दिए कहले है cash flow बनाईए litre method से अब बेटा हमारे पकास में ध्यान से सुनेंगे मेरे बात को ध्यान के मेरे बात को आपके पास में यहां पर में क्या होने वाला है यहां पर में १ालy ना Fit 통이집 लेंट को सब्लॉठ और अपके पास न होगा मशिन्रे Considering पहले बना सब्सक्राइब दोन जीजर सब्सक्राइब टोर तो मैं से जो निकल के आजाएगी तो मुस्ची अपके चीज़े डाल दूंगा तो वैलन्स ब्राइब रड i− delays करेड़ व्लारत टोको क्योंकि यह एक्यूमलेटी डेफशन अलग से नहीं है तो यह एकाउंट डवलुडीवी पे बन रहा है वह डवलुडीवी पे बन रहा है और आपके पास में मशीनरी के पॉइंट कौन कौन से मशीनरी खरीदी है 125 की मशीनरी खरीदी है अमने एक लाग की जो कुटी शियर देके है और मशीनरी कोई बेची नहीं है तो हमारे पास में अल्टिमेटली बेटा 125 की तो पैसे देके खरीदी थी और एक लाग की शियर्स इशू करके है तो यही दो information दी है और balancing figure के आगी हमारी depreciation क्योंकि sale बगरा कोई है नहीं तो action आपकी balance figure आगी वह इसी account से आजाएगी क्योंकि हमारा accumulated action नहीं बन रहा नहीं तो accumulated से आ रही होती है तो मशीन बन गया तो यह तीन point का रोल मशीन होगा अभी मैं cash flow पे जाऊंगा पर पहले मैं ledger account बनाता हूं उन चीज हो के जिससे relevance है जब तक आप यह नहीं बनाओगे तब तक आप हमेशा confused रहोगे ठीक है फिर आते हैं पेटा income tax का income tax opening में 50 है closing में 60 है और income tax provide कितना क्या 55 income tax provide कितना क्या 55 तो हमारा opening में 50 है closing में 60 है provide क्या 55 तो payment आगी balancing figure 45 यह payment आगी यह payment आगी यह ठीक है न 45 की तो मैं balancing figures को circle कर रहा हूं वैसे मैंने लिखा वर फिर डिविडेंट पेबल की वैसे जरूरत निया बना रहा हूं पर जरूरत नहीं आपके पास में बना जरूरत नहीं तो हमारे पास में जैसे है डिविडेंट पेबल है बेटा ओपनिंग में एक लाक है closing में 125 है और पे कितना की है एक ला तो यह बात clear होगी ने ओपनिंग वाला इस साल पेड है एक लाक ही पेड है और closing वाला एक लियर किया 125 तो वह नहीं भी बनाओ गया आपके पास में इजी हो जाएगा पर आपने बना रहे हो तो कोई दिक्कत नहीं ओपनिंग वाला पेड हो गया और और closing वालो जो वह प्रोवाइट फॉर 125 वाला 125 आपका क्या है प्रोवाइट फॉर तो आपका मैच कर गया डिफर हो रहा था तो पका फरक पड़ता वह आपका डिरेक्ट ली है ठीक है ना फिर के influence इब investment और ओपनिंग में सी यह क्लोशीं में 50 की है तो वेटा अमने कितने की बेची आ सुराव 510 की बेची अब वह कहता है जो हमने बेची है ना इस साल वह हमझने जो बेची है 10,000 के प्रोफिट में बेची है और वो प्रॉफिट को हम कैपिटल रिजर्व में लेके गए है 50 वाली को बेचा है 10,000 के प्रॉफिट में मतलब 60 था हुजे में और वो 60 का जो प्रॉफिट है वो हमारा 10,000 कहां जा रहा है यह प्रॉफिट आपका 10,000 का दिखरा होगा बैलेंस शीट में कैपिटल रिजर्व के नाम से क्या यह प्रॉफिट में गया है नहीं तो क्या जब हम अपने पास अपरेटिंग एक्टिविटी में फायदों को माइनस करेंगे नॉन कैश नॉन अपरेटिंग तो क्या यह माइ यह प्रॉफिट में गया ही नहीं तो इससे नहीं रिवर्स करूंगा यह आपके पास बैलेंस शीट में देख सकते हैं यह कैपिटल जब यह दिखरा 10,000 का यह रहा वह क्लोजिंग में जो आपका अभी गयावा है तो आपके पास में जब गया ही नहीं तो माइनस नहीं अब हमारे पास में क्या करना है हम जब कैश फ्लो बना है हमारे वर्क नोट आ त्यार होगे अब यह अपका स्टार्टिंग पॉइंट होते हैं ऑल्वेस विच इस वन फिफ्टी और वन एटी का चेंज विच इस थर्टी थाउद विच इस थर्टी थाउद नेट प्रॉफिट ठीके आप सो आपके पास में 30,000 का इसमें सबसे पहले क्या करेंगे जितनी भी एप्रोप्रियेशन से इंकम टेक्स की प्रोविजिन एक्स्टराडिनरी वो रिवर्स कर देंगे जैसे आपके पास में रिजर्व में जनरल रिजर्व में धाई लाग से तीन लाग हुआ है तो यह 50 से क्या इंक्रीज हुआ है लोग्या से थेंगे परस्टर्व में तो वह एप्रोप्रियेशन और इंग्र कर देंगे तो वह भी आपका टिक हो गया Do uh 50 000 पिर डिविदेंड कितना declared के और इंकम टैक्स की कितनी प्रौजान देख लू रही थे हमने प्रौवीजान बनाई थी 55 क्यों है तोробına log हो जाएंगे है तो यह हमारा अगए नेट प्रोफिटट टेक्स एंथरॉडरी ठिक न है व क्या करेंगे नॉनक्र में नॉपरेटिइंग चीजिजी नॉनकेृश नॉनक्र अपरेटिइंग चीजे किसे स्टार्ट फिक्स एसेट्स में हमारे पास में अगर देखो गए तो लैंड और बिल्डिंग में तो स्टेट फॉरवर्ड था पांच लाग से तो यह 20,000 की उसने बोला था डेप्रीटियेशन नहीं है कोई सेल पर सेल वगरा नहीं है तो डेप्शन पी एनल में गई होगी यह सर तो यह डेप्शन आपकी एड होगी लैंड और बिल्डिंग की 20,000 ऐसे ही मशीनरी की डेप्शन हमने निकाली थी यह सर अकाउंट बनाया हमें देखना पड़ता है यहां ऐसे साइड में तो और कोई नहीं हो सकता है इन्वेस्मेंट का बेचा होता तो उसका प्रॉफिट अगर पी एनल में गया होता तो माइनस करता वो कैप्टर जम में गया तो नहीं आएगा उसकी इंकम आती तो मैं पक्का करता माइन खर्चो नहीं दे रहा तो मैं कैसे निकालूंगा आप समझ रहे हो तो यह चीज़े जब देगा तो ही तो कर पाऊंगा तो कोई भी और नौन कैश और नौन ऑपरेटिंग चीज़े नहीं है यहां जब नहीं है तो सीधा आजाएगा आपके पास में आपका प्रॉफिट बिपोर व to 8obs कम हो ही 20 से तो adding कर देंगे सब कर देंगे अपके डिक्रीजुएश अंध हो गया फिर ट्रेड रिशेबल 4,00,000,000 से 40 समय चाहा पूपuje dön dön हूं तो क्या कर देंगे मानस कर देंगे यह तीन चीज़े इसके बाद आ जाएगा जो मैंने दिखाए ने cash generated from operations और फिर हम income tax paid minus करते है as a separate item जो कि हमारे account में आया था balancing figure तो income tax paid 45 डलेगा और फाइनली आपका operating activity आगया 190 क्योंकि extraordinary का कुछ भी नहीं है extraordinary का कुछ भी नहीं है वह होता तो वह भी एड हो जाता अगर कोई claim वगारा मिला था investing इसी है investing में सिरफ ध्यान देना है तीन चीज़ों पर fix assets में land building plant machinery और एक investment उनका बेचना खरीदना और साथ में अगर कोई income वगएर है on investments तो हमारे पास में land and building में तो कुछ था नहीं machinery में बेटा हमने अपने पास में खरीदी थी 125 की यह वाली तो आएगी नहीं क्योंकि यह तो shares के दूरूप तो 125 की आपके पास आ गई जो आपने अपने पास में खरीदी है और एक आपने इंवेस्टमेंट बेची थी 50 वाली 10 के profit में 60 में तो कितना पैसा आया कितना पैसा गया मैं फिर से बोल रहा हूं यहां पर में बेटा ध्यान से यहां सिरफ पैसे की ही value आएगी कितना पैसा कितना पैसा गया यहां पर सिरफ वही आएगा तो आपके पास में हमने वह कर दिया माइनस 65 यह आपके पास में इस वाली activity का आगया डिविडेंट अप्रोप्रियेशन के तौर पर जितना गया था वह एड करतो दिया था ठीक है ना वह करतो दिया था है है बोई यह अ पिर आपके पास में आता financing के लिए अगर हम देखेंगे share capital 10,00,000 से 12,00,000 हो रहे हैं यानि कि धाई लाग की share इशू करे हैं पर क्या सारे cash में करें no sir सारे cash में नहीं करें धाई लाग में से एक लाग के तो non cash थे यार जो हमने machinery खरी दिती तो cash में कितने हुए तो देड़ लाग में से एक लाग माइनस हो गया तो देड़ लाग की share cash में इशू है फिर अगली चीज़ आती है आपका डिबेंचर्स लोन उनका इंट्रस्ट या डिविडेंट वगेरा सो लोन दिया है पांच लाग से कितना हो गया चार लाग सार लोन पांच लाग से चार और एक हमने क्या पय किया डिविडेंट इंकम टेक्स पेड़ ऑपरेटिंग में चला जाता है डिविडीन पेड फोनेंशिंग में आ गया सो डिविडेंट पेड मारा कितना था यह वाली वेल्यू थी एक लाग तो ये आ आगया आपका डिविडेंट पेड आपकी सारी सारे पोइंट सीखोगे सिरफ कैश और बैंक बचा है जो भी टैली हो जाएगा सो यह हमारा फाइनली आ गया माइनस 50 नेट चेंज जो आया बेटा वो आया 75 का और फिर इसमें कैश और कैश एकुलेंट बेटा आपके पास में आप ओपनिंग इतना है और क्लोजिंग इतना य वो टैली होगी ठीक है ना हाँ प्राची ने लिखा था हमारी जो आज रोस्चर बनी भी है प्राची जी तो बेटा आपके पास प्राची ने पुझा था एक ही इंकम टेक्स देता है तो उससे एड कर देते ऊपर उनीचे एक नहीं होगा वह आपके पास क्या चीज होगी जली ओप्निंग ओर क्लोजिंग की वेल्यू इसे ही दिखा रहे है तो भी आपके पस में प्रेजेंटेशिंगे ग मिनला देक तो तो अगर income tax का भी माल लो एक ही value आप कहा रहे हो कि provide और paid की safe है तो भी आप करके दिखाएंगे ठीक है ना कि यह सर क्या यह वाला point clear हुआ क्या यह वाला question clear हुआ बेटा कि इंटेरिम डिविडेंट का क्या यह इंटेरिम डिविडेंट तो जो इस साल में उस साल में पेकर दिया उतना ही पी एनल में एड हो जाएगा और फिर financing में दिख जाएगा ठीक है ना कि कि अच्छा ऑच्छा जी अच्छा नौ आँच्छा जी अगे बढ़ते अभी topic खतम थोड़ी नहुंगा है question कराना भाई आभी question कराना है तुम क्या सोच भोग्या खतम हो गया खतम हो गया रहे ऐसे थोड़ी नहौता है यह तो नहीं को बड़े पॉप्टलर question में से यह रहा वो question और institute को बहुत प्यार है इस question से बार बार पूछता है तो मैंने का इस question को भी हमें कर लेना चाहिए हर्च बेटा advance tax का आपके पास वो payment है advance tax की जो भी payment आपने करी है वो operating में last में आ जाएगा क्योंकि वो अगर गया ही नहीं होगा तो उसका reversal नहीं होगा कुछ पर जितना अपने advance tax ग्रूप में पेक है वो last में आपका माहिनस हो जाए कर टेक स्पीड में ठीक है ना अच्छा जी आप मेरी बात ध्यान सुनेंगे यह question paper में आयवा बेटा falling information was extracted from the books of s limited for the year ended 31st March 22 ठीक है यह आपको values दे रहा है बेटा कुछ-कुछ और हमें क्या बोल रहा है नीचे cash flow statement बनानी है इस साल की using the indirect method ठीक है अब यहां पर points देता चल रहा है बेटा हमारे पास में जो points दे रहा है उन points में उसने क्या लिखा net profit before taking into account income tax and after taking into account the falling item 30 लाग बिटा आपके पास में वो कहता है कि जो profit है नो वो cash non operating चीज़ों को तो हमारे पास में 30 लाग starting point है यह net profit तो हमें इन में एड़ बैक अनम जैसे depreciation है on PP तो यह 7 लाग add हो जाएगा तो मैं क्या करता हूं 30 लाग हमारा profit दे रहा है वो पहले से भी 4 टेक्स हो बड़ा तो हो जा यह लिए हो गया थी तो operating में क्या होगा cash flow from operating में हमारा starting point के 30 लाग का net profit उसमें क्या किया बेटा हमारे पास में depreciation on PPE 7 लाग आपके पास में add हो गया साथ लाग आपके पास add हो गया ठीक है discount on issue of debentures write-off किया 45 वो भी आपके पास में non operating है तो वह आपके पास में again क्या हो गया 45 आपका add हो गया ठीक है फिर आपके पास में interest on debentures pay किया 435 तो यह भी आपका non operating है तो add हो जाएगा बिठा और यह जाएगा कहां पे sir 435 जाना है financing में इसने जाना कहा है financing में तो क्या financing में दिखा दूँ यह सर interest on debentures paid हमारा financing में जाना है क्योंकि सीधा उसने paid दिया वैसे प्येनल में जाता है जो accrual के साब से financing में तो paid है तो अगर कोई outstanding वगएरा उसके रिजश्मेंट हो जीगा यहां नहीं लिखा कुछ तो यहां सीधा ही हो गया ठीक है ना पिर investment book value वाली 350 को बेचा है 375 में तो 350 की value को 375 में बेचा तो 25,000 के profit में बेचा तो पीनल में तो profit ही गया होगा तो वही रिवर्स होगा ना हां सर और बेचा जो है वह कॉंसे अक्टिविट हो जाएगा सर इन्वेस्टिंग में सो पीनल में जो reverse होगा बेटा वह वह होगा जो पीनल में गया है विचे प्रॉफिट वह माइनस हो गया और जो बेचा है वह किसमें आएगा इन्वेस्टिंग में सेल ऑफ इन्वेस्टिमेंट्स कितना मेटा 375 375 ठीक है ना फिर अगला आता है income interest on investment 70 interest on investment मिला तो यह भी आपकी इन्वेस्टिंग एक्टिविटी है यह जाएगा investing में और यह P & L में Gia है तो वह मां तो माइनस हो जाएगा क्योंकि इसे profit ज़्यादा हुआ लिए प्रोफिट किया है तक यह payment की value आपकी सबसे last में माइनस होनी है 1280 तो यह हमने सबसे last में माइनस करनी है मैं माइनस last में करके दिखा रहा हूं माइनस income tax paid 1280 ठीक है वो मैं point by point चल रहा हूं आपके पास में जैसे पॉइंट दे रखें फिर कहता है company ने issue करें 60,000 equity share 10 रुपे वाले 20 परसेंट प्रीमियम पे तो 60,000 share issue के 10 वाले प्रीमियम पे 20 परसेंट तो बारा रुपे पे issue करें तो 60,000 इंटु बारा issue of shares आजेगा financing में ठीक है ना तो हमारे पास में जो है 60,000 shares into 12 proceeds 720 थे financing में आगया financing में ठीक है ना फिर बीस अजार preference जड सौ वालों को redeem किया साल के लास जेवे 5 परसेंट प्रीमियम पे तो यह हमारे पास में यहां पर में 20,000 को बेटा 105 पर redeem कर रहा 20,000 को 105 पर redeem कर रहा 20,000 को 105 पर redeem कर रहा तो यह redemption आगी बेटा माइनस हो गया 20,000 into 105 ठीक है ना अब यह 21 लाग आपके पास आ गया मेरी बात समझेंगे यहां पर जो बच्चे का डाउट आता है सर प्रीमियम और रिदम्शन एक लाग जो बनता है में जब question ने लिखा था कि यह पांच चीजे ही गई है नौन ऑपरेटिंग नौन कैस्ट यही मानी गई अगर अलग से कोई चीज आ रही है तो उसे जन्रल लिजब से राइट ओफ कर दिया है सेक्यूरिटी प्रेम से राइट आफ कर दिया हो तो इस बज़े से हम उसको बोलता वहीं बेसलाग वेस वैल्स बनती है उसका नौ पर्षेंट बोलता पर वो मुझे अलग से उपर नहीं कहारा है नीचे दे रहा है गैरा लग टोटल में अगर वह यह एकुटी भी लिखता तो में बोलता प्रेफरेंस वालों को प्रेफरेंस कभी आथा यह टो टोटल तो मुझे कुछ अलग से करने के जुरूरत नहीं है उनकी तो यह आपका 11 लाग आ फिर कहता है एक निया प्लांट 7 लाग की कॉस्ट का हमने खरीदा पार्ट एक्षेंज ऑफ ओल्ड प्लांट पुराने की बुक वैल्यू जो थी वह आठ लाग थी पर वेंडर उसे लेके गय छे में जो बैलेंस ता वह हमने वेंट किया उसे चेक से हमने कितने पृणे करेंट करेंग गया तो एक लाग हमने दिया तो आपका किस परचेस आजेगा फिक्से एसे 1 लाग साथ लाग का खरीदा था पुराने के वेल्यू छे लगा ही तो नेट में कैश कितना गया वन लाग ठीक है ना लॉस का कोई इफेक्ट नहीं होगा लॉस आपके पास बिटा अगेन उसने नहीं बोला पी एल में गया है उसने लॉस नहीं बोला आपके पास में पील में गया है हो सकता है कभी पहले रिवेल्यूएशन करा होगा उससे लॉस एड़्स्ट हो गया होगा जस्ट थो नहीं बोल रहा तो नहीं आ रहा ना इस नॉट अ कम्प्लीट वाला पार्ट ठीक है ना अच्छा जी नौ अगला पॉइंट इंपोर्टेंट है अगला जबकि हम अभी तक उसको दिखा रहे थे 90 परसेंट तो बुक्स के साब से क्लोजिंग वाली 1476 है और जो ओपनिंग वाली है ना वो तो सही वैल्यूड है ओपनिंग में कोई दिक्कत ने है क्लोजिंग का लफड़ा है हो सकता ओपनिंग का लफड़ा और क्लोजिंग सही हो 1640 इसकी कॉस्ट है तो यानि कि मेरी चेंज कितना आया डिफरेंस वन लैक सिक्षी फोर थाउजन का 10 पर्चन जो बना इतने से मुझे क्लोजिंग सोक को बढ़ाना है कि आगर मैं क्लोजिंग सोक इतने से इंक्रीज करूंगा क्लोजिंग सोक बढ़ाऊंगा तो प्रॉबि Eddy की अगе बढ़ जाएगा ऍबर जाएगा आपके पास में पहले एफेक्त तो प्रॉफिट दे दो तो profit आपने बढ़ा लेना है विटा हमारे पास में जो चीज आ रही है वो profit की stock adjustment है profit बढ़ जाएगा 164 से तो profit बढ़ाना है यह हम profit बढ़ा रहे हैं अब मेरे को change in inventory डालना है क्या मैंने अपना stock ठीक कर दिया यह सर्थ अब मैंने जब अपना stock ठीक कर दिया तो मेरा stock कितने का दिखा 1640 का अब यह नहीं है अब कितना है 1640 अब जब मैं change लूँगा तो मैं 1350 से लेके 1640 का change लूँगा 1350 से 1640 का इनुगा 290 से बढ़ा तो 290 माइनस हो जाएगा 290 माइनस हो जाएगा क्योंकि इस चौक बढ़ रहा है तो आपका माइनस हो गया फिर अगला point trade receable 327 से 313 200 हो रहे है तो यह कम हो रहे तो एड़ हो जाएंगे यह बढ़ रहे है तो एड़ हो जाएंगे 26 से और लास्ट यह भी बढ़ रहे है तो यह भी एड़ हो गया कि आपके पास में जो है सारी चीज़े आप कर देंगे बेटा तो cash generated from operations आ गया आपका यह आ गया ओपरेटिंग का income tax minus करके investing पहले ही आ चुका है financing पहले ही आ चुका है सारों को करेंगे एड़ लेस तो आपका आजएगा net change in cash and cash equivalent ठीक है जी और फिर जैसी आपके पास में opening डालेंगे तो आपका closing से वो टैली कर जाएगा तो opening 247 डाला और closing आगे 375 बंदे तो आपके पास में यह चीज़ हो जाएगे यह चीज़ हो जाएगे हां हां कल accounts का paper है और आज नितिन सर इनको capital gain खराएंगे बिल्कुल जी बिल्कुल ले रहे हो मजए एक एक के साथ में ओके ओके सर आप हमें capital gain खरा देना ठीक है न हाँ यह question हो गया हमारा हां सर यह question तो मारा हो गया कि इसके बाद बेटा आपके पास में कुछ हां question बेटा बेटर आप assumption अगर लिख दे कि हमने अपने पास में माना था कि जो net profit है इंदा question वह after considering only the items है तो जो loss of plant है वो एड नहीं किया जो प्रीमियो अडमिशन है उसको एड नहीं किया क्योंकि उसने वह चीजें लिखी थी सरव उनके बाद ही है ठीक है ना इसलिए हमने उनको ignore किये ठीक है ना फिर इसके बाद बेटा हमारे जो है कुछ और छोटे मोटे points है जिसको लेके फिर हम इस topic को complete कर पाएंगे वह points हमें समझ आने चाहिए are profit on inventory नीए बटा inventory का profit नहीं था, increase इन मेंटरी था इन बढ़ने से profit बढ़ जाएगा अब closing shock ट्रेडिंग कॉर्ण में ज्यादा डालोगे यार तो profit भी तो ज्यादा हो जाएगा ना major तो बेटा प्रॉफित भी तो ज्यादा हो जाएगा ना क्लोजिंग शॉक अभी कम डाला था क्लोजिंग शॉक बढ़ जाएगा ठीक है ना अच्छा जी कुछ हमारे छोटे से पॉइंट्स है वह पॉइंट्स के हमारे जो मैं समझने है जैसे लोंस एडवांस जो हमने दिये है और इंट्रस्स एर्न किया किसी को लोन एडवांस हम दे रहे हैं और उसके ऊपर ब्याज मिल रहे है अब अगर वह फ़नेंशल एंट्रवांस है उसको काम ही ही है तो उसके लिए ऑपरेटिंग हो गया अगर नॉन ब्याज है तो भीशा इन्वेस्टिंग है थेकर इंपट्रवाइज को दिया तो हमारे अपने हैं उनका लिए परेटिंग होगया और अगर सप्लायर्स को को दिया तो अगेन वह ओपरेटिंग हो जो फिर अगर लोन लिया है और उस पर इंटरस्ट देते हो तो लोन लेना जो है योव लेना जो है अगर वो नार्मल इंटरपाइस है तो फञेंश के यह लोगों को तो उसके किस्टमर से लिया अगर लोन तो वह तो खत्रा अगर करक्ष्टमर इडवांस हं पैसे prendre थ्य है तो वह original क्लेम का जैसे मैं ने बोला अगर वो loss of stock ये loss of profit ये तो वह operating का एक्ट आुबरी ये lahos जेसे चीजुशा ओजाने एक चोठा क्यूस्ट्टर हम बात करने जारें जडिनरल कहें जिसके अंदरे तो सिर्फ investing का है और ये कुछ चीज़े investing से related हमें जानने वाली है एक दो point film सीखेंगे मैं यहां पर बिता दूंगा TDS की presentation कैसे करते हैं और बाकी आपके पास में एक pre acquisition dividend तो हमें सिरफ क्या पताना है इसमें cash flow from investing as3 के साब से machinery खरीदी बाइ issue of shares क्या machinery shares issue के तुरू खरीदी क्या आएगी no sir machinery कैसे आजएगी क्योंकि machinery तो आनी थी cash में खरीद थे shares issue क्यार non cash है नहीं आएगा non cash है नहीं आएगा ठीक है क्लेम मिला loss of machinery in earthquake ओह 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 यह तो extraordinary हो गया machinery का क्योंकि loss हो तो extraordinary है इसे last में दिखाएंगे 55 तो 55 लास्ट में आएगा बेटा extraordinary claim का पैसा मिला इसे separately दिखाते है last में ठीक है ना फिर unsecured loan दिया associate subsidies को तो यह तो आएगा अभी तो हमने बोला loan दिया subsidies को investment करी तो investing यह पांच लागर पर माइनस हो गया unsecured loan दिया अबने loan दिया उनके ओपर भ्याज मिला तो हमारे पास में यह receipt हो गया तो पैसा मिला यह सर तो यह आ गया कि अब कभी यह मैं सोचना interest on loan हमेशा paid होता है तो वह interest on loan जो आपने loan लिया उसके पर payment करो Pental dividend अबे्टब्स चाहिए प्री acquisition मिल्रहा है जायए पो सेक्विजिशन मिल रहा है प्री acquisition मिलते तो entry होते है बैंकट क्वेस्मेंट के पैसा तो आ घ्राइ और वह investments के ऊपर तो वह आयेगा आपका 600, चाए वो pre अचाए पोस है, ठीक है ना, फिर, diventure interest पे किया, नहीं आएगा, क्यों कि financing है term loan repay किया नहीं आएगा क्योंकि वो financing है यह दोनों financing और investing में नहीं आएगी investing में नहीं आएगी interest मिला on investment 7800 और TDS 8200 का कटके मिला है तो मुझे बताओ मुझे interest मिला कितना 7800 तो मेरा तो आएगा तो 70 बैंक में कितना आए जी बैंक में कितना है but हम presentation के लिए gross minus TDS करके दिखाते है presentation के लिए हम gross minus TDS करेंगे but amount जो भार आएगा उट्र कॉलम में वो तो net जितना मिला वो ही आएगा तो हम interest gross minus TDS क्यों हो गया तो एक तरीके से आप चाहिए inner कॉलम में करके इसे भार net दिखा दीजिए तो TDS ultimately क्या है वो उस activity में ही present हो रहा है तो जिस activity से जुड़ा वाई तो एक तरीके से यहां में कह सकते हैं TDS एक तरीके का outflow हो गया क्योंकि आपको interest कम मिल रहा है उसने TDS आपके भी आपके गवर्मेंट को देती है ना तो आपके लिए तो आउट फ्लो हो गया आपकी तरफ से गवर्मेंट को जा रहा है तो आप दिखा तो आउटर कॉलम में नेटी रहे है ठीक है पर लॉस हुआ बेटा 90,000 वाली चीज़ को 96,000 के लॉस पर बेचा तो बेटा लॉस पर बेचा तो कितने बेचा 90,000 माइनस 9600 कि 80,400 कि 80,400 तो आपके पास में बेटा अगर कोई investment short term है long term है सारी investments में आएगी अगर उसकी reduction ही तीन मिने के अंदर हो लिए तो एक तरीके से cash and cash equivalent हो गया तो इसलिए नहीं आएगा ठीक है ठीक है तो यह हमारे पास में सारा कुछ करने के बाद यूज जिन इन्वेस्टिंग आगया फाइनल डिवेंचर इंटरस्ट टर्म लोग नमारे पास पनेंसिंग था इसलिए नहीं आया मशिनरी जो शेयर से खरीदी उसमें कोई cash outflow नहीं इसलिए नहीं आया और investment इन डिवेंचर शौट टर्म वो cash equivalent है तो वो इसलिए नहीं आएगा ठीक है ना यह चीज़ आगे तो marketable अगर वो अमने खरीदी होती जिसकी छे मीने बाद रिडम्शन होती तो पकात investment चाहिए शौट टर्म है लॉंग टर्म है सब आएगी पर अगर वो up to three months है तो marketable security होगी तो वो नहीं आएगा ठीक है ना तो वो नहीं आएगा ठीक है क्या यह बात हमें clear हुई है क्या यह बात हमें clear हुई है is this absolutely clear है तो बेटा मैंने आपको direct method का भी question करा दिया indirect method की भी दो करा दिया specific activity की जहां आपे points आगे सो more or less आपके पास में points सारे के सारे कवर होगे तो इस वीडियो के अंदर में बेटा हम लोग अपने पास में revise करने जा रहे है अपने बहुत ही छोटे और बहुत ही असान चेप्टर से जिसका राव में बोनस एंड राइट इशू दो वनाव थी smallest chapter सम कहते है के अंदर में और इस पड़िवर चेप्टर की जो बेटा वेटेज रहती है इवन इंदा एक्जामीनेशन वह नौट मोर दें फाइव मार्क्स है कोश्चन भी हर में पेपर में नहीं आता पर जब आता है तो यह आच्छली वह बोनस मार्क से पांच नमर के सबसे पहले बा से होता है एक फुली पेड बोनस शेयर को अपनी तरफ से देना कंपनी के द्वारा फुली पेड बोनस शेयर दिये जाते हैं अल्ली टूदा फुली पेड शेयर होल्डर्स विच इस पर सेक्शन 63 अप्धी कमनी चैक्ट टूदाजन तरीं लेट से एक्जिसिंग कैटल हमार उनका बोनस का अमांट बंता है यह पहले प्रकार का जहां फुली पेड बोनस शेयर जाते है तूदा फुली पेड शेरोलर्स एक दूसरा ओत है फाइदा यह तो देन है तो हमने कहा कि अब पाटली पेड शेयर्स को फूली पेड में कवर्ट कर दिया बिना पैसे मंगाए सो हमने फाइनल कॉल के पैसे दिया तुम्हारा शेर हमने फुली पेड़ दिया तो वो भी तो एक तरीके का फायदा है यह शेरोल्डर्स को यह सर्फ पैसे दिया उनको फुली पेड़ कर दिया और बोनस कितना हो गया तो आप बोनस देते है तो आपके पास पैसा तो आ नहीं रहा ना पर शेर कैपिटल बढ़ा नहीं है सवाल उठा कौन से रिजर्फ करना है तो फुली पेड़ बोनस देने के लिए हमारे तीन सोर्स बोलेगे सबसे पहले आते हैं सी आर और कैप्टर एडम्शन रिजर्फ जो क्रियेट होता है जब आप प्रेफरेंज शेर्स को रिडीम करते हैं जब आप एकुटी शेर्स को सब्सक्राइब करते हैं तो उस रिजर्फ का एकलौता मकसद होता है एक फुली पेड बोनस शेर्स तो वह इस्तमाल के जाता है बहुत ही स्पेशल रिजर्फ है फिर आते हैं जो सेक्शन 52 जिसकी यूसेज आता है पर आपके पास में आप एक छोटा सा पॉइंट आता है कि जो लिस्चीड कंपनीज होती है एस पर दी सेभी रेगुलेशन वह सिरफ सेक्यूरिटी इन कैश को ही यूज कर सकती है जैसे आपने शेर्स इशू किये थे कैश में को पैसा आया था दस वारा शेर 15 पर प्रमानलों आपने बिल्दिंग खरीदी मशीनरी खरीदी बहां पे शेर सकार प्रीम पर इशू केते हैं तो वह तो नौन कैश आने क्योंकि हमां बिल्दिंग मशीनरी आ रहा है तो अब लिस्टीड कंपनी के केस में आपके पास सेभी की रेगुलेशन के साब से वह सिरफ इन कैश वाले यूज कर सकते हैं अधर देन कैश यूज नहीं कर सकत इससे बड़ा क्लीटा के परिभाश्या में नहीं आता तो उसे आप इस्तिमाल नहीं कर सकते हैं यह नोशनल वाला डूनस था सकता है ठीक है ना सर इसको थोड़ा और असान परिभाशा से सी आरा देखिए दो तरीके थे फुली पेड बोने शेयर देना या कनवर्टिंग पार्टली इंटु फुली तो यहां यूज हो सकता है यहां नहीं हो सकता है विदाउट कैश यूज नहीं हो सकता बट यह सिरफ लिस्टीड कंपनी के लिए है अन Chinese वाला तो दोनों कर सकता है अगर उन्लिस्टीड इयुज हें यहां पर यूज ही नहीं हो सकता फिर फ्री रिसर्फ में हम्हें क्यावें बोलते कैपिटल रिजर्फ जो इन इन वाला होता है उसे हम free reserve मानते हैं तो उसे यूज कर लेते हैं in cash का मनलो आपने fixed asset को बेचा और उसका प्रॉफिट आप P&L में लेके गए आपने capital reserve में दिखाया है तो in cash है क्योंकि fixed asset को बेचा था वो profit आपको cash में आ तो वह हमारा free reserve माना जा रहा है इसलिए उसका इस्तिमाल हो सकता है तो capital in cash use हो जाएगा without cash use नहीं हो सकता है जैसे valuation reserve वह without cash है पैसा थुर्णा है तो that cannot be used वो notional है वो नहीं यूज हो सकता जनलिजर्व रेविन्य रिजर्व पी एनल सर्प्लस आल दीजर्व तो यह यूज हो सकते है तो अब यहां पर एक छोटा सा cash assume करते हैं तो हम उसे इस्तिमाल नहीं करेंगे अगर कुछ नहीं लिखा तो capital के बारे में question को बताना पड़ेगा कि वह in cash portion कितना है तो ही आप उसे use कर पाएंगे वरना आप use नहीं करेंगे ठीक है ना और हम एक sequence से करते क्योंकि यूसे इसके साब से पहले सबसे हैं आप यूस करेंगे रिजन मिंग क्योंकि वह सबसे restricted है फिर आइड़ी सेक्यूर्टिस और फिर फ्री रिजर्फ आ जाते ठीक है ना वह आप उनमें जैसे मर्जी उस कर सकते और converting partly into bully में तो है फ्री रिजर्फ वहां तो बात ही नहीं आती वहां तो से क्यूर्टिस वाला ठीक है जो हमने अभी लिखा जने जापी और टूबोनस टूशेरोडर तो हमने यह बताया कौन कौन स्रीजव यूज़ हो एकिस परपस के लिए जो बोनस देना और जब बोनस एच्टुली में इस्टू कर दियो तो यह दो में इन्टी के अंदर में आधे हैं बोनास टो तो नेट ईंटरी जो बरएंगी ओधार दो आली टीन आली यह इन्टी सका मोरे कैटल बढ़ती ने टेंट रही है सरकोश्चन भी करा दीजिए लो बेटा एकोश्चन करते हैं जिस टाइप का कोश्चन मारपस आता है एक स्ट्रेक्ट दे रखे बैलेंशीट का एक्स लिम्टिटी का तर्टी फर्स्ट मार्श ट्वेंटी का ऑथ और तुराइज द फाइनल कॉल मंगाई 2 रुपे की 360 और एक कॉल मैंने रिसीव हो गिए तो पैसा रहा है रिसीव हो रही है कैश में ठीके ना उसके बाद कंपनी ने डिसाइड क्या रिजर्फ को कैप्टलाइज करेंगे बोनस के तौर पर वन फॉर एवरी फॉर शेयर से कहरा सेक्यूरिट प्रीमियम में एक लाक में जुड़ा है प्रीमिंटी थाउजन का उन शेयर्थ का वेंडर को दिये थे पॉर मशीनरी के लिए तो प्वेंटी थाउजन नॉन कैश हो गया तो बाकी यानिके इन कैश हो गया जर्नल इंट्रेश जा लिए आपके पास और एक्सक्राइड बना और दोर पे कि आपकी कॉल है तो पहले क्या होए शेर फाइनल कॉल तूशेर केपटल सेवन ट्वेंटी थ्री लिएक शिक्षिज तूज़न टू और रेसीव उई तो बैंक टूशेर फाइनल कॉल सेवन लैक ट्वेंटी तूज़न वह ड्यूई और रेसीव हई अब आता है बेटा बोनस के लिए आपके एकुटी शेयर्ट क्या फुली पेड़ पोगे ये सर्थ और उंका माउंट थाटी सिक्स लैक विग्डा मॉंत है थाटी सिक्स लैक वन फॉर एवरी four की स्कीम है वन फॉर एवरी स्वोर की बिटा आपकी स्कीम आ रही है तो थ्री लैक सिक्षी थाउजन शेयर्स है और यह हम फुली पेड़ को दे सकते हैं तो थ्री लैक सिक्षी थाउजन का वन वैफ फॉर कितना हो गया सा 90 थाउजन बोनस और 90 थाउजन मतला मौंट के साब से होगे बै सिर्फ अपने पास में कैस्ष वाला अपने यूज कर सकता है तो यह वन लैक में से कितना होगा सिरफ एटी थाउजन मार पास तो टू फॉर्टी आपका सियरार हुआ सेक्यूरिटिस प्रिम आपका वन लैक में से बेटा 20 यूज नहीं हो पाया तो सिरफ कितना यूज अब टोटल में नौलाथ तो बाकी पीएनल बैलंसिंग फिगर हो गया आप जैसे मर्जी कर सकते वैसे पर एक जनली सुडेंट के लिए सान हो जाते है अगर वो सीक्वेंस में यही फॉलो करता है कि कैप्टेश अगर है जनली जैसे मर्जी कर सकते हैं तो यह पीएनल हो गय घ्रिजर्फ कम हुए आपके पास और बॉनस है और बोनस क्यापिटल आप के पास क्या मांगता साथ में बैलंशीट का एक्ष्यक तो बैलंशीट का एक्सित कैसे बनता है आप टो अपने पास प्लस यह अपने पास तो फिटा आपने पास जो दिखानी है वह तो 50,000 प्रेफरेंस के 30,000 थे वह 30,000 यह तो वह 30,000 यह प्रेफरेंस वाले तो अब एकुटी में थोड़ा सा ध्याल से एकुटी के पहले मैं इसूट डालता हूँ और आपने बोनस दिया तो 360 प्लस 90 कितने होंगे साड़े चार लाग तो आपके यह आगे साड़े चार लाग 4,50,000 शेयर अफ टैनीच फुली पेड 45 लाग आपको यहाँ पे शेडियूल 3 की रिक्वार्बेंट के साब से यह बताना नहीं वारे है कंपल्सरी है ज़रूरी है क तो बेटा आप इसमें लिखेंगे 90,000 शेयर इस्ट बाइव बोनस एक्जामिनर इसका नंबर रखते है इस डिस्कलोशर था अब प्रॉब्लम एक चोटी से आगी यह हमारी 48 लाग की टोटल दो होगी शूर सब्सक्राइब हमारी ऑथराइज बेटा कोस्चन में 4 लाग थी कि आप 4 लाग दिखाएंगे सर नहीं सर ऑथराइज कम तोडी नहीं हो सकते तो बिटा इवन कंपनी को सारी लीगल फॉर्मलिटी ऑथराइज की इंक्रीज की पूरी करनी पड़ते है बोनस से पहले क्योंकि आपका इसूर सब्सक्राइब यहां पर आगे चली गई तो वह तो ऑथराइज विमारी कितनी हो जाएगी 450 हो जाएगी अगर हमारी पहली जाद हो थी मालों पांच लाग फिर तो पांच लाग आती बड़ अगर इसूर सब्सक्राइब और उतने पर आ जाएगी जितनी इसूर सब्सक्राइब है हम यहीं बानते लीगल रिकॉर्मेंट सा आएगा निए वह तो खतम हो गया जनल इस अब आएगा निए वह भी खतम हो गया सेक्योरिटी भी हमें 20 बचा तो वह आ गया और प्याइनल में बेटा आपका कितना था सब्सक्राइब कर लिया था हमारी एंटरी में तो चे लाग में से 220 माइनस हुआ तो कितना रहा गया और यह पूरलेक आगया और आपका दिख जाएगा ठीक है ना और साथ में यही मानते कमणी ने सारी लीगल पूरी के सारे रेजुशन पास किये लीगल पूरी करिये बोनस की और सारी लीगल फॉर्मेंटी और इस की भी पूरी गड़िया यह आप नहीं भी लिखेंगे चल एक्जाम का पांच निमर का कुश्चन है फॉलिंग आइटम्स आपको ट्राइल बेरेंस में दे रखे स्चार लिम्टीड के 31 मार्च के एटी ताउजन शेर तैनीच वाले एट पेड़ा पैलेट से कैप्टर में 45,000 प्रॉफिट ऑन सेल ऑफ मेशीन रिखा है री वैलेशन यह पार्टली पेड़ को फुली पेड़ नहीं कनवर्ट के जारा बुने वह नहीं है वह अगर वह का बहुत होसार है आपके सिरफ रिजर्फ और एंट्री डलगे यह है फुली पेड़ देने हैं उसके लिए पहले फुली पेड़ होने चीए तो वह आपकी फाइनल कॉल मं चीज आती है आपके शिर्फ सारे के सारे पुली पेड़ होगे अब डिसाइड किया कि हम बोनस देंगे टू फॉर एवरी फाइब फाइब शेयर्फ एन इसके लिए मिनिमूम रिदक्शन होगी फ्री रिजर्फ हो तो आटोमेटिक सी बात है मिनिमूम से मिनिमूम ही करते ह है सो 80,000 पहले है और टू फॉर एवरी फाइब करना है तो कितने होगे सर थर्टी टू थाउजन शेयर्फ होगे और अमाउंट के साफ से बन गया तीन लाख बीस स्या तो 320 यूज करना है पहले किसको सी आरार को 75,000 फिर आपके पास मेटा सेक्यूरिटी स्प्रिम कितना 60,000 सो 75,000 सेक्यूरिटी सिक्टी थाउजन एस्यूमिंग ऑविसली इन कैश तो बात ही करता है तो इन कैश मानते हैं फिर बेटा आपके पास मेरी वेलेशन जबा सकता है नो सर अब बेटा कैपिटल इन कैश वाला है तो उसे यूज कर लेंगे 45,000 जो ऑन सेल ऑफ मशीनरी है ब और 320 करने तो बाकी कहां से आ गया बाकी जनलिजर्फ से आ जागा बेटा हमें पीएनल की जूद नहीं पड़ेगी तो हमारा जनलिजर्फ से आगए बैलेंसिंग फिगर 140 तू बोनस तूशे रोल्डर बोनस तूशे रोल्डर टो इकुडिशर कैटल सो हम अपने पास में ब कुशन था बिल्कुल यह असान सा कुशन था लॉलीपॉप कोशन था ठीक है ना यह सर यह कोशन भी हमारा हो जाता है आपकी लास एंट्री डल जाती है नो एक छोटी सी सेवी की रेगुलेशन है 294 जो बोलती है कि कंपनी जब भी बोनस यह देने जाती है और आपके पास आपकी बैलेंशीट में अगर मान लीजिए कोई कंपल्सरली कंवर्टीबल डेट दिख रहा है मतलब डिबेंचर दिख रहे है जिनको थोड़े समय के बाद जाके उन्हें एकुटी में करेंगे आज अपने एक्जिस्टिंग एकुटी शेरोल्डर को बोनस यह देने जा र वो तो आप अपने एक्जिस्टिंग वालों को दे रहे हैं मालों के कल के डिबेंचर वालों को दो मीने बाद जाके इकुटी शेर देने पड़ेंगे तेन थाउसे तो उनको भी 10,000 मिलेंगे मिलेंगे साथ की साथ 10,000 तो बाई 5-4000 बोनस शेर में मिलेंगे और उसके इतने आपके आज ही होने चाहिए सो वह यह कहता है कंपनी बोनस इश्यू तभी करते एकुटी वालों को ओनली फिटेज में रिजर्वेशन ऑफ इकुटी शेर्स ऑफ दी सेम क्लास इन फेवर फोल्डर ऑफ आउट्चेंडिंग और उन्हें कनवर्जन के समय सेम टर्म और प आपका टॉपिक आता है तैने राइट इसु रिज़ राइट इसु राइट इसु राइट इसु होता है जब आप एग्जिस्टिंग शेर्वोल्डर इस धो आपको पैसा चाहिए और वह पढ़िति पूछ रहे है कि तुम शेर्स खरीदना चाहते हो की नहीं तो उनको मौ प्रपोशन अपनी एक्जिस्टिंग एक टाइम प्रेट के अंदर जो इसमें प्राइस होता है बेटा हर शेयर का वो जनली कम होता है मार्किट के दाम से तो उन्हें सस्ते दाम पे दिया जाए मार्किट में अगर भाव मालो 50 रुब चल रहा आपको 40 में उफर किया जाएगा जनली कम पर होगा 40-45 जैसे भी है तभी तो आप कंपनी से लोगे वरना तो मार्किट से नहीं ले लोगे येस राइट्स ऑपन ट्रांस्फरेबल भी होते हैं जिससे होल्डर उनको अपने पास मार्किट में बेस सकता है अपने हख क्योंकि अल्टिमेटली पैसे तो 40 पुछते आप से वेल्यू अफ राइट क्या होता है नो वेल्यू अफ राइट का एक पॉर्मला यहां पर कम राइट माइनस एक्स राइट कि बेसिकली हम हग के नाम के जो अपना हग बजरों उसके कितने पैसे लिए अब वो निकालने के लिए हम एक सबसे पहले चीज नि है कम राइट प्राइज चल रहा है 50 और कंपनी ओफर कर रही आठाइस में और स्कीम लेकर आई है वन फॉर एवरी टैनल तो एक राइट प्राइस क्या हुआ वेट इवरेज प्राइस आज दस शेयर का मार्केट में दाम के चल रहा है 50 तो 10 इंटू 50 नंबर आफ शेयर कित आवरेज प्राइस कितना आया विजिस पॉर्टीगेट और इसके बेस पे निकल जाएगा वेल्यू आफ राइट विच इस 50 माइनस पॉर्टीएट कम राइट माइनस एक्स राइट सो वह आता है 50 माइनस पॉर्टीएट दोर पे विच इंडिकेट कि जो भी परसन अपना ह हक बेच रहा हो से दोर पे नाम के लेगा जिस से होगा क्या वह दस चेश चेस्ट केंदले दे रहे तो वlook इस tapi पे चार्ज करेगा तो अगर वह कंपणी से खरीद रहा है 28 रुपए कंपनी से खरीद लेगा पर अपना हग अगर किसी और को बेच रहे ना वह परसन कंपनी गोट और वो इसको 20 उरुपे देगा इसको भी देगा तके उसको भी अवरेज कोस कितने की पढ़ रहे है 48 की ही पढ़ रहे है जिसको भख बेचने लगा है उस दूसरे परसन को जिसके बेच पर जाके एक शियर खरीद सकता है तो यह चीज आपके पास में आती है हमें कोश्चन में जनली वह पूछता है वेल्य ओफ राइट और एक पूछ लेता कि जर्रल इंटी डाली है तो वेल्य ओफ राइट बेटा आपके पास कैसे निकलता है तो वह कर लेते हैं कंपनी ने ओफर करें नए शेयर बेटा हंडड़ इच वाले 25 परसेंट प्रिमें पर देट में 125 पर हंड़ वाला 125 पर एक्जिस्टिंग ओल्टर को बेसीज़ बेटा 145 कम राइट प्राइस दो प्राइस उसे प्रीमें बेर ना तो 125 पर तो पांच चेर 202 पर चल रहे एक नया शेयर 125 पर क्या तो टोटल 6 शेयर का एवरेज प्राइस कितना हुआ वह वाया 187.5 दिस एक्सलिट पैन्व पांच सेयर का प्राइस दोसो चल रहा है एक नया शेयर 125 पर इश्यू किया 100 वाल जहां पर जनल एंटी पूछ रहे था जनल एंटी कमणी के केस में बड़ी क्लियर है कमणी तो जितने में इस्व करें पिछले में 125 कमणी को 125 बिलेंगे चाहे वह एक्जिस्टिंग अपना किसी और को बेचा था वो दे कमणी को तो वही मिलेगा ना सो कंपनी के शेयर केप्टल मान लिज़े 25,000 शेयर से टेनीच वाली उन्होंने राइट शेयर इस्व करें वन फॉर एवरी पूर है पार पही मदब दस वाला दस पही एज्यूम करो सबने असेप्ट कर लिए राइट इस और सारे पैसे मिल के एंटी डाल तो कितने शेयर कर र इंट्री के आगी बैंक टू शेयर केप्टल जो बच्पन में सीखते तो नौर्मल जर्नल इंट्री आपके पास आ जाएगी और अगर प्रीमियम बहुत है दस वाला बारा पे लेट से पिछले में ता सवाला एक सो बच्चित तो उतना शेयर केप्टल प्रीमियम हो जाता ह तो कोशन इसमें दो पूछे जाते राइट इसमें तो बोनस भी आजाता है राइट इस पांच नमर का कोशन आता है बेसिक जर्नल इंटिस है वह हमने सारी सीख ली कैलकुलेशन नहीं सीख ली यही इस चैप्टर के अंदर में करना है इस से आपका चैप्टर पूरे का बस कुछ पर्टिकुलर चीजों पर आपको ध्यान रखने अगर वो चीज़ें हमारी क्लियर है तो आपके यह चैप्टर में बोनस मांक्स है वह हमें पॉइंट्स आपके पास बेटा क्लियर कर वे थे तो मैंने आप लोगों के पास में वह पॉइंट्स को समना जूरी है च होता क्या है कि कंपनी जो है वह एकदम से नहीं बन जाती जिस दिन बिजनस खरीदा गया कंपनी को बनने में इंकॉर्पुरेट होने में लीगल फॉर्मेल्टेस पूरी करनी पड़ती है तो दर लॉट अब लीगल रिक्वार्मेंट विच है जिसकी वज़े से कंपनी की इ और यहीं कैपिटल नेचर का रीजन इस क्योंकि आपके एक्जिस्चन्स नहीं आए थी अदेट ऑफिन इनकॉर्परेशन इसवर देट कमिंग इन्टु लीगल ऐग्जिस्चन्स तो उसके बाद का जो प्रॉफिट लॉस है वह पर में क्या करना है हमारे पास में बिटा क्या करना है तो हमारा बिजनस खरीदा आपने एक अपरिल बीस को इनकॉर्परेशन एक अगस को और साल खतम हो रहे जितने महीने से पहले क्यों से हमोते प्री पीरिट और वो कैपिटल नेचल का प्रफिट लॉइस और बाद वाता है यह प्रीवाल है अगर वह क्यों होटाने बेसे थो जाता है और अगर लोग दो च्ल вик compress hot contentgowर और अगर भी उसको भ हुद और अगर वह पोस्ट है तो वह revenue nature का है मकसद यह है क्योंकि प्री वालों के profit से dividend नहीं दे सकते हैं वह revenue nature का नहीं है वह capital nature का है you can dividend जो आप दे सकते हैं वह revenue nature के profit से ही दे सकते हो तो उसे bifurcate करना जरूरी है अब इसकी bifurcation के लिए बेटा हमें जो transaction दी जाती है वह साल की पूरी दी जाती है इकठे में परचे सेल आपके खर्चे income सारी कठे में अब हमें उन्हें segregate करना है segregate करने के लिए बेटा आपके पास में जो है वह दो ratio सबसे एहम में होती है दो ratio एक होती है बेटा time ratio वह उन खर्चे और इंकम को मांटने के लिए होती है जो fix होती है जो हर महीने बराबर चलते हैं है तो इन चीजों को बाटने के लिए हमें एक रेशो ची टाइम रेशो की प्री और पोस्त की वेल्यू जान सकूं तो वह time ratio आपके उनके लिए मदद करता है जैसे चार महीने pre के आठ महीने post के मेरे example में 1 एक अपरेल से एक अगस तक चार महीने होगे एक अगस से 31 मार्ट तक 8 महीन हो तो वह रेशो बनगी 4-1-2 या टाइम रेशो और sales ratio क्या होती है जो प्री की से खर्चे इंकम को किस रेशो मानते हैं उसके बाद हम जाके कोश्चन करेंगी तो पहला मकसद है कॉंसेट को सीखना तो सेल्स रेशो निकानने के हमारे अलग लग तरीके हैं जिसके लिए सिनेरियो जा रहे हैं तो बिजनस टेक ओवर करा एक अपरेल को इंकॉर्परेशन हो हुई है एक दिसंबर तक और बाकि हुई रिमेनिंग में अब बेटा आपके इंकॉर्परेशन की डेट कोश्चन की स्टार्टिंग में फिक्स हो चुकी है आपको प्री सेल वह ची और बाकी पोस्ट ही है वह बाकी जो मरजी कहानी सुनाता रहे अब उसने बोला 80 परसेंट और एक दिसंबर से 31 मार्स तक हुई है बाकी 20 परसेंट विचिस 192 अब आपको तो यह जानना है कि इस पिरिड की कितनी है इस पिरिड का मतलब यह हो गया कि एक एपरेल से लेके 31 जुलाई तक एक अगस्त तक मतलब यह कितनी हुई तो ही तो आप बाकी अलग कर पहोगे अ अगर आठ महीने की 768 है तो अगर किसी चीज की टोटालिटी में चीज दे रहे और उस में से ये पता करना है कि कुछ महीनों के कितनी है तो विच्छ की कितनी होगे ना यह सर तो हमारे पास में 8 महीने की 7600 है तो तो 4 महीने की कितनी हुई आप 268 into four by 8 384 होगी और पोस्ट की कितनी होगी बची भी 384 और 192 तो 76 होगी यह आप सीधा कर लो 960 में से 384 माइनस कर दो 960 पूरे साल की थी 384 प्री क्या ही बाकी पोस्ट होगी तो आपके पास में रेश्यो निकल जाएगी प्री और कोस्ट विच तुइस टू इस क्योन यहां पर में आपके पास में क्या होता है हमारे को प्री और को की वैल्यू ले रखिये पर एक और आपके पास जो केसी ज्यादा तर देखने को मिलते वो मिलते हैं relation among the months जहां पर आपको X या A या Y कोई भी एक variable लेके आपको solve करना पड़ता है ये वाले questions cases बहुत सारे होते ये वाले भी हमारे जो आते हैं तो इसमें मैं 2-3 case कराने जा रहा हूँ मेरे सा समझेंगे माल लोगों कहता है monthly average of turnover monthly average of turnover और पहले 6 महीने की जो है वो आदी है corresponding figure for the remaining period उसने का बोला पहले 6 महीने की turnover बाकी महीनों के मकाबले आदी है तो अगर बाकी महीनों की हर महीने की 50 जा रहे तो इनकी 25 है 20 है तो 10 है X है तो आपकी X by 2 होगी या आप इनकी X ले लो के तो वो 2X होगी तो यानि के पहले 6 महीने की बेटा आपके पास में अगर X है तो अगले 6 महीने की कितनी होगी 2X होगी ठीक है ना बच्चा यही गलती करता है बच्चा कहता है सर 6X से सु 12X अरे या ध्यान से सुनो pre or post का period define है pre or post 6 और 6 थोड़ी ने प्रियो और 4 और 8 ही है तो अब 4 महीने क्या चली टर्न ओवर X ही चली चार महीने क्या चली एक्स चली या 0.5 और X लेनो तो भी अंसर थे मंगा और जो बाकी 8 महीने है उसमें से 2 महीने तो X चली 2 महीने X चली और बाकी 6 महीने 2X चली तो यह आपको ध्यान रखना होता है यह एक अलग देखो प्री और पोस्ट का जो इन्फॉर्मेशन है वो फिक्स हो जाता है कोश्चन के स्चार्टिंग में अध्यान रखना है अब ऐसे ही अगले केस में क्या कहते है मंतली सेल्स एपरिल फ़र्वरी और मार्च में बस डबल है बाकी महीनों के मुकाबले तो अकर बाकी महीने एक्स है वैसे तो इन तीन महीनों में 2X है बाकी महीने अगर X है बाकी के 9 months में X चल रहे हैं तो इन तीन महीनों में बस 2X है तो वेटा हमारे pre और post के कौन से भीन है pre में आपके पास में आपके पास में कौन कौन से में थे April, May, June, July so April का मन्त तो 2X है एक महीना 2x चली और में जून और जुलाई तीरी महीने क्या चली एक्स चली ठीक है न और पोस्ट में दो महीने फरवरी और मार्च के तो 2x चली टोटल में 8 थे तो 8 में से 6 रहेगे फिच इस यॉर ऑगस्ट सेप्टेंबर अक्टूबर नुवंबर दिसंबर जनुरी तो 6 महीने एक्स टॉन उबर चली तो आपके पास में वेल्यू निकल के आ जाएगी विच इस प्री की और पोस्ट की अब देखो आपको यह ध्यान आपको यह देख रहे हैं उसमें से प्री वाले कौन से और पोस्ट वाले कौन से और बाकी महीने नॉर्मल चल रही है तो 5 एक्स इस्टू 10 एक्स रेशो विल भी 1 इस्टू 2 जो मारे पास निकल के आ जाएगी ठीक है ना प्री और पोस्ट का पिरेट डिफाइन है चार मही एक महीने का इस एक महीन पास बिफोर भी मुव तुधा आपके पास आगे पास बीटा हमारी जो इवन लिए का मतलब होता है बराबर इयराफटर दस सेम पर्तिट टू- रिकॉर्ड इंक्रीज का मतलब क्या कि यह नहीं है रहे कई वह कहे रहे है इंक्रीज चू ठड का हुआ है死ए इंक्रीज फ्यूılar की सुनpower पहले एक turn over x थी पहले 6 महीन है हमारी तो बाद के महीनों में 2 x 3 x नहीं रहेगी 2 x 3 x से increase हुआ है तो वह कितनी बनेगी x प्लस 2 x 3 x which is 5 x 3 x तो कराने का कारह नहीं क्या है बच्चा मानता है सब जितनी टर्नोंवर का टूठर रहेगी अर्या टूठर से बढ़ी है तो जितनी पहले थी उसमें टूठर की ग्रोथ आई इंक्रीज आई तो फाइब यह चे महीने और छे महीने चलिए जबकि प्री और हो इते नहीं दिए सर्प्री और प्रोस्का यह पेरिण है वह चार मीडे और आठ मीडे अब 4 मीने क्या चली nuklau करद में छे मीने तक 1 तो 2.8 अघॉस्टर सेप्टैमबर क्योंकि 6 मीने तक एक अरम बांगी के 6 मीने चल जबाइभ ही लगों पाइब होगे 12 तो रेशो की आगी वन ह двух फ्री यह हमारे परस में है कि यह am पर यह हम निकाल के लियने क्किशिवा रेवर में तक वऩश है आपकी प्री और पोस्कि प्री talented तरन ओवर थी वह हमने डालेंगे और उसके बेस पर आपने वेल्यू निकाली और उसके बेस से आपने चले यहां पर ध्यान देने वाला पॉइंट था पहले एक्स थी बाद में 2 x 3 x से इंक्रीज हुआ थो वे 3 x नहीं तो वह 5 X 3 X बन रही थी थे कह ना यह सब आपके पास में चीज़ आती है हमने अलोकेशन के करना है कौन से खर्चे और कौन से को हमने अपने पास किस तरीके से बारना तो आप पास में सबसे पहले हम लोग जीपी निकालते हैं हम यहां पर opening stock or closing stock को अलग अलग नहीं डालते क्योंकि trading count का मकसद GP बनाना जोता है वो तो sales पर कितना कमाया क्योंकि हम यह मानते हैं ध्यान से सुनना क्योंकि एक हमारी assumption होती है कि हमारे साल का GP rate same है GP rate same है तो pre का GP कैसे आया sales into GP rate post का sale आया post का sale into GP rate अब अगर GP rate same है तो क्या हमारा GP क्या हमारा GP sales ratio में आजएगा हमारे पास बेटा हमारा जो GP है वो किस में आजएगा sales ratio में ही आजएगा तो हमारे पास बेटा यहां पर में हमारा सबसे पहले चीज़ आते हैं कि GP को हम sales ratio मानते हैं क्यों क्यों कि हम यह मानते हैं कि हमारा GP rate constant है अगर sales ratio given नहीं है तो आप cogs की ratio मानते हो और वो भी given नहीं तो time ratio वह वैसे किसी question में लगता नहीं है वैसे किसी question में लगता नहीं है बैटा मैं general बात कर रहा हूं सो आपके लिए बड़ी clear सी बात है आपके लिए बड़ी simple सी बात क्या है अगर हमारे questions में 99.9% question में sales ratio given ही होगी तो GP आपका sales ratio बढ़ जाएगा GP आपका sales ratio बढ़ जाएगा अब आते हैं वह खर्चे जो turnover से जुड़े वे वह खर्चे turnover से जुड़े वे वह किस ratio में आएंगे sales ratio में वह turnover से जुड़े वे जैसे कुछ को आपको याज़टना पड़ता है जैसे carriage outward, cartridge outward जो भेजने का खर्चा होता है वह आपका sales ratio में जाता है भाड़ा भेजने का freight outward, selling distribution के खर्चे, commission जो भी दी जा लिए sales agent को क्योंकि ऐसा percentage of sale होती है, advertisement का खर्चा, sales के ओपर dependent है तो उससे sales जने टोड़ी तो sales ratio में जाएगा, discount allowed है, traveler commission, commission सिरफ एक commission को छोड़कर, बाकि जितनी भी commission हो sales ratio में जाते हैं क्योंकि commission जन्यव agent को देते हैं और वो as a percentage of sale देते हैं, तो इसलिए sales ratio में जाते हैं खर्चे, यह तब ऐसा होता है, जब जब ध्यान सुनेगे, यह तब ऐसा होता है, जब आपके पास में हमें question ने उस चीज के बारे में अलग से नहीं बताया, अगर question बेटा अलग से बता देता है, तो बेटा हमें अपने पास में क्या रखना होता है, ध्यान चुनेगे, फिर उस पे अलग information लाग हो लिए, अगर question अलग से नहीं बताता, तो उस case में हमारे पास में यह normal criteria apply होता है, sales promotion का घर्चा, sales ratio, bad debt, sales ratio, obviously अगर अलग से नहीं बताया, तो कि bad debt कब हो रहे है, जिनको उधारप पे sales दी तो वो sales ratio में जा रहा है, फिर यह important है, याद रखने मारे, tax audit fees, बेटा, tax audit कराया जाता है, 44 AB का, income tax act के अंदर में, वो तब कराया जाता है, अगर sales एक particular level से जाधा होती है, तो क्योंकि वो sales dependent है, tax audit, तो इसलिए वो sales ratio में आ रहा है, इसलिए वो sales ratio में आ रहा है, और फिर आता है traveling खट्चे, बेटा, marketing staff के, अगर कोई खट्चा, marketing staff, sales staff का लिख दिया, तो वो obviously sales ratio में जाएगा, ठीक है न, अकेला वो traveling expense लिखा है, तो we can put it under time ratio, यह माल सकते हैं कि traveling का खट्चा, तो बेटा, पूरी organization के सारे employees कर रहे है, तो वो फिर आपके पास में किस में जाएगा, time ratio में, प्रेफरेज, पर अगर वो marketing staff specially लिख दे, तो फिर आपका sales ratio में जाएगा, ठीक है न, वो आपका sales ratio में जाएगा, फिर बेटा, आपके पास में अगली चीज़ आती है, expenses related with the time, समय के साथ, अब आपके पास में समय के साथ जो खरचे चल रहे है, जो फिक्स खरचे है, जो हर महीने बराबर है, जो हर महीने बराबर है, अब जो हर महीने बराबर कर चल रहे हैं खरचे है, वो किस में जाएगा, आपके time ratio में, जैसे salaries, administrative करचा, office करचे, rates and taxes, rent, printing, station टेलीबВот तेलीग्राम ...... नОर्मल रूटीन के विज्नस वह सारे आपके टइम अग्या रहें क्यों कि नो को क्या मान रहे वेटा fix मान रहे हैं कियोंकि आप करच्चों को इनको fix मानते concert मानते हैं तो इसलिए किस में आते टाइम राटों में जाते कंगे इसमें जाते त्लॲ सिर्फ प्री में धोते हैं बहुत बğıt रेर कोचे में देखने को मिलते यह दे जो स्पैस्किली सिरफ प्री में वो तीन-चार बहीने में लग रहे वह था वेंडर की सेलरी और इंट्रस्ट और केपिटल क्योंकि जिसने बिजनस खरीद के बेसिकली कंपनी बनाता है वह कलको डिरेक्टर बन जाता है पर वह बनता तब है जब कंपनी बन जाती है अब तब किसमें बेटा हमारे पास में जो है आपके पास में यह आपके वेंडर की सेलरी और इंट्रस्ट और वेंडर केपिटल प्री में जाएगा किसमें जाएगा प्री में जाएगा और कुछ खर्चे सिरफ पोस्ट में जाते यह वाले आपको वेल्यू पक्का हर कोश्टर में द लगा कोई भी खर्चा जो कंपनी के बनने के लिए लगा या जो कंपनी के बनने के बाद लगता है वह पोस्ट में जाएगा या बनने के लिए या कंपनी के बनने के बाद लग रहा है वह पोस्ट में जाएगा ठीके ना तो आपके पास में यहां पर ध्यानक ने कंपनी के ब कर्ची है वह सकता लाग पहले नहीं हो हम तो यह कह रहें चो कमनी के बनने के लिले लगा वह भी आएगा पॉर्मेशन कर्ची आज़े शेयर इसू एक्सपेंस अंडर राइटिंग कमीशन मैंने कहा था ना एक ऐसी कमीशन है जो अलग है बाकी कमीशन क्योंकि ऐसा परसेंटर इसमुदर फॉर्मेशन कर्ची ओडिट फिस रेलेटिंग कमपणी जो बहुत है और जो भी खर्चा कमपणी के बनने के बाद है वह पोस्ट में जाएगा अब अटेला वर्ड फिस पेटा हमारा इंसुट कहता है कि उससे आपने किसमें लेना है अकेला वर्ड ओड फिस लि और अपने पास में डालना है आपने अपने पास में डाले इंश्यू लेके ने कासा है हम यह मानते हैं कि वह हैं वह और इसमशन लेंटे किरीजा एक क्रोड में मैं उससे कहता हुँ छे महीने बाद इंटरस्ट पेमेंट करूंगा तो शे मिनिय नेकर आब वो पुरे साल का बारा मिने खर्चा नहीं है तो उस पर ने साल की टाइम सकती तो इसलिए हम को भी ध्यान देना पड़ता है डेट ऑफ पर्चेस से इंकॉर्परेशन तक कपडी है और इंकॉर्परेशन से लेके पेमेंट तक का पोस्ट है तो वह आपके पास में चीज़ आती है इन केस आपके पास जो इंट्रस्ट ऑन पर्चेज कंसिडूरेशन रहते हैं अब मैं आपके पास इसी से रिलेटिड आपके पास कोश्चन पर चलता हूं ध्यान से सुनने हैं प्रोवीजन फॉर टेक्स आइडली उसका सबसे बेस्ट बेसिज होता है वह होता है हमारे पास में प्रॉफिट बिफॉर टेक्स पर जो इंस्यूट ने आज से कोश्चन एक जगा दिया भी ता शेडी मैट में वह उसमें कुदी लिख दे रिलेटिड टू कंपनी तो ऐसे ख आध मानते हैं एजूम रिलेटिडिड टू कंपनी तो पोस्ट में डाल देते मालों टोनेशन देते हैं मालों वो प्रोवीज़न फिटेक्स तो आईसे खट्चों कर आध्यों एजूम रिलेटिडिड टू कंपनी थो पोस्ट में डाल देंगे ठीक है यह बात हमें clear हो है और पीनल जो है वह आपके पास कब तक हमन रहा एकत्यस मार्च सका तो एक एप्रेल है 31 मार्च है तो अगर आप देखो कि बेटा कि और इनकॉर्परेशन कब हो रही है एक सेप्टेमबर को अब यह बारा महीने का पीरिड है अक एप्रेल मैं जून जुलाइ आगास तो पांच महीन हो गये सपांच महीन है प्रीकेट साथ महीन है तो यह आपकी टाइम रेशी हो तो तीन डेट सीटी डली आपकी टाइम रेश्यों पर इसमें काफी सारे पॉइंट जाल दिया आपके हमें कहारा statement बना दीजिए portion करते वे अब पहले पॉइंट में बेटा sales की information देरा पूरे साल की actual यह actual sales देदी हो हर महीने की अगर actual sales देदी तो क्या आप sales add करके pre or post की sales ratio निकाल सकते हो तो इस पॉइंट का relevance का है to determine the sales ratio इस पॉइंट का relevance का है to determine the sales ratio तो यह पॉइंट हमें और यह वनलग 5000 दो भाष ऐया और एक लाक भीस जार आया तो पांच लाक आपकी क्या इसे थी की इडि च्रोट और पोश्टा कैसे आएगी बिटा एक लाग 20 जार एक बार गया 140 दो बर आया वो दो बर आने से 280 हो गया और फिर उसके बाद कितनी बोली 150 दिसंबर से ओनवर्ड तो दिसंबर जन्वरी फ़र्वरी मार्ट चार महीने तो वह चार महीने करा तो छे लाग होगी और आपकी यह सेल रेशो आगी इसमें हमें कोई दिक्कत ने आएगी यह एक्चुल सेल्स है जैसे मैंने केसी करें कई बर केसी होते कई बर यह एक्चुल सेल्स देदी और टाइम रेशो हमारी बन चुकि है फाइव इस्टू से अब आपके पास बेटा आपने ना सीधा ट्रेडिंग पेनल से चालू नहीं ह लागू होगा या ओनली प्री या ओनली पोस्त या टाइम रेशो या सेल रेशो पर जिंके बारे में अलग से लिखा उन पर वह अलग इन्फरमेशन लागू होगी तो हमें उस चीज का ध्यानक नहीं है जैसा यह पॉइंट जो अगले वाला है बेटा वो डेप्रीसियेश करनी पड़ेगी तो यह रेंट का पॉइंट है अई मैं सिर्फ सेग्रीकेशन कर रहा आप पर थोट बता रहां आपको कोश्चन कैसे करना पहले सेग्रीकेशन करके रख दो फिर ट्रैवलिंग एक्स्पेंस का पॉइंट की अलग से सेग्रीगेशन है वह मारा अलग से आ ज सेलरी के लिए अलग से सेग्रीगेशन आ जाएगी ठीक है और फिर एडवर्टाइजिंग के बारे में अलग से दिया है और परचेस कंसिद्रेशन में इंट्रस्ट लिखा है तो एडवर्टाइजिंग और इंट्रस्ट तो इंट्रस्ट चाजएगा आपके पास में जो वे से थौट देने जिनके बारे में अलग से पॉइंट नहीं है उन पर नॉर्मल रूल लाग हुआ जाएगा अब हमारे पास यहां पर में क्या करने हैं हम शुरू होते हैं अपने पास में सबसे पहले जैसे हमारे पास आया जाक हमारे पास Stri charged पहला पांच ऑए पर अगला पाइला सेंट जानरी तो शालरी के मारकिंग करूझ थी इसके लिए नीचे पॉंट है तो लाард ये नहीं देख रहे हैं डबल हो गई थी इनकॉर्परेशन की डेट से ही कहता है अगर सेलरी पहले पर मन्त एक्स चल रही थी तो इनकॉर्परेशन के बाद से डबल होगी टू एक्स होगी अब कुछ ना बोलता तो टाम रेशर बोलता ना अब आपके पास में फरक आ गया तो इसके लिए हमारा अलग से वरकिंग नोट बुन गया अगर पहले एक्स थी प्री मन्त में तो इस नहीं होगी टू एक्स इंटू सेवन फॉर्टी एक्स ठीक है ना तो हमारे पास में यहां पे अल्टिमेटली क्या करना है यहां पर में बेटा रेश्यों मन्की फाइव इस्ट्यू पॉर्टी बई प्री के कितने मीन है पांच तो पांच एक्स हो गया पोस्ट के साथ इन्टू डबल है तो फाइव स्टू 14 हो गया बड़ी तभी से रहा है जब से तो फाइव स्टू 14 में सेल्स रिच्यू आपने इसको मांटना है तो यह आपका वर्किंग नोट आया और यह 5 इस्टू 14 में बांटा तो 35 और 98 हो जाएगा आपके पास में किस चीज का बेटा आज जो salaries को हमने बाटा जो हमने salaries को बाटा ठीक है ना फिर अगला कौन साथ है बेटा salaries का point हो गया yes sir rent का point है rent दिया है बेटा 15,000 अब rent जो 15,000 दिया इसके बारे में नीचे information दिये यह रहा point रेंट के लिए कहता है बेटा office का रेंट 12,000 पर एनम था 30 सेप्टेंबर तक और उसके बाद ओगया 18,000 पर एनम दे रहा है तो अपर मंद पर लाएंगे तो 12,000 मतला 1000 पर मंद और 18,000 मतला 15 सोर्पे पर मंद अब यह 30 सेप्टेंबर तक था जबकी इंकॉर्परेशन एक सप्टेम्बर कोगी तो पहले तो आपके पास वही चलता रहा ना सो हमारे पास में प्री करेंट कितना हुआ अगर हर महीने का हजार पे है बारहादर इंटू बारह तो पांच महीने का कितना हुआ पांच सब्सक्राइब पोस्ट में क्या हुआ एक सप्टेम्बर के बास है एक मीना तो एक हजारी चला और छे मीने कितना चला अठारह जार परेनम के साबसे मदला पंद्रा सो परमन तो बिटा ऐसा जरूरी नहीं होता कि रेंट भी उसी डेट से बढ़ेगा जब इनकॉर्परेशन है आप समझो वह चे मीने चला चे मीने चला साथ मीने नहीं चे मीने चला और एक मीना तो हजार परमन अगला पॉइंट आ थैं चैरेज आउटफट कुछ नि लिखा तो अगला audit fees उसने लिखा था related to company नहीं भी बोलता तो भी हम यही मानते अगर टेक्स लिखता है तो सेल रेशियो में आता है related to company लिख दिया नहीं लिख रहा तो भी हम पोस्ट में डालते हैं तो अगला हमारे पास में ट्रैवलिंग एक्समें 66 ट्रैवलिंग एक्समेंस का नीचे पॉइंट था त्रैवलिंग एक्समेंस में बेटा कहता है 30,000 बेटा आपके पास में वरिंकडवाई ऑंफिस चाया और जब की बाकी खर्चा जो है सेङलसमें का तो बेटा जो ऑफिस फालो ने किया वो टाइम रेढियो में जाएका और जो मार्केटिंग चाय भते सेङलसमें वो थाइम रैश्यो में में तो यहां पर यह जाएगा तो 30,000 of इस चाफ ने किया वो तेम रैश्यो में आ गया है और जो आपका सेल्स वालोज चाफ ने क्या टोटल में से । Olisha Man 1 वह वह तो उस्युश्य में मैंनस हुआ तो वह टोटल हो जाएगा 245141 कुछ नहीं लिखता तो हम यह मांते ओफिस का खड़ चाहिए तो टाइम रेशु में जाता है सारे का सारा अगर बोलता आपके सेल्स चाफ नहीं किया तो सेल्स रेश्यो में जाता खुछ नहीं लिखता तो टाइम रेश्यो ठीके ना और यहां उसने आदा-दा कर दिया तो वो आधा-धा हो गया 24,500 और 41,500 ठीक है जी यस सर देन अगला खर्चा कौन सा कमीशन ओन सेल कोई प्रॉब्लम की बात नहीं सेल्स के ओपर कमीशन सेल्स रेशो में जाएगी 48,000 तो 48,000 आपके पास में सेल्स रेशो में गई 16 और 32 ठीक है न यस सर देन अगला बेटा खर् सेल्स रेशनरी सर कुषनी बताया टाइम रेशो 24,000 एलेक्ट्रिसिटी 30,000 टाइम रेशो विजली का बिले फिक्स मानते हर मीन है अगर कुषनी बोल रहा तो यह दोनों टाइम रेशो में जाएंगे इलेक्रिसिटी भी आपके पास में और प्रिंटिंग शेल्स नरी भी य यह दोनों टाइम रेश्यों में गया है 5 इस्टू 7 में 5 इस्टू 7 में ठीक है ना येस सर देन ट्रैवलिंग एक्समेंस दोनों सेपरेट लिख सकते बटा इंट्रस्ट टू वेंडर 12 अब नीचे पोईंट दिया है अभी हिस चे महिने से कित्रे महिने प्रीक है थांठ सर 5 महिने प्रीक है एक महिना प्रोस्ट को क्योंगे के इंकॉर mazzen एक सप्टेंबर कोई तो 5 is is to 1 हो गया हुआ क्या रेश्यों बनकी वैटा 5 इस चूवन हो गया तो हमें क्या करना है 5 इस चूवन में स्प्लिट कर देना इस 10,000 को 5 इस चूवन 12,000 को 10 और 2 हो गया 10,000 और 2,000 हो गया ठीक है न फिर अगला पॉइंट डेप्रिटिएशन 80,000 इंट्रस्टिंग अच्छा पॉइंट जनली कुछ नहीं लिखा हो था तो टाइम रेशो क्योंकि मैं मानता हूँ चार्टिंग से फिक्स एसेट लिए वे उनी की डेप्शन है कोई नया नहीं खरी था अब वो बता रहा है कहरे जो डेप्शन है ना बेटा हमारे पास में जो 80,000 है उसमें कहरे एक मशीन है 720 की खरीदी थी नरेश ब्रदर से जो तुक ओबर में आई थी और एक न्यू भी खर केसे 720 पे तो 10% 72,000 मनती है वो तो पूरे साल की होगे जो टाइम रेशो में जाएगी 480 पे 10% दो महीने की फरवरी और मार्च की वो आपकी जाएगी किसमें पोस्ट में सिरफ क्योंकि वो दो महीने के और वो बाद में खरीदी वो इनकॉर्परेशन होने के बाद है तो वो पोस्ट में जाएगी तो मारे पास में क्या हुआ जो 480 पे 10% दो महीने है वो तो सिरफ पोस्ट की होगी और जो बची भी 72 है जो 720 का 10% वो टाइम रेशियो में वो किसमें कई बेटर टाइम रेशियो में गई 72,000 का 5 बेट्वल 70,000 का 7 बेट्वल तो वो आपके पास में 30 और 40 पादो देखो जी आपके पास में सिंपल सी बात है हमारे पास यहां पर में जो आपने मशीनरी एक नहीं करी दी वो जब खरीदी उतने मीने की डेप्शिन लगी और वो उस प्रिड में जाएगी जब खरीदी उसके बाद का जो पीरिड है तो फर्वरी में खरीद है और मार्स तो पोस्त में जो पहले से पड़ी थी उसकी देप्शन पूरे 12 महीं ने किये तो वह टाइम डेप्शन इन नॉर्मल से टाइम रेशियो मढ़ता है क्यों कि हम यहीं मानते निया नहीं खरीदा तो यह आपके पास में यह आपके पास वेल्यू बन की 30 & 50 यह आपकी एक टीन केस होते गार तीन केस होते पहला केस कुछ नहीं बताया कुछ भी नहीं बताया तो सेल्स उस रिषो MON फोben के कर दिया तो शॉल्द से तो फिक्स कर दिया फैसीं ने थिशो में और मॉन्त फैक्स हjangा कि ताइम रेशो में आ गया फिक्स हो गया क्योंकि यह खड़्चा और तीसरा है तीसरा होता है अगर कोश्चन कही बार लिखते है एडवर्टीजमेंट का खड़्चा हमने किया एक एडवर्टाइजिंग केंपेइन चलाया पोस्पिरिड में जिससे सेल बढ़ी तो वह सिरफ कुछ ने लिखता तो आपके पास में वह सेल्स रेशो यहां लिख दिया फिक्स हो गया तो टाइम रेशो और तीसरा मेंने आपको बठा दिए वह भी लिखता है ठीक है ना तो मैंने तीनोग आपके सामने कवर कर दिये क्या-क्या बनते हैं ठीक है यह सर इस पिरिंट POS में जाना 5 6 और 6 तो 556 सीदी सब्सक्राइब जब पर और आपका S continue पेली सारी चीजे टिक होगी आपका questions solve हो जाएंगा सारे points होगे यह प्री का profit है झोड़कर सब्सक्राइब कम जाया और यह पोस्ट का profit है जो जो पी एनल में दिखेगा आप हमेशा क्रॉस चेक करेंगे जब भी आपका कोश्चन आपको आ रहा है एक क्रॉस चेक अर्थमेटिकल एक्कूरेसी के लिए कि अगर नेट प्रॉफिट दिया है तो आपका नेट प्रॉफिट इन दोनों को एड़ करके मैच कर जाना चाहिए प्रॉफिट इसके साथ में कोशन हो जाएगा ठीक है अभी यार मैंने कोश्चेप्टर खतम कहांकि है मुझे पता है कौन-कौन से पॉइंट बचे है ठड़ा सबर रखो अगले कोश्चन में जाओंगा सारे बाखी क्लियर हो जाएंगे जो बचेवे और है ठीक ना अगले कोश्चन पर आते हो मी तवर अगले कोश्चन बेच प्लेट से चलो आ आओ लेटसी कोश्चन के अंदर में बचसे अ मेरी बात को समझता है जो चीज़ी दे रखेंगे के फैक्स को राम से पढ़ना इसमें काफी सारे नए पॉइंट्स है जो हम सीखने जा रहे हैं जो जनली कोशन में होते हैं ठीक है ना इन दो कोश्चन के साथ मैक्सिमम पॉइंट्स कवर होज़ते इसके लावा जो बचेंगे वही मैं आपको अलग से बता दूंगा कहता है को चाहां पर कब खत्म कर 31 मार्च को जाके कैह रहा है आपको एक माई से बैट कि आपके पास एक महीज से इक fucking इव çık GE कहाना चाहता हूं ज़ारूरी नहीं होता कि आपका जो फो मेंशा बारा महीन का हो इसके बेके is aproreme भाट हुन यहां पर यहां मेने का समय बैठ रहा है यहां आपका गैरा मेने का मे जून जुलाइव और शार मिने प्रीक होगे στοिट और साथ मेह नीक तोड कि तोल कि ने सब्सक्र हो ठीक है यह आप यहां पॉच्च ने एंट्रस्ट इस ऊफिड़े के नेट profit दे रही है पॉइंट्स लिखे आपके सामने यह सारे पॉइंट्स हैं हमारे जो इस question में आ रहे हैं ठीक है ना और स्टेट्मेंट मांग रहा है शोइंग प्री एंपोस्ट इंकॉर्पेशन प्रॉफिट इस साल का ठीक है ना तो हमारे पास में यहां पर में ध्यान से सुनेंगे पहला point है कि company ने चालू कि advertising campaign आप देख सकते एक सेप्टेंबर को तो company ने एक advertising campaign किया एक सेप्टेंबर को जिससे उनकी sales बढ़ गई कितने से सो परसेंट से डबल हो गई तो पहले अगर sale x c तो बाद में 2x होगी यह point दो चीजे बता रहा है एक sale ratio निकालने में मदद करेगा और दूसरा आपके पास में इसी point से हमारा यह पता चलेगा कि advertisement का खर्चा किसमें जाना है advertisement campaign का खर्चा सिरफ जाना है आपके किसमें post period में जाना है basically वह चीज़ आगी ठीक है ना तो sale ratio निकाल सकते हैं यह सर इस से point से sale ratio निकाल सकते हैं तो हमारी time ratio तो 4-7 थी पहले pre के महीने 4 थे तो 4 महीन x बाद में post की हर महीने की 2x है तो वह 14 होगी साथ के साथ मेने तो ratio के बनगी 2-7 तो हमारी time ratio है 4-7 sales ratio 4-14 बोल दो है 2-7 बोल दो ठीक है ना और advertisement का खर्चा जो जाएगा हमारा अगर हमने अभी डाल के खतम करने अभी डाल दो तो यह 36,000 का जो खर्चा आएगा यह हमारा सिरफ पोस्ट में जाएगा क्योंकि उसने लिखा है company ने initiate किया तो यह हमारा जब answer आएगा बेटा तो यह हमारा इसमें जाना advertisement का खर्चा सिरफ पोस्ट में आप देख लीजिए यह सिरफ किस में जाएगा पोस्ट में क्योंगी company ने किया तो वो पोस्ट पेड़ में किया ठीक है ना अच्छा अब आपको क्या कह रहा है कह रहा है सारी की सारी investments हमने बेचिया August 19 में 60,000 के profit में हमने क्या किया investments को ना सेल किया था साल में और 60,000 का profit हुआ वो profit जो on sale का है वो गलती से inadvertently का मतलब होता है गलती से inadvertently का मतलब होता है गलती से सेल में जुड़ गया और गलती से आपका GP में भी जुड़ गया तो जो उपर GP दिख रहा है वो गलत है वो GP on sales नहीं है वो GP के अंदर में सेल और investment का profit भी जुड़ा हुआ है जबकि वो profit on sale of investment अगस 19 में हुआ है तो जो GP गलत है तो हमारा इससे correct GP निकलेगा और जो profit है उसका point होगा सो बेटा जो correct GP बनेगा वो कितना बनेगा 1860 में 60 जुड़ावा है और 1860 में से 60 माइनेस हो के 18 लाग का GP आएगा और 18 लाग का GP है वो sales ratio में जाएगा तू स्टू सेवन जो हमने यह चीज एक particular day का event है एक particular तारीक का event हमें यह देखने हैं वह तारीक conciliate में fall कर रहे है प्री में की पोस्ट में बेटा यह एक औगस्त को है मतलब अगस्त में अब अगस्त में हमारी तो incorporation कभी थी एक September को तो यह सारे प्री में जाएगा यह सारे का सारे Prophet जो है on on investment मुझे बताओ interest on investment कब तक मिला झाए चब तक नहीं बेचा मतब अगस्त तक कई भ्याज है जब investment बेची क्या उसके बाद interest मिलेगा नो सref तो जब investment august में बेच इस प्रीपिरिड में बेच दी तो क्या interest भी सारा प्रीपिरिड का हुआ yes sir तो interest भी सारा pre में आ गया तो ये मेरा point इसके साथ में लिंक था तो वो clear हो गया अगर मैंने मान लो 2 मीने बाद बेची होती post की तो 4 मीने pre के थे 2 मीने post के थे तो वो 4 is to 2 में बढ़ता interest अब उसने जब pre period में बेच दी तो सारा interest pre का ही रहेगा इसलिए वो प्री में आ जाएगा इसलिए वो प्री में आ जाएगा ठीके ना तो यह हमारा पॉइंट इसके साथ में था वो क्लोज कर दिया मैं न इसके बाद वो क्या कहता है कंपनी की एकलोती बॉरिंग जो है वो एक 15 लाग का लोन है नाइन परसेंट पर जो उन्होंने परचेस कंसिडरेशन के लिए यूज किया था और वर्किंग कैपिटल के लिए और यह लोन कब लिया है बेटा हमने एक सप्टेंबर को तो बेटा आपके पास में क्या है कहता है हमारा टोटल ब्याज जो है वो 125 का है कहता है इसमें से कंप्री ने वस एक ही लोन लिया था जो लिया एक सप्टेंबर को है और जो 15 लाग का और 9 परचेंट के इसाफ़े तो क्या पी इंटू आर इंटू टी करके क्या अपना बाद का इंटरस्ट पता कर सकते हो कितना है य 15,000,000 आपके पास में 9% साथ महीने का इंटरस्ट आ गया 78,750 तो अगर 78,750 बाद का है क्योंकि तो बाकी कौन सा हो गया प्री का हो गया क्योंकि वह परचेंज कंसिडूरेशन जब हमने उस दिन दी तो वह पांच मीने का चार मीने का ब्याज भी तो हो गया तो यहां उल्ट थो बाकी प्री आगया तो हमारे लिए क्या हुआ कि आपके पास उसने कंपनी की बॉरिंग बटा दी रेट बता दिया और समय पता है हमें एक सेप्टेमब्र गुल्य तो 7 मिने गया और बाकी कौन सा हो गया तो जो बाकी है हमारा प्री का निकल गया तो यह पॉइंट का मर होगे इसका भी कवर होगे अब कहता है जो अप अडिशनल स्पेस का पॉइंट की बात कर रहे थे ठीक है ना अब मार पास बेटा वो कहता है कंपनी ने एक सब्सक्राइब करें अडिशनल स्पेस कबसे एक सप्टेमबर से एक सप्टेमबर जिस इंग कोर्परेशन ही जिसका किराया आठ अचछंप किया निया पर की अब एडिशनल जगा तो वह एक और ले लिया उसका जो भी बाद के पीरिड का रोसी प्रिड में जाएगा न वह जब लिया और बाकी जो बचे आर्म नॉर्मल किराया तो हमने यह कब लिया पेटा हमने लिया है एक सेप्टेंबर को और यह लिए आठ हजार परमान तो आठ हजार इंटु साथ महीने का यह तो सिरफ पोस्ट में जाएगा यह तो एडीशनल जगा का है ठीक है ना सो हमारे पास में जो एडीशनल जगा का रेंट है टोटल रेंट में से जो एडिशनल जगा के रेंट है वह बना 56,000 और वह सिरफ पोस्ट में जाए रहा है क्योंकि वह तो ली एक सेप्टेंबर को होने को चार महीने पांच में निवह जुरू निया साथ महीने हो उने को और महीने बार लेटा तो यह साथ के साथ महीने पोस वह जायेगा टाइम रेश्यों में विच इस पूर इस्ट्यू सेवन है वो गयारा महीने को ओगए 28 इस्टू 49 वह जो बाकी बचा वो घ्या टाइम रेश्यों में वह गया टाइम रेश्यों में तो 28 एन 49 तो हमारा जो रेंट यह बेटा वह निकल के आ जाएगा 28 और 105 जो रेंट में जितना एक्स्ट्रा था उसे अलग किया जो एडिश्नल था और जो बाकी बचा वह आपके पास में कहां चला जाएगा जो बाकी बचा बेटा वह आपके पास में आ जाएगा इन दी और टाइम रेश्यों तो यह हमारे पास वेल्यू आ जाएगी 28 और 105 रिकावर हुए वह हुए 36,000 के एक सेल करी थी जून 19 में और वह डिड़क्ट हुए वह बैड़ेट मेंशन अभव में अब एटा पॉइंट एक आ गया कि जो बैड़ेट का खर्चा दिया है ना आपको 27,000 का वह 27,000 का खर्चा जो है वह आफ्टर डिड़क्टिंग उसमें से कुछ की अंतरात्मा जागी तो वह रिकावर करके पैसे देगे और नेट में आप 30 दिखा रहें अपने पास में कितना दिखा रहें 30 27 अब 27 जो दिख रहे है वो रिकावरी के बाद है और रिकावरी हुई है 36 की कि तो एक्चुली मैंने के बैड़ेट कितने थे सर बैड़ेट थे 36 प्लस 27 तो एक्चुली मैं बैड़ेट थे 63,000 के बैड़ेट थे 63,000 के अब वो जो ऊपर 27,000 की वेल्यू है वो रिकावरी के बाद है उसने लिखा अब हमें क्या करना है तर सिंपल सी बात है बैड़ेट का खर्चा किसमें जाएगा सेल रेश्यो में जाएगा और रिकावरी की जो इंकम आ रही है यह इंकम होगी यह अलग दिखाते है रिकावर अलग दिखाते है खर्चा अलग दिखाते है अब नेट नहीं करते है जो रिकावरी की इंकम है वो उस पिरेड की है जिस पिरेड को पर्टेन कर रही है तो वो जून 19 की और जून 19 किसमे किसमें जाएगा वह किसमें जाएगा तो हमारे पास में जो रिकवरी गई वह इंकम आ गई और जो खर्चा आया बेड़ेट्स का वह आपका 63,000 किसमें गया सेल्स रेशियो में तो उन्होंने नेट करके दिखाया वा था हमें नेट को अलग-अलग करने हमें ग्रॉस बैड़ सेल्स रेशियो में आगए ठीकिए ना पिर कहते हैं ट्रैवलिंग का खर्च जो है उसमें प्रोमोश्ञ्युन जुड़ आरग-ँद सैवलिंग के खर्चें पाखी को चार्च बांकी कर्चा चाइंग में अब यहां पर आपको क्या करना है जो आपके पास में माउंट आ रहे है बेटा जो आपके पास में माउंट आ Radio 4500 का वो तो जाए का sales ratio में में वह से जाए का बेटा किसमें आपके पास में दा sales ratio में और जो बचा वह 3300 आप किसमें जाए का time ratio में प recaक कर सकते 3300 in time ratio 45 holla werden से रिशो और आपने add किया अगर अलग-अलग दिखाना पील में अलग-अलग दिखा दो ट्रैवलिंग कर चालग सेज्स परमूशन खर चालग अगर आपने वरकिंग नोट में कर दिए और एड़ करके डालना आप आपको ठीक लगता तो मैंने हैड़ करके डाल दिये आप आप separately दिखा दो आपने सेपरेट डालने आप सेपरेट डाल दो ठीक है नो फिर मैनेजर की जो सेलरी है वो इंक्रीज करिया 3000 पर मंद से एक जुलाई से कहते हैं मैनेजर की सेलरी 3000 से इंक्रीज करिया एक जुलाई से तो हमें पहले उसको अलग करना पड़ेगा बाकी के स्पिट लेगी देखो मुझे नहीं पता पहले किसनी थी पांच जारती दस जारती जो भी है यह पूरे 11 महीने के एटीटू है इसमें से 3000 से बढ़ाई है मैंने एडिशनल स्पेस की तरह है पर वो एक जुलाई से बढ़ाई है उसमें जुलाई और अगस्त का महीना तो प् तीनजार इंटू दो गया प्री में और तीनजार इंटू साह इसमें आपके पास में पहां पर ओस में तो ड्वेंटी सेवन होगी बचे कितनी 55 और 55 को किसमें बाण देंगे टाइम ह्यू क्यआफ मेंוס पॉर इस्चू 7 में नोर प्पर में बड़ जाएगी आपको परमंत निकालने की ज़रुवत नहीं है तो 11 से क्या तो 5 into 420 त nasıl आगी he skilled 35 जो आपको परमंत निकालने की जरुवत नहीं है जो एक्सञे हिस्टा निचा था उसे अलग दिटने मिने पर एक जितने मेह यह बाइशस rend वाओ 17 मेन्य कर टाइम रेश्यों मैं किया तो कितना बना 20 फ्लस आपके परगा अज जाएगी जो किया आपके पास में आजाती है ठीक है ना तो यह 20 और यह आपके परगाहद सिक्स होके 26 ओ गया और यह 19 और 21 26 और 56 आ गया 35 में 21 एड हुआ तो 56 बन गया और जो आपकी पहले की थी वह आपके पास में 6000 थी और 20 जार आई तो 26 जार हो गया तो यह हमारे पास पॉइंट हो जाएगा यह 26 और आपके पास में टोटल बन गया 56 ठीक है तो यह पॉइंट भी हो गया अब हमारे पास नीचे पॉइंट्स आ रहे होगे अब जो बची वी चीज़ है कि उनको नॉर्मल रूल लगा देना है नॉर इस रेशो का रूल लग गया 4 और 14 टेक्स ओडिट इस पर ठीक है फिर अंडर राइटिंग कमीशन सिरफ पोस्ट सिरफ पोस्ट भी सज़ा सिरफ पोस्ट में जाएगा वो सिरफ पोस्ट में आ गया फिर डेप्रीजियेशन कुछ नहीं बता रहा सा टाइम रेशो नॉर्मल रूल लग गए न बिटाँ डिरेक्टर फी ओनली पोस्ट तो भी ओनली पोस्ट में आ गया 6300 ठीक है न उनली पोस्ट और फिर ओफिस और संद्री और इस डलेंगे आपकी सारी चीजी कोगी आपका अंसर आ जायेगा यह आपका नेट प्रॉफिट बनेगा बेटा यह आपका कैपिल रिजर्ब में जाना है और यह रिविन्यू है दोनों को एड करेंगे तो कोश्चन के आंसर से मैच कर जाएगा एक ऐसा कोशिट जिसके अंतर हमारे बहुत सारे अलगलक पॉइंट्स जो है वो cover हो जाते बहुत सारे अलगले points जो है वो आपके cover हो जाते तो क्या ये question हमें समझ आ गया इस this question completed and is this question आपके पास understood आपका bad debt, sale of investment, GP, time ratio, manager salary ये वो आपके maximum points इन दो question में cover हो जाते अच्छा जी अब हमारे पास में बेटा नहीं निकल बेटा क्योंकि वो उसने post वाला तो fix कर दिया boring वही थी तो उसी का था न तो पहले वाला प्री का हुआ अच्छा जी अब हमारे पास में अगला जो एक छोटा सा points आते बेटा वो points पहले समलनेंगे फिर मैं लंच ब्रेक की बात करूंगे आपके पास में ध्यान से सुनेंगे जो मैं points ताने जा रहा हो इंपोर्टेंट points दीज आर इंपोर्टेंट पॉंट पहली चीज जो आती है वह हमारे पास में साल चुरू ऊपर्ल को कि खतम हो रहा 31 मार्च को और कोशन कहता है कि एक October को जाके हमारे पर्स में date of commencement हो रहा है क्या हो रहा है commencement अब मैं बात करता हूं मैं आपकी जो time ratio उसके लिए क्या लेंगे 6 मीने परीके 6 मीने परीके कि 4 मीने परीके और 8 मीने परीके तो इडली जब मैं कंप्री लोग को पढ़ता हूं तो हमारी incorporation की date relevant नहीं होती है इवन आपका कंप्री लोग का एक section बोलता है बात की कंपनी को certificate of commencement लेना पड़ता है तो हमें ideally certificate of commencement की डेट तक प्री का पिरेड लेना चाहिए पर हमारे institute ने बेटा हमारे institute ने इस चीज को clear कर रखा है उन्होंने अपनी तरफ से पूरे chapter के अंदर में कहता है इसको नहीं लेना इसको लेना है तो हमने क्या करना है हमारे IACI के साब से वह in crush चलते है तो हमारे pree के 4 मीन आएगे और बोस के 8 मीज़े जो की आइड़ली गलत है जो की आइडली गलत है हमारे पासमें जो बनता है वह in commencement टक ही बनता है पर हमारे इस और इन और म white तक चलता है तो हम öl्यकर में चलता है ठीक है न अबzen पहली तो अगला पॉइंट हमारा क्या आता है अगला पॉइंट हमारा आता है लेटर से हमारे पास में यहां पर में अगेन हमारा एक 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 अगर्स 31 मार्च कहता है हमारे पास में यहां पर में क्या चीज हुई प्री की सेल्स हमारे पास में लेटर से 5x थी और पोस्ट की सेल हमारे पास जो थी वो 15x थी ठीक है ना अब आपकी जो तेल रेशो बनती है मैं अगर टाइम रेशो की बात करूँ तो टाइम रेशो तो आपकी 4 is to 8 है टाइम रेशो तो 4 is to 8 है तो वो तो 1 is to 2 बनी और जो वो एक्स का कॉम्बिनेशन दे के रखता है कुछ महीने एक्स थी कुछ महीने टू एक्स थी वैसे करके आपने 5X is to 15X लिखा तो आपके पास मेंता जो सेल्स रेशायो निकल के आएगी वुघके पास में 5X is to 15X करके कितनी बन pipeline मतला इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी इसमें कोई प्रडॉबम नियाएगी अब हमें क्या होता है GP को हम किसमें मानते है sales ratio में आप GP को sales ratio में क्यों मानते हो क्योंकि आप यह मानते हो GP rate constant है मैं यह कहता हूँ कि हमें letter से question है कि हमारा pre के समय pre के समय हमारा GP rate जो था वो अलग था वो 15% था और post के समय हमारे पास GP rate आपका 10% हो गया कम हो गया GP rate कम हो गया बढ़ भी सकता कम भी कर सकता हो जो मरजी करी जाओ यह आपके पास में let's say 15 से 20 हो गया पहले कम था अब जाद हो गया pre में 15 था post में 20 हो गया अब मुझे बताओ आपके पास में ध्यान से सुनेंगे क्या GP को अभी भी sales ratio में बाटेंगे no sir GP को अब sales ratio में नहीं बाटेंगे क्योंकि GP rate change हो रहा है अब GP rate जब change हो रहा है बेटा तो उस case में GP sales ratio में नहीं बटेगा GP sales GP के लिए अलग्स चाया तो what is GP? GP simple होता है GP simple होता है pre और post GP बड़ा simple होता है GP के लिए कैसे निकालता है GP होता है sales into GP rate GP होता है sales into GP rate तो पेटा pre की sales कितनी है 5X और उस समय GP rate क्या चला 15% post की sales कितनी है 15X और उस समय GP rate क्या चला आपका 20% बढ़े मुझे GP की ratio पता करने है क्या होगी कि GP को किसे माटूंगा अभी तक यह percentage सेम होती थी तो इसलिए आप GP को भी sales ratio बाढ़ेंगे तो अब percentage चेंज होगी जब percentage चेंज होगी तो अब आपके लिए अलग हो गया तो यह बना 0.75X और यह बना 3X तो यह ratio निकल क्या है 1 is to 4 तो मेरा कहने का मतलब क्या है मेरा कहने का मतलब है हो सकता है GP rate भी चेंज हो रहा हो अगर GP रेट चेंज हो रहे है न बेटा तो उस case के अंदर में GP जो GP को बाटना है उसके लिए GP ratio अलग निकालनी पड़ेगी वह उस period की sales into उस period का GP rate जितने जब तक पुराना चला और बात की जो भी से लिए उसके बात का GP rate वह ध्यान रखना है वह पॉइंट आपको बताना था मैंने वह पॉइंट आना था देन जो वन मोर पॉइंट हमें पता होना चाहिए वन मोर पॉइंट आपके पास में पता होना चाहिए ठीक है न तो आपके पास मेंटा क्या चीज होती है ज्यान से सुनों वह यह आता है हमारे पास में एक एपरेल प्री और पोस्ट आपकी वेटर टाइम रेशियो में तो कोई दिक्कत नहीं मैं लेट से कहता हूं मेरी जो सेल्स रेशियो है न माई सेल्स रेशियो इस वन इस टू पूर और वो यह कहता है वो यह कहता है बिटा सेल्स रेशियो का मतलब है जीपी सेल्स रेशियो में जाएगा जीपी कैसे निकलता है जीपी निकलता है अल्टीमेटली सेल्स माइनस सीयो जीए तो अल्टीमेटली बास समझो अगर आप वो डोनों सेल्स रिषयो में बट रहे हैं कि अगर आपको इंडिविज्यली बाटो आपके बास stiffness अब हमारे पास मैठ है कि कई पार ऐसा वो सकता है कि कोश्चन लिखेगा कि जो आपकी परचेज कोस्ट है परचेज कोस्ट है वो 10% से इंक्रीज हो गई पोस्ट इनकॉर्पोरेशन आपकी जो खरीदने का खर्चा था परचेज की परचेज कोस्ट थी के डिर्ट एक्सपेंसे वो 10% से पोस्ट इनक्रीज में बढ़ गए अब जब ऐसा हुआ तो आप जीपी को सेल रेश्यो में नहीं बांटेंगे उस केस में प्रॉबलम आ जाएगी उस केस में प्रॉबलम आ जाएगी नौर्मली आपको यह करना था कि एक आइडियाल करता था कि वह आपके पास मेटा बट रहा है वन इस्टू 4.4 तो आपको इसमें अलग है क्योंकि पहले अगर वह एक लाग खर्चा था तो चार लाग खर्चा था वह नॉर्मल है नॉर्मल कोट में बाद का खर्चा वैसे भी दस परसें से बढ़ गया तो उस केस में बेटा हमारे पास में इस वाले केस में आपको पोस्ट वाले में जो एक नॉर्मल सेल रेशो जो नॉर्मल सेल रेशो उस वाले में पोस्ट वाले में उतने का इफेक्ट दे दिना उस वाले में उतने का इफेक्ट दे दिना तो इस केस में आपको क्या करना पड डिएगा कि सेल्स तो जाएगी सेल रेशियो में पर सी ओजी जाएगा वन इस्टू 4.4 वे जी पी ऑटोमेटिकली चेंज हो के आजाएगा वो एक किसी रेशियो में नहीं है उसके इसमें दोनों को अलग अलग बांट रहे हैं तो मैंने आपके साथ में जितने भी पॉइंट है क्या यह पॉन्ट हमारे पर्स में क्लियर होगा अब कॉस्टिछन एक चोटे को लेकर पूरा कॉस्टिन कि क्या कराते फिर होंगा पूइँगा छोटे से पॉइंट को लेके आपके परस में क्या कराने का फायदा जीपी तो अलग से अलग बांट रहे हैं तो ऑट्टमेंटिक लीजीपी बैलेंस भी करा आगी ना फिर आपको जीपी अलग से निकालके नहीं दिखाना ना हारं जी जब सेल्स और चैयों इस अलग लग रेशो मतली तो यू नी नाद टू प्र में नू मैंम हमारे सारे पॉइंट्स मोर और लेस्ट जो कोश्चन में तंग करा करते हैं वो आपने सारे कवर करा दिए सबसे पहले मैं हमेशा कितरा आप लोग के सामने लेके आया हूं इस चैप्टर की जो वेटेज है अभी तक जो इंस्चूट ने हमार से कोश्चन पूछे है आप देखेंगे दस नंबर बारा नंबर पांच नंबर दस नंबर तक का कोश्चन रहते हैं वह कोश्चन किया उसमें एक आदि चैप्टर को और मिक्स है रिदंशन दगया रहा है तो प्राइमेरिली वेटेज यू कैन ऑविसली से 10-12 मार्ग सकते इस चैप्टर के एक जनरल वेटेज है चैप्टर एक सिग्निफिकेंटली इंपॉर्टन चैप्टर बहुत ही इज़ी आगर हम इसके कॉंसेप्ट को अच्छे समझते हैं सो हमारे इस चैप्टर के अंदर बिटा जैसी हम बात करते प्रेफरेंश की रिदंशन की तो प्रेफरेंश जो होते हैं उन्हे पैसा वापिस करते हैं तो देट एक्टिविटी देट रिपेइमेंट ऑफ कैपिटल तो देप्रेफरेंश ओल्डर इस नोन इस एक्टिविटी को हम बोलते हैं रिदंशन नो उस समय हमने अपने पास में जो सेक्शन नमबर 55 जो है बेटा कमीज एक टुदान ट्रेदिन का वो अप्लाई होता है और वो हमें कुछ अपने पास में लीगल पोविजन बताता है हमें आपर में देखने हैं कि उस समय कैसे काउंटिंग ट्रीटमेंट होती है क्या लीगल रिक्वार्मेंट से ताके हम अपने पास रिडंशन जो करने है प्रेफरेंशेर्स की जो उनको फुली पेड़ नो मतलब अगर मेरा प्रेफरेंश अच्ढंडर वाला है और वो एटी पेड़ थेटे तो पहले 20 उर्पे की कॉल बंगानी भड़ेगी तब वह उनको रिडिम कर पाएंगे तो पहले पुली पेड़ पोगा तब अप उनको रिडिम कर पाएंगे अब इस प के बंदे हो सकता है उन्हें 100 रुपे वापिस कर रहे हो हो सकता है 100 के बंदे 120 रुपे वापिस कर रहे हो तो आप उतना भी दे सकते हैं अब सवाल उठा जो उनको पैसा देना है आपके पास भी तो पैसा होना चाहिए आपके पास मंतुर कंपनी की पास पैसा तो पैसा कहां स इन्वेस्टमेंट्स को बेचा आपने सेक्यूरिटी दिशू करी अपने पार शेयर्टी वेंचर्स तो किसी ना किसी तरीके से मनेया लिव देगो एक हम चीज हमेशा लेके चलते अपने कोश्चन में जब तक कोश्चन पैसे को लेके यह नहीं पताएगा कि दिक्कत है हमेश इस रिडम्शन पर प्रीमियम पर रिडीम करना पड़ रहा है तो मतलब सौ वाला प्रेफरेंशे से उनको हम दे रहें 120 रुपे आर्यों पेंटी रुपीज एक्स्ट्रा दे रहे हैं जैसे जब एक्स्ट्रा आता है तो उसे बोलते हैं सेक्यूरिटी प्रीमियम फेस वेल् करने करना तो उसे बोलते हैं फिस सेक्षे ढ़ी और को अगर कम्पनी करने नहीं तो अगर वह सिक्यूरिटी प्रीमियम को यूज नहीं कर सकती तो यहां पर यूज होंगे सिरफ आपके प्रॉफिट विच इस पी एनल या जनरल जव रेविनियु रिदम जो भी है तो आप अपने पास सेक्योरिटी वंको यूज नहीं कर सकते हैं अगर वह कम है या नहीं है तो आप प्रॉफिट्स को यूज करते हैं पिर अपने पास च है यह वाला केशील एक चलते हैं ऑल्वेसमारा इंस्चिूट कहता है कि हम एक एकीस लेकि एंसर सॉल उर्व कर रहे होते हैं वह चीम हो네 फेंच यह मानता है कि प्रिस्काइब कंपनी को कंप्र रेकरने करेंगे को कहां से ही दस्मानिकन करेंगे out घ्रॉफ और करेंगे जो हमारे creditors है जो हमारे dementia holders है क्या उनके लिए पैसा कंपनी में कम नहीं रह जाएगा तो तो company तो manipulation भी कर सकती है कि आपके पास preference orders को पता है उनको दिक्कत नहों preference shoulders को अपने पास में पहले redeem कर देते भारवालों का देखी जाएगी तो बेटा मैं भारवालों को protection section देनी है इसका ही तो रोल जिम्मा किसने लिए कंपनी लौने लिए तो रोने एक section डाला बेटा लीगल requirement का section 55 for the purpose of protection of the interest of outsiders तो यह outsiders के interest के लिए section डाला गया जिसमें वो कहता है कि जितनी face value के जितनी face value के आप प्रेफरेंश रिडीम कर रहे हैं उतनी face value के या तो आप share issue कर दीजिए तो आपके पास capital फिर से intact होगी जितनी face value कम है उतनी के face value के और shares issue कर दीए या आप अपने profits को block करेंगे profits को block करेंगे profits को block कैसे करा जा रहा है बेटा by transfer to a very special reserve which is known as capital redemption reserve जिसे हम शॉर्ट में बेटा CRR भी बोलते हैं शेर issue करा जाएगा या CRR बेजेंगे CRR का पूरे company law में एक law ता इसे section 60 थी केसाब से bonus के chapter में जो हम सीखते है कि bonus shares के लिए इस्तिमाल के जाते हैं तो वह आपका use किया जाता है for the purpose of issue to bonus shares to the existing shareholder तो वह एक special reserve है जो कलको capital ही बनेगा उससे dividend नहीं बाट सकते हैं तो हम अपने reserves को ब्लॉक करें reserves को ब्लॉक करने से क्या होगा हमने अपनी जो dividend की distribution है बेटा उसे रोक लगा दिया बेटा पैसा लाने के दो तरीके होती या तो आप आपके पास यहां पर क्या करता हूं आप मेरे साथ एक बार एक्जामपल देखना कि आपके पास यह तीन cases मैंने लिए बच्चों के साथ देता हूं तो इससे हम यह समझाता है कि हम अपने पास में CRR में डालने से प्रोटेक्शन कैसे में तो लेटर से एक नॉर्मल बैलेंशीट है शेयर कैटल P&L creator और sundry assets है हम यह जाना चाहते है हमारे कितने टाइम्स creator secured है मेरे क्रेड़र साथ 10 लाग के है कितने टाइम से कितने टाइम के मतलब कितने गुना अब मेरे पास आज जो एसेट से बेटा वो मेरे पास 30 लैक के हैं क्या 30 लैक के 30 लैक में इनको बांट सकता हूं या मैं कुछ और भी कर सकता हूं हमारे पास प्रॉफिट भी पड़े 10 लाग के तो मैं अपने शेरोल्डर को डिविडेंट पास तो अगर मैं डिविडेंट दे दूंगा तो मेरे पास कितना पैसा बचेये मैं 10 लैक मैं 10 लैक तक पेटा क्या बांट सकता हूं मैंसीमु मृण कितना रोडियगा 20,00,000 आगर मैं 10,00,000 क दिविनेट बांट दूगा तो प्रॉफित मेरे खतम हो गर मेरा बैंक बांटमएंस से मेरे पास में 10 एंड बांट सकती क्योंकि प्रॉफित या अब मेरे पास कितने मेरे क्रेटर चे मुट्वा. सब्सक्राइब है नॉर्मल सब्सक्राइब है तू टाइमस मतलब मेरे पास 20 लाग रुपे पड़े है और मुझे को देने 10 लाग है तो मेरे क्रेडिटर्स दो गुना से क्यूर है लेटर से मैंने 2 लाग के रिडंशन करी और मैंने कोई CRR नहीं बनाया कोई फ्रेश इशू न 12,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00 2,00,00 के तो आप क्या कर रहे हो बेटा यहां से 2,00,00 आप ट्रांसफर करके लेके जा रहे हो बेटा अपने CRR में तो अब यह कितना रहा जाएगा बेटा 8,00,00 अब अगर हम बेटा देखे तो हमारे पास जो संड्री ऐसेट्स है वो 28,00,00 के है और मेरा जो प्रॉफिट से बेटा वह 8 लाग के रहा जाएंगे जो मैं मैक्सिम्म डिविडेंट के तौर पर बाढ़ सकते हैं तब ही तो डालने से बापके डिविडेंट के तौर पर डिस्ट्रिबूट नहीं होगे क्योंकि आपका बोनस शेर्स के लिए वह कलको जो पहले थी यह सर तो मैंने क्या बोला हमें प्रोटेक्शन देने के दो तरीक है या उतनी वैल्यू के शेर्स इशू कर दो ठीक है जी बेंचर सीचू कर रहे है तो आपको CRR में तो भेजना पड़ेगा या इक्विटी या प्रेफरेंस जो आपके पास आ रहा है और या आउट आप प्रोफिट्स तो प्रोफिट्स में क्या हुआ आपने अपने ट्रांसफर के बिटा किसमें CRR में इस चैप्टर रउंचन रिजव तो एंटरी बनी फ्री रिजव तू रिजव कम हो गए CRR में बढ़ा दिया रिजव कौन से होते बिटा जिन से आप डिविदेंट बाट सकते है विच इस यह जनरल रिजव रेविन्य रिजव पी अनल सर प्लस डिविदेंट इक्कॉलाइ CRR में कितना मौंट जाएगा बिटा सिंपल सी बात है और और कंप्लाइंज फॉर सेक्शन 55 लीगल रिक्वायर्मेंट ओल्वेस कंसिटर ता फेस तो जितनी नॉमिनल वेल्यू के बिटा अपने प्रेफरेंश रिडीम करें है माइनस कर देंगे उतनी नॉमिनल वेल्यू के और सिझे न देंगे जितने के नए शेर इशु करें जितनी फेस वेल्यू के प्रेफरेंश रिडीम करें माइनस जितनी फेस व curd्यू के ये शेर इस रहे उतना मौंट बेटा है आप चलंग ये कॉंपलाइंज कम वाक ये तो सिंपधी बात है उन दोनों को मिलाखे पूरा एकला करने है या किसी एक से भी पूरा कर लो तो यह हमें compliance पूरी करने है नौ हमारी बेटा जो journal entries आती है very basic very basic सबसे पहले अगर मेरे शेर पाटली बेटा तो क्या करूंगा सर फूली बेट करूंगा तो पहले अनपेड पोर्शन जो है वह अगर आपके पास है तो वह मंगा होगे शेर फाइनल कॉल टू शेर कैपिटल और जब पैसा मिलेगा तो बैंक टू शेर फाइनल कॉल बहुत basic entry है अब हमारे पास मिट आगर कोई नए शेर इस्यू करें इंवेस्टमेंट बेची तो उसकी एंट्री आएगी तो शेर इस्यू की क्या हुई बैंक टू शेर कैपिटल टू सेक्यूरिटी एक चीज़ाइद रखेंगे पहले पैसा आने की जलेगी तभी तो पैसा देप होगे ऐसा अगर है तो वो ख्राइट हो जाएगा तो यह पैसा आने के इंट्रीस होगे अब मेहन है जो रेलीवेंट जो आएगा ही आएगा विच इस आप डियू करेंगे बिटा क्या करेंगे डियू जो आपने देना है तो बिटा कर 100 वालों को 120 दे रहे हो तो कैपिटल तो 100 से बदले 120 अगर दे रहे हैं तो ट्वेंटी रुपीज एक्स्रा प्रीम और अडम्शन में गया और टोटल में देना कितना 120 ठीक है अब यह प्रीमियम को क्या करेंगे तो प्रीमियम और अडम्शन को राइट अफ कर दिया कहां से से कर सकते हैं नो सर वो प्रिस्क्राइब कम अपने डियू करके और फिर हमारी आते है कंप्लाएं सेक्शन 55 लीगल रिक्वायर्मेंट जो अभी सिखाया प्रोटेक्शन कितना मों ट्रांसफरों का सी अरा में नॉमिनल वेल्यू और प्रेफ्रेंश यह टूभी रिडीम माइनस नॉमिनल वेल्यू आफ नए शेर इसू जो हमने समझा भी वह आपके पास कवर होता है अभी विपोर अब अपने पास मैं आपसे चोटा सा एक एक बात करता हूं जैसे एक्जामपल वाना मालो मेरे प्रेफ्रेंश यह टू लैक रुपीज की है यह फेस वैल्यू देदी दस पर्चन प्रीमियम पे रिडीम करना है दो लाग के बदले दो लाग बीस हजार देने है टू लैक पुइंटी थाउजन नए शेर दीशू करें फिफ्टीन ताउजन वाले 10 पर्चन प्रीमियम स्वग्णलष मुझे बताओ कि ऱे टार के लिए तो फेस वैल्यू देखनी है तो बीटा उसके लिए कोई लेना देना नहीं पैसा कितना रहा है पैसा कितना जा रहा है उसके लिए सिरफ एलर के लिए बीधा तो दो लाग की पेसे वैल्यू व कितना जाएगा बेटा 50,000 तो बहुत ही बेसिक सा आपका स्रेट फॉर्वड एक्जाम्पल टू पर आता हूं डोंट वरी पर उससे पहले कोश्चन कराता हूं बहुत ही बेसिक्स है यह इंटर में 2018 बेटा मैं वह कोश्चन लेकिया हूं जो पेपर में आया वे दस नंबर बा प्रेफरेंश चियर्स वाले फुली पेड़ उससे पूरे आगे पेमेंट ड्यूरी कर दी कमनी के पास प्रॉफिट्स की भी कोई दिक्कत नहीं है बताओ एंट्री क्या होगी पहले हमेशा पैसे आने वाली एंट्री डालेंगे पैसे आरे बेटा दो तरीकों से शेयर इस करके डिवेंचर इसु करके मेक शोर अलग अलग एंटी डालो अपने कंबाइन डालने डाल सकते हैं तो पहले शेयर के आपकी क्या इंटरी सर बैंक टुछ एर कैपिटल बैंक टुछ एर एकुड़ी शेयर कैटल तो बैंक काउंट डेट्वी डेट्विट्टी टू टू लैक विच इस 2,000 इंटू 100 अब ड्यू करता है मेटा जब तक ड्यू नहीं करोगे पे कैसे करोगे तो ड्यू कितने हैं मेटा हमारे पास में 5,000 ते 10% वाले 100 वाले हैं पर देने 10% फालतु है तो 5,00,000 के होगे 5,00,000 वालों को 10% एक्स्रा देना तो 10% प्रेफरेंस चेर क्यापिटल 5,00,000. प्रेमों अडंव्चन एक्स्रा देने कितना 50,000 वालों को 10% एक्स्रा करके 550 देने गुए क्यापिटल डेबिट होगे खतम होगी अट्रा जो है प्रेमों अनुंट्रिक हैगी प्रेफरेंस चेर टो बेंक 550 ओभिशी पास अप यह डिउ करोगे फिर पे क अब प्रीम अडम्शन को राइट आफ करना है कहां से सर पी एनल जर्न रिजर्फ से तो पी एनल अकाउंट एब टू प्रीम अडम्शन यहां पर प्रॉफिट्स पर कोई प्रॉब्लम की बात निमार पास सफिशेंट उसने बोला तो यह राइट आफ कर दिया वेटा जो कितनी फेस वैल्यू के नए शेयर इश्यू करें शेयर है तो सर्फ पूर लैक यहां पर डिवेंचर नहीं आसा तो फाइव लैक माइनस पूर लैक वन लैक जाएगा बेटा सी एरर में टेंट्री के बनी पी एनल या जनलिजर्फ टू टू पी एनल टू पी एनल टू सी एर में कितना जाएगा वन लैक रुपी सिर में कितना गया वन लैक रुपी तो यह आपके पास में पार्ट कम्प्लीट हो जाएगा एक कोश्चन भी बहुत असान सा था इसा था बेटा पेपर में कोश्चन आता देखो नरेशन जरूर लिग दो नॉर्मल जॉप के एंट्री है में दाल दो चीज आपके लिए कंवी इंट्रेस है हमें तो में एंट्री से और वकिंग जरूर दिखा दे सी आरार की अब यहां पे मैं अगले पर आ रहा हूं बेटा समझाने के लिए आपको इस वाले केस की साथ हम लिखेंगे कंडीशन ओन रिजर्व कंडीशन ओन रिज रिजर्व के ऊपर रिस्ट्रिक्शन है उस चीज को में समय और हमें बताना है इतना ही मैक्सिमम रिजर्व जितने पड़े उतना ही भेज पाओगे ना बाकी कहां से पूरा करना पड़ेगा फिर आपको शेर जैसे अभी मैं हमार को यह बताया 40,000 शेर तो आपको शेर का कर अब उल्टा हो रहा है तो आपको उल्टा कैसे हो रहा है देखिए वह कहते है प्रेफरेंश एरा रुपीज पोर लैक की फेस फैल्यू के रुपीज देरा तो फेस फैल्यू होगी दस परसें एक्स्ट्रा परेडियम करना है प्री रिजर्व में टू सिक्षी बताओ कितने एक कुटी शर्थ ईशू करे जाएंगे दस वाले 10 परसें प्रीजर्व तो जैसे उसने बोला प्री रिजर्व से इतने हैं अब बूचरा बताओ कितने शर्व से तो कंडीशन रिजर्व पे रागी कंडीशन किसा आगी रिजर्व पे तो हम यह चेक करते हैं मैक्सिमम ट्र सब्सक्राइब इसके बाद कोश्चन भी करूंगा तो हमें देखना है कौन कौन सी चीज़ों को भेज सकते हो सब्सक्राइब इसके बाद कोश्चन की बाखी चीज़ों को भी समधना जुरूरी है कई बार इन्वेस्ट्मेंट्स को बेशते हो प्रॉफिट लॉस पे तो उससे एड़ बाइनस हो जाएगा जैसे यहाँ पे बेटा यह 10 पर्सेंट जो प्रीमियम पे रिडीम करोगे बट यह आप पूर लेका 10 पर्सेंट यूज भी तो करोगे जो प्रीमियम और रिडंप्शन को राइट आफ करोगे तो आप कितना ही ट्रांसफर कर सकते हो 40 माइनस करके 220 कि आप मैक्सिमम कितना सी यह रहां बेह सकते हैं इतना रोक नहीं रोक नहीं कुछ नहीं बोल रहा तब सारा भी उज़कर लोगे तो 220 हुआ अब एटा मेरी नॉमिनल वेल्यू प्रेफ्रेंश की कितनी है nominal value of reference share जो हमने redeem करने है 4,00,000 तो कितनी face value के share इस्यू करेंगे nominal value of जो अब रे equity share इस्यू करने है that is pour lakh माइनस 220 इतनी नॉमिनल वैल्यू क्या आपको शेयर्स इस्यू करने पड़ेंगे तो नंबर ऑफ शेयर्स बेटा आपके पास में कितने इस्यू करने पड़ेंगे कि वन एक डिवाइड़ा करेंगे नो सर दस से करेंगे क्योंगि इतनी होनी चीए यह कि इन albums घृष्ट करेंगे अगर तो इससे वन एटी की फेस वैली वहोगीए तो इसे आपके पूरिया लैक की कंप्लाइंस पूरी हो जाएगे 4 लैक की कंप्लाइंस पूरी हो जाएगी सर अगर हम डिवाइड करेंगे और बाइच चांस हमारे डेसिमल में आए तो लेट से मैं कहता हूं कि फेस वैल्यू आपकी जो है सेवन है कि एग्जाम्पल तो अगर नए शेयर की फेस वेल्यू बेटा सात रुपे है तो हमारा वन एटी को डिवाइड़ बाए क्या करना पड़ेगा अब मेरे क्याल से ही आपके पास में डिवाइड नहीं हो पाईगा कि यह बना 25714 पॉआंट टू एट टू नाइन लिघ देता हूं जलो कया यह डैसमल में अपने पास कर सकते यह इसे नोस तो डैसमल में जब नहीं बेटा से तुन ना राउंड आफ नहीं कर ना राउंड ओफ का मतल़ पते क्या होता इस पॉइंट फॉन ब्र लोगे राउंड आफ नहीं करना राउंड आफ कमतबता है पॉइंट फाइव से कम है तो पिछला लेलो पॉइंट फाइव यह उससे जाधा तो अगला लेट नो हमें हमेशा नेक्स लेना है ऑल्वेस नेक्स सर राउंड आफ क्यों नहीं करना बेटा अगर आप 25714 इश्यू करोगे न तो उससे आपकी compliance में इतनी होगी क्योंकि 25714 अगर आप लेते हो तो इंटू 7 करोगे तो आपके पास 180 नहीं कठा होगा तो 17998 होगा तो 17998 से आपकी compliance में नहीं हो पाएगी क्योंकि आपको compliance के लिए 180 फेस फेल्यू चाहिए तो decimal चाहिए पॉइंट वन ही क्यों नहीं हो आपने हमेशा अगला लेने पीछे आए compliance में नहीं होगी always next always next so that is 25715 में कई बार कोश्य ने भी बोल सकता है बताओ अगर यह शेर हमने multiple of 10 में issue करने multiple of 10 का मतलब होता है last में 0 ही होना चाहिए तो बेटा कितने शेर्ट बनेंगे सर पीछे नहीं जा सकते no always आगे 25720 अगर multiple of 50 में issue करने multiple of 50 होता है या तो 50 होगा यह 100 होगा 50 के multiple होगा तो यह बनेंगे 25750 पीछे नहीं आना multiple of 100 भी है 525 800 कैसे क्या यह जराअसा भी क्यों हो क्योंकि अगर आप इचे गए तो compliance गई आगे में कोई दिख्कत नहीं पीछे नहीं जा सकोंगे आगे जाने में ओंगे तो compliance meet होगी न कि पीछे गए तो compliance आपकी रहजाेगी तो इसे butterfly always next ली लेनए यह हमार पास बात है बेटा जब condition किस पर बेटा जब condition है आपके पास में which is on the किसमें condition is on the reserve condition is on the reserve तो हमें अपने पास में ऐसे करना है ठीक है ना इसके बाद बेटा मैं कोशन पर आता हूं जिससे में clarity लेते पेपर का कोश्चन है बारा नंबर का आया है इंटर जेनवरी ट्वेंटीवन में तो कोश्चन देखते बेटा कैपिटल स्रेट्चर जो बेटा कंपनी बीके लिम्टिड का उसमें 30,000 इकुटी इच यह से 10 इच वाले यह तो फुली पीड़फ है एं 2009 परसेंट से बाकी पडिफर जेर जनल इस अब है इन्वेस्टमेंट लाउंज रिजाव है यह फ्री नहीं है फॉर डिस्टिबूशन कही बार ऐसा होता कोशन बोल सकता है कि इसमें से कुछ प्री है तो हम उतना यूज कर लेंगे बिल्कुली फ्रीमिया कुछ भी यूज नहीं होगा इसके लिए डिरेक्टर ने इंपावर किया कि हम फ्रेश इशू करेंगे कुटी शेर का एट आपके पास पार पे आफ्टर यूटलाइजिंग दा अंडिस्टिबूटी रिजर्व सेंसर पर कंडीशन है कि 40,000 बचाना है जनरल इसमें यह नौ सारा खतम कर दो जैसे हमने अ 45,000 रुपीज है पर बेचा कितने पर नाइन पर शेर लो तो हमारी कोश 45,000 4500 की मतलब हमने 10 रुपे में खरी देवे बेच 9 रुपीज मेरे है जर्नल इंट्रिस जालने है बेटा इफेक्ट देने के लिए और बताओ यह relevant आइटम्स बैलेंस शीट में कैसे अपियर करेगी आप्टर दी डिदमशन मतलब हाओ इस आइटम्स आर गूइंग टू भी शो निंदा बैलेजिट कैसे दिखेगी तो यहां पर देखिए आप कंडिशन रिजर्व पर है उसने रिजर्व बोले इतने कम पढ़ रहे इतने कम पढ़ रहे मतलब उसने बोला इतना बचाना है कि आंतों कि डूसिटाओ कि इस प्यू Subscribe करेंगे तो प्रstorm में है मैक्सिमुम कितना ट्रांसफर कर सकता हूं तो एक है बेटा जन्रल रिज़र्व कि एक है बेटा पीए रहे लगाऊंट क्योंकि मेरी इंट्रीज में पहले पैसा आने की आएगी मतल्ब मुझे नंबर आफ इकुडी शर्त आने कितने होंगे इश्यू उसके लिए मैं चेक कर रहा हूं कितने अप सी आरान भेज सकते हो तो बेटा जनरल इस आपढ़ा 120 है तो 120 पे से 42 सेवी करना है बचाना है तो 80 हो गया यह कितना बड़ा है 60 और आपके पास में प्रीम अडम्शन कितना है 10 परसेंट है पेटा दस परसेंट प्रीम रेडीम करना है कितने 2 लाग के प्रेफरेंश दो लाग का 10 परसेंट 20 कि इसके लावा भी फरक पड़ेगा येस सर क्यूं बेटा आपके 4500 शेर बेच रहे 45,000 वाले जो आपके लिए 10 रुपे के थे 9 रुपे में बेच रहे एक रुपे का लॉस हो जाएगा लॉस होने से प्रॉफिट कम हो जाएगा तो लॉस कितने का होगा एक रुपे के साफ से सर 4500 का लॉस कितने का होगा बेटा हमारे पास में 4500 का तो यह 4500 का जो आपका लॉस है करने के बाद कितना मचा 60,000 माइनस 20,000 माइनस 45,000 तो 35,000 तो बेटा आप टोटल में 1155 00 कि आप इतना ही आपके पास में क्या कर सकते हो सर में इतना ही अपने पास में क्या कर पाएंगे इतना ही maximum transfer कर सकते CRR में इस स्यादा करी नहीं सकते बाकी मुझे क्या करना बड़ेगा Shares की face value कठी करने बड़ेगा तो face value of shares मुझे complete compliance के लिए कितना πुरा करना है गर compliance के कितना भीज़ना वन वन फाइब डबल जिरो तो 84 500 की फेस वेल्यू के मुझे क्या इश्यू करने पड़ेंगे और इसे डिवाइड किस से करूंगा नेया शेर आपके पास पार पे इश्यू हो रहे है दस रुपे का है पार पे लेखना है फेस वेल्यू है तो दस रुपे चाहिए प्रीमियम को था मुझे कोई फरक नहीं था क्योंकि हमने कंप्लाइंस के लिए फेस लाए देखनी है तो देट इस कितने शेर्ट होंगे एट पोर फाइफ जिरो शेर्ट आपके बनगे बस यह आपने चाहिए था इसके बाद वीकेंड पास विद्ध जो मैंने आपको वर्किंग दिखाई बेटा वही वर्किंग यहां पर आंसर में दीविया नीच आप देख सकते है एक्टी का जनरल जब यूस हो सकता है तो तो टो लाक है तो 84500 डिवाइड बाइड फेस पेल्यू करके वर्किंग जो मैंने बनाके दिखाई कि यहां पर आ आपका लॉस हुआ तो इंवेस्मेंट्स आपकी खतम होगे आपने बता इतनी बेची है ठीक है अब डियू करना है दो लाक वालों को टैन परसेंट एक्स्टा देना तो प्रेफ्रेंचर कैप्टल दो लाक प्रीमियों अडम्शन मेंटा टैन परसेंट को ट्वेंटी टू प्रेफ्रेंचर के दिखा देंगे प्रेफ्रेंचर ओलडर टू बैंक चुट्वेंटी को क्या कर देंगे राइट आफ प्रीम क्लीड उम्शन है कि यह जाना है इसमें जाना है सियारार में जाना है तो सी एर्व किस की चिए जाना है यह एंट्री आपने सबसे पहले देखी दी हमारे पास जनल इस अब यहां पर हमें यह भी बताना है कि यह चीज़े बैलेंशीट में कैसे दिखेगी उसने पूछा है तो बैलेंशीट के बैटा जो वह चीज़े दे रहा है मुझे उसका बतान है तो मेरी कैपिटल में थे तो 30,000 एकुटी शेर पहले से थे दस वाले 8450 आपने और इस्यू करें तो आपके बैटा एकुटी शेर शेर कैपिटल में कितने आएंगे इस्यू में आपके पास 38450 30,000 पहले थे 8450 और इस्यू करें दस रुपे के हिसाब से 384 500 384 500 सिंस यां टैली नहीं कर रहे तो एक्स्ट्रेक्ट है यह क्या बोलते हम एक्स्ट्रेक्ट है ठीक है ना दूसरा क्या रिजर्व सेंसर प्रेफरेंस और इडीम होगे तो आएंगे नहीं जनलिसम में बैटा कितन अब चंके राइट अफोगया कुछ लॉस हो गया और बाकी और बाकी आपका इंवेस्ट्मेंट लाउंस रिजर्व तो बेटा आएजटी देवो तो कुश्चन दिया वह 15,000 तो वह हमारा 15 का 15,000 दिख जाएगा तो यह बना 170 500 175 अगया तो इसमें कोई प्राब्लम की बात इसमें कोई प्राब्लम की बात नहीं है ठीक है ना इसके बाद बेटा हमारा कैशन कैश इकुलेंट था पहले से कितना था सर 195 अब बेटा आपने इंट्रीज के एफेक्ट लेने कितना पैसा आया कितना क्या 195 में आपने इकूटी शेर्थी चू करें एक उसका पैसा आया प जितना पेए जितने से बेंग डेबिट और ग्रेट और हो रहा है तो ऐसाथ में आपका जो है यह वाला जो कुशन हमारा यह वाला आपके पास में खतम हो जाएगा आप चेक कर लेंगी एक लाग यहांपर डल गया तो इसके साथ यह कोश्चन आपका पूरे का पूरा कितन पर दो पर दो पर दो पर आपके पास पड़े हैं जो आप भी सकते हैं उसके लिए को समझना जूरी है इतना पचाना इतना प्रीम प्रॉफिट होता तो बैटा आट अब उतनी फेस वैल्यू पूरी करनी है तो आपके बाकी हमने चो दो प्रॉफिट है उसको माइनस करके पता चल गया कितनी फेस वैल्यू के शेयर है और फेस वैल्यू हो अगर इसमेल में आता तो अगली वाला लेते हैं वो मैंने आपको पताया था ना इसकी बाद बैठा अगला जो केस आ रहे है ना मेटा हमारा अ किसंपर अगर बैंक पर मतलब पैसे पर पैसे की दिक्कत है पैसे की लिए इतना पैसा बचाना है तो उसकेस में कैसे करते क्योंकि वह सारी बात आपको पैसे बोलेगा इतना मेंटेन करना है कि कहता है प्रेफरेंश केप्टल मान लो दो लाख है 10 परसें प्रीमियूम पर कि पहले से पढ़ा बेटा कितना 20,000 ठीक है ना इन्वेस्टमेंट को बेचा 27500 कि मिनिमम कितना करने मिनिमम मेंटेन करने से आपकी कंडीशन बैंक पे लगें इतना बैंक में बचाना ही बचाना बताओ कितने शेर्थ इसू करेंगे अब हमारी कंडीशन बेटा बैंक पे है इसमें करने के दो तरीके होते अकाउंट बनाई है यह आपको जैसे आपको जैसे अकाउंट में कर लेंगे सबसे पहले आता है आपका बैलेंट ब्रॉट डाउन कितना है अब जाए है तो हमारे पास मेंटा पहले से पढ़ा बीच जाप एक मेंटें कितना करने उपर है अब पंद्रह हजार अब अब है अब है अब है इन्वेस्ट्मेंट्स ताइस हजार पांसो पभी की जो सेल हुई तो पैसा आया है देना किसको है प्रेफरेंच शेरोल्डर को तो बाए पी एस एच पैसे की बात हो रही है पैसा कितना दोगे सर्थ दो लाख वालों को दस परसेंट एक्स्ट्रा देंगे दो लाख बीस हजार देंगे बाकी क्या आएगा बाकी आएगा बाकी आएगा बीटा कितना पैसा आपको आएगा किस से शियर्स इशू करके तो वह आजाएगा आपकी बैलेंस इविगा तो 15,000 फ्लस 220 माइनस 20 माइनस 275 बैटा बनेटी सेवन फाइवनेट क्या है सर्य मनी है पैसा कितना चाहिए और यह पैसा किसको शेर्स को इसू क्या रहे यह इकुटी शेर कैपिटल है सेक्यूरिटी प्रीम मिला के बैटा कि यह आपके पास मणी की बात हो रही अभी की नियूरी यह कंप्लायंस की बात नहीं ओर लिए नंबर उप शेर की बात हुए क्यों कि हमें अपने पास में यह जानदाना है आप क्या इतना पैसा जो चीए वह कैसे है तो बिटा जब में नंबर आफ शेर्स अब निकालूं दस नहीं कर देना जलबाजी में यहां कंडिशन बैंक पैसे के उपर और यह बैटा पास पैसे के उपर और यह तो डिवाइड़ दस वाला जब किया साढ़े बार रहे तो पंदरा अजार शेयर को आपकी जो इंट्री बने के तो बैंक में तो वनीट जान फाइवनिट कि अब अगर मैं कंप्लाइंस की बात करूं यह तो शेयर निकाली लिया आपने है तो उसके लिए क्या चक परेंगे उसके लिए फेस वैल्यव प्रेफरेंस वालों की कितनी है दो लाक युझा दरस परसें ने भाई compliance के तो face value देखनी है section 55 के लिए यहां face value यह देजला कि तो इतना CRM में जाएगा इतना CRM भेजना पड़ेगा तो ही compliance पूरी होगी वरना compliance नहीं पूरी होगी इतना हमें face value क्या बेजना पड़ेगा CRR में बेजना पड़ेगा अभी आपके बस बेटा compliance पूरी होगी ठीक है यह सर यह बात हमारे पास clear हो जाती है सर यह बात हमें समझ आ जाती है है नोU question बेहात हो गेंड पेपर का कोश्चन है यह था समझेंगे इंटर मेंया सकथा कि रिजर्व सर्प्लस है ट्रेट पेबल है पीपी ए नौन क्रेंट इंवेस्टमेंट आप बैंक है शेर केपिल में बीटा कंसिस्ट है रुपीस 50 वाले एकुटी चार लाग है रिजर्व सर्प्लस में कहता है सिर्फ पी एनल है मतलब इसमें कोई और नहीं है सिर्फ प्रीमियम पे कंप्रीन ने क्या डिसाइड किया तारी इंवेस्टमेंट को बेचेंगे कितने में 30 पे कि रिडंशन को फरेंस करने के लिए हमें क्या करना है इस पॉइंट में कंडिशन क्रिएट कर दी किस पर बैंक कि हमें कम से कम इतना चीए 24 और मिनिमाम इकुटी शेर्ट इसू करने 50 रुपे वाले 10 रुपे प्रीमियम पर शेर में ताकि हम बैलेंस बंट रेस करता कि जो ह आपके आपके पास में अगरम देखे 62 पहले से पढ़ा है यह उसने बोला है 24 हमें मिंटेन करना है तो अल्टिमेटल यह 38 होगा अगर आप अलग लग भी लिखें कोई चखने अगर आपने अकाउंट नाने अकाउंट नालो अब हमें कितना पैसा चीए रिडम्शन के लिए सर रिडम्शन के लिए हमार पास चीए 130 के प्रेफ्राइज शेर्स है उन्हें 10 परसेंट एक्स्ट्रा पर रिडम्शन करना तो 1,43,000 हो गया 130 प्लस 10 परसेंट यह पैसा कहां से आएगा सर यह इंवेस्मेंट बेच हो गया पहले से पढ़ा होगा अब इंवेस्मेंट जो बेच रहे वह कितने बेचा उसने कहा था बटा सारी इंवेस्मेंट को बेचा 30 तो 30,000 तो यहां से पूरा हो गया और 38,000 हमारा डिफ्रेंस है कितना था और कितना चाहिए तो 62 पढ़ा था 24 तो बना रोक नहीं है तो आपका वह बाकी 38 वह हो गया तो अगर आपने अकॉंट नाना अकॉंट मैंने पिछी मैंने एक्जांपल में कहा था 62 पढ़ा 24 मिंटेन करना तो 38 वह यूज कर सकते हैं 30 हमें इंवेस्मेंट बेच के आजएगा चाहिए ता 140 तो बाकी कहां से आएगा बैंक से बाकी आएगा एकुटी शेयर इसू करने पढ़ेंगे अगर मैं इतने शेयर इसू करूंगा कि arguments between contently क्या होगा आपके पास 75 five thousand आ जाएगा जिसा आपकी बेंक की compliance बैंक की compliance पूरी होचाएगी था और मियुक्लाइश पूरी होचाएगि one two five zero shares भूने वेटा चीका करेंगे जम ँखड़ेंगे तो आपने कफ्टे डाल ने कठे डाल दो यहां तोड़के डाली गया बेटा बैंक अकाउंट डेबिट 75,000 वही जो हमें यह था तू शेयर अप्लिकेशन जो भी वरकिंग ओड से निकाल और यह एंट्री का होगे शेयर अप्लिकेशन तू शेयर कैपिटल में कितना जाएगा बेटा वन टू फाइफ जिरो इंटू 50 अगर दस रुपे का प्रीमियम का चला जाएगा अगरे और कहां से पैसा आ रहा है सार इंवेस्टमेंट बेच के कितना आ रहा था इंवेस्टमेंट के 30,000 कितने की इंवेस्टमेंट थी का आपके पॉइंट नंबर इंवेल लिखागा तो इडव बैंक इकाउंट डेबिट 30,000 लॉस ओर भीटा शेवन और इंवेस्टमेंट कितने की सटी सेभी इंवेस्टमेंट कितने के सटी सटी सेभी तो 37 वाली को सटी मेंच साथ जार का लॉस हो गया ठीक है पिर हमने प्र के पिटल 130 10 पर्सेंट एक्स्टर बिटा प्रीमॉड अधंचन हो गया और टोटल में देने 143 ड्यू किया पे किया प्रीमॉड अमचन को क्या करेंगे से राइट अफ करेंगे पी औनल टू प्रीमॉड अधंचन अधंद दर फाइनल पार्ट इज्टी दा कम्ब्लायंस के लिए किसको चक करते हो अल्वेज भी से खेल और 1100000 तकि फेल्यू के रीए और क्या कर रहे हो 130 एक सक्वेलू इना अपके पास आ जाएगा जो आपका मांट बनते है पेटा फेस वैल्यू का विचे इस हाँ पक्ष है सिक्सषी सेम इनिल का मोज़ेगा उतना थो प्री एनल्टू श्र्र आपके एंट्री बन जाएगी जिससे आपकी कम्प्लाइंस मीटू हो जाएगी पेटा और हमारे पास में जो है सी यहां अब आपके पास बैलन शीट की जब बात करते तो बैलन शीट में क्या करन जो है न हमेशा क्या कर ओक्षिशन वाला फॉर्मेट एक बार के लिए विद रिवाइज वेले तो शेयर केपिटल पहले थी 580 जिसमें दो थे एक ए साड़े चार लाग के ते के बन सेटी के तो चार लाग वाले तो दिखेंगे बन सेटी तो खत्म होगे पर हमने और भी फ्रेश इशु किये तो जो उने निकाले वन टू फाइफ जिरो शेर वही आएगा बिटा आपके पास में साड़े चार लाग को कर डिवाइड प्रिश्चन में सारे का सारा क्या था उसने बोला था सारे का सारा उसने बोला था 96 क्या है सार नाइंटीज का नाइंटीज में एड़्जस्मेंट होगी एक प्रीमियूम और डंप्शन राइट आफ किया एक जो लॉस हुआ हुआ कि यहां यहां पर आपका प्ल का हुआ लॉस की बैस से भी कम हो गया इन्वेस्मेंट को बेचा प्रीवन अमिशन राइट अफ किया और जो इतना बच गया तो इतना बच गया ठीक है ना यह वैल्यू दुमारे पास आजेगी पाइवन टू पाइवन टू और एटीएट प पर 690 एटीज आगे इन्वेस्मेंट्स आएगी नो सार इन्वेस्मेंट्स तो सेल होगी बात ही करतम होगी और बैंक पर तो कंडिशन ती जिससे सारा कोश्चन बना था 24 तो वह 24 यह आपके बच रहा है तो वह 24 रखकी तो हमने बागी कोश्चन शुरू किया तो टो टोट उसल्ट मैंच कर जाएका चेक कर लेंगे तो विद्द आपका यह वाला जो कॉश्चन है पूरे का पूरा आपका कंप्लीट हो जाएका प्र तरीके से आपका कंप्लीट हो जाएका जहां पर में हमने इस चीज को सीखा कि कंडिशन अगर बैंक प्र तो कैसे करने है कि अवक्र के से अपक In trendy में निहां जाव जैसे म यह बना था आप इससे सेंटमें का में बनाई है यह जैसे आत् climate वाकिंग नोट अगर वर्किंग नोट पर compliance के लिए तो face value देखने हैं उस पर हमने concept से डिवेट नहीं कर रहें प्लीस समझेए concept से डिवेशन बिल्कुल भी नहीं हो रही है ठीक है ना अगले question पर आते हैं अगेंट 12 मार्क को समझाने के लिए ठीक है एवन सेडी मेट में पर कोश्चन दिये बिटा ऐसे वाले ठीक है तो कोश्चन क्या है कोश्चन कहता है बिटा बुक्स ऑफ अर्पित लिम्टिड में बैलेंसी दिये वें 31 दिसम्बर ट्वेंटी बनके शिक्स लाक एकुटी शेर से 10 रुपे वाले फूली पेड़ा 30,000 प्रेफ्रेंस शेर से 100 वाले 80 पीटा तो अगर रिडंप्शन की बात होगी पहले 20 रुप मंगा ले याद रखना हुट सेक्योरिटी प्रेफ्रेंस शेर की रिडंप्शन होनी है 31 मार 2022 को 10 पर्षेंट प्रीमियम पे रिडिंग और इसके लिए डिरेक्टर में डिसाइड किया कि हम फ्रेश इचू करेंगे 150 एकुटेश्यर 10 वाले 20 पर्षेंट प्रीमियम पे मतलब कि आपके पास 10 वाले तो 2 र पूरा सब्सक्राइब होगी एक मार्स को मनी जो अलॉट्मेंट की थी वह मिल भी गई 20 मार्स तो प्रेफ्रेंश को रिडीम करा कंडिशन के बाद सेक्षें 55 की लीगल रिकार्मिंट जाल दिए और बताओ यह आइटम कैसे अपियर करेंगी बैलेंशीट में कंपनी के बैल आइटी वालों का पैसा आएगा तो ट्वेंटी रुपीस के साब से कितना बना समर्स चेला इता अटा प्रेफ्रेंश सेने फानल कॉल एक्स लाग्विच इस सटी ताउजिंड शेर पे तो पिंट्यूरों अब और पैसा कोंसा रहा है तो और और पैसा हमारे पास देखें तो पर शेर तेशु कर क्या रहा है रहे बन फिफ्टी शेर्ट से दोर पे अप्लिकेशन के सेज़िज में आ रहा तो छेजिज में डालें तो 150 इंटू 2 बैंक टू शेयर अप्लिकेशन जाज लाग शेड़ फे 2 रुपे के साथ 3 लाग और यह कहां चला जएका सब्सेड अप्लिकेशन टू इकुटिश्यर कैपिल कि लाग ठीक है ना पिर अलॉटमेंट ड्यू होगी अलॉटमेंट कितने की बिटा अलॉटमेंट 7 जिसमें प्रीमियम भी जुडाब है दो रुपे गां कि दूरुपे का प्रीम है तो बन फिफ्टी इंटु सेवन है इंटु आपके पास में क्या प्रीम में दो पांच की तो आपकी बेटा अपने पास में किसमें आएगा पांच और पर के तो अलोटमेंट डू होगी 150 इंटू 7 15 इंटू 5 15 इंटू और जब रिसीव वह तो बैंक टूचर अलोटमें 1050 सर जो फर्स्ट एंटा कॉल है उसका फ़र्स्ट फइनल को अगले साल आ रही है वो तो एक जनुरी को आएगी अगले साल हम तो इक अट्रिश मार्च बात कर रहे हैं तो उसके अगले साल जाकर चोंपास में जितने मांट की अप्लिकेशन औरम वह डाल दिया फ़र्स्ट नही रोगा तो 30 लाग वालों को 33 देना है तो प्रेफरेंश के पिटल्स प्रीम अड़म्शन तेन पर्सेंट कि दूप्रेवर्फरेंश ओडर 33 और जब चरेए करेंगे तो क्या होगा प्रेफ्रेंश ओलग टूबंग प्रीमियम उन रिठंप्शन को राइट-अफ करना है कितने का तीन लागा कहां से राइट-फ गजर वमारे पर्स्ट में जरनल्रस से राइट-फ हो जाएगा जो जनरल लिजब टू प्रिमोड अमिशन ट्री लाट एंड देन कमस अब पॉइंट जिसकी वए से कोश्चन करें देख एक तो शेर्ट पार्टली पेड़ते उन्हें अपने पास फुली पेड़ करना था अब अगला पॉइंट आता है में बिटा देट इस ट्रांसफर टू प्रिम करें कितनी फेस्ट वैल्यू के नए शेर्ट इचू करें तर उतमें तो तीन लाग एप्लिकेशन गाता देट लाग इंटू दो और देट लाग इंटू पांच और पेड़ आपके पास किस का था पेड़ा आपका बेसिकली लॉट्पेंट का तो तीन लाग और जरूर जब माइनस रीमाइनस 750 इस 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 न इप्रोटेंट पॉइंट यहां पर यहां पर यह थे समझना जरूरी था ठीक है नौ है लेस्ट इंपोर्डेंट पॉएंट फोर एस थिक है कि हमने सिरफ वही लेना विटा जितना अमाउंट आपको पेस वैल्यू का रिसीव हुआ हैं जितना मंट पेस प्रिशुआ है मतलब दो रुपे अप्लिकेशन के मैं बोलूंगा तो अलॉट में पांच पर तो सेवन में से तो आपका बागी जाएगा और फिर बैलेंशीट के एक्षक में तो बिटा कुछ नहीं करना सिंपल दी बात है हमारी जो पहले वैलुज और बात की वैलुज एक तरीके से वह आगी तो हम यहां पर विजावीज बना रहे हैं तो जैसे आप पास पहले में थे हमारी जैसे आपके पास पहले भी से यह तो 10 वाले फुली बिटा पर 60 मैं यह तो पहले भी थे पहले थे अभिए 6 लाक दस वाले 60 मैं प्रेफरेंशीयर पहले थे अर्वाले 80 पेड़ आप तो रडी मी वोगे खतम वोगे अब कितने पर सेवन प सेक्योरिटी प्यम्ह जनल इजवर और पहले देख लेते हैं आपके पास में जो जो हुआ आपका क्या हुआ 1950 से बढ़ गया जो हमने लास एंट्री डाली तो एटीन लाक प्लस 1950 से बढ़ गया और सर अब यह नहीं कह सकते पहले से बढ़ा है तो हमें बाकी डिफरेंशल नहीं यार वह किसी और वज़े सी हुआँगा पहले प्रेफेंश रीडीम के होंगे उनका बनाव हो आप यह नहीं कह सकते पहले से बनाना है जिता है ठीके ना सेक्यूरिटी प्रेम पहले था आपने जो शेर्टीचू करें प्रीमियम पर उस पर देड़ लाक शेर पर दो रुपे के साब से प्रीमिम आये था यह हमारा तीन लाक का प्रीम बढ़ जाए था ठीके ना और फिर यह 35 लैक में से बिट प्रीम आप्ष्ण राइट आफ करा वह कितना था तर वह था हमारे पास में इस एंट्री में तीन लाक कि हो जाएगा कितना बन रहा है कि मैंने आपको सारी वेल्यूस क्लोजिंग वाली टैली भी करा दी वैसे मैं आपको बता रहा हो मेंटा देर इस स्मॉल कंपेरिजन आफ दिस कोशिन वर्सिस यहां पर आपके पास बेटा कोश्चन सिरफ और सिरफ मांग रहा है जो वेल्यूस आपकी 31st मार्च 22 की है तो आपके वही दिखाई है जो सेडिमेंट में कोश्चन था वहां पर आपका वीजावीज भूला था 31 मार्च 31 सब्बर 21 के साथ तो आप वह कॉलम मनाएगे नहीं मांग रहा तो आप चाहिए सिरफ करेंट वाली दिखा वह ना दिखा सकते पर जरूर लिग देंगे कोई एक तक निए पर कंपल चने ही थी वह लिखाव मैने जरूर है पर प्रकंपलच था नहीं ठीक है ना सुख कि हमारे पास कोश्चन कम्लीट हो जाएक है यह कोश्चन कम्लीट हो जाता ठीक है अड़ बिटा स्माल-स्मॉल छोटे-्यपॉइं जोट प्रफेसज नहीं कर सकते हैं तो अगर मार पास बेटा रिप्टा सिरफ एक लाष और प्रेफ्रेंच चेर्ट है कितनी बेटा वन क्लास रपेफ्रेंच चेर्ट करोगे फिर आप रिडिंच नहीं करोगे तो अगर दो क्लासीज है प्रेफ एक पुली और एक पार्ट ली ओर कोसिट्क पुलाइभ है किसको करना है एक पुली पार्ट लίζ रिब तो दोनों को करोग्या कोशन बता जा तो अगर X थाजर प्रेफरेंच यह फुलीपेडव है रहें पांच जहार है उन्डरीच वाले एटीब और कोश्चन कहा रहें करने हैं यह भी नहीं करने हैं तो बेटा उसी को रिडीम करेंगे जो फुली है पार्टलीपेडव को नहीं करेंगे अगर जी एक टेगरी तो बात आपके अ दो करूल में आपको बता दिया क्या करने लिए अगला पॉइंट अ कॉलिनेर का मतलब होता है कि जो कंपनी ने पैसा मंगाया पुरून दिया लिए नहीं अब इसमें क्या-क्या चेज़िस बनती है मालो 10,000 शेर्स है 100 इच वाले फुली कॉल्ड अफ है और 500 वालों पर भी 20 रुपे आने बाखी है यह आए भी नहीं हमने तो मंगाया वे दिये नहीं तो बट आर्दी सिनेरियो सबसे पहला कॉलिनेरियर उन्होंने पे कर दिया मैंने मंगाया मैंने बोला लास बार कहा रहा रिडीम नहीं करेंगे क्योंकि आप पार्टली पेड़ को रिडीम नहीं कर सकते तो उन्होंने पैसे दे दिये तो आपके एंट्री आगी बैंक टू कॉलिनेरियर तो आपके पूरे 10,000 आपके पास रिसीव होगे जितना भी कॉलिनेरियर का माउंट था और जैसी आपके प प्रकॉला कि उन्होंने पैसे दे दिये तो बात ही कहता होगी फिर अगले वाला केस है वो जब कोशन बिल्कुल सालेंट होता है तो वह कहे हमने क्या करना रिडीम करना गुडवन्स को और डिपॉल्टर दिखते रहेंगे रिडीम का मतलब क्या है बिटा कि 9500 आप रिडीम और आपके 50 x 20 $2 यह आपके पास 10,000 वाइनस हो और आपका कितना वारिया 40,000 इस बिटते रहेंगे अभी ज्यार्यस क्या आप रिडीम सिर्फ उन्हीं को कर सकते हैं वी दो पुली पेड़ अभी नहीं पैसे दिया निए आपने एंट मंगाया गया इनोंने पैसे दिये नह आप अपने पास ऐसे करेंगे तो यह दिखे रहेंगे यह दिखते रहेंगे जब तक कुछ नहीं करते क्या और पूरफीट करेंगे पूरफीट के बाद रीचू करेंगे रीचू करेंगे रीचू बाद रीचू करेंगे तो पूरफीट करके रख लेंगे वह आप कर सकते हैं अगर कोश्चन सारेंट भी हो सिर्फ पोर्फिट करके चोड़ तो तो हमें कोश्चन ने बोला रिडीम कर दो गुड बंस को 9500 को और बाकी को पोर्फिट कर दिया पान्सों तो पोर्फिट जब करेंगे तो प्रेफरेंचर केप्टल तो बिटा कितने आएगी पान्सों इंट अगर कोश्चन सिर्फ बोलता है फोर्फिट करके चोड़ दिया तो यह एंट्री डाल दो हो सकता कोश्चन बोलते रिच्चु भी कर दो इसे प्राइस पर रिच्चु करने के बाद फिर आप रिडीम कर देंगे बाकी पान्सों को नहीं बोल रहा तो ऐसी दिकतर है और और अगर कोश्चन को बनते हैं अगर कोश्चन हमारे पास में क्या है बटा कॉली नेरर का प्योंट उपता है किसका कॉली नेरर उत्येटा हम कहरें पैसा ले जाओ वह बिचारे मिल ही नहीं रहे हैं वह बिचारे मिल ही नहीं रहे हैं मतब अल्टीमेटली हमने पैसा बोल दिया कि मारी तरफ से दियू है वह उनका जो बैंक अकाउंट है वह तो क्लोज ही हो चुका है तभी तो अकाउंट से पैसे नहीं जा पारे वह ट्रांडेक्शन फेल हो रही है वह इंडिया में नहीं भार जा चुके डेथ हो चुके बहु इसलिए उन्हीं को पे कर पाएंगे और कंप्लाइंस पूरी की करेंगे क्योंकि आपने डियू पूरे को कर दिये तो पेमेंट देनी जाएगी ना सब कंप्लाइंस जो सेक्शन 55 के करनी है पेस वेल्यू आफ ट्रांसफर टू सीर वह पूरी की करेंगे तो लेटर से वन था प्रेफरेंश एर क्यापिटल अकाउंट डेबिट विच इस एक हजार इंटू सौ एक लाग प्रीमियम ओन प्रेफिशन एकाउंट है भी टैन परसेंट एक्स्टा टैन तू शॉट में लिख देता हूं आपको पेपर में पूरा लिखेंगे एक कोश्चन आना है वहां शॉटकट नहीं लिखने है वहां पूरा-पूरा लिखो जैस मैंने जितनी भी एंट्रिस दिखाई की वन एक लाग दस अजार हमारे तरफ से ड्यू होगा अब बेटा देखो एक अव्वेसी बात है प्रीमर अडम्चन राइट अफ भी होगा अधर मैं उसकी चाहिए एंट्री नहीं डाल रहा वह राइट आफ करना ही करना है एक कमप्लाइंस भी पूरी होगी क्योंकि हमें नहीं पता यहां पर फ्रेश इशू करा कि नहीं करा तो नहीं तो सारा सियर में जाएगा तो पूरी होगी कितने की एक लाग कि पेस्वेल्यू की विच इस शीर प्लस यह बटा अगर कोश्चन विलकुल ही कुछ नहीं बोलता ना तो शीयर की तो बात बोल नहीं पड़ेगी तो आपके पास कंपलाइंस है वह होगी में मेरे को आपको पाइंट आने वह तो पेटा पैमेंट है अब पेमेंट आपके पास कितनों कर पाएंगे तो देख लेते हैं कितनों को कर पाएंगे तो प्रेफ्रेंट इसको निकालने के लग लग तरीक है एक लाग दस अजार अगर वन थाउजन की थी तो नाइन फिफ्टी की कितनी होई या पर शेर आप सो के बदले कितने दे रहे हैं सर टैन परसेंट एकस्टा करके एक सो दस अब सिंप्ली लिख दो नाइन फिफ्टी इंटू एक सो दस या आप माइनस कर दो जितना नहीं दे पारे हैं माइनस फिफ्टी इंटू एक सो दस बात एक है जैसे मर्जी कर लो हमें जानने बहुत कितने दे रहे हैं तो फो उतने ही एक एक एंटी डालेगी सो अल्टिमेटली 950 इंटू एक सो दस अब जैसे मर्जी निकार लो वेटा अमांट सेम आएगा सबके तो 104500 तो पेमेंट ड्यू पूरी होगी पर पेमेंट आपकी उतनों कोई होगी जितने ट्रेसेबल नहीं है उनको पेमेंट नहीं होगी आप जैसे भी कर ली तर जो बाकी कि यह माउंट है जो बैलेंस है अगर मैं बैलेंस शीट बनाना पड़े हैं कि बैलेंस जू जो दिख रहा है प्रेफरेंश यो रोट का विच इस फिफ्टी फाइव अंडर अगर वे बैलेंस शीट ना नहीं पड़े तो कहां देखेगा बेटा यह दिखेगा करेंट लाइब कि इसे बहुत बैलेंस मांग लें आएगा है कि अधर करेंट लाइबिल्टी के अंदर में जितना मोंट आपका पैंडिंग है इसके लाओ बेटा कोशन उन्हार करता है वो शेयर बोलता है वोट थे आप सिया राद में अभी तो भेजते हो आप चेक करोगे कितने शेर उसक यह साब से क्या करना है जितने शेर से उस पर आपने कंडिशन लगा यह वन फॉर एवरी दी वन फॉर एवरी वर सी आरा टू बोनस सूचर बात खत्म होगी चैप्टर आपके बहुत एजी है बकायदा आप अपने पास में उसके कॉंसेट को जिस तरीके से कराया जिस तरीके यही आपका में चैप्टर का पार्ट है जो हमने यह चीजे सीखी इसको ध्यार नखने और इससे आपकी जो रिवीजन है आपकी मैरतन विजन कम से कम समय में हमने मैक्सम आउटपूर निकालते समय आपने पास सारे टॉपिक को अच्छे से रिवाइज कर लिया होफुली आ अच्छे से चैप्टर रिवाइज भी होगा और आप लोगो को अच्छा भी लगा होगा अपने पास में चैप्टर को रिवाइज करके इसी तरीके से और भी बहुत सारे चैप्टर के आप लोगो के लिए हमारे टीम की तरफ से मेरी तरफ से बिटा आती रही कि आप लोग रहेंगे और डटे रहेंगे और अपनी त्यारी अच्छे तरीके से करते रहेंगे हमारी मुलाकात होगी बेटा अगली लेच्चर भी तब तक लिए टेक केर स्टुडेंट एंपाय बाद उसके नॉर्मल होती है सब्सक्ति बेंट्प आती है सी इंतविशियोडरा घ्रलिफे में अपने इसकांग वाले हम बात करने वाले बेटा आते journal entries के या ledger account बनांगता है और कुछ जगा में balance sheet भी extra add-on के लिए मांग लेता है वो now हमारे पास बेटा एक बड़ी clear बात करी गई है हम सीधा जब बात करते हैं लेके यहां पर requirement की तो हमारी कुछ legal requirements आती है एक legal requirement है बेटा related to a company को जैसे that is known as the DRR और एक आते DRR आई डिबेंचर redemption reserve और डिबेंचर redemption reserve investment सो जो companies होती है बेटा उन्हें DRR बनाना पड़ता है वो कहते है कि DRR जो बनाना है उसका मकसद है कि डिबेंचर holders को थोड़ी सी protection मिल जाए बट वो हर कंपनी के केस में नहीं बनाना होता है कुछ केस के में बनाना होता है डियार बनाना होता है Redemption से पहले जब मर्जी हो सकता है हम चलनी क्या करते हैं अगर हम question में बन करते हैं लोर्टमेंट से लोटमेंटिफ के बाद और रिडंशन से पहले बनाना है और जब रिडंशन हो जाती है तब वो चला जाते DRR journée सब में चला जाता है बैटा काह पर जनर्नलिफ में हमारे पास यहां पर में क्या करनाया हमें DRR चेक की कि कितना बनानाओ стать थो बि इंडिया फनेंशल इंस्टिउशन से बेटा जो आर्बे की दोरा लेकुरिटी और जो बैंकिंग कमपनी से उनको कोई डियार नहीं बनाना जितने अधर फनेंशल यूशे बचे भी रह जाते हैं उनको जो रिजिस्टेट एंबी एफसी को है जो कि आगे जाके उनको भी निल ही आता है फिर जितनी भी लिस्टेट कमपनी से चाहे वो लिस्टेड एन एफसी और हक्तिक सिमय करते हो और चाहे वो बाकि लक्रते हुए नहीं साथा टर ईंडियार नहीं बनाना होता तो टो अदोडनेंशल मेदाना जो अधर लेकिर चमपनी अपनी से है तो फिर बनाना किसको है वह बनाना है बैटा को और कितने परसंट बनाना है हमारे पास में DRR बनाना है बैटा जितनी वैल्यू के ढेंचर से उसका 10பरसं जितनी वैली इसकी आउस का टेंफरेसं बनना है only in case of other unlisted companies only in case of other Unlisted companies के case में बनता है जो कि आपके बनता है दस परसेंट जो कि आपके बनते है दस परसेंट ठीक है अब साथ में बेटा एक चीज और आती है हमारे पास में यहां पर में हमारे पास में कोश्चन बताता है लिस्टीड कंपनिये के अधर वो बताएगा नहीं बताएगा त करी wow यह की में करने होता है उस साल के पहले महिने में आपने मैं बेसिकली डारी को बोंता है क्रने में money available adequate में money available हो so basically हमारे पास में क्या है कि हमें DRR investment करनी है ताकि में पर पैसा आ जाए तो अब ये investment किस case में करनी है वो कहा गया है हमारे पास में कि investment जो करनी है वो investment जो करनी है हमने बेटा करनी है एक तो किसमें अजर लिस्टित कि किसमें तो DRR किसमें बनना है रफ अजराइए किसमें मनना है लिस्टिड और अजर लिस्टिड में यह आपके पास में DRR आई है जो पहला method होता है आप लंसम में जो redemption करते हो after the specified period after the specified period specified period का मतलब होता है 5-6 साल बाल एकठे में लंसम में 10 लाक रुपे देनी जा रहे हो जितने के डिवेंचर से होंगे पहली entry बेटा आपके हमेशा compliance maintain करने है तो compliance का मदब DRR तो आप DRR जब बनाओगे अगर नहीं बनावा तो बनावा है फिर तो कोई दिक्कत नहीं है और वो भी किस case में मनता है तिरफ other unlisted में तो अगर बनावा फिर कोई दिक्कत नहीं बनावा या कम बनावा है तो बेटा आप entry डालते हो P&L to DRR आप entry क्या डालते हो P&L to DRR तो P&L account debit to DRR रखो ठीके ना और जो investment करते हो उसकी entry का होगी normal entry investment करोगे तो पैसा जेब से जाएगा तो investment to bank that is DRR investment bank आपको question के starting में सबसे पहले compliance चेक करनी है अगर compliance नहीं हुई भी और करनी है तो आप करोगे अगर compliance हुई भी है तो आप कर लोगे complete हुई भी है पूरी हुई भी है की नहीं हुई ठीक है ना तो यहां पर में आपके पास में दो चीज़ा आते हैं अब जो investment है उसके ओपर क्या मिलता है sir interest मिलेगा normal है ना विट आपने को specified bonds government securities करी दिए उनके ओपर क्या मिलता है interest मिलेगा यह interest income है पीनल में चली जाएगी तो हमारे पास में इंट्रस्ट मिलता है तो एंट्री आती है bank to interest और जो interest चाहिए उसने कहां चले जाने और पर भी वह सकती है प्रीमियमू पर भी हो सकते डिस्काउंट अगर एडांब्शन पार पेच्छ तो सो के बदले 100 के बतले 100 जो देने मिलाइं इंट्रिवा डिबेंचर सूर डर्पा डिवेंचर का बैलन्स किता हों बें पतले पर दिख रहा है आप कहा रहे हो मैंने देने face value है तो 100 के बदले 100 ही दिया तो डिवेंचर सू डिवेंचर होल्डर आ गया अगर आपने 100 के बदले 110 दे रहे तो 100 पे के देने 95 है और 5 का profit होगे 5 का profit होगे तो कम्या जाधा आपका फाइदा नुकसान है जो अब यहां पर मेटा चीज आती है before you actually pass the entry of डिवेंचर होल्डर टू बेंक एंट्री में आपको ध्यान रखना है पेमेंट के एंट्री डालने से पहले पैसा आना तो चीह न तो आप पहले investment को बेच होगे तो अब एंट्री ढालोगे bank to DRR आई जो अपने investments करी थी स्टार्टिंग में तो अब एंट्री डालोगे bank to DRR इंवेश्मेंट और यह इंट्री आप अपने अब इंवेश्मेंट तो खतम होगी डिवेंचर ओल्डर को पे कर दिया क्या डिया रकी जूरत है नहीं सर्ड डिया रर्स अमने प्रॉफिट को ब्लॉक किया वह था तो वह प्रॉफिट को ब्लॉक किया तो फिर से फ्री रिजव बन जाएंगे एंट्री हो जाएगी डियार इंट्री थू जनल इसव बैसिक लियुए वापका डी रर की और्डी का यंशन जैर्मर में आता है जिस कंप्लाए कर ना पढ़ता है तो इसम सिक्योलिटी यह नहीं करते हैं ठीक है न तो जो भी फाइदा नुक्सान ने से हुआ इंवेस्मेंट को बेचने का भी डियार जर्नलिजर्ब में चला गए तो पहले आपने स्टेंग में requirement compliance चेक करने डियार और investment की redemption करें investment बेची जाएगी redemption से पहले और डियार ट्रांसफर हो जागा जर्नलिजर्ब में redemption के बार बस यह sequence आपको याद रखनी है अगर हमारी ड्रॉफ लॉट्स का मतलब थोड़ी थोड़ी करनी है थोड़ी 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 का मतलब है आपने अब एक लाग करें फिर दो लाग करें थोड़ा थोड़ा करके करें तो उस case में इनिश सब जितनी बार रिडंशन करें करीं तीन बार पारोगी दियू कि पेइमेंट की इन्वेस्ट्मेट्स की बेचने की और जो जर्नलिजम हमें बस क्या करना है वह तुकडों में पास हो जाएगी तुकडों पास हो जएगी अब इससे से रेलेटिज़वेटा मैं आपको जो एक बार के लिए को शन पर आथा हूं कि सा स्मझने के लिए बहुत्पाइस सा क्यों मंहें पर में आते हैं तो में करने जरूरritis है क्या टिक है ऩुक्स कहता बालंस कि दे रहा है कंपनी की उसरे और दने यख़ enjoyed कर दिया अधर अनलिस्टिट कमनी का केस है अधर अनलिस्टिट कमनी का केस है 31 हमबर के बैलेंस दे दिये कहता है छे परसंट तो डिबेंचर से सो इच वाले डियार में पहले से पड़ा है कितना डेज लाफ रुपे और इंवेस्मेंट भी कड़ी है 375 की चार परसन इंट्रस्ट के एसाब से 31 हमबर को अब यह उसने हमें बैलेंस दे दिये और बैलेंक का बैलेंस भी दे दिया थीस लाग पहला आपका कारे हमेशा है लेजर कॉंकि व है कि दन्हों से 382 और Evya Insya 25 लाग रुपे तो महरें पास में क्या होगा डिवेंश्चर कापई बना बैलेंज ब्रोड टोन इंचिंप में आया 25 लाग रुपे तो डियार बैलेंस आला हमने बैलेंस ब्रॉट डाउन कितना बिटा हमारे पास में 150 तो यह डियार का बैलेंस आगे 150 का ठीके ना और एक बैंक का बैलेंस है 30 लाग और एक बैंक का बैलेंस आगे बिटा आपके पास में 30 लाग सपीज यह बैंक का है कब तक का पे कर चुके 30 संबर तक का तो मैं एक्स्ट्रा जन्वरी और फर्वरी का पे करना पड़ेगा अगर में कर रहें जो कि उसने बोला 28 फर्वरी को जाके आप अब I 1975 सफतले सब्सक्राइब का उसलंने एक सब्सक्राइब टेर वेचर्वे सब्सक्राइब करे CARS अब हमें क्या करना है रीडीमोरा किस परेडीमोरा प्रीमयम परेडीमोर remix अब हमें क्या करना हं पहले ससे पेहले आपको क्या करने हैं पैसंट के स्चार्टिक से 25 बैंचे 25 20 लाग का 10 परसेंट आपका DRR होना चाहिए DRR इतना होना चाहिए अधर अलिस्टिट कम नहीं है तो हमारा ही कितना डेड़ लाग तो आए एक लाग पहले आपको DRR में डालना पड़ेगा तो आपकी एंट्री क्या आएगी आपकी एंट्री बेटा बनेगी पी एनल टू डी DRR on the first day by P&L तो आपके पास में DRR बनाएंगे डाई लाग होना चाहिए था डेड़ लाग बनाया वह तो एक लाग का और बनाएंगे पहले हमेशा आपने compliance मीट करनी है पहले मेशा आपने compliance मीट करनी है और फिर आपने जो ultimately ऐसी investment investment क्या पहले सी 15% बनी विए चेक कर लीजिए अगर वो भी नहीं है तो investment to bank हो जाएगा सो 25 लाग का 15% यह सर 375 है वो कोई दिखती है पहला टास्क है compliance मीट करना तो investment पूरी बनी वी है और यह पूरी हुई भी है DRR कम बना वाता तो हमने compliance मीट करी अब हम चलते दो महिने बाद 28 फरवरी को आते 28 फरवरी को जब हम आ रहे है तो बटा हमने due करना investment बेचनी है redemption करनी है जब हम due कर रहे है तो हम कह रहे है 100 के बदले 101 100 के बदले 101 देने अब 100 के बदले 101 देने तो entry बनी debentures premium on redemption to debenture holder debentures premium on redemption to debenture holder तो debenture holder अकाउंट में हम गए और वहा लिखा by debentures 25 लाग और 100 के बदले 101 दे रहे हैं तो एक रुप्या एक्स्ट्रा हो गया तो एक रुप्या कितना बन गया पच्चिस जार premium on redemption to debenture holder debentures premium on redemption to debenture holder ठीक है ना तो यह हमारे पास में चीज आगी ना इसके बाद बेटा इसके बाद में हमारा क्या हो गया यह दोनों account close होगे देखो debentures का balance कहां चलागा debenture holder में 25 लाग खतम हो गया यह खत्म हो और premium on redemption हमारा do get to debenture holder to debenture holder ठीक है ना तो यह हमारी entry आगी अब आप क्या करोगे पहले investments को बेचोगे जब investments को बेचोगे तो उसने बोला बेटा पार पे बेची तो investments का buy bank आया 375 तो investment बेची कितने में 375 पे तो bank में पैसा आ गया 375 और बेटा आपने जब investment बेची तो investments के उपर आपको भी interest मिलेगा question interest rate दे रहा है तो चार परसेंट है 31 संबर तक का तो मिल चुका है क्या दो महिने का interest आपको भी मिलेगा येस पेस वैल्यू नहीं दे रहा अलग से तो यह फेस वैल्यू 375 चार परसेंट दो महिने का इंट्रस्ट आपको receive होगा तो टू इंट्रस्ट और इंवेस्ट्मेंट 375 चार परसेंट दो महिने का इंट्रस्ट पच्छी सो इंट्रस्ट रिसीव हुआ investments बेची अब आपने करनी है payment पेमेंट करनी है तो जब payment करोगे तो डिवैंच ओल्डर को पे क्या कितना 25 लाग 25 जार तो डिवैंच ओल्डर टू बैंक 25 लाग 25 जार पे कर दिया और आप भी दो महिने का interest दोगे येस क्योंकि आपने interest कब तक का दिया वह 31 संबड तक का तो जितनी फेस value के थे 25 लाग के थे ना फेस value के छे परसेंट थे बेटा दो महीने का आप भी तो interest दोगे तो यहां बनेगी आप जो interest 0 interest और टीबेंचर टू बेंख सो बाइं इंट्रस्ट और वो डिबेंचर इंट्रस्ट में भी आ गया आपके पास में विच इस यूर इंट्रस्टू बेंग अब मुझे बताओ जो भी इंट्रस्ट है जो भी प्रीमिय अडम्शन है क्या दोनों खर्चे है दोनों पीनल से राइट अफ हो जाएंगी यह सर तो यह भी बाई पीनल ह हो गया 25,000 और जो प्रीम अडम्शन है वो भी बाई पीनल हो गया बात खतम होई दोनों खर्चे पीनल में चलेगे इंवेस्मेंट्स अगर प्रॉफिट लॉस पे बेची होती तो वह प्रॉफिट लॉस पीनल में जाता वह पार पे बेची और अब डियार की क्या जूरत है सब्सक्राइब क्या जूरत है अब तो जूरती नहीं है रिडंप्शन होगी बात खतम होगी वह कहां चला गया जनरल रिजर्व में और जो बैंक है उसमें जो पैसा पड़ा है वह आजाएगा बैंक का बैलेंस के रिडूर वह बैलेंसिंग फिगर आगी बस आपके सारे अ अब इसके बाद में बिठा हाएँ हमारे पार में एक अगली चीज आती है कि क्या हम इंचेर योड़र को शेयर्स में इस सकते हैं उनको शेयर्स में भी तो सकते है तो उमारा अगला एक के ऑप है जितने लोग आपके पास में कैश ले रहे सो हमारे पास में वह होतेे convertible debenture debenture by redemption by conversion तो इंको redeem करते बाए converting them into shares offer दिया जाता है scheme जो आप नहीं करते उनको cash due की entries exactly same due की entries exactly same due तो करोगा पर यहां debenture holder to bank नहीं होगा परक्या है debenture holder to bank नहीं होगा अब debenture holder to क्या हो रहा है share capital हो रहा है अगर पार पर दिये premium पर दिये तो debenture holder to share capital to premium आगे तो number of shares कैसे निकलते number of shares कितना पैसा देना है divide by share किस price पर दे रहा हूं issue price क्या है तो इससे number of shares आके entry बन जाएगी जैसे आप normal एक entry डालते हो जब कोई asset या business खरीत तो for issue of consideration अधर दन cash बिल्कूल पैसे अब यहां पर interest दिया जाएगा conversion date तक yes जितने हमारे compulsory convertible debentures होते है बेटा उनके लिए DRR और DRRI maintain नहीं होगा क्योंकि logic नहीं होगा ज़र safety के लिए बना रहे हो DRR और DRRI protection के लिए बना रहे हो जब उनको देने ही shares है तो उसके लिए फिर DRR और DRRI नहीं बनेगा तो convertible portion के लिए in case of compulsory convertible debentures आपके पास में DRR और DRRI नहीं बनेगा यह बात बड़ी clear और यह obviously logical बात भी है अब उसी से related मैं एक दो questions आपको कराता हूं जिसमें हमारे पास यह point आता है एक question आता है जिसमें सिरफ आप से पांच नंबर तक का आता है वह number of shares पूछता है और वह बहुत असान question होता है फिर इसी का relevance एक full-fledged question में भी आता है तो वह question क्या है मानलो company के पास में 40,000 debentures है एक April को जो issue किये थे वह रिवेंचर की redemption आज एक March को करने terms क्या है इंको redeem करना है पांच परसें प्रीमियम पर तो we have to give them 105 और एवरी 100 रुपीज हर 100 के बदले 105 दे लिए ठीके न अब हमारे पास में option दिया गया है to debenture holders कि वह convert करा सकते अपने 20 परसें हिस्से को equity shares में और वो कितने पर देंगे हम 15 में और बाकी cash में पचास लोग जिनके पास पांचा डिबेंचर उन्हों ने option एक्साइज नहीं किया कि उनको सिर्फ cash मिलेगा येस और जिन्हों अप्शन एक्साइज किया है उनका 20 परसें हिस्सा कनवर्ट हो जाएगा कहरा बताओ कितने शेर्ट करें जाएंगे इनको सिर्फ पूछ रहे शेर्ट तो यह पांच नम्मर को कोई सिर्फ 20% हिस्से के बदले मिलेंगे के बदले मिलना मिलना याँ साथwhضsal मतलगों साथ हजारव व लोच पहले तो देना कितना बनता है जो 5,000 है उनको पूरा कैश मिलेगा जो 35,000 का 80% है उन्हें भी कैश मिलेगा पर हर 100 के बदले हम कितना दे रहे 105 क्योंकि हम 5% किस पे इशू कर रहे हैं सर 15 रपे अपने वाला शेर कितना भी शू कर रहें तो साथ लाग पैंतिज़ा डिवाइड बाइड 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 पंधर पे तो हमारा अमाउंट बन गया नंबर ऑव शेर देंगे 49,000 क्योंकि हमने देना कितना है और जिनको कैश दे रहें वो कितने हैं सर कैश हम दे रहें बेसिकली एक तो अगर हम सिंपल सी बात करें जो हमारे 40,000 इंटू 105 बनता है उसमें से 735 माइनस कर दिया या तो यह तरीका कर लो या 5000 तो थे ही जुन्होंने अप्टी नहीं किया और जुन्होंने अप्ट किया उनका 80 परसेंट इसा विचिस 28,000 तो 33,000 इंटू 105 33,000 इंटू 105 विचिस 3465 यह रोई बेटा पर आपके पास में कोई दिक्कत नहीं आए कि कभी भी इसमें पॉइंट में कभी आपको प्रॉब्लम नहीं जोडेगा कोश्चन में ठीके ना वह आपको चेक तो करना है यह तो 33,000 इंटू 105 कंप्लाइंस तो अल्वेस देर और द नॉन कनवर्टीवल ठीक है ना यह सब यह कुशन समझाए यह सर्य कुशन समझा गया अब अगला जो कोश्चन आते बेटा यह को और कोश्चन आते बड़ा पॉपुलर सा कोश्चन है एट टू 10 मार्वस का पेपर में भी दो एक बार आया गया और यह फ्लोव एंट्री मे इसमें रेडम्शन से ज्याधा इन्ट्री इश्जे से रिलेटिड है रिडम्शन से ज्याधा इंटी बेटा इश्जीव से रिलेटिड है क्यों करी है का एंक है क्या तो कहता है पेटा आपके पास में MS limited एक लिस्टीड समय बिटा लिस्टीड कम्पनी से एक बात क्लियर होगी दियार तो नहीं आएगा दियारा आई आजाएगा डियारा नहीं आएगा डियारा आई आजाएगा ठिके ना वह यह कहता है ठिके ना कहता है पुबलीक इश्व कर रहे इंसरी इंडिस्पेक्ट आपके partly convertible adventures है जो हम इशू करने जा रहे आज और हर की face failure इशू price हम सौ वाला सौ में इशू करने जा रहे है कहता है इसमें convertible portion जो है न हर का 80% कहता है इसमें से 80% इससे के बन्द है कलकॉम shear दे देंगे और जो conversion होगी नहीं वह साथ महीने के बाद होगी from the date of closing of issue जिस दिन इशू close होगा उसके साथ महीने के बाद closure of issue कब हो रहे है एक जून को allotment कब हो रहे है एक जुराई को interest का rate है बेटा आपके पास में 10% पर है ना पेबल फ्रॉम्द देट अफ अलोट्मेंट पेबल फ्रॉम्द देट करें बेटा Blair सो Career ना इस अठ्श drought नमें गट्रिफभ नेख आपके पास में अप्लाई करें ठीक है न के , यह प्लिक ने अप्लाई करें क्योंकि अंट र эту कमिशन दे रहा है तो इस मिंस बाखी के क्यों अब बाकी ऑंडर राइटर लेगा बाकी के अंडर राइटर आपके पास मिलेगा क्योंकि अंडर राइटर को कमीशन जा रही है इंटरस हम देते हैं 30 सेप्टेंबर को 31 मार्ज को कह रहा है जनल इंटरीज जाल दो जैंटीज जाल दो कि हम साल में दो बार इंटरस्ट देते एक बड़ थी सेप्टेम्बर को कि एक बार 31 मार्च को ठीक है अब यहां पर उसने लिखा था एक जून को तो इशू क्लोज हुआ था और अलॉट्मेंट करी हमने एक जूलाई को यह अलॉट्मेंट है अब यह इशू इस दिन क्लोज हुआ था अब मेरी बात ध्यान से सुनते चलना we have to go with the entries सबसे पहले पेटा हमारे परस चीज आती है जब लोगों का पैसा है लोग कितने पैसे आ रहे हैं सर्फ तीन लाग डिवेंचर पे आ रहे हैं और हर डिवेंचर के मैं सौर पे इकठे मगा रहा हूं सौर पे कर तो तो तीन ला बाकी आप कितने लोट करोंगे सर्फ चार लाग तो एक लाग के पैसे कौन देगा अंडराइटर तो आपके एक लाग के पैसे अंडराइटर देगा तो बेटा आपके इंट्री आएगगी डिवेंचर एप्लिकेशन तीन करोर जब लोट करोगे अंडराइटर से लेने एक थो फोटल रिस्क पहोगा घर काल पब्लीक सारे के सारे ले लेठी स्कत्विना लेतैं जो इसका मतब रही होसा पाई कमिशन नहीं देंगे क्यों के अगर कल को पब्लीक एक को देनी है तो इस वाली वेल्यू का 3% होना है चार करोड का जितनी वेल्यू के डिवेंचर से लॉट करना ठीक है ना अब बेटा हमने इनसे लेने हैं कितने कि एक करोड कि देने कितने है बारह्रा लगेगा आज तुम मुझे एक करोड दे के जाओ फिर मैं फोन कर रहा हो अच्छा मेरे से बारह लाख ले जाओ ऐसी अच्छा तुमने मेरे एक करोड देने कुछ ङरेए थे इसा पर trailer लेग गो बनेगा तो अपने पास में एक लाग दे जाना बात ही गतम होगी तेरा अकाउंट क्लोस होगे ठीक ना अब आती है बेटा बारी डियार और डियार एक लॉट्मेंट वाली तारीक होई क्या डियार बनेगा नो सर्क्यूं क्यों कि लिस्टीट गम नहीं है हम देखो मैंने का बोला था है अलॉट्मेंट वाले साल की मेंटरी जाले लोग डी डीट पर डालदो वाले साल की होती है तो उस साल के देख लेते हैं तो यहां पर आपके परस में कहले डियार और भी याए अप कितने इससे में सर जितनों को कैश देने अब बैटा 80% हिस्सा तो convert हो जाएगा ना कुछ समय के बाद में 80% हिस्सा तो convert ही हो जाएगा तो क्या convertible हिस्से बनेगा no sir non convertible हिस्सा कितना 20% तो 20% हिस्से पे 15% की investment करी जाएगी तो आपके पास में क्या होगा चार लाक मतलब इंटू 100 चार करोड के डिबेंचर है उसका 20% हिस्सा का 15% क्योंकि 80% हिस्सा तो convert हो जाएगा तो 4 करोड का 20% हिस्से क्ये उपर 15% investment करनी है investment to bank so drr investment to bank इतने की इन्वेस्मेंट को बेचोगे कब sir जिस दिन redemption करेंगे बेचोगे कब जिस दिन redemption करोगे simple सी बात है वो तो तब बेचेंगे अभी तो रखे रखेंगे अब आते हैं बेचा आपके पस जब आप 30 सेप्टमबर को इंट्रस्ट दोगे जो पहली इंट्रस्ट की तो तो टोटल पर इंट्रस्थ देना पड़ेगा फीन मीने का इंटरस आएगा डिएर होता वह भी आपका 20 परसेंट पे ही आथा ठीकिना तो चार करोड़ पे 10% तीन मीने का इंटरस बन जाएगा विच इंटरस्ट चु बैंक ……इंटरस्ट्थ यू बैंक आ जाएगे उसने का था conversion जोगी साथ महीने बाद होगी from the date of closing of issue तो जिस तारीक को issue close हो रहा है उसके साथ महीने के बाद तो issue club close हुआ सर issue close हुआ था एक जून एक जून में साथ महीने एड करो क्या डेट आई 31 साथ महीने बाद इस तारीक को 80% हिस्सा कनवर्ट हो जाएगा और उसके बंद्दे एकुटी शेयर जो दोगे वह 40 रुपे का दोगे अब 80% कितना मना ड्यू की एंट्री और उनको शेयर की एंट्री सो आपके पास में 31 संबर बोल दो या एक जनवरी बोल दो बेटा एक ही बात है सो डिवेंचर्स टू आपके पास में एक कुटी शेयर क्यापिटल टू सेक्यूरिटी स्थी में तो 3.2 क्रोड आ गया और 40 रुपे पर शेयर दे रहें तो एक्टिवली आपके आठ लाग शेयर बन जाएंगे आठ लाग शेयर को बेटा इंटू 10 और इंटू 30 करना कि क्योंकि हम देने कितने शेयर्स है सर आठ लाग दे रहें तो आठ लाग शेयर पर बेटा दस उर्पे गया कैप्टल में 30 रुपीज गया प्रीमियम तो वह बाइफरकेशन हो जाएगी वह बाइफरकेशन हो जाएगी कैप्टल और प्रीमियम की ठीक ना और फिर क्या इनको बेटा यह रेंट पर हमारा इंट्रेस्ट बनेगा येस अपर बेटा ध्यान रखना है जो तीन करोट बीस लाग वाले उनको तो इंट्रस्ट तीन मीने का इंट्रस्ट बनेगा और जो बाकियों पर पूरे साल का बनेगा क्योंकि इनको तो अमनें कत्ति संब्सक्राइब को इनको डिवीडिन मिलेगा यह तो इनके अपर बेटा इंट्रस्ट जो है आप उसकी इंट्री कत्ति संब्सक्राइब को दिखा रहे तो तीन क्रोड़ बीस लाग पर 10% तीन मीने का और जो बचेवे 80 लाग उस पर 10 परसे पर आप इसको अपने पास में 31 संबर तक की अलग एंट्री भी डाल सकते हो एट लैक की और 31 मार्ट के अलग डाल दोगे अपने पास में पूर लैक ही वह भी विल्कूल सही है एक्चुली में देखा जाए तो वह ज्यादा सही है कठे करके डाल देता है बात अलगे ठीके ना और फिर आपके पास में इन पर इंट्रस कहां चला जाएगा पीएनल में 22,002,002,002,002,002,002,002,002,001,001,000,001,00,1,002,002,100,00db बढे आप अपने पास मैंने बोला ना दोनों मैं से कोई भी कर सकते हो आप 31 मार्ट को भी कर सकते हो यह आपके पास जो है बढ़लों jak dobrze sih 2uch को जाथा झाल आँ60 वह ज्धा different की बेटा ठीक है ना हां जी केश्य बेटा पर दिरा लॉट आपके पास बेटा पोस्टन बिंग एडिट नियू सिंग एडिट तो वह आपकी मर्जी है बेटा इसमें अंडर राइटिंग कमिशन को भी राइट आफ किया जा सकता है तो आप कर देंगे राइट आफ तो बहु भी आपका आजाना चीए तो than to send correction कमिशन भी आ देंट्री आनी है यह वो इसी एंड्री में अपjust करते हैं तो वह वाली एंट्री भी आपके पास में अगला जो जनी जनरल एक अपके पास आता है जैसे अभी बात करी उससे रेलेटीड है और जिसमें आप आप से यही चीजे बोलता है सात में बालेंस शीट ना दो इसको लेते वें मतलब कुछ ने कनवर्ट कर रहा है कुछ को कैश दिया वो चीजों को लेके बात करता है तो आपके पास में जो है कहता है समराइस बैलेंस शीट दे रहा है एबी सी लिम्टिड की अनलिस्टीड कंपनी है अधर देन एएफ़ बेंकिंग कंपनी एंबी एफसी एन एफसी तीस जून तक की ठीक है अब वह बैलें सब्सक्राइब से रिजय को ऐन आपके पास में जो है उस सारी को टर्म कहता है कि उनकी रिक्रेंट कर आसकते हैं पो चीज़िस फैंटी प्रसेंट इस से क्या बोला कि आपके पास में आप अल्टिमेटली क्या करेंगे 25 परसेंट हिस्से को कनवर्ट करेंगे एक कुडिशर में है दस वाला पर साड़े 27 में करेंगे और बाकी 75 परसेंट के बदले आप कैश देंगे कहता है असी लोगों को छोड़कर जिंके पास 50 जा डिवेंचर से बाकी सबने ऑप्शन किया इन्वेस्मेंट्स पार पर भी और सारी ट्रांजेक्शन 30 जून को होगी हमसे कह रहे हैं द्वारा से बैलेंशीट बना दो अब बैलेंशीट बनाने के लिए उसने बोला भी आपक के यहां पर आपको यह देखना है कितनों को कैश दिया जा रहा है कितनों को शेर दिये जा रहे हमारे टोटल में जो डिवेंचर से भीटा कि वह डेड़ लाग है डेड़ लाग मेंसे पचास हजार वालों को तो कैशी मिलेगा इसमें तो कोई डाउट ही नहीं है जो बचे एक लाग उनका भी सिरफ 25 परसें हिस्सा कनवर्ट होगा उनका भी सिरफ 25 परसें हिस्सा कनवर्ट होगा ना वन लैक का 25 परसें हिस्सा डेना दे रहे हो सर हर सो के बदले हम लोग अपने पास में जो है अल्टिमेटली हर सो के बदले 110 देने की बात कर रहे हैं ठीक है न हर सो के बाद üzer 110 देने की बात कर रहे हैं सो बाकि 75,000 को भी cash मिले और 50 जार को सबसे मिलेगे और इंको यह इसके साफ से मिलेंगे तो वो हमार पर दौस्ष्व हो गए टोटल na लाग से कुछ को शेर कुछ को कैसे 25000 को शेर ने और 125 ऐसके यहां पर एक रहा होगा बेटा हमारे बात समझेंगे ठीक है जी अब जो आपके पास में जिनको शेर देने हैं उनकी वैल्यू बनी 27 लाग और उनको अपना शेर 27 में दे रहे हो तो एक लाग शेर दिये 10 वाले और इंको तो आपने कैश ही दे दिया जो बचेवे 125 है तो इतने से बैंक बानस में आपके आट्जस्मेंट हो जाएगी वह आपका बैंक वाला पॉयंट में हो जाएगा रू तो आपकी बैंक की वैल्यू यह वह क्या होगी अगर हम देखे आपकी बैंक की वैल्यू बैटा पहले से है वन क्रोट सेबंटीन लेग 50 थाउजंड इन्वेश्टमेट बेचोंगे तो पैसे आएंगे यस सब्सushi क्रोट्व कुट्यन में साड़े बाइसलाग आपका फैसे आए औहो यह यह cash and bank आगया जो कि आपका कितना मंत है डाई लाग ठीक है ना फिक्स एसेट और अधर करेंट एसेट विटा सेमी आने उसमें कोई दिक्कत नहीं मैं आपके पास धाई करोड और दो करोड सतर लाग उसमें कोई चेंज नहीं में चीज और में चीज़े रिजल सकते क्या कितने सबस्क्राइब आपने और कितने इशु नौ रख और अभी साडेत साडे expectations 1 lakh इसलेट का शाय का यहाँ एक लाग इन्द ¡ dent साडे दाव जाए गाए का प्रीमियम और बातकि आपका उन्द vai to how to give a premium में यहाँ तो बाइफर्केट हो गया क्योंकि बेटा में 27 उपे इसके दो इससे आगा 10 रुपे capital में चला गया साड़े सतरा premium में चला गया तो capital चले गया capital में premium आगया premium में ठीके ना यह सर और फिर जो हमारे reserve surplus है उसमें general reserve के अंदर ही DRR चला जाएगा यह सर जब debentures ही नहीं रहे तो DRR ने वहीं चले जाना है यह सर तो general reserve जितना था उसमें DRR हो गया और जिए अपने डिवेंचर रिडीम करें वह प्रीम आदम्शन यहां से राइट अफ हो जाएगा टोटल पूरे डेड़ लाख डिवेंचर से हर को 10 रुपे फाल्तु देने थे सौ के बदले 110 सौ के बदले हमने 110 लिया था ना मिटा चाहे जिंको कैश दे रहे चाहे जिंको अपने पास में शेयर दिये तो वह 10 रुपे पी रोड अमिशन राइट अफ होगा तो इतनी वैल सेवंटी लैक है तो यह सेवंटी लैक और वन क्रो डिटी लाग आपकी न अगर आप एंट्रिस जा लोगे नो तो एंट्रिस तो बहुत गिनी चुनी थी डिवेंचर दियू हुए कैश दिया कुछ को और कुछ को क्या दिये शेयर और एक जो प्रीमियू अडमिशन राइट अप हो बस एंट्रिस अगर डालते है न फूर फाइंट्रिस जल नहीं थी बट उसका इफेक्ट बैलेंस शीट में आ रहा है तो बैलेंस शीट में शेयर केपिटल में शेयर इतने का आपको ध्यान रखना था और इससे बीटा आपके पास कोशन कम रिटो जाएगा सर इंट्रस्ट और इसलिए नहीं आएगा बिटा तीजून की बैलेंस शीट और तीजून को यह सब कुछ कर रहे हो तीजून को यह और है ना सब कुछ तो इंट्रस्ट क्यों करें ना क्योंकि उसी डेट पर सब कुछ कर दिया तीजून पर सब कुछ कर दिया तैसले नहीं आएगा ठीक है ना बात गैस सर अब बेटा हमारे पास में जो हमारा अगला कॉंसेट आता बेटा एक इसमें लास्ट कॉंसेट है जिस से रेलेटिड मैं कोश्चन कराऊंगा आपने मार्किट से ही सबसे असान वाले टॉपिक है आपके लेट से डिवेंचर जो है आपका जो एयर चलता है वह अपरेल टू मार्ट चलता है कि आप साल में दो बार इंट्रस देतों एक बार 30 सेप्टेमबर को एक बार 31 मार्च को आपने क्या किया बेटा आपके टोटल में लेट से दस अजार डिवेंचर है पर आपने न एक जून को जाके तीन अजार डिवेंचर को मार्किट से खरीद के कैंसल कर दिया कि तीन अजार डिवेंचर मार्किट से खरीद और कैंसल कर दिया और इसके बदले आपने जो पे करना वैसे सो वाला था पर आपने पे करें 99 रूपीज आपने पे कितना क्या 99 रूपीज और यह 12 परसेंट वाले डिवेंचर है अब बेटा आपकी एंट्रीज ना बहुत स्टेट फॉरवड आती हैं जितनी फेस वेल्यू के डिवेंचर आप एक जून को रिडीम करने जा रहे है उतने से आपका डिवेंचर डेबिट हो जितने आप पे करने वाले हो वो आ जायेगा टू बैंक में विच इस 3000 इंटू 99 पर क्या आप जिसको पैसे दोगे क्या उसको दो महीने का इंट्रस्ट भी दोगे येस सर क्यों दोगे बेटा क्योंकि पिछला इंट्रस्ट इंट्रस्ट मार्च को सेटल था कि सो एप्रेंट और में का दो महीने का इंट्रस्ट भी तो बनेगा तो वह बनेगा तीन लाग के उपर तीन लाग के उपर तीन हजार है सो के इसाब से वह फेस्ट लूप आएगा 12% दो महिने का तो वह इंट्रस्ट भी तो आपका प्य होगा ना तीन लाग के वर बारा प्रसंट के साफ से तो यह 6000 बेटा आपका इंट्रस्ट इसमें एड हो जाएगा और अगर आपने 100 से कम दिये तो फाइदा अगर 100 से ज्यादा दिये तो नुकसान तो वह आपका जाएगा बेटा आपका प्रॉफिट होगे क्योंकि आपने 100 के बंदी 99 दिया यह गिवन वन रुपी लेस या आपने एक रुपया लेस पे किया ना तो इस वह से आपका फायदा हो गया एक रुपय का आप 100 से जाधा देते तो आपका लॉस हो जाता और यह प्रॉफिट ल प्रॉइंट आते वेटा पॉइंट ओफ कम इंट्रस्ट कम इंट्रस्ट का मतलब क्या होता है कि आप जो 99 रुपीज दे रहे हो उसी में इंट्रस्ट जूड़ा वह एक होता है एक्स इंट्रस्ट जो यह केस था यह केस जो हमने किया बेटा यह एक्स इंट्रस्ट का केस है कम इंट्रस्ट में क्या होगा कि कम इंट्रस्ट में आपका डेबिट तो होगा यह 3000 इंटू सो पूरे का पूरा इंट्रस्ट भी 6000 बनता है पर यहां पे आप जो पे कर रहे हो 3000 इंटू 99 दे रहे हो और उसी में 6000 जुड़ा है उसी में 6000 जुड़ गया तो आपने जो यह 297,000 बनेंगे न तो इतना माउंट के अंदर ही इंट्रस्ट चाहेएगा आप यह अलग से नहीं दे तो आपका प्रॉफिट बढ़ जाएगा आपका प्रॉफिट 6000 के एक्षेंट से बढ़ जाएगा 9000 हो जाएगा आपका प्रॉफ की अधसेistä आपकी से स्पैसिफिकली मांगता है ओन्दिवेंच अगाउंट की अधे जाएगां और अगली केंट्री कैंसलेशन क्या ते डिवेंचर टू ओन डिवेंचर टू प्रॉफित लॉज जो भी आया आपका तो आपने वह दो इस्सों में तरदी अभी क्या क्या है उन्टिवेंचर को डेविट करें कॉस से और अलग एंट्री जालके प्रॉफित लॉज रिकॉर्ड करें वह दो चीजों की डिवेंचर आपने बेच के रिडीम करें उत्रों की प्रपोर्शनेट इंवेश्मेंट बेच होगे जैसे यहां 3,000,000 थे तीन लाग का 10 परसें इससा जर्नलिजब में भी जाएगा और तीन लाग का 15 परसें इससे की इंवेश्मेंट भी बेच होगी तो वह और वह और रहे गा ही रहेगा उसमें कोई डाउट नहीं है एंबीग्यूटी नहीं ठीके ना इसी से रिलेटेड को इसन पर आते हम लोग कोश्चन पर आते जो कि आपके असान सा कोश्चन होता है जोकी क्या है जेड लिम्टीड एक उनलिशीड कमपनी है अदर देन अफे बंकिन कमनी फकete विख़ंगा करते हो उसने साफ दे दिया आपके पास में कोश्चन में ठीक है जी तो कोश्चन है क्या बोलाा आपको कि कम्पणी आपको दे रहा ठीक है जी के अपनी आपको दे इन्वेस्ट्मेंट करखी है 3 लाग की और DRR 180 का इंट्रस साल के अंत में मिलता ही मिलते है हमार को उसमें कोई दिक्रत नहीं है इंट्रस मिलता है हमार को कहता है 40000 ओन डिवेंचर हमने खरीद ए 31 मार्च को साल के लास बिल्कुल साल के लास ग्रुदिए 99 पे और उसी सेम डेट पे कैंसल कर दिये और बाकी 30 मार्च को इन्वेस्टमेंट बाकी बेची पार पे और डिवेंचर को भी रीडीम तो टोटल में 25,000 थे 4000 मार्किट से अगर इतके कैंसल कर रहें बाकियों को वैसे आपके पास में पे कर रहें कह रहें लेजर अकाउंट ब क्या तो मेरे पहले हमेशा क्या करो उपनिंग स्थालो कंप्लाइस्थ करो एक मैं लोडीज पहले ओपनिंग बैरेंस जा लो और या शोस पहले वह कारएं करो तो कैसे होगा सार उपनिंग बैले स्में बैरेशर से 25,100 Bye कि सो वारे पास में क्या होगा 25 लाग क्या आपकी बैलेंस ब्रोट डाउन आ गया कि डियार आई का बैलेंस कितना है तीन लाख में और डियार का बैलेंस उसने कितना दिया था हमारे पास मिटा 180 ये तीन अकाउंट से आपने क्या करना है सबसे वहले कंप्लाइंस एक करो 25 लाग का 10% बनते हैं 375 जब 15% मुझें 375 इंवेश्मेंट का अब 375 में से आपने इन्वेश्मेंट करके 3 लंकी तो फर्स डेही इन्वेश्मेंट कर डालोगे बाकी की टू बैंक इतने कि आप अपने पास में इंवेस्टमेंट करोगे और सेम तरीके से आप 25 लाग का 10 परशन के साब से बनता है धाइला आपने वह भी बनाओंगे सेवेंट़ी का अधियरे भी बनाएंगे और सेवेंटु फाइव इंवेस्टमेंट नेंमार खांग बनात अ il हो भी है हमारे पास में 4000 करे है 99 पे तो 4000 इंटू 99 आप कर रहे हो पे तो आपके आप लिख दीजिए टू बैंक लिख दीजिए सीधा 396 और बागी एक और पे का प्रॉफिट आ गया तू प्रॉफिट ऑन कैंसिलेशन आप यहां सीधा टू बैंक भी लिख सकते हैं अगर आप तो अलग से हैं वह महारे पास में हमारे पास में है ज्यान से सुनेंगे यह पर प्रॉफिट आपने रिडिंचर को रिडीम करा है उतनी पर पॉफिट मेंट को बेचेंगे तो 4000 मतलब चार लाग की पंदरा पर्रशन की इंवेश्मेंट भी बेची गई बाई बैंक और उतन इससा जनरलिजर्ब में भी जाएगा विचिस फॉटी वह अलग अलग भेज सकते हो फॉटी अलग भेज सकते हो बाकी का मैं अलग भेजूँगा वह इंस्चूट ने एच्छुली में कठे कर रखा तो आप टू जनरल रिज़र्ब 40,000 आजएगा ठीक है ना एक बार के लिए और फिर आप बाकी को भी रिडीम कर रहो तो बाकी कितने बचे 21,000 उनको पूरे पार पर दिये टू बैंक 21 लाख उतनी प्रपोर्शनेट इंवेस्टमेंट को बेचा बाए बैंक और उतने प्रपोर्शनेट जनरलिजर्ब में नहीं लिए असटा तो बैलंस गरिडों है तो डिवेंचर में भी डियार आई बेवी और जनरलिजर्ब में जितने बेचे उतने काया जितने बेचे उतने क्या खांटिंग एंट्रिया अथने कई आपका आगे बढ़ रहा है ठीक है कि यहाँ तक बात क्लियर हुए माँर प नहीं बोल रहा तो आप सीधा टू बैंक वहां पे कर देंगे ठीक है ना आप ओन डिवेंचर नहीं यूज़ करेंगे अगला बेटा कोश्चन देख लेते हैं अगला कोश्चन एच्छली में बिलकुल सेम ही है यहां बस ओन डिवेंचर लिखा है तो यह अंसर में वह पॉइंट दिखायता हूं तो यहां पे जब आपने खरीद है ना बाकी सारा कोश्चन सेम है अधियक नहीं कि यहँआं पे टूबेंच का रहा है और फिर अपने डिबेंचर डू लीवेंचर किया वस में तो बेंचर कर मांगा तो ओन दीसी टूबैंक आया यह ऊहां पे तिशुचन सब bus लेक्ष ए सेम है उसमें कोई फरक नहीं है उसमें कोई फरक नहीं है कोई फरक नहीं है बिल्कुल आपका सेम है डियार की कंप्लाइंस डियार आई की इनिशल कंप्लाइंस जितने आपने बेचे कैंसल करें वह सब आपका इग्जेक्टली सेम कोई भी फरक नहीं कोई भी फरक नहीं है य यह आप अपने पास में मेरे साथ देख लेंगे विच इस वैस्तों आटीवी का यह जनल कोशन है और यह हमने जो पहले स्टीक में किये थे ना उस टाइप का कोशन है सो इस के अंदर में क्या रहा है अगेन वहीं चीज़ हो रही है आपके बैलेंसे दिया वेडिवेंचर का दिया वह गया अपके पास एकन पडाए इंट्रस मिलने से पहले इंट्रस प्रियों कर रहे हैं यह पहला कोश्यन कहाता ना बिलकुल वैसा कंपनी अनलिस्टीट कंपन है बेटा आपके पास में कहरें डियार अकाउंट बनाई है आपके इन्वेस्मेंट बनाई है बैंक बनाई है तो यह लेजर अकूंट कुछ आप से मांग रहा है विच आपके पास में यह लेजर अकाउंट जो है यह इसली बन जाने यहां पर इनीशली बेटा क्या है मैं और बैंक का पहले से ओपनिंग दे रहे हैं अब हमारे पास मेटा यहां पर में क्या चीज़ है इसके बाद में आपने जब इन्वेस्टमेंट बेची है तो इन्वेस्टमेंट के बेचने पर एक तो पैसा आया 562 500 और एक इनके ओपर इंट्रस्ट भी मिल रहा है अब यह फस सब्सक्राइब कर रहे हैं वह कितना तेरे सर वह हमने रिडीम कर रहे हैं सो के बदले 110 कि 3.5,5,000,000 वालों को सो के बदले 110 दे रहे तो आपके पास पेमेंट आ जाएगी वह आपकी पेमेंट आगे ठीक है ना तो वह चीज़ आपके पास आगी तो आपका बैलेंस निंगल के आजाएगा और यह डियारर कहां चला गया डियारर आपका जरनलेंट में चला गया यहाँ पर हमने एक एंजम्शन लिए एंजम्शन क्या लिए कि डिवेंचर का इंट्रस्ट अलड़ी पे हो पैप इंट्रस आपने पैऊंने मान् रहें के लिखा था एंट्रस्त मिलने से पहले था इंट्रस उसΔर बैपे डिया इस पर श्क जिकलर लेटेट ऑपszystने हमारे बनते हैं वो आपके सारे कोजिशन्स मेरी तरफ से एक बार के लिए कंप्लीट हो जाते हैं जितने भी कोजिशन्स आपके बनते हैं सेवन कोजिशन्स हमने करें उल्टा कि in fact maximum in any chapter ठीक है न वो आपके different क्यों की बट यह काफी अद तक बेटा मैं theoretical oriented भी बोलता हूं with subject to certain case study based questions पर इससे भी institute question पूछ सकता और exam में आया वा भी है तो चलिए बेटा शुरू करते हैं इस particular standard को और बेसिकली पेटा यह standard के कुछ objectives है सबसे पहला एक इसमें objective वात है कि that is disclosure of the significant accounting policies जो follow के जाते हैं preparing and presenting financial statements तो यह standard हमें बताएगा कि जो accounting policies होती है जो हम सीखेंगे क्या होती है उनका disclosure करना financial statements को बनाते समय और manner in which the policies are disclosed और किस तरीके से उनका disclosure करना है अब सबसे पहला सवाल उटके यह आता है what is exactly accounting policy तो फ़िटा accounting policy की definition में उसने दो चीज़ों cover किया हुआ है first are your specific accounting principles that is asool जो मैं कहता हूं मेंचा that is principle principle सिधान्त असूल जो है like as2 का आपका main principle कहा है जिस पे उस standard इकवा that is as2 का principle है lower of cost और nrv ठीक है में को value करने का and साथ में methods of applying those principles that means तरीके like as2 के अंदर हम सीखते है v4 method भी है cost निकालने के लिए विटी average method भी है so which are adopted by enterprise in preparation and presentation of financial achievement so accounting policy होते है principles and methods of applying those principles कुछ छोटे-छोटे point दे रख्या में standard है there is no single list of accounting policies जो applicable है सारे circumstances में ऐसा होते है कि accounting policies depend कर सकता organization to organization और management की call होते कि उन्हें कौन सी policies सही लगती है अपने organization को चलाने के लिए तो different circumstances जिसमें वो operate करते हैं उनके साबसे उन्हें लगता है कि हमारे लिए यह policy अगर suit करते है तो वो उसको follow करेंगे so कैसे single list नहीं है जो सारे enterprises को लग सके so depending upon organization to organization management takes a call कि उन्हें कौन सी policy सही लगती है so different circumstances जिसमें enterprise operate करते हैं make alternative policy executable and जो इसकी choice है वो choice किसकी है जो business चला रहा है that is by the management of the enterprise auditor का काम यह होता है कि यह check करना कि जो policy follow कर रहे है उसको सही से follow क्या की नहीं क्या और दूसरी बात कि क्या वो policy permissible भी है with the standards की नहीं let's say AS2 में FIFO weighted average है अब LIFO method allowed ही नहीं है तो LIFO से अगर आप अपने पास में कर रहे हो तो basically वो AS2 के दोर allowed नहीं तो आप उसकी valuation है और अगर आप FIFO से कर रहे है तो allowed तो है हमारी को intention के उसे near future में बंद करी second consistency that means जो accounting policies अपने पास में follow कर रहे है उनको हर साल same follow करते रहेंगे उसमें कोई बदलाव नहीं करेंगे ऐसा नहीं कर सकते पर यह हमारी assumption मानी जा रही है कि हम अपने पास में बदलाव नहीं करेंगे consistently follow करते रहे है और तीसरा accrual मतलब जो assumptions का मतलब क्या है assumption का मतलब होता है assume करना माना जाना तो हमें यह कहा गया है कि यह तीनों assumptions के बारे में अगर आप इनको follow कर रहे हो तो आपको अलग से कहीं लिखने की जरूरत नहीं है कि आपने इन तीनों assumptions को follow किया but अगर आप इन assumptions में से सारी या कोई भी एक को follow नहीं कर तो आपको users को बताना पड़ेगा कि आपने उस particular assumption को follow नहीं किया तो मतलब अगर किताबी आप cash basis पे बना रहे हो कि आपको बताना पड़ेगा कि किताबी cash basis पे है YES! क्योंकि अक्रॉल से नहीं है पर अगर आप अक्रॉल से बना रहे हो तो कि आपको बताने की जुरूरत है कि अ क्रूल से रही था answer is no वो एक चीज आ रही है तो अगर इन assumptions को follow किया जा रहे है तो disclosure कोई जुरूरत नहीं है अगर follow नहीं कर रहे हो तो बताने की जुरूरत है मतलब disclosure तभी चाहिए जब उनको follow नहीं किया गया है बेटा, so that is our conclusion, disclosure is required, if not, follow फिर बेटा, कुछ considerations आते हैं, कुछ चीज है, जिनको हम ध्यान में रखते हैं, while selecting our accounting policy, सबसे पहले बेटा, primary जो consideration आते हैं, वो ये आता है कि हम जो भी accounting policy अपने पास adopt करें, हमारा main मकसद यही रहे हमेशा ही हमेशा कि आपके पास बेटा, हमारी financial statement should represent true and fair view, मतलब सब कुछ सही सही, मतलब उसकी वहेशा कुछ भी गलत नहीं होना चाहिए, that it should represent true and fair view, so P&L क्या बताए, आपके पास सही profit loss, और balance sheet जो बताए, वो बताए, सही financial position, that is the primary consideration और secondary में उसने कुछ बताए, first is prudence, जो इसके अलावा और चीज़ों का अब ध्यान, prudence मतलब provide for the, आपके possible losses, ठीक है जी, हम नुकसानों की provision नाने की बात करते हैं, पर फाइदों को anticipate नहीं करते हैं, फाइदों को तभी record कर जब फाइदा होगा, सब chance over form का मतलब होता है, बटा, reality over legality, हम काफी बार transactions की real term को देखते हैं, rather than उसकी सिरफ legal, आपके पास जो term आ रही है उसको देखते हैं, like higher purchase की transaction होती है, जाए मालिक बनते है last installment देने के बाद, जो legal ownership आपके पास आती है, बटाम first जैसे आपको owner मान लेते हैं, ताकि आप अपनी किताब में उसको ऐसे दिखा के depiction क्लेम कर सको, agreement to sell, आपने किसी को property अपनी करफ से दी और agreement to sell हो गया और पैसे उससे पूरे ले लिए, तो आपको अपनी किताब में sale record करना पड़ेगा, चाहे रिजिस्ट्री कुछ समय के बाद जाके हो रही है, because economic rights वगड़ा दूसरे person को transfer हो गए, so that means substance over form, that means simple for इहाश हमे, reality over legality और last होते है, materiality मतलब जो भी material, जो भी ऐसी important transactions है, जिनका user के decision पर फरक पड़ सकता है, which can influence the decision of the user, वो material items होती है, important, significant item जिसका disclosure देना चाहिए, ठीकिन अब, and any item which can influence the decision of the user is termed as a material, और सारी material items को में क्या करना चाहे, disclose करना चाहे फिर बेटा, जो अगली चीज़ आती है, वो आती है disclosure, जो यह accounting policies होते है, जिन हम select करने कुछ चीज़ों को ध्यान रखते वे, उन्हें disclose करना है P&L के बाद दिखाए, it cannot be scattered, it has to add one place, फिर they form an integral part of the financial statements, तो जो policies होते है वो हमारी financial statements का एक हिस्सा है, आप यह नहीं बोल सकते है, financial statements में सिर्फ balance sheet, P&L, cash flow बगार रही आएंगे, जो accounting policies है, they are also part of the financial statements, क्योंकि उन्हीं को ध्यान में रखते हैं तो financial statement बनाई है, तो they are integral part, and वो कहाँ पे दिखाई जाते हैं, notes to accounts में, so notes to accounts में सबसे पहले आप दिखाते हो, significant accounting policies, जिस बेस पे आपने अपनी किताबों को बनाएं गया, और फिर आप बाकी, share capital, reserve surplus, ऐसे करते हैं अपने notes बनाते हो, तो सबसे पहले आप यह दिखाते हो, कुछ examples आ रहे बेटा, areas in which different accounting policies may be adopted, तो ऐसे कुछ area जहाँ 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 पर अलग-अलग policies को adopt किया जा सकता है, तो basically यह अलग-अलग standards के नाम है, like inventory, goodwill, investment, तो जब हम अलग-अलग standard करें, तो वहाँ सेखने को मिलते हैं, अलग-अलग accounting policies दे रखी है, जिने enterprise अपनी तरफ से depending upon उनकी organization को कौनसी suit करते है, management decide करती है, और उसके असाब से वो accounting policy adopt कर लेते हैं, next is change in accounting policy, अगर आपने बेटा को accounting policy को adopt किया, तो क्या आप उसे कभी भी change नहीं कर सकते, sir, the answer is absolutely no, consistency के एसाब से वैसे तो आप अपने पास में follow करते हैं रहना चाहिए, but it does not mean कि आप उसे change नहीं कर सकते, तो accounting policy को change कब किया जा सकते, वो कैसा है, तिरफ तीन ऐसे कारणे जब आप policy को change कर सकते हो, अगर वो legal requirement है, statute की requirement है, second, compliance with accounting standard, जैसे पहले आप LIFO method follow कर रहे तो permissible नहीं है, अब आप FIFO एवेटी डेवरेज करना चाहते है, तो वो AS को comply करने के लिए, या फिर better presentation और 2N fair view of the financial statement, अगर आपको लगता है कि उससे आपकी financial statement पहले से और जादे better हो जाएगी, और वो सही financial position और सही profitability जाएगी, तो आप कर सकते हो, अगर आप FIFO से वेटी डेवरेज जा रहे हो, तो वो तो पहले भी AS2 के दो आ रहा था, legal requirement के इसाब से तो आपको इसको लिकत नहीं है, तो वो इस वाले clause में आ रहा है, कि आपको लगता है नहीं, आपकी किताबों के साब से, आपके business के साब से आपको FIFO नहीं है, वेटी डेवरेज फॉलो करना जी हो, तो इन तीनों मेंसे कोई भी आप current में fall कर रहे है, तो आप accounting policy change कर सकते हो, पर अगर आप policy change कर रहे हो, तो आपको कुछ और चीज़ों के बारे में बताना पड़ता ही users को, सबसे पहले, any change in accounting policy, जिसका material effect है, significant effect है current period में, you are reasonably expected to have a material effect in the later periods, या इस साल में effect है, या आने वाले साल में पड़ेगा, उसे आपको बताना पड़ेगा, कि आपने policy change करी है, फिर, the amount by which the item is affected by such a, should be disclosed to the extent of certain, आपको ये बताना पड़ेगा, कि उस policy के change करने के वेशे, आपका कितना फरक पड़ा, मैं अभी question भी बिक्राऊंगा, लेट से फीफो के साब से, आपका stock 1 lakh था, और weighted average के साब से, आपका stock 1 lakh 20,000 value हो रहा है, तो आपका stock बढ़ रहा है, closing stock, तो उसको बढ़ाने के वेशे, profit भी बढ़ जाएगा, तो आपको ये बताना पड़ेगा, कि इसकी वज़ा से, policy change करने के वेशे, से हमारा profit इतने से बढ़ जाएगा, ठीक है, तो आपको amount को quantify करना है, अगर आप ascertain कर सकते हो, अगर amount ascertain नहीं कर सकते, पूरा या impact, तो आपको fact बताना पड़ेगा, मतलब आपको ये तो बताना पड़ेगा, कि policy हमने change करी, फिर any change in the policy, जिसका effect turn and tear में नहीं पड़ रहा, बट आने वाले साल में पड़ सकता है, उसका भी fact आपको बताने, जो पहले point में मैंने लिखा था, इस साल नहीं पड़ रहा, पर आने वाले साल में पड़ेगा, इस साल, because of the, आपके पास items, आपको कोई भी method follow करता है, आपको सेही माना था, पराने वाले सालों में तो फर्क पड़ ज़ेगा, तो effectively आपको क्या क्या बताना है, पुरानी policy, new policy, क्यों हो change करी और उसका impact, अगर ऐसा टेने बंड़ इंपक्ट नहीं है, fundamental assumptions अभी हम फिर questions भी करेंगे इसका, तीन assumptions जिनको disclose सब करना अगर follow नहीं कर रहें, और फिर accounting policy consideration में दो था, primary और secondary, primary में 2N fairview, secondary में 3 थे, prudent, subchance, or form, materiality, disclosure, notes, check on में करना, और वो integral part है, एक जगा करना है, और change कब हो सकता है, 3 कारण थे, तीनों में से कोई भी एक, और उसका फिर हमने disclosure देना, amount quantify कर सकता, amount quantify करो, नहीं कर सकता, तो at least fact disclose करो, वो वाली चीज़ आती है, कि आपको बताना पड़ता है, ठीक है, तो यह हमारे पास standard के बेठा, theoretical elements से आप देखेंगे, कि बहुत जल्दी यह standard गतम हो जाता है, मतलब in terms of the practical elements, जो standard हमें कहते हैं, क्यों कि बहुत ही छोटा सा standard है, नो मेरे प्यारे बच्चों, हम अपने पास आते हैं, बेठा questions की तरफ, यह standard में हमारे कौन-कौन से questions आते हैं, तो इन questions को हम बड़े अराम से, प्यार से अपने पास करेंगे, और देखेंगे हमें questions में क्या-क्या variety के questions है, मैंने हर प्रकार के questions आपके लिए डाले भी है, ठीकिन हम, तो सबसे बहला question आता है, X Limited ने बेठा, building को बेचा है, for rupees 50 lakh, to the purchaser who has paid the full price, तो एक company ने, बिल्डिंग को बेचा गे 50 lakhs में, company ने possession तो दे दिया पड़ चेशर को, तो possession दूसरी पार्टी को चाच चुका है, जो book value है building की, वो 35 lakh rupees है, और year end पे पर अभी documentation और legal formality spending है, तो agreement हो गया एक प्रकार का, अगर हम देखें, possession चला गया, पैसे आ चुके हैं, और legal formality spending है, बतब registry उसके नाम पे नहीं हुए, company ने इसे इसलिए sale record नहीं किया, it has shown the amount जो मिला as advance, इन्होंने इसको advance के तोर पे ही दिखाए, जो पैसा मिला, इन्होंने sale नहीं record करें, क्या आप agree करते हैं, और treatment buyer को क्या देनी चाहिए, तो बेटा, अभी हमने एक बात पड़ी थी, that is, substance over form, तुमारा एक point आता है, कौन सा बेटा, substance over form, जिसका मतलब मैंने आपको बड़े clear शब्दों में समझाया था, that means, reality over legality, हम transactions की real term को देखेंगे, ना कि उसकी illegal terms को, तो अगर हम यहाँ देखे, possession जा चुका है, पैसे आ चुका है, सिरफ एक registry pending है, तो उस case के अंदर जो seller है, उसे sale record कर लेने चाहिए, और उसे अपना profit 15 lakh का record कर लेने चाहिए, क्योंकि 35 की चीज़ को 50 यह बेचा है, और बायर को भी अपनी किताओं में उसे asset record कर लेना चाहिए, आप note दे दीज़े कि अभी registry वगरा pending है, सारी चीज़े हो चुकी है, बट seller को sale और बायर को purchase दिखा देने चाहिए, as per अबर जो consideration थी, बिचिकली secondary consideration, सब्शांस ओवर फॉंग, तो अल्थो legal title has not been transferred, the economic reality and सब्शांस is that, rights have been transferred, तो in view of this, exempted should record the sale and recognize the profit of 15 lakh in the statement of P&L, and they should remove the building account from its balance sheet, प्रॉफिट record कर ले और अपना किताओं से building को हटा दे, और अपने notes में mention कर दे, कि building बेच दी, पूरे पैसे आ चुके है, पोजेशन भी transfer हो चुका है बायर को, however, documentation और legal formalities pending, तो आपको बड़ा असान तरीके से answer देना होता है, पहले हमेशा applicable provision, मैं कुछ standards में आपको यह बताऊंगा भी, कि आपके पस देना कैसे होता है, पहले हमेशा क्या दो, हमेशा जो applicable provision, यहाँ पर सब्चांस अवर form का point लग रहा है, तो वो मेंशा कर और legality, और फिर आपने case को mention किया, कि in this particular case, possession जा चुका है, ऐसे आ चुका है, तिरफ एक legal formalities pending है, तो उसकी वैसे, अब हम conclusion दे रहें कि seller को sale, और buyer को purchase दिखा देने जिए, और साथ में notes आगे, तो यह seller का आगया, और ऐसी buyer, तो buyer को should recognize the building as asset, और उस पर deduction accordingly charge कर दे, और वो भी अपने notes में दिखा दे, कि possession तो आचुका है, अपर legal formalities भी ending है, तो that actually means, substance over form का, जो particular point था, हमने इस question के जरीए अपना समझा, then, जितने भी questions है, study materials, RTP, pasture questions, में से आपके लेके, मैंने कुछ selected questions, यहाँ पर रखे हुए, question number two, के था state whether the following statements are true or false, unreason दे दीजिए, ऐसा भी question, study matmore even paper में आए बहा है, बिल्कुल यह बला, certain fundamental accounting assumptions, underline the preparation and presentation of financial statements, assumptions को हम basically consider करते हैं, financial statements को बनाते हैं, उन्हें usually specifically बताते हैं, because उनका acceptance and user not assume, तो फिर वो assumption ही कैसे रही, तो statement false होगी, but ultimately, assumption का मतलब यह है कि उनको अब नहीं बताते, assumption का मतलब उनको तभी बताते हैं, जब उनको अगर follow नहीं कर रहे, तो statement false होगी, पहली line तो ठीक थी, statement के होगी, अगला point है, अगर fundamental assumptions को फॉलो नहीं कर रहे हो, तो specific disclosure की कोई ज़रुवत नहीं है, आरे यार फिर से गलत हो गया, अगर assumptions को follow नहीं कर रहे हो, तो ही तो disclosure देना है, follow कर रहे हो तो नहीं बताना, तो again false हो गया, तो महारे पास में, अगर fundamental assumption को बेटर follow नहीं किया तो आपको disclose करना पड़ेगा statement is false फिर all significant accounting policies adopted in the preparation and financial statement should form part of the financial statement तो जितनी मी policies आपने adopt करी थी वो financial statements का ही part है बिल्कुल सही वो integral part है हमारी financial statement को उसे एक जगा दिखाया जाते है तो बिल्कुल आपके बास true होगा true में तो statement वही लिखोगा आप ultimately यस कि वो बिल्कुल सही बात कर रहा है ठीक है उसमें अलग से कोई बात नहीं है जासा दे लिख सकते है वो एक जगा पर दिखायी जा सकते है integral part है notes में दिखाते है फिर अगला any change in accounting policy जिसका material effect है उसे बताना है where the amount by which item is affected by such changes not acceptable अगर आप amount को quantify नहीं कर सकते तो आपको fact नहीं बताना ओ last part गलत होगा अगर amount quantify नहीं कर सकते है तो fact तो बताओ कि policy change करी भई amount quantify कर सकते हो तो बताने amount भी और नहीं बताकते fact तो बताओ तो statement क्या होगी false होगी तो हमें fact को disclose करना होता है अगर amount का certainable नहीं है और last part क्या बटाओ there is no single list of policies जो applicable to all circumstances बिल्कुल सही बात कोई एक सिंगल लिस्ट नहीं है different circumstances जिसमें enterprise operate कर रहे है make the different accounting policy acceptable and choices by the management तो choice किसके management की तो single list नहीं है different circumstances जिसमें operate करते है make alternative policies acceptable तो बिल्कुल सही बात है बिल्कुल सही बात है देन अगले question पर देखते बिए एक छोटा सा अगला question और आरा question number three question क्या है in the books of message प्रशान्त limited closing stock 31st March पे 1,63,000 एक्जाम में आया बिल्कुल question पीफो के हिसाब से company ने decide किया कि हम फीफो से वेटी डेवरेज पे जाएंगे stock को value करने के लिए 20 के और वेटी डेवरेज के साब से closing stock कितना है बिटा 147 तो फीफो से था 163 और वेटी डेवरेज मेथड बैम लिख दिया मने शॉर्ट में 147 तीफो से वेटी डेवरेज मारे रिलाजेबल वैल्यू तो नर्वी तो पहले ही बहुत जाद है तो दिखेगा तो कॉस्ट ही जो भी मेथड है दिखेगा कॉस्ट ही का के नर्वी बहुत जाद है बताओ disclosure requirement बताओ change in policy के as per as1 तो बिटा आपको सबसे पहले यहाँ पे लिखना है नियम तर नियम का मतलब कानून का मतलब applicable provision जो standard ने दी है as1 ने कि जब भी change करोगे तो क्या नियम है तो पहले paragraph में होई दिया कि हमारे as1 disclosure of counting policy के साब से जब भी policy में change होगा जिसका material fact इस साल पढ़ र यह चीज आपको mention करनी अनिवारे है तो पहले paragraph में यही लिखा है बिल्कुल यही लिखा है नियम लिखना है फिर हम case में आएंगे कि yes इन्होंने basically policy में change किया है तो they should disclose the change in the valuation method and उसका effect जो आ रहा है तो वो क्या disclosure देंगे तो वो disclosure basically देंगे कि company का नियम क्या है वैसे law of cost and NRV since NRV जो है वो जादा है तो company value को किस पर करेगी cost पर अब यह तो accounting policy हमारी ठीक है इस साल company ने weighted average method पर जा रहे है क्योंकि उन्हें लगता है कि वो better method है उनके लिए ठीक है न which reflects consumption better जो आपके पास है better ठीक है जी और इसकी वज़े से हमारा current year का profit और inventory कम हो जाएगी 16,000 से क्यों यह बहुत important बात है कि आपको quantification के बारे में बताना कि policy change करने से कितना फरक आएगा क्योंकि closing shock normal case में लिखते फीफो के साब से 1,63,000 अब आप लिखोगे 1,47,000 तो closing shock कम करोगा closing shock कम करने से उसका direct relation है profit के साथ ultimately 16,000 से इस साल का profit भी क्या हो जाएगा sum हो जाएगा तो आपको यह disclosure देना जरूए अगर amount quantify कर सकते है तो हमने कहा ना बताएंगे नहीं कर सकते हो तो आपके पास fact बताना है सिर्फ policy change करी ठीके ना so this is important this is important then अगला question again paper में भी आयवाए बेटा same question तो question क्या है मैंने हर टाइप का question में यहाँ पर लिया वाए आपके सामने HIL limited was making provision for non-moving stock based on no issues having occurred for the last 12 months up to 31st March 20 तो company जो है अपना basically जो उनका stock go down से move नहीं कर रहा है पुराना stock है basically तो जितना stock पिछले 12 महीने से go down से issue नहीं हुआ वो इक तरीके से ख्राब हो रहा है तो मुसके हम provision बना रहे थे company अब provision बना चाहते है टेकनिकल evaluation के इसाब से अब company को लगता है नहीं है हमें टेकनिकल evaluation को scientific formula निकालेंगे उससे value कर रहे हैं टोटल stock 120 lakh है प्रोवीजन टेकनिकल evaluation के साब से 3 लाग के और 12 महीने no issue के साब से बनती चार लाग क्यारे discuss करो falling points AS1 के साब से क्या ये change in policy और क्या company इसको change कर सकती है तो क्या ये change in policy है the answer is बेटा no क्यों सर अभी हमारे पास में पहले हम no issues कर रहे थे अब हम ये कर रहे बेटा ये estimate है आप एक estimate लगा रहे हो किस चीज़ का कि हमारा stock कितना खराब हो रहा basically non moving के था है उसकी provision बना रहे हो तो provision बनाना इस basically आप estimate कर रहे हो provision की अब उसके लिए आपने पहले प्रोविजन को करने के लिए आपने पहले लगा किया जो बुरा वारा मेने से पुराना stock पड़ा है गुडाउन में as it is पड़ा उसकी प्रोविजन ना थे अब आपको लगता है नहीं या अरभ हम estimate को निकालने के लिए आपको तरीका कोई और सही लग रहा था उसको फॉल सब्सक्राइब करने का तरीका है तो इस चीज़ को मुझे आपको बताना पड़ेगा कि यह ultimately आपका estimate करने का तरीका है तो इस is change in accounting estimate बेटा not a change in accounting policy ठीके ना so decision of making provision on the base of technical version does not amount to change in policy accounting policy may require की provision बनानी है बट basis जो है उसका वो आपका इसमें cover नहीं हो था the method of estimating may be change अगर more prudent estimate आपको लगता है अगर आपको better estimate करने का तरीका लग रहा था आप उसको follow कर सकते है इन the given case जो change in the amount of known आपके provision है वो भी आपने आप में material नहीं है बही एक करोड 20 लाग के inventory है चार लाग से तीन लाग है तो एक लाग से फ्रक पड़ रहा है तो एक the company has provided for non-moving inventory on the base of technical valuation unlike preceding अगर पुराना ही method follow करते है तो जो profit है वह मारा lower होता है एक लाग यह नोने वैसिकली उल्टे तरीके से लिख दी आप तो नौर्मल तरीके से लिखो कि पुराने method के साबसे प्रोविशन कितनी मन रही थी चार लाग अब प्रोविशन जो बनेगी व जो इंस्यूट ने दिया यहां उल्टे तरीके से लिख दिया आप इसमें confused मत हों इन्हों लिखा अगर पुराना method follow करते तो खर्चा ज्यादा डलता तो आपका profit एक लाग से कम होता अरे यार तुम सीधा बताओ ना या कि इस तरीके के करने की वैसे खर्चा कम डलेगा तो तो हमारा profit बढ़ जाएगा ठीकिन हमारा profit बढ़ जाएगा हम वो लिखना चाहते है तो अब वो लिख दीजिए उसमें कोई दिक्कत नहीं है ठीकिना और एक और बेटा वन मोर question सेडी मैट में basically given है और बहुत पहले exam में भी आया था तो basically question क्या रहा है एक general question है general question है कहानी बड़ी लंबी सुना रहा है पर question बड़ा general है ABC financial services limited जो आपके पास है वो question में दे रहा है तो question के अंदर में क्या चीज़ बता रहा है बेटा आपके पास में यहां पर वोटा question जो हमार पास यह वाला आ रहा है question कहता है ABC financial services limited is engaged in the business of financial service and is undergoing tight liquidity position since most of the assets are blocked in various claim petition in a court so basically company a financial service sector में basically involved है और उनकी ना तो इस लिकुडिटी पोजिशन जो खराब चले है मतलब they don't have the funds basically and उसकी वैसे उनके काफी सारे जो assets वह ब्लॉक बढ़े काफी court cases बगएरा चल रही है company ने accept के थे intercorporate deposits and it's making its best effort to settle the dues company ने intercorporate deposit accept के मतलब और companyों से पैसा उठाया है और वो अपने पूरे efforts लगा रहे है क्योंकि दिउस को pay कर सके there were actually claims at varied rates of interest from the lenders from the due date of ICD to the date of repayment तो जिन लोगों से पैसा उठाया है वो लोग अपनी तरफ से पैसा मांग रहे है उनके उपर में एक तरीके से case एक तरीके सी यह चीज़ बोलिया कि जो तारीफ को आपने actually में payment हमें करना था मालो 30 जून जो थी वो due date थी payment करने के तब से लेके अगर आप actually में payment आप चार में हमें late कर रहे हो due date के बाद तो तब तक का तो हमारा interest मन्त है तो हम वो दीजिए company has provided the interest as per the terms of the contract till the due date तो company ने तो अपनी के दाव में interest तब तक का ही दिया है प्रवाइड किया खर्चे के रूप में जब तक due date थी वहीं तक का interest दिया और जो चार मीन लेट पैसा हम दे रहे है उसका नहीं डाला वो करें note दे दिया for non provision of interest from the due date to the date of repayment was mentioned in the financial statement क्योंकि जो date पे देने थे पैसे हम लेट दे रहे है जिस date पे देने थे तब तक का तो interest किता हो में खर्चा डाल दिया पर जो बाद का है जितना लेट दिया उसका नहीं डाला और उसके note डाल दिया on account of क्योंकि uncertainties exist करती है regarding the determination of amount and in absence of any specific legal obligation क्योंकि पता नहीं कितना amount बनता है नहीं मता और कोई legal obligation है नहीं as per the terms of contract तो company क्यांती है कि यह nature of claim against the company not acknowledged as debt है तो यह basically उन्होंने contingent liability के रूप में दिखाये instead of making provision तो उन्होंने नीचे disclose कर दिया notes में वे बोल दिया पता नहीं देने पड़ेंगे नहीं देने पड़ेंगे हम इनी पता तो उसकी वैसे इस पर कोई खट्चा record नहीं कि प्रोविजन में क्या इन्होंने जो किया वो सही किया है कि गलत क्या इस पर दे अलिमेंट है तो basically बेटा यहां पर में इन्होंने दो चीज जो हमारा prudence की बात आते है नुकसान की हम अपने पास में provision बनाते हैं फायदों की नहीं create करते हैं जब तक फायदा ना हो तो हमारे पास यहाँ पर इन दोनों चीज़ों को लेके बात हो रही है AS1 recognize करते है prudence को as one of the major considerations governing the selection and application of policy in view of the uncertainty attached to event profits को anticipate नहीं करते है बड़ रिकोगनाईज कब करते है जब आपके पास में होते है जरूनिये cash में provision नहीं जाते है सारी non liabilities की event तो amount को चाहए accuracy के certainty की साथ नहीं कर सकते है और चाहा हमें estimate करना प्रता है प्रोविजन फॉर डाउट फूल डेट वगरा आप estimate करते है जैसे अभी हमने कोशन के प्रोविजन फॉर आपका stock non moving है उसके लिए ठीक ना also AS1 के साब से accrual भी fundamental accounting assumption है अब कहते इरिस्पेक्टिव टर्म्स of the contract क्या है जब तक principal amount जो है वो एपे नहीं किया तो लेंडर cannot be replaced in a disadvantage position for non payment of interest जब तक अपने principal पे नहीं किया तो लेंडर की में कोई गलती दोना वो डिसाडवांटेज पोजिशन में क्यों जाएगा उसके साथ क्यों गलत करोगे कि उसका interest नहीं बनता थीके ना तो company के obligation तो है उनको interest देने की तो इस case के अंदर में company should provide for the liability and since it is not paid by lender एक case में हो सकता था अगर lenders wave off कर देते वो कहते हमें interest नहीं चाहिए तब बात है भी देना नहीं है उन्होंने वेवाग नहीं हो तो ultimately कह रहे हमारे को तो आपको provision बनानी पड़ेगी आपको provision बनानी पड़ेगी at an amount estimated or reasonable basis based on facts and circumstances so liability should be accrued to the extent of amount settled non-provision is a violation आपकी तरफ से provision ना बनाना एक्चुली वाइलेशन है accrual ways of accounting का therefore treatment done by company is not correct जैसे मैं हमेशा कहता हूं most of the cases most of the cases में company हमेशा गलती करते है बेटा इन most of the senate you will see की company नहीं हमेशा गलती करता है ये भी एक वैसे एक और है आपके सामने example यह आगे company ने गलती है बहुत rare होता है यह company जो है वो सही करते तभी तो आप से पूछा जा रहा है जातर के इसमें ऐसे देखने को मिलता है आपके यह वाला standard और इस से लेटी जितने कोशन से बेटा वो मैंने आप लोग को यहां पर कवर करा दिये इन इस पर्टिक्लर रिवीजन and hopefully आपके पूरे का पूरा standard अच्छे तरीके से almost in half an hour आपका पूरे का पूरा क्या हो जाता है complete हो जाता है मेरे प्यारे बच्चों आपको यह अच्छे से revise भी हो चुका होगा जी ठीक है जी thank you बेटा thank you hello student नमस्कार so now we are going to revise a very very easy accounting standard बेटा that is AS number 2 valuation of inventories तो inventories बेटा हम जनरल परिभाषा में से stock बोलते है and हम इस standard के अंदर बात करने जा रहे inventory exactly होती क्या और उसको value कैसे करना है जो हम अपने पास हमेशा आज तक सुनने को मिलता है गुड्स खरीद के as it is उसे बेचना तो उसका एक ही प्रकार का जनली शौक होता है जिसे हम बोलते है stock in trade पर अगर manufacturer होता है जो गुड्स खरीदता है raw material और उसके बाद उससे finished goods बनाके बेचता है उसका तीन प्रकार का stock होता है एक raw material एक WIP और एक finished goods तो यहां पर में वहीं चीज़ आ रहे बेटा यह हमारा asset है जो held for sale है in the ordinary course of business finished goods और stock in trade finished goods किस केस में manufacturer के case में और stock in trade trader के case में in the process of production which is WIP work in progress जो अभी process में अभी जो बना नहीं है और in the form of material supplies जो की raw material है जो हमारा consume होना है production process में साथ में इसमें एक छोटी सी चीज जाती है वो यहां पर यहां पर यह भी कहता है कि stores and spare parts जो हमारे पास machine दी बगएर क्या आपके चोटी मोटी चीज़े जो stores and spare parts बड़े होते है जिसे हमारे loose tools बगएर भी कहते है बेसिकली क्या उसको हमें inventory का part लेना होता है कि नहीं लेना होता है तो यहां पर बहुत एक clear बात लिखेगी है वो कहते है अगर तो वो stores and spare parts जो है वो अगर property plant and equipment की जो AS number 10 definition देता है अगर वो उस definition को fulfill कर देते है फिर तो वो AS 10 में cover हो जाएंगे वो PPE की परिभाशा में आजाएंगे पर अगर वो उस definition को fulfill नहीं करते है तो फिर वो inventory का part आजाएगा वो inventory के में cover हो जाएगा तो उन पर AS 2 लग जाएगा तो inventory इंक्लूड नहीं करते वो spare part servicing equipment standby equipment जो definition PPE की meet कर रहे एस पर AS 10 क्योंकि उन आइटम पे AS 10 लगता है ठीक है ना now comes the major part that is the inventory को value किस पर करना है बेटा inventory का जो नियम बेटा para number 5 बोलता है कि inventory को value करने का जो rule है वो है बेटा lower of cost और net reliable value तो cost और net reliable value दोनों में से जो कम है उसे लेना और यह principle बना है बेटा on the basis of principle of conservatism that is अगर नुकसान की सभावना लग रही है तो नुकसान को record कर लो अगर NRV कम है अभी सीखेंगे क्या होता है अगर फायदे की उमीद है वो बिकेगा कल को जाता हमें तो फायदा record मत करो फायदा तभी record करना है जब आपका stock बिकेगा अब हमें इसको दोनों बातों को सीखना है what is cost what is NRV तो बेटा सबसे बहले हम बात करते है cost में क्या क्या आता है तो बेटा cost के अंदर में तीन चीज को लेके which is purchase cost तो basically that is in a case of a trader है तो उसका तो वो direct ही है और अगर manufacturer है तो उसका basically rom till का जो cost चार है वो चीज आगे तो इसमें क्या क्या चीज आती है basic purchase price जिस price पर हमार पस दिया जा रहे है पर उसमें से क्या minus कर देंगे बैटा एक normal चीज है trade discount and rebate तो वो होता है बेटे का volume rebate बैइ मैंने बोला एक kilo करी दूँगा तो उसने का 100 पे का rate पड़ेगा मैंने बोला नहीं 1000 kilo करी दूँगा चीज आपसे 1000 kg तो उसने बोला ठीक है 98 की लगा दूँगा तो मेरे लिए तो इफेक्टिवेट 100 में से 2 minus होगे तो 98 ही पढ़ा तो 100 minus 2 हो रहा है 100 अलग दिखा रह तो basically GST चार्ज कर रहा है अब अगर GST का मुझे credit ही मिल जाएगा बेटा input tax credit मिल जाएगा तो फिर वो मेरी cost का part नहीं क्योंकि उससे तो मेरी output liability कम हो जाएगी बड़ अगर उसका input tax rate नहीं मिलेगा तो वो cost में पहड हो जाएगा ठीक ही ना फिर freight का खर्चा जो आने का आके go down तक का सारा खर्चा basically लग रहा है वो सारे खर्चे आगे फिर आते है बेटा आपके पास में conversion cost बनाने का खर्चा which is rom tell to fg convert करने का खर्चा ठीक है ना तो इसमें हम बेटा cover करते है दो चीज़ा आती है एक होती है बेटा direct cost एक होती है indirect cost direct cost के अंदर आगे बेटा labor का खर्चा जो हम wages primarily word use करते है ठीके ना तो वो आ गया तो यह हमारे जो factory विगरे की labor है वो सारी आपके सा आजाएगी जो हमने actual basis फिलिन है जितना खर्चा रग पर directly किसी product को बनाने के लिए नहीं लग रहे लेट से जैसे factory का rent है आपके पास में तो वो सारी चीज़ आगी आपके oiling lubricants वगयरा का खर्चा लग रहे जो मशीनों का है machinery की depreciation वगयरा होगी यह सारे खर्चा आगी जो आप पूरा chapter भी करते costing जाए subject में overheads का वो चीज हो र factory current तो यहां उन्होंने standard ने क्या बोला है वो कहते है अगर actual production normal से जाद है तो हमने actual को consider करना है इसको allocate करते समय पर अगर actual कम है normal जाद है तो normal को लेना है तो simple परिभास हम यही कह सकता हूं कि आपके पास में आपके पास में हमने normal या actual production whichever is higher लेना है इसको लेकिए हमें बहु यही है actual production और normal production whichever is higher fixed overheads को सीधा divide कर देने आपने जो है तो उससे recovery rate आजाएगा कैसे आपका per unit होगा और variable overheads तो बेटा actually ने जो vary करते है as compared to ज्यादा बनाओगे ज्यादा खर्चा लेकाम बनाओगे कम लागेगा हम इस पर बाद में आएंगे बेटा जो not separately identifiable है फिर आते है बेटा एक आपके पास में other cost other cost कौन से बेटा other cost होती है जो भी और खर्चा प्रोड़क को उसकी location condition तक लाने के लिए लग रहा है other costs are included in the cost of inventory only to the extent they are ingered in bringing inventories to their present location and condition example के तौर पे जैसे designing का खर्चा है तो किसी कस्म मैंने specifically बोला कि यह तो आप design मुझे करके तो उसके बाद ही मैं accept करूँगा वर्नम accept नहीं करूँगा तो उसके लिए मुझे designing की cost करनी पड रही है तो क्या खर्चा उस product की cost made होगा the answer is yes तो specific designing का खर्चा वो आ गया फिर बेटा हमार पास कुछ ऐसी चीज़ आ रही है मेरे बचो exclusions from cost of inventory कौन कौन सी चीज़े cost का पार्ट नहीं होती है कौन कौन सी चीज़े cost का पार्ट नहीं होती है तो जिनको consider नहीं करना है तो सबसे पहले abnormal amount of wasted material तो abnormal loss को consider नहीं करते क्योंकि वो आपके पास में avoidable normal की बात नहीं हो रही मैं question भी कराऊंगा normal loss से तो बेटा क्या होता है per unit आपकी cost बढ़ जाती है वो absorb कर ली जाता है पर अब normal loss बेटा वो है over and above जितना आप expect कर रहे तो ज्यादा हो गया तो यह सम cost का पार्ट नहीं मानती अलग से PNL में जा रहा होता है ऐसी storage का खर्चा जो go down वगरा का वेरा उस current है वो unless वो जरूरत है production process में मतलब वो production process का पार्ट है अब let's say product को बनने में different processes लग रहे तो work in progress जब 1 है WAP1 है वो semi finish है उसे मेरे को हफते के लिए store करना जरूरी है product को तभी में उसे process 2 में डाल सकता हूँ तो बेसिकलिए जो उस समय storage का खर्चा लग रहे है वो product को बनाने के लिए compulsory तो वो आएगा पर product जब बनकर तियार हो गया finish word उसके बाद उसे मेंने go down में रखावे वो go down का rent दे रहा हूँ वो मेरा आपका cover नहीं होगा वो यह कह रहा है फिर ऐसी admin overheads जो आगे telephone का बिला रहा है बेटा printing stationery का खर्चा है आपके यह सारे जो inventory को उसकी location condition में लाने के लिए नहीं रगए selling distribution का खर्चा है तो sales का खर्चा आगे और interest and other boring cost भी आपके नहीं आते है basically cost of inventory में unless इसकी एक चोटी से exception है वो exception है बेटा पूरे का पूरा AS number 16 तो AS 16 आपके पास जब आप देखते हो से revise करें तो आपको पता चलेगा कि वो standard यह कहता है कि कब interest cost हमारे asset की cost में add होती है चाहे वो inventory है चाहे वो fixed asset है तब वो कब add होगी कब capitalize होगी तो पूरा standard है normal course में आप पास जो है वो आपके asset की inventory cost में पास नहीं होगा तो यह सारे वो खर्चे जो आप PL में डालते हो तो यह PL में इसलिए डालते हो क्योंकि inventory cost का पास नहीं है तो यहां तक हमारे पास में चीज जो है बीटा एक बार के लिए समझ आती है देन इसके बाद बेटा इसके बाद बेटा मेरे प्यारे बचो हम लोग एक बात करते है something about the NRV तो बेटा net reliable value पर मैं आता हूँ फिर मैं और भी चीज़े आपके साथ discuss करूँगा net reliable value का मतलब होता है बेटा कि हमें उस quantity उस चौक को बेच कर कितने पैसे मिलने की उमीद है तो हमें कहते है estimated selling price यह तो normal है कि बाई कितने में बिख सकता है minus estimated selling expenses let's say को बेचने पर brokerage या commission का खर्चा लगेगा ब्रोकर को पैसे देने पड़ते तो वो 2% brokerage लेता है तो अकर 100 पर बेचेगा बेटा 2% तो वो ही ले जाएगा तो मेरी जिम में तो 90-80 आएगा ना हाँ सर 90-80 आएगा तो इसलिए brokerage का खर्चा minus हो जाता है तो net reliable value है तो net reliable value है तो net है तो estimated selling price में से estimated selling expenses minus जो है फिर माइनास होता है बेटा estimated cost of completion ये क्या होता है तर ये होता है ये applicable होता है in case of a work in progress जो आधा अधूरा product है सर ऐसा क्यों बेटा मुझे बताओ क्या आधे अधूरे product की cost को पूरे product की sale value के साथ compare कर सकते हो सर नहीं वो तो भी बना ही नहीं आप जो finished goods है उसको तो उसकी NRV compare करे लोगे selling price minus estimate selling price पर जो product बना ही आधा अरुदूरा है वो तो जब complete होगा तभी बनके बेच पाओगे अब वो तो बिकता नहीं ऐसे आधा दूरा product तो उसके NRV कैसे निकालोगे तो basis से हम लाने के लिए हम क्या करते है उसकी cost तो पता है जो finished product है वो कितने बिकेगा वो पता चलगे selling price minus selling है उसमें से हम reverse leave minus कर रहे है और कितना भी बनने का खड़्चा लगना है तो cost of completion आ गया तभी हम यह partly finished product के लिए finished product के लिए थोना आजेगा तो 0 ही होगा तो बरी चुका है NRV हमें बेटा हर balance sheet date पे देखनी होती है inventories को NRV करते हैं item by item basis पे जिसे हम बोलते है individual basis पे not on the global basis sir इसका क्या मतलब हुआ नीचे देखो मेंटा example है cost और NRV दिया है दो products है 50 40 60 80 तो मैं lower individual लिए 40 और 60 करके 100 मेरा answer होगा तो sir यही तो करते हैं नहीं अब देखना मैं क्या इसे 110 total और 120 total लिख सकता हूँ yes sir अगर मैं अब lower करके answer बोलूँ 110 है तो क्या वह भी lower हुआ पर क्या यह permissible है नो sir यह होता है global basis global basis का मतलब होता है सबकी cost और सबकी NRV को total करके compare किया वह permissible नहीं है individually ही करना है item by item basis पर करना है global permitted नहीं और अगर कोई firm या committed contract of sale है firm या committed मतलब आपने किसी के साथ ने पका ही पका वादा कर लिया commitment कर लिया कि आप उसको ये product इसी price पे बेचोगे बेचा नहीं यार अगर बेची दोगे inventory में कैसे रहेगा बेचा नहीं पर अपना वादा कर दि तो बेचा उस case में normal market में जो मर्जी दाम चलता रहे उस product के लिए तो NRV लोगे वो हमारी contract price ही होगा जिस पर क्योंकि वह भिकना उसी पेना है नौर्मल market में जो मर्जी चलता है उसका आप agreement कर तो उसके लिए NRV के लिए वो लोगे और फिर compare करोगे फिर compare करोगे ठीक नहीं कि मालो closing shock में बेटा 3000 यूनिट है closing shock में कितनी यूनिट है 3000 यूनिट है cost है 40 की और selling price है 50 का firm contract इसमें से 1000 यूनिट का हुए 35 पे आप एक contract कट चुके हो 35 रुपीज पे 1000 का total में तो 3000 यूनिट पढ़े है तो बेटा मैं split कर दूँगा 1000 के लिए लग बात करूँगा 2000 के यूनिट है cost तो मेरी 40 है अब दोनों के NRV में फरक होगे जो मेरा commit हो चुका है उसके लिए तो NRV कितनी है 35 है और basically बेटा जो normal units है वो कितने भी केंगे से वो तो 50 में भी केंगे उसके बाद हम मैंने lower लगाना है तो lower के वो 40 और 35 which is lower 35 40 और 50 which is lower 40 और फिर आपका total करके multiply किय units और amount निकल के आ जाएगा तो बस यहां कितनी सी बात हुई है अगर कोई firm या committed contract of sale हो चुका है आप पका किसी से commitment कर चुके है कि उसे इतनी units इस price पे ही बेचोगे तो उनके लिए NRV जो है वो वही लोगे और फिर compare करोगे cost के साथ lower के लिए market में क्या दाम चल रहा है वो न बात कर लेता हूं एक दो बिफोर मैं आपको और कुछ points के बारे में बता हुआ हमारा closing inventory जो है at cost है दिख रहा 956,700 350 shirts है जिनकी cost 380 है नॉर्मली बिखती है 750 फे वो included है इसी amount के अंदर में जो है point 2 क्योंकि defect हो गया था manufacture में इंको सबको हम बेच रहे एक तरीके से 50% और तो उसके 50% बिखने की बात हो रही और selling खर्चा भी लग रहा 5% of the proceeds बताओ inventory कितने में देखीगी तो बटा देखो मुझे सिर्फ जो बात करने चर्चा करने वो 35,500 shirts की बात करने है बाकिस चौक सही होगा वो cost पे होगा तो मैं 35,500 shirts की हम बात करे है अगर तो cost price हरकी कितनी ह और उसके 5% खर्चा भी लगेगा 18.75 तो NRV होगी है ठीक है जी दोनों में से lower क्या हुआ सर दोनों में से lower हो NRV 356.25 और कितने आपके पास है बेटा बेसिकली हमार पास difference आगे difference लेके कर लो मैं दूसरा तरीक है बताता हूं तो साड़े 300 shirts है और difference होगा 23.75 उतने से आपको inventory को कम करना या मैं simple और भी तरीका बता दूँगा आप दिखा रहे हो 956.700 पर इसमें बेटा क्या जूड़ी भी है cost तो आपको क्या करना पड़ेगा 350 इंटू आपके पास 380 माइनस करना पड़ेगा और आपको लेना किस पे इनको 350 इंटू क्योंकि NRV कमती तो 356.25 तर अग पर इसलिए नरवी पर दिखाना है दिखाया वाक इसपे cost पेस को क्योंकि यह सारी चीज़े cost पर दिख रहे है उसके इसाब से पर यह शर्ट जो है NRV पर आरे क्योंकि NRV कम है या आप सीधा difference ले लो क्योंकि उतने से कम करना आप कम लेके सीधा value ता तो यह answer आएगा आपक अभी question आपका बन जाता है exam में कहता है enterprise ने order करे 13,000 kg कुछ material का 90 per unit पर 90 per kg पर basically purchase price में include है GST 5 का जिसका credit मिल जाएगा अच्छा तो इसमें जुडावाय तो जुडावाय पर credit मिल जाएगा तो वह तो cost का party नहीं तो उसे क्या करना पड़ेगा सब कम करना पड़ेगा गलत ज credit का खर्चा भी लगा वह आएट हो जाएगा 80,600 बेटा तो इस total cost चागी एक बार के लिए normal loss हमारा 4% होता है पर मिला कितना 12,400 और consume किया 10,000 बाइफर्केट करो इस cost को 11,85,600 को मैं जितना मिला उससे थोड़ी ना देखूंगा मैं उससे देखूंगा कितना मिल सकता था क्य करते हैं 4% के माइनस करने के बाद which is 12,48 because that is the normal units जो आपको मिलने चाहिए थी क्योंकि 4% का नुकसान तो होता ही होता है रस्ते में अब आपको उससे कम मिले तो वो बाकी abnormal loss हो गया तो हमारे लिए per unit cost आ जाएगी this divided by this 95 per kg तो हमने बस allocation करनी है हमारा consumption कितनी होई 10,000 kg तो वो material consumed की value कहां चली जाएगी जो यह value है यह add हो जाएगी to FG की valuation जब कर रहे तो FG कितने units हमने इस साल बनाए उसकी cost निकालने के लिए बहाँ add हो जाएगा closing stock कितना बचा है यार मिला था 12,400 consume होगा 10 जा तो बच गया ना 2400 तो वो आगया 228,800 हमारी पास value यह हमारा balance sheet में दि मिलना जितना चाहिए था versus मिला जितना वो 80 का आपका abnormal loss है क्योंकि मिलना चाहिए था 12,400 सी पर मिला कितना सिरफ 12,400 तो 80 का आपका abnormal loss वो कहां जाएगा 7600 sir PNL में खर्चा लग से आएगा तो total आपका match कर जाएगा तो abnormal loss are recognized as separate expense in the PNL तो हम जो absorb कर रहे हो normal को कर रहे है, abnormal वाला कहां जाएगा बिटा PNL में जाते है, abnormal कहां जाएगा PNL में जाएगा बात, ठीक है यहां तक बात हमें समझाए, yes sir, यहां तक हमें बात समझाती है Before I take you further, हमें कुछ एक point को समझना है वो point आ रहा है something about the valuation of material and other supplies जो हमारा नियम है न, cost और NRV whichever is lower, यह नियम लागू होता है हमारा in case of finished goods and WIP However, this particular rule does not apply in case of raw material, raw material के लिए बेटा हमारा एक अलग नियम दिया गया है, standard के द्वारा, as per para 24 क्योंकि हम raw material को नहीं बेचते हैं, हम raw material से आगे finished goods बना के बेचते हैं तो हम यहां पर कहते हैं कि जो raw material को value करना है, उसके लिए हमें finished goods के base में देखना पड़ेगा तो बड़े logical बात की हैं जिसे मैं यहां समझाऊंगा जुरू पर question से आपको और बेटर तरीकी समझाएगा कहते हैं अगर finished product जिसमें वो raw material इस्तेमाल होना है, is expected to be sold at or above cost price मतलब जो finished goods है उसका selling price उसकी cost से ज्यादा है, तो क्या आफ finished goods बनाके बेचोगे जो मैं product खरीद रहा हो raw material गोडाउन में पड़ा वो है और जो मैं उससे finished goods बनाता हूं उसके profit होता है तो पकका ही पकका बेचूँगा यार, finished goods बनाके बेचूँगा तो अगर finished goods बनाके बेचोगे, तो जो raw material गोडाउन में पड़ा है उससे तो बेचोगे नहीं न loss तो record करना चाहिए अगर यार lower case आप से loss सब record करोगा अगर वो loss होने की संभाव ना है जब ROM tail को आपने बेचना ही नहीं है ROM tail से तो FG बनाते हो तो ROM tail से जब FG बनाके बेचोगे तो ultimately ROM tail को तो आप बेचोगी नहीं उसे तो replace नहीं कराओगे तो उसका loss भी record करना नहीं बनता क्योंकि वो loss कभी होगा ही नहीं इसलिए उनने बोला है ROM tail को उस case में cost पर ही दिखाओ अच्छा ये मतलब हुआ क्योंकि loss तो उसकी को record करना बनता है ना जो loss होने की संभाव ना है lower का rule तो अब ही है तो इसलिए वो तो WIP और FG पर लग रहे है क्योंकि उनने बेच रो ROM tail पर कैसे लगा दूँगा ROM tail को थो ना बेच रो पर अगर finished goods का selling price उसकी cost से कम है finished goods के बनाने पर नुकसान होगा तो ऐसा करते ROM tail replace कर देते हैं तो फिर अगर ROM tail की selling price जो है उसकी replacement cost जो है वो कम है replacement price तो उस case में उसमें loss अगर है तो record करें कि evaluate lower of cost price और replacement price तो फिर हम उसको lower पर record कर रहे हैं और अगर loss की संभाव ना हो रही है अगर replacement price है तो loss record कर लेंगे क्योंकि वहाँ पर हमें उसे change करूँगा बट अगर ROM tail से बनाना FG और FG की बनाने पर प्रॉफिट होता है तो मुना उसको नहीं बेचूँगा तो उसका loss record नहीं करूँगा तो इससे रेलेटिड प्लीज कोश्चिन करूँगा हाँ बेटा एक नहीं दो करेंगे क्योंकि हमार पास interesting है यह वहला topic ठीक है ना तो question क्या बेटा ए लिम्टिड इंगेज है manufacturing of chemical Y में और विच रॉम्टेल एक्स की जरुद पड़ती है तो रॉम्टेल एक्स हम chemical Y मनाते है information दे रहा है रॉम्टेल एक्स की cost तो है 380 unloading का खर्चा लगा 20 rate का खर्चा 40 यह सारे खर्चे हम एड कर देंगे अपने पास में और replacement cost वैसे है 300 chemical Y में material का खर्चा है 440 labor का खर्चा variable overhead total वैसे fixed overhead जो है वो 4,00,00 रुपे है और the normal capacity of 20,000 unit तो fixed overhead का खर्चा वैसे 4,00,00 है capacity 20,000 unit के हिसाब से बोल रहा है प्रच्चा प्रच्चा नहीं दे रहा तो normal के सबसे पर निकाल लेंगे closing में बेटा जो balance पड़ा रॉम्टिल का 1000 unit पड़ा और वाई का अपका finished goods का 24 unit पड़ा इतना stock पड़ा है बताव कितना कितने पर दिखाओगे अगर NRV chemical Y की 800 या उसकी 6 हुए तो अलग अलग दे रखी है सबसे बेल हम क्या करते है cost निकाल लेते है तो cost यहाँ पर दीविया निकाल की yes बेटा cost देखोगे न सबसे बेले जो उसने raw material की दिये तो उसमें क्या क्या रहा था cost चारी थी unloading का खर्चा और freight का खर्चा यह सारे खर्चे add होके उसकी cost आगी 440 replacement price अलग से दिये comparison करना है नहीं करना हो बात की बाद है ऐसी chemical के case में बेटा क्या क्या खर्चे थे सर्फ 440, 120, 80 के तो आएंगी और fix overhead का भी आजएगा और fg की कितने है 660 यह cost है यह cost है हमारी ठीके नहीं अब बेटा अगर हम देखे अगर एनर वी चैमिकल वाई की 800 है और cost है 660 cost है 660 और एनर वी है 800 तो मुझे बताओ किस पर दिखाओगे इसको तर पैरा नंबर 5 लगाएंगे इस पर फिनिश कूर्ट पर तो पैरा 5 लएगा lower of cost और एनर वी तो 660 पर दिखाएंगे हां बेटा 2400 यूनिट से हमारे closing stock है और 660 के साब से दिखाओगे तो इतनी value भनगी इसमें तो कोई डाउट नहीं FG में अब चलते रॉम टिल पे रॉम टिल के लिए बेटा cost कितनी थी x के लिए cost तो बेटा है हमारी कितनी 3 of 440 है जो हमने निकाली थी और इसकी replacement cost कितनी थी 300 और loss होने replacement price दे रखा है 300 तो इसको replace करेंगे 300 में आपका replace होगा तो ultimately क्या है आपको नुकसान होने की संभावना तो नुकसान record कर लो अरे ध्यान से सुनो नुकसान होने की संभावना तो तब है न अगर आप replace करोगी मु से तो क्या कभी रॉम्टेल को replace करोगे नहीं करेंगे सर बिल्कुल नहीं करेंगे जिस चीज सो जो चीज बनेगी वो चीज कल को profit में बिकेगी तो हम अपने रॉम्टेल को क्यों बेचेंगे replace क्यों करेंगे तो इस केस में 300 का कोई relevance नहीं है तो हमारे पास NRV greater than the cost of finished goods तो र अगर NRV उसकी 600 है तो अब तो 600 is less than 600 तो 660 तो NRV किस पर होगा 600 तो 2400 उनिट को 600 पर दिखाओ गया तो और रॉम्टेल के लिए पर 24 लगेगा जो कहता है क्योंकि NRV का कम है हां तो अब रॉम्टेल को replace करोगे और अगर replace करोगे तो उसका loss अगर बनता है तो record कर लो तो ultimately हम तो यहां पर में बेटा 1000 इनिट को किस पर दिखाएंगे क्योंकि replacement cost कम है तो replacement cost पर 3 लाग तो यह आपका पास answer आजाएगा तो बेटा main चीज यही थी आप रॉम्टेल की case में directly answer नहीं दे सकते कि आपने वो lower वाला system बगाना है वहां पर में थोड़ा सा सोचना पढ़ेगा सोचना यह पढ़ेगा क्योंकि हमारे पास में अगर फिनिज गुर्थ में profit हो रहा है तो उस case में हम रॉम्टेल को cost पर दिखाएंगे उसका loss अगर लग रहा है तो record नहीं करेंगे पर अगर फिनिज गुर्थ का loss record हो तो रॉम्टेल का भी loss record कर लेंगे अगर वो होता है त बिख्यों कि हमारे पास बात क्या हो जाती है complete हो जाती है बात complete हो जाती हीए अपर एक और ऐसा ही बिटा आपको question और कर आता हुए पेपर में आया है यह सारे कोश्चन से जो हम कर रहे है बेटा और यही कोश्चन से टाइप के मार पस पेपर के अंदर बेटा आते भी है पेपर के अंदर आते भी है ठीके ना अच्छा जी आगे बढ़ते हैं मिस्चर जतीर इंफोर्मेशन दे रहा है रिलेटिंग तो आइटम पर्मिंग पार्ट ऑफ इन्वेंट्री एस और निकत्य समार्च इक्यस इस एंटरप्राइस प्रोड्यूसिस प्रोड़क्ट पी यूजिंग तो रॉम्टेल एक्स तो बेसिकली जो उसके एंटरप्राइस ह इस्तिमाल करके अब यहां पर क्या क्या पड़ है बेटा 900 यूनिट तो रॉम्टेल के पड़े है एक्स के जो खरीदे थे 100 पर और रिप्लेश्मेंट कोस्ट कितनी असी है तो मैं टेबल में देखता जाता हूं रॉम्टेल के कितनी है बेटा 900 है पोस्ट कितनी थी हमारी 100 और रिप्लेस्मेंट कॉस्ट है 80 तो वह अभी इतने को ठीक है अभी वैल्यूएशन की बात नहीं करी ठीक है फिर 400 युनिट किसके पड़े पार्टली फिनिश के जिस पर खर्चा लग चुक है 245 का और अभी अगले साल इने फिनिश कर सकते हैं इंक्रिंग एडिशनल कॉस्ट फिफ्टी तो 400 युनिट और 245 का खर्चा है नर्वी पर बाद में आऊंगा नर्वी बाद में आऊंगा तो खर्चा लग चुक है 295 का त युनिट से इन पर खर्चा लग चुक है 295 की कॉस है अब वो कहता है एस्टीमेटिड जो सेलिंग प्राइज है वो 280 है और इस पर 5% ब्रोकरेज भी लगती है तो 280 में से 5% क्या करना पड़ेगा माइनस तो वह माइनस करेंगे 280 में से 5% तो अपका निकल क्या आएगा 266 280- 5% यह FG का आगया FG का आगया ठीके ना और हमसे क्या पूचा बताओ हर इंवेंट्री को कैसे वैल्ल्यू करेंग और टोटल भी बिता देना अब बेटा फिनिश कूर्स का तो आगया 280-5% माइनस जितना और अभी खर्चा लगना बनाने में तो अभी तो बेसी सेम आएगा न मैं आध्या दूरे प्रोड़क की कॉस को पूरे प्रोड़क की सेलिंग प्राइस के साथ हो ना कम भी रखर सकते हो तो इसलिए मैं टोटल जो अनर्वी वैसे आ रही थी विरिश की उसम अलकुल अपने पास में अराम से इन दोनों पे तो पैरा 5 लगा दो अराम से और लोड़ देख लो 245 और 216 तो 216 होगा इंटो 400 और 266 होगा इंटो 800 लोड़ ही लेना तो चेक कर लेते 216 इंटो 400 266 इंटो 800 और अब चलते रॉमिटल पे इस पे कर लाएगा पैरा 24 तो क्या हमारे पास में finished goods की जो sale price आ रही है वो cost से जाधा है नहीं sir वो कम है 266 की जो value है वो 295 से कम है तो उस case में उसको हम किस पे value कर देंगे उसके replacement cost 80 पे कर देंगे अब आपके पास में तो 80 पे किया जाएगा 900 units को cost पे नहीं आएगा cost पे तब आता बेटा अगर हमारे पास में जो finished goods से उनका जो जाधा होती उनकी cost से तो होता ठीक है न तो इसलिए आपके पास आ जाएगा तो इस वज़े से यह आपका question solve हो जाएगा इंडिविजिली भी हमनें बता दिया औ फिर टेबल में डाल दिया पहले हमेशा principle लिख दो पहरा 5 यह कहता है पहरा 24 यह कहता है बात कहता हम उसके solving करो खाता हम पूरे नंबल या सर हमें applicable provision लिखने यास और अगर आप अपने पास पहरा 5 पहरा 24 दो ही पहरा याद करा रहा हो अगर आप यह लिख किया थे बेटा अगले question पे जाने से पहले बेटा हम वैसे तो question को करी सकते हैं इसमें कुछ दिकत की बात नहीं है यह और question हमार पास 5 marks का RTP में इस जूट के द्वारा एक बार था तो थोड़ा सा ध्यान से मेरे सा देखना जॉएल इम्टिड ने खरीदे बेटा 20,000 kg रॉम्टिल का 20 रुपे पर गेजी पर बीस इकिस में उन्होंने information दिया 31 मार्च 21 की इस साल की पर्टिकुलर्स में opening stock FG का पड़ा है 2000 रॉम्टिल के पड़े 2200 लेवर का खर्चा फिक्स ओवरेट का खर्चा और सेल्स करे थे से देज रॉम्टिल का करते हैं और closing shock दोनों का पड़ा है प्लांट की capacity है कि बना सकता थर्टी तो यूनिट फिनिश प्रोड़क्ट के परिनम और एक्च्वल में production जो ही वो कितनी होई सिरफ 20-400 यूनिट जो एक्च्वल में बनाए क्योंकि market price आपके पास में demand जो है वो कम ह हो गए थी finished goods की तो हमारे पास रॉम्टिल जो है एक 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 पार करूंगा ना मतलब जो भी हमारे पास 40 और 19 जो उसने nrv और basically replacement cost दिये है एफ जी और रॉम्टिल की तो कॉस्ट निकालने के लिए क्या करेंगे एक एक बार कॉस्ट देखेंगे बिटा सबसे बहले आता है अब रॉम्टिल कितना आपका कंजूम है बेटा ओपनिंग में स्टॉक कितना तो रॉम्टिल का बाइस हो यह वाला कितना और खरीदा उसने बोला 20,000 किलो और कितना बच गया रॉम्टिल इठारा सो तो हमने 20,400 बेसिकली केजी जो आपका कंजूम कर रहा है इस साल में और 2400 हमारा रेट कितना बेटा 20 के हिसाप से है वो खरीदा भी 20 के हिसाप से और जो ओपनिंग वाला पड़ा वो भी 20 के यह साप से ही है को प्रिंग वाला भी 20 के साप से यह अल्टिमेटली वह आप चेक करेंगे तो हमारी जो कॉस्ट में जुड़ेगा कॉस्ट रॉप्टे को 20 जुड़ेगा 408 ठीक है ना तो यह हमारे पास रॉंटली कंजूम्ड आपका निकल के आकर 20,400 फिर बेटा हमारे पास में आता है नॉर्मल प्रॉडक्षन है 30 चार्ट हो और एक्ष्ट्वल प्रॉडक्षन होए 20 चार्ट हो जो फिनिश इनिट्स की है अब हमने सीखा था ता बैटा जो फिक्स ओट्वरेट को एब्जॉब करने की बात होते हो वो नहीं जो रिकर रेट लूंगा उसका वो त्री रिलक ड recover हो रहुए आथा अब यहां पर फरक आ गया तो 3 lakh divided by 30 यह आया दोनों में से जो higher है into कितने actual बनाए तो 22,04 बाकी तो यहार अलग से जाके PL में अलग से खर्चा डूल जाएगा क्योंकि अगर मैं बनाई कम रहा हूं तो मैं खर्चे में ज्यादा कैसे अड़ कर से तो वरना तो मेरी ओवर वैलोईशन हो जाएगा इसी लाइसा किया जाता है तो यह टोटल खर्चा लगा बनाए कितने बेटा टोटल में 20,400 यूनिट्स हमने प्रिफिनिश गुड्स के और एनरवी 40 है तो दोनों में से लोवर के 40 है दे रखी एनरवी सबसे टॉप पे आपके पास इस पेज़ गे तो दोनों में से लोवर के सर 40 तो एनरवी क्योंकि कम है तो क्लोजिंग चौक इस पर वैलिव होगा 40 पे और कितने उनिट बचे बच 2400 तो 2400 इंटू 40 आजाएगा यह तो हमारी बात होगी FG की कॉस्ट निकाली और आपके पास में कंपेर किया आगया अब रॉम्टिल पर रॉम्टिल के लिए मुझे बताएंगे क्या FG का सेलिंग प्रैस को कि इस पर पैरा 24 लगेगा क्या FG का सेलिंग प्रैस उसकी कॉस् तो कम है तो फिर रॉम्टिल का भी लॉसरिकोड करने की तो रॉम्टिल को रॉम्टिल रिफ्लेसमेंट कॉस्ट कम है तो उस पर आ जाए तो कॉस्ट तो उसकी ज्यादा सी हमारी 20 quoting प्रैस्ट 17 trend या 1012. तो नेस 3-34-200 तो 1800 kg कैसे है बटा जो बचे वे उनिट से यह रहे यह बचे वे तो उसने दिये वे रॉम्टेल और एफजी के इसमें को दिखे नहीं हो बता है हम तो रेट के साथ निकाल रहे और एट के साथ कर रहे तो बस यही कोश्चन था हमारा पास complete हो जाएगा हमने calculation कर और kg बस cost निकालने थे एफजी की रॉम्टेल की तो पता ही थी एफजी की निकालने थे उसके लिए रॉम्टेल का खट्चा लिया लेवर लिया fix overhead में थोड़ा ध्यान अठ्थ हैं तो क्योंकि यहां पर नॉर्मल प्रॉडक्शन एच्ट प्रॉडक्शन दे रहा था इसलि जो cost निकालने के लिए है रॉम्टेल की case में कौन कौन से methods follow कर सकते हैं अब भई मैं रॉम्टेल खरीद रहा हूं बारवर गुड़ाउन में आ रहा है जा रहा है आ रहा है तो वहाँ बेटा वो दो तरीकों से बोलता है कहता है अगर तो items आपस में mix नहीं हो सकती मतब हर च केस में specific identification of cost method लेगा जो उन से 15 unit पढ़े उन हंडेड में से उनी की cost को लोगे और add कर दोगे वह होता है actual method एक दूसरा होता है other items mix हो जाते है गुड़ाउन में समान आया आगे जा रहा है अब जो बचा रहा है क्या पता है नहीं पहले बाद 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 मिक्स हो रहा है और price ही चेंज हो जा रहे है तो यहां पर हमें standard दो method permissible बोलता है कहता है या फीफो फॉलो करो या वेटी डावरिज फॉलो करो फीफो का मतलब जो गड़ाउन में पहले आया वो गड़ाउन से पहले भार चला गया यानि कि जो बचावा stock गड़ाउन में र लिफो पर्मिट नहीं करता इस ओनली पर्मिटिंग फीफो एन अवरेज कॉस्ट तू फाइंड आउट दी कॉस्ट इन केस ऑफ जो आपका रॉम्टिल का केस है मैनुफेट्र में ट्रेडर के केस में तो जो उसका stock इन ट्रेडी होता है ठीक है न तो यह मारपस दो method है निकालने के लिए कुछ और methods का इस्तिमाल कर सकते हो पर अगर आपको यह लगता है एक तो actual cost निकाल नहीं सकते पर आपके पास में लगता है कि इन methods से काफी अध्यक आंसर actual cost के बराबर आएगा तो उन्हें टेक्निक है तो अगर आप actual भी निकालते है लेट से तो भी वह तो standard cost method एक apply हो सकता है standard cost method किसको लेता है जो पूरा standard costing में सीखते हो बेटा costing है जो normal levels of consumption को material और supplies लेबर वगरा के लेता है और फिर variances वगरा को identify करते है तो वो normal levels को लेता है बही normal codes के अंदर में कितना material की consumption हो सकते है कितना labor का खर्चा लग सकता है कितना overheads या कितनी question utilization वो सा प्रॉफिट मार्जन सेम होते है तो आपका जो GP rate है business का हो सेम है तो उस case में आपको क्या पता होता है 31 March की पीट आपको go down की ना inventory की sale value पता है क्या पता है sale value और क्योंकि आपका profit rate सेम है तो हम sale value में से profit minus करते है तो inventory cost आ जाती है तो यह use होता है retail trade में for measuring inventories of large number of rapidly changing items जिनके similar margins है ठीके ना और inventory टर्मिन करते है by reducing from sales value of inventory the appropriate GP rate तो इसमें बेटा कैसे आती है inventory की sale value में से जितना profit है वो minus कर देंगे जितना profit है वो minus कर देंगे इन्वेंटरी की sale value में से जितना profit है वो minus कर देंगे ताकि क्या निकल गया आजेगी inventory की cost बेटा तो यह एक चीज आती है आपके पास जो standard बोलते है इसके लाव बेटा एक जगा और एक standard बात करता है जिसको लेकि मैं example भी discuss कर लूगा वैसे institute इसका question नहीं डालता पर मेरे को यह जहूरी है कि coverage क्या वह है तो हम पता होना चाहिए हम यह आपर बात करने जा रहे बेटा अगर हमारा खर्चा खरीदने का raw material का या work आपका जो labor गया खर्चा लगा है work in progress गया है वो इकठे में लगा और आपके जो product से वो एक से जाधा बन रहे हैं और आप उस conversion cost को आप bifurcate नहीं कर सकते which is about the joint product आप एक से जाधा product बना रहे हो और खर्चा इकठे में लग रहा है तो cost of conversion which is not separately identifiable in case of production process resulting in more than one product being produced एक से जाधा product बना रहे हो एक बार में बनके निकलने वाले और खर्चा इकठे में लग रहा है तो that is known as जी बेटा सबसे बहले आगे जाइन प्रोड़क्त का case है तो बेटा वो यह बोलता है लेट से दो inputs जा ले processing का खर्चा conversion का खर्चा इकठे लगा तो डब कि आपको जो rational और consistent method लगता आप उसे follow करी और उन्होंने एक indicate कर दिया कि आप जो चीज बनी उसकी sales value की ratio बान दीजे example वो कहते है मान लीजे आपका total में खर्चा लगा तीन लाख रुवे जिसमें material wages ओवरेट सब जुड़ा वै और आपने दो finished product बनाए का FG1 FG2 इतने इतने units और उनकी sale price अगर बेचो के तो इतने इतने के बिखेंगे क्या मैं 3 lakh को 5000 units में बांट सकता हूं कि मैं मान लों कि 5000 से डिवाइड कर देता हूं तो उस और बता दो कितना कितना पर unit है नहीं the reason is क्योंकि बेटा अगर ऐसा होता अगर आप यह मान रहे हो कि दोनों के फिर तो आप यह मान लें ना बराबर खर्च अलगा दोनों पर अगर दोनों पर बराबर ही यूनिट की सेल वैल्यू जानने है तो इनकी सेल वैल्यू कितनी है कि अगर बेचूंगा तो कितने के भीकिंगे तो 3000 इंटू 160 यह आपका 2000 इंटू 60 और फिर यह रेशो निकाल लेंगे विचिस 4-1 तो इस टोटल खर्चे को इस सेल रेशो मांटेंगे 4-1 में और फिर बाटेंगे उस टोटल खर्चे को फिर डिवाइड करेंगे नंबर यूनिट से तक कि अब दोनों की कॉस्स भी तो अलग अलग आरी है एक तरीके से तो कि दोनों का सेलिंग प्राइस भी अलग अलग है तो मैं इंडिविजुली यूनिट को तवज्जो नहीं दे सकता और इंडिविजुली सेलिंग प्राइस को तो दे ही नहीं सकता यूनिट भी तो आएंगे तो इसने हमने सेल्स वैल्यू क्रेशन निका लें एक केस और होते है इसमें आखरी इसमें में प्रोड़क्ट एन बाइप्रोड़क्ट बिटा ऊपर बात हो अगर आप एक से जाधा प प्रोड़क्ट है अब हम कहरें है कम में प्रोड़क्ट और वा यह बाइप्रोड़क्ट है थो किन रोत यार उसकी मेर को इतनी वैल्यूएशन करने की लोड़ है इसमें क्या मांपनेकर रेते हैं वो मार्टिट में जब बेचेंगे तो कुछ नला कर देगा तो जब्स एत क करते हैं उसको value कर लेते हैं क्योंकि वह immaterial है ज्यादा significant है नहीं तो उसकी जो value आएगी बेचने पर उसको total cost से कम कर देते हैं और वह main product में consider कर लेते हैं तो हमारे लिए क्योंकि वह main नहीं है वह buy product of scrap है तो most of the buy product as well as scrap or waste by their nature are immaterial कोई value बहुत significant नहीं होती material तो चीज़ है नहीं तो उसको measure करते हैं नर्वी पर किसको buy product और scrap को और उसको deduct कर देते हैं from the cost of main product कावियत तक यह standard आपको costing के subject जैसा लेगा मैं क्या करूँ है ऐसा बेटा पूरे का पूरा costing का subject इस standard में है तो अलग लग वहाँ chapters पर तो यहां ultimately पूरा standard इस पर बन गया ठीक है ना अबर यह अजाद है तो cost पी दिखाओ और अगर कम है तो cost और replacement प्राइब लोगर है और अगर WIP फिनिज गूर्ट से है तो cost और NRV which is lower ले ले लेना है NRV जो है वो कैसे निकलती है selling price minus selling expense minus cost of completion cost कैसे आती है तीन तरीके standard है या retail है या actual है standard में तो normal levels पर लेते है जो अभी के बात करी ति retail तब लगता अगर departmental store का case है तो sales value में से GP rate और actual cost निकालोगे actual cost कैसे निकलती है तीन चीज़ा आती है material का खर्चा conversion का खर्चा और other cost material के खर्चा है बेटा हमने बोला था identification है और वो सकता है अगर वो item mix हो जाती है वरना specific identification है ठीकिन हम क्या क्या चीज़ा आती है खरीदने का खर्चा अगर यह joint product है तो हम बांट रहे है sales value ले रहे है separation point पे ले रहे है या completion point पे ले रहे है वो जैसे भी आपको दे रहे है और buy product है तो उसे nrv पे दिखा के main cost से कम कर दे थे कौन कौन सी चीज़े cost का पार्ट नहीं होती है बेटा वो हमने बात करी storage का खर्चा selling खर्चा distribution जो है abnormal loss admin खर्चे और interest और other boring cost यह आपके पास में 40-45 minutes आपका पूरे का पूरा standard जो बेटा वो revise हो जाता है proper तरीके से different variety के questions और concept चुली हमने सारी चीज़ों यहां पे cover के लिया तो fully यह चैनल आपका बहुत अच्छे से बहुत बढ़िया तरीके से बेटा क्या हो गया होगा आपका revise हो गया होगा बस आ बच्चे में जैसे बच्चे तरीके से मन लगा के पढ़ते है और अपनी ओपर विश्वास रखे ठीक है तो इसके साथ में बेटा से चैनल करता है so thank you everyone bye bye Hello Shuren, Namaskar, so now we are going to start with the revision of accounting standard no.10 जो कि बेटा property plant and equipment उसे चार्ट में बोलते है P.P.E. that is simply your tangible fixed assets को जो हम बेटा बोलते है like upcast building machinery furniture किसी ताइम पर इसका नाम हुआ करता था standard का fixed assets and but एक intangible के लिए कि अलगसे accounting standard है जो हम advanced accounting करते है that is AS26 here this particular standard is only cover about the tangible जो होते है जिसे हम बोलते है property plant and equipment that is AS10 now एक बहुत ही असा standard है क्योंकि ये standard थोड़ा सा बड़ा आते है in terms of the concept so what I have done कि मैं आप लोग को with the help of charts इस पूरे standard को हम समझेंगे और फिर हम अपने पास में questions भी करेंगे ठीके न तो कुछ-कुछ concept सीखते जाएंगे कुछ-कुछ questions करते जाएंगे ताकि पूरा आपका standard कम से कम समय में revise हो पाए सबसे पहले जैसे हम बात करते है पीपी की तो यह सबसे बात करते है इसका मतलब क्या होता है तो जैसे मैंने बोला बेटा पीपी इस यह टेंजिबल आइटम तेंजिबल का मतलब होता है which can be seen and touch which can be seen and touch so they are held for use जिनका इस्तिमाल हो सकता है कहां पर या तो production में machinery जैसे है supply में जैसे आप truck वगारा खरीते है और rental purpose के लिए जैसे कोई जिसका car rental वगारा का काम है ठीके न और या फिर administrative purposes के लिए तो जैसे furniture वगारा होता है air conditioner तो यह आली चीज़े जो admin purpose के लिए बट obviously for the business purpose and एक बहुत important बात जिसका expected use जो बेटा more than one year है तो जिनका use जो होना है वो एक साल से जाधा period के होना है वो ही वाले ही आप पर आएंगे ठीके न जिनका use एक साल से जाधा जिसका है तो हमें जो benefit मिलेगा वो एक साल से जाधा आएगा यह standard कहां कहां पर apply नहीं हो था तो बेटा वो कहता है सबसे पहले यह standard apply नहीं होता biological assets को that is living animal and plant और एक होता है बेटा wasting assets पे जो की mineral loads उनके extraction वगरा उसको लेके बात होती है पर biological assets में चोटी सी exception है plants और living animals में वो कहता है यह standard biological assets को तो apply नहीं होता living animals but other than the bearer plant अब उसने exception से भी exclude कर दिया तो living animal plant पे apply नहीं होता बट उनमें से उन पे apply हो जाएगा जो bearer plant क्योंकि उसने इस बाहर कर दिया biological assets तो bearer plants पे apply होते है तो what is bearer plant? bearer plant होते है ऐसे पेड जो use होरे है in the production supply of the agriculture produce जिनसे agriculture produce बनेगा जो उसमें मदद करेंगे जिनकी life 12 मेने से जादा है जिस पेड की and remote chances of being sold as a agriculture produce और जिसके बहुत remote का मतबत है कम chances है कि हम उस पेड को as agriculture produce बेचेंगे ठीक है न तो example के टोर पर जैसे mango tree, orange tree तो उन पे यह standard apply होता है वैसे questions इससे लेरी नहीं आता पर theory question बन सकता है तो यह bearer plant की definition है अगर यह तीनो points fulfill होंगे तो bearer plant है और bearer plant पे standard लागू हो जाएगा तो जैसे annual crops बगएर होते हैं वीट मेस बगएर उन पे apply नहीं होगा क्योंकि ultimately पेटा वो life एक साल से कम है अगर उससे फ्यूचर एकनामिक बेनिफिट एंटरपाइस कोगे तो यह तो उन पे apply होगा यह आपके पास में कोई ऐसा पेड़ जिसे agriculture produce के तो पर बेचा जाएगा जिस पेड़ कोई जिससे agriculture produce बनता है तो उस पे apply नहीं होगा तो यहाँ पर बोले जिससे agriculture produce बनता है like mango tree जिस पेड़ की लाइफ 12 मिन से जाद है और जिसके बहुत कम चांस है कि उसे agriculture produce बेचेंगे फिर recognition criteria कब आपको recognize करना है asset को तो वह कहता है cost को तभी recognize करना है अगर उससे future economic benefit enterprise कोंगे मताब future में आपको economic benefit drive होगा and जिसकी cost को reliably measure कर सकते हो तो हमे cost हम calculate कर सकते है क्योंकि हम जब value करना है तो उसे cost पर दिखाना हो कि तो हम value कर सकते है उसे लैबली measure कर सकते है जुसकी cost है but हम कहते it may be appropriate to aggregate बेटा individually insignificant item अब कई बार क्या होता है आपके पास में छोटी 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 चीज़े जो होती है हम उसको इकठे करके अपने पास में एक पूरे पे apply क कर सकते रादर देन की individually कि अगर हम बात करें तो जैसे हम अगर बात करते हूं जैसे हम अगर computer खरीते है तो हम ऐसा नहीं करते keyboard, monitor, mouse, सब को अलग-अलग कर रहे है हम इकठे कर सकते है अगर वो insignificant है मतलब अगर कम-कम value कि है पर अगर significant है तो हम आगे जाए कि समझेंगे हम फि कि ना फिर बिटा आता है spare parts, standby equipment, servicing equipment तो जो हमारे पास में spare parts पढ़े है जैसे camera वगयरा होता है बिटा ऐसी चीज़े में अगर मैं अपने ही बात करूं जैसे आप जो मैं recording कर रहा हूं जैसे तो आप लोग को बिटा यहां पे through camera मिल रहे है तो मिर पास camera extra पढ़े है कुछ serv और अगर वो नहीं apply करते definition को तो AS2 लगा तो फिर inventory का AS लग जागा तो या तो वो inventory में आ जागा या PP में आ जागा फिर आते बिटा subsequent को, subsequent का मतलब हो जाए एक बार asset बन गया उसके बाद बाद में इस्तेमाल हो जाए तो पिटा उसमें रूटीन day to day maintenance का जो खर्चा होता है वो उस machine का निकाला और उसके बजाए नया part डाल दिया तो सवाल उठा अब क्या करेंगे वो कहता है जिसको लेके मैं practical भी कराऊंगा आगे जाके तो वो कहता है कि पुराने part को जो आपने change करा पुराने part की जितनी value किताओं में दिखरी है उसे तो किताबों से हटा दो उस नया part को recognize अगर क्रेटीरियमेट करें सेम तरीके से अगर कोई major inspection का खर्च है major inspection तो जो once in 5,7,10 years हो रही है routine inspection है major inspection जो हो रही है तो इसमें यह है जब नई inspection होई तो पुरानी का अगर कुछ amount पढ़ा है किताओं में तो उसे D recognize कर दो उसे right off कर दो उसे अटा दो और जो नई inspection का खर्च है वो बेटा क्या कर देंगे recognize मतलब उसे capitalize कर देंगे ठीक है ना फिर आता है measurement measurement का मतलब होता है हमने asset को किस value पर दिखाने है तो बेटा उसके लिए हमारे पास ने अलग अलग तरीके के model है सबसे पहले आता है initial recognition का मतलब होता है जब सबसे पहली बार asset को खरीद उपे दिखाते है जब सबसे पहली बार खरीदा जा रहा है उसका मतलब होता है initial recognition तो इसमें अगर मैंने पैसे दे के खरीदा directly खरीदा पैसे दे के तो वहाँ पर क्या क्या चीज़े cost का पार्ट बनेगी तो inclusions these are inclusions तो यह क्या क्या चीज़े आएगी तो जो purchase cost है वो आए बनेंगे वो cost का बाट नहीं बनेंगे जिंका credit मिल रहा है फिर directly attributable cost चाहेगी हाँ जो भी खर्चा asset के ready to use तक का खर्चा asset के ready to use तक का जो भी खर्चा है वो एड होगा like site preparation का खर्चा, installation का खर्चा, आने का freight का खर्चा, professional fees जो भी है आपने technical person कुमला है उसका जो भी installation वगारा जब तक ready to use नहीं होता तब तक का खर्चा और एक और खर्चा है जो ready to use तक का नहीं बादकार है, बस एक ऐसा खर्चा है, जो बादकार, ready to use के बादकार है, वो होता है बेटा decommissioning restoration, जब asset की useful life खतम हो जाएगी, तो उसका तोड़ फोड का जो खर्चा हार है, that is decommissioning का decommissioning मतलब हम simply बोते हैं, तोड़ फोड का खर्चा जो आएगा, हम उसको estimate करते हैं, और उसकी present value को asset की cost में add करते हैं, इसको present value को, पर normally questions में present value देता नहीं है तो क्योंकी वो देता नहीं है, तो हम जितना हो बोलता है, हम उतना add कर देंगे, अगर वो उसकी present value देगा, तो हम ले लेंगे, माझालो खर्चा लेगा, खर्चा देगा, फोड़ फोड का 1 망व, 10 साल के बाद, ठिक है है अगर उसने मुझे कुछ नहीं बोला तो मैं एक लाक आज ही एसेट की cost में add कर दूँगा क्योंकि मुझे दे नहीं रहा पर अगर वो बोलता है उसके आज की present value जो अपने discounted vector लेके लेट से निकाली वो 60,000 है तो फिर मैं 60 एड करूँगा अगर बाइ चांस question देता है पर जनली अभी तक देखा नहीं गया ऐसा की question में इंस्चूट देता हो ठीक है तो वो चीज़ है क्या-क्या चीज़े exclude करनी है क्या-क्या चीज़े नहीं लेनी simple to say जो asset के बनने से related नहीं है तो जो asset के बनने के बाद लग रहा है क्या खर्चा ऐसे रही तो उसके बाद का लाइक कॉस्ट ऑफ ओपनिंग न्यू फैसिलिटी न्यू इंट्रोडूसिंग न्यू प्रोड़क्ट स्टाफ ट्रेनिंग का खर्चा रही लोकेटिंग का खर्चा अब आपका asset बेसिकली बेटा बन गया बिल्डिंग बन चुकी है बिल्डिंग का बनाने का खर्चा ही तो एड करोगे बिल्डिंग बनके उसकी इनौगरेशन का खर्चा करोगे बेटा लोगों को दावत तो बलाओगे चीफ गैस को बलाओगे रिबन कटिंग रहोगे लोगों को खाना पिलाना कर रहे हो तो वो कि अब हम बेसिकली यूज के लिए तो दे रहे एसेट को बट हम जो लोगों को यूज के लिए दे रहे चाहे हम कम कपैस्टी पे इस्तिमाल कर रहे हैं एक चोटा से पॉइंट या आता है तो बेसिकली वह भी खर्चा आपके पास नहीं होगा जैसे जैसे अम्यूजमेंट पार्क है एक अपने पास में अम्यूजमेंट पार्क है वाटर जूले भी है सब कुछ है अब हमने हमारी तरफ से अम्यूजमेंट कर रहे है 50% आओ इस्तेमाल करो अब उस्तेम पर चार्चा लग रहे है क्या वह वह कॉस्मेट होगा चाहे मैं यह कह रहा हूं मैं तो टेस्चिंग कर रहा हूं अरे भई आपका अगर तियार हो के अभी तो लोगों को लिएक आए बेसिक जो तेस्चिंग होती है जो आप कर पर अपिर सेल्फ कंस्ट्ट्टड स्ट्ट्टड होता है आप खुद बना रहे है एक है बनाई बिल्दिंग करी थी एक आप कहता हूं और तो जब खुद बनाऊंगे तो पेटा रेता बजरी सेमेंड लेवर का घट्चा सारी चीज़ आएगी नहां और उसमें एक चीज न कर देंगे आपस का उससे eliminate कर देंगे कुछ special cases है special cases क्या चीज को लेके विटा सबसे बहले deferred credit deferred credit क्या होता है अगर आपने आज building खरी दी अपने का जी दस लाग रुपई की machine है अब बात होगे हमने दस लाग रुपई की खरी दी अगर अगर मैंने बोला थोड़ी सी late करूगा तो मैं आपको interest भी दे दूँगा अब मैंने पेमेट 6 मिने बात करी मेरे को interest लगाया उन्ह वो जो late payment करने के विए से interest लगा क्या वो asset की cost में अड़ोगा अगर वो borrowing cost के द्वारा जो AS 16 है उसमें cover होता है और वहाँ पे भी एक ही बात क्लियर लिखी है कि जो loan वगारा का interest होता है वो asset की cost में तब तक कही आता है जब तक asset बनकर तियार नहीं हो जाता है तो अगर अपना machinery building और जो भी यह बना रहे हो तो उस case के अंदर में जब तक वो बनकर त्यार नहीं हो जाता है building तब तक कही loan का interest asset की cost में अड़ोता है उसके बात का नहीं होता तो जितना total पैसा दे रहे हो minus जो cash price है principal portion है वो interest है और interest P&L में ही जाएगा इना routine scenario late payment वगारा का सिरफ एक case में जाता है वो AS16 borrowing cost के साब से जो आपका अलग से standard apprevise करते है AS16 and वो भी जिरफ तब तक ही होता है capitalized asset की cost में होता है ready to use तक का फिर एक पहले third point बता रहा हूं वस बता दिया consolidated price consolidated का मतब होता है मैंने इकठे में एक ही price में lump sum में एक से जादे asset खरीद लिया एक से जा assets तो 3 आए 2 आए 4 आए एक ही price में खरीद लिये तो इसको कैसे बांटूंगा कहता है उन दोनों तीनों assets की जो आज की fair value है उस दिन की जिस दिन transaction होई उसकी जो ratio है उस ratio में बांट दीजे उस total amount को आपने तो सस्ते में basically lump sum में इकठे जब करी होगी deal तो आपने तो थोरी सी negotiation करके कम कर लिया होगा ना वह आप यह नहीं कर सकते किसी एक की पूरी value किसी एक क्या दी तो जो उनकी उस दिन की fair value है उस ratio में total amount को बांट दीजी, apportion कर जीजे और इसके बाद बेटा बात आती है exchange की exchange वाले पर मैं अलग से आपके बात करता हूं कुछ example हो लेकिए उससे प बेट करता है major chain of restaurants which is located in different cities तो इनके काफी सारे restaurants है different cities में एक company ने ने रेस्टूरेंट लोकेट करा चंडी घड में तो चंडी घड के अंदर में एक ने रेस्टूरेंट खुला गया है new restaurant की significant renovation की जुरत होगी management expect करते की renovation तीन महीने तक चलेगी तो जो रेस्टूरेंट बिसकिली उसकी renovation करने बड़ेगा और उसमें हमें तीन महीने लग जाएंगे renovation में जिस दुरान रेस्टूरेंट बंद रहेगा management बजट प्रिपेर केस का जो salary of this staff engaged in the preparation of restaurant before its opening 7 लाग है और construction remodeling का खर्चा 30 लाग रुपे है treatment बताओ बेटा क्या renovation का खर्चा capitalize होगा हां सर लग रहा है क्योंकि ultimately company renovation करेगी तो future economic benefit आएगा तो वो खर्चा capitalize होगा तो जो भी renovation का खर्चा है remodeling का खर्चा वो तो capitalize होगा तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है उसमें जो भी आपका material लग रहा है जो भी labor है वो सारी चीज आएगी पर मुझे बताओ जो staff अभी काम कर रहा है जो पहले सी काम कर रहा है और जो बाद में भी काम करते रहा हो उसको तो salary जयते ही रहोगे नए, कि वो salary भी capitalize करोगे तो salary युक भी capitalize करोगे अच्रू पहलड़या है उसको असको की बना नहीं कर रहा है, वो तो नीचे ही आगया construction यह नहीं होगा, तो treatment में कहा है, as per as then, जो भी खर्चा directly attributable है बेटा, उस asset को location condition में लाने के लिए, to be capable of operating in manner indicated by management, are directly attributable और वो include होते हैं, तो जो भी खर्चा उसके directly attributable है, जिससे वो उस position तक पहुंचते हैं, जहां से उसको asset को इसमाल किया जा सकता है, मतलब simply ready to use तक का खर्च वो capitalize होता है, तो management should capitalize the cost of construction and remodeling the restaurant, because वो जरूरी है, ठीके न, the restaurant cannot be opened without the incurring the construction, remodeling, expenditure, mounting 30 lakh और वो part of asset होगा, तो वो capitalize होगा, जो unavoidable खर्चा है, जिसके मिना वो asset नहीं बन सकता, ठीके न, however जो salary का खर्चा है बेटा, वो हमारे पास में operating खर्चा है, वो होगा, इंस्ट्रे अस यह asset को बनाने के लिए, तो यह हमारा खर्चा क्या किया जाएगा, expense होगा, expense का मतलब यह PNL में जाएगा, और 30 lakh क्या होगा, capitalize होगा, ठीके न, second question देखते है बेटा, ABC limited एक नया plant बना रही है, I did production factory, वो information दे रहा है, आप से 4-5 चीज़े बोली और कह रहा है, बताओ इन cost क क्या capitalize करेंगे plant के लिए कि नहीं, तो इसमें बेटा क्या-क्या चीज़ आएगे, cost of plant, तो cost plus supplier invoice plus taxes, तो बेटा यह तो आएगा, यह तो आएगा main चीज़ है, बेखो जी, अब taxes का amount बताने है तो मैं कुछ कर नहीं सकता, taxes का amount बताता इसमें कितना है, तो फिर 2 case बनते, credit मिल पूरा है, तो वो नहीं आएगा, credit नहीं मिल रहा तो आएगा, अब बताई नहीं कितना है, तो मैं कैसे segregate कर दो, ठीक है न, तो वो पूरा हैगा, estimated dismantling cost, वो तोड़ फूर का कर्चा मैंने कहा था न, तो वो सीधा देता है, तो यह भी आजाएगा, अगर इसकी present value देता, त अगर भी वो जो operating losses हो रहे हैं, तो यह commercial production शुरू नहीं भी करी, वो नहीं add होगा, क्योंकि asset आपका बन कर त्यार हो चुका है, तो आप यह नहीं कहारे, मैं कम produce कर रहा हूँ, यह है, वो है, अपने पास commercially नहीं मैंने चालो गया, उस समय का नुकसान add नहीं होगा, तो सीध अगरे खर्चे add हो जाएंगे, operating losses जो है बेटा, वो capitalize नहीं होगा, वो pre annual में सीधा चले जाएगा, जिस साल हुगा, वो capitalize नहीं होगा, ठीक है न, यह basically वही चीज आगी, जो operating खर्चे की बात होगी, हमारा asset तो बन कर त्यार हो गया, आप फिर भी क्या कर रहे हो, आप कह रह तो आपका asset तो बन गया, तो उस दुरान में जो भी आपका नुकसान हो रहा है, वो asset की cost made नहीं होगा, ठीक है, हाँ, अगला बेटा एक और question आता है, यह देखते है, इसमें आपके पास यहीं पूछ रहे है कि, ascertain the amount जिस पे हम मशीन दी capitalized होगी, यह से न के साब से considering की ज बात हो रही है, जिसे तीन महीन लगेंगे इंस्टॉलेशन होने में, ठीक है जी, special foundations भी acquire करी गई है, जो prepare करी जाएगी इस time पे, और site preparation का खर्चा और foundation का जो है, जो नीव बनाने का खर्चा, site prepare करने का जा मशीनरी ने इंस्टॉल होने, वो इतना खर्चा लगा, तो यह त technician की services available हो रही है, जो 45,000 उसकी cost है, यह technician services department B department A को दे रहा है, और उन्होंने billing करी 49,500 पे, 10% का profit add करके, तो 45,000 में उन्होंने 10% profit add कर लिया, दूसरे department ने, add करके 49,500 ले लिया, तो क्या मैं 45,000 cost में add करूंगा, 49,500 है, sir आपने कहा था, internal profits नहीं consider करने है, वो eliminate करने है, तो हम क्योंकि यह per month, तो 3 मेने services अवेर होगी, फिर machine खरीदिया इतने में, inclusive of IGST 12%, जिसका credit available है, तो इसमें हमें 12 by 112 minus करना पड़ेगा, क्योंकि यह value 112 पे दिख रही है, मुझे इसमें से IGST, जो आपका credit आ रहा है बेटा, उसका basically क्या होगा बेटा, आपको input text credit मिल रहा है, तो व value बनेगी 141, 37, 500, अगर आप 141, 37, 500, प्लस 12% करोगे तो value आजाएगी, तो वो जो 12% उसका credit मिल जीगा, या तो 12 by 112 करो, उसे minus कर दो, फिर 55, 750 transportation का खर्चा लगा, हाँ, वो भी आएगा, आर्किटेक को एपॉइंट किया 30,000 पे, हाँ, वो भी आएगा, यह सारे तो उसी से related है, मशीन दे की, आपकी जब तक rate to use नहीं हो था, तो इस सारे खर्चे add हो के क्या बनगे, asset की total cost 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 निकल के आजाएगी, ठीक है, तो एक और general question आ रहा है, यार यह कुछ item जेरह बेटा आपको, और आप से यह पूछ रहा है, कि हम the net proceeds from selling any items produced while bringing the asset to location and condition, तो जो basic testing का खर्चा है बिटा, यहाँ पे यह कौन सा खर्चा आ गया, directly attributable cost हो गया, हम यह मान रहे है कि basic testing का खर्चा है, इसलिए, पर अगर आप commercial production करने से पहले, लोगों को सस्ते दाम पर दे रहो, उस समय आप कहरो, यह testing है, वो basically नहीं आता, ठीक है ना, यह basic testing है, तो उस समय, और उस समय जो scrap scoop निकला, उसको बेच के, मानलो आपका खर्चा लगा basic testing पे, internal testing में 50,000 का, और उस समय जो scrap scoop generate हुआ, उसको आपने 5,000 बेच दिया, तो आप तो cost में 50-5 ही करोगे ना, तो इसलिए लिए net proceeds scrap को generate होगे, cost of conducting business in new location, new class of customer, start training, तो क्या आता है, नहीं सर, यह नहीं आता है, यह बनाने के लिए नहीं है, यह आपका include नहीं होगा, यह category 3 होगी, यह include नहीं होगा, ठीक है, फिर cost of opening a new facility, inauguration का खर्च, यह भी नहीं आएगा, क्योंकि आपके पास में चीज नहीं है, यह marketing promotion का खर्च है, तो यह भी third part होगया, not included बेसिक purchase price, net of trade discount rate, taxes, duties बगएर आगे, और एक directly attributable cost, dismantling का cost चाता है वो, तो वो चीज आगे, और यह आपके पास में cover नहीं होता, यह दोनों आते, यह नहीं आता, तो हमने हिस्से माट दिये, इसके साथ में यह वाला जो एक question था, general, यह आपका cover हो जागा, जहां पर हमने य categorization करनी थी, वैसे तो जो directly attributable cost है, वो भी purchase price काईस है, वो capitalize हो रहा है, पर हमने उसको segregate कर दिया, directly attributable, installation, site preparation, handling, trade बगएर यह वो सहरे कर चाता, तो purchase वाला अलगा आगे, ठीक है न, वो चीज हो जाती है, अब बेटा, इसके बाद हम कुछ points को सीखेंगे, concept पे चलेंगे, फि special case में एक और बनता है, which is about the exchange, बेटा, exchange का मतलब होता है, मेरे प्यारे बच्चो, कि आप जो asset खरी दे रहे हों, उसके पैसे नहीं दे रहे, you are giving something else, आप अपनी company के share, securities या कोई और asset दे रहे हो, जिसके base पे आपके पास PPR है, तो इस case में क्या दिखाएंगे, तो नियम है, उसे fair value पे दिखाते है, fair value of asset acquired, जो आया उसकी fair value है, जो दिया, दोनों में से जो clearly evident होती है, exception होती है, इसकी unless, कब नहीं लेनी fair value, कब नहीं लेनी, वो तब नहीं लेनी होती, या तो fair value measure ही नहीं कर सकते दोनों की, या transaction में commercial सब्चांस नहीं है, तो मैं समझाओंगा इसका म लोक value पे दिखाना है, किसको जो आया, तर इसका मतलब समझो, अराम से, example लो, यहाँ पर में बेटा कुछ examples आ रहे हैं आपके सामने, वो सबसे पहले आपने मानलों पुरानी machine खरी दी, old machine खरी दी है, और उसके बदे क्या दिया, अपनी company के equity shares, वैसे उनकी face value 10 है, market price 30 और number इतने share दिया, 10,000, तो हम 3,00,000 रुपीज पे दिखाएंगे, किसको अपनी किताब में, machine को, क्योंकि जो दिया, उसकी market value बता है, तो जो आया, उसको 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 दिखाएंगे, फिर new machine खरी दी, उसकी आज market value 4,00,000 है, और हमने अपनी company के equity shares दे दिये, पर हमारी company के shares unlisted है, तो उनकी market value नहीं पता, तो अब new machine को किस पर दिखाएंगे, तो जो आया क्या, उसकी market value पता है, हाँ, पता है, तो उस पर दिखा देंगे 4,00,000, फिर दोनों में से एक की market value पता है, तो उस पर दिखा दिखा दिया, तो और अगर दोनों ही पता है, let's say, 4,00,000 इसकी और मैं अपनी तरफ से जो आपको दे रहा हूँ, उसकी वर्थ आज की 3,00,000, तो क्या आप लोग हैं, तो हम कैसे ले लेंगे, आप हमसे 4,00,000 की चीज़ लेके जा रहे हो, हमें सिरफ 3,00,000 की चीज़ देके जा रहे हो, तो हम तो ऐसे नहीं लेंगे, हाँ, तभी ये possible नह तो सही नहीं लगरी, को कि नहीं तो ट्राइक्शन नहीं थो, तो ये इस case में, 3,0,000,4,000,的時候 is more clearly evident, तो हम अपने पास में, दोनों में सुर। जादा बेटर है उस पे लिखा देंगे किसको जो मशीन आ रही है उसको, तो उसको उस पे दिखा देंगे, तो ये इसलिए कोश् इँह आने पुरानी मिशिन अपनी तरफ से पुरानी और शेचार पुरानी मशिन आ रही है जारी पुरानी पुरानी और नगर zip आयासम कि मार्क कर पहता है तो मशीन को किस पर दिखाए को गएता है जो दिया उसकी जो किताब में value उसी पर दिखा दो जो आया है उसको बहुती clear और असान सी बात खरी ठीक है ना और फिर एक और केसा है आखरी आपने car x करी दी उसके बंदे car y दी car x करी दी car y दे दी एक की fair value 6,00,00 एक उसकी 7,00,00 और इसकी किताबों की value इसका मतलब इसका मतलब यह कहता है वो दोनों कारों की अदलाब अदली होने से आपके future economic benefits में कोई फरक नहीं पढ़ेगा cash flows में कोई फरक नहीं पढ़ेगा मतलब जो आपको उससे benefit की प्राप्ती होनी है उसमें कोई फरक नहीं आएगा तो वो होता है lax commercial सब्चाना तो commercially आपके पास में उससे कोई फरक नहीं पढ़ना तो not going to gain any kind of a benefit by this exchange of car X with car Y समझेओ तो उस case में कहता है again ये fair values irrelevant हो जाएगी ठीक है ठीक है तो हमें किस पर ही दिखाना है जो दिया उसकी fair value पे दिखाएंगे basically उसकी book value पे दिखाएंगे उसको जो आ रहा है तो हमारे पास में बड़ी clear सी बात होगी कि हमें अपने पास metak क्या करना है हमें अपने पास में जो एसेट दिया जा रहा है उसी की किताबों की value पे दिखाना है किसको जो asset आ रहा है कब या तो दोनों ही fair values नहीं पता या पता तो है पर questions पैसके लिख रहा है कि cash flows में कोई फरक नहीं पड़ेगा या transaction lacks commercial substance तो यही scenarios बनते हैं और कोई नहीं बनता इन case of exchange ठीक है फिर बिटा अगला case आता है बिटा subsequent recognition का मतब होते इनीचली तो आप बिटा एक ही model follow कर सकता विच इस cost model पर बाद में आपके पास sender ने permission दी है किस चीज़ की आपके पास option है या cost model apply करो या revolution model apply करो जब खरीदा था उस दिन तो cost model या जो भी special case आ रहे थे पर बाद में आपकी मर्जी है cost या revolution पर जो भी model apply करोगे न वो entire class of pp पर apply करोगे entire class का मतलब होता है asset जिनका similar nature नीचर है तो अगर आपके पास में बेटा 5 office buildings है अलग-अलग cities में है तो अब यह नहीं कह सकते हैं मैं 3 building पर cost model लगाँगा 2 building पर reverse क्योंकि same class है तो आप जो भी model apply करोगे cost या revolution वो एक ही model apply करोगे सारी class पर entire class पर machine हैं तो जो एक machine पर लगाँगे वो बाकी machine पर लगाँगे पर machinery पर cost model लगा रहे हो तो revolution model पर लगा सकते हो पर building तीन प्रकार क्यों होती है ऐसा एक चोटा सा example बताया तो एक होती है पर रेजिजेंचल बिल्डिंग जहां workers चाफ आपके रहते हैं एक होती है office building जहां लोग बैठके काम करते हैं एक होती है industrial building जहां पर production होती है यह तीनों अपने आप में separate class है तो कि सबके function use एलग अलग है तो जिनके function use नेचर use similar है वह सेम है तो तीनों अलग लग है तो आप residential building और office building पर अलग लग लग सकते हो तो कि वह separate है बट अगर residential building की पांच है तो फिर एक ही लगएगा वह एक ही आपके पास class है और evaluation की frequency क्यों नहीं चाहिए बेटा अगर तो फिर बहुत wallet आहिए उसकी value में बहुत ज्यादा significant change आता है जलदी change आता है तो उस case के अंतर में बेटा कहता है हर साल revolution करो पर कहता है अगर value में बहुत ज्यादा change यह नहीं आता है जैसे परनीचर वगए इन चीदे में बहुत जल्दी change नहीं आता है, तो कहता है उसमें आप 3-5 साल के gap में revolution कर सकते हो, क्योंकि revolution involves expenditure, आपको valuer को बलाना पड़ेगा, उसे पैसे देने पड़ेगा, वो अपनी report देगा, time भी लगेगा, पैसे भी लेगा, सब कुछ है ना, तो इस वज़े revolution कर रहे हो, revolution model के अप treatment के है, तो कहता है इसमें depend करेगा कि revolution पहली बार है कि बात में, कहता है पहली बार revolution कर रहे हो, या तो value जादा होएगी, या value कम होएगी, अगर जादा होएगी, तो value बढ़ाएंगे, पर ये मेरा profit तो है, पर इस profit को ये unrealized है, ये realize थोड़ना हुआ है, ये realize होगा जब आशएट को बेचूँगा है, तो notional है उमीद पर profit record कर लिया, विड़ा इसलिए इसको कहा लेके जाते है, revolution surplus में, तो entry डालोगे PP to revolution surplus, PP to revolution surplus, ये notional gain है, ये revolution reserve में जा रहा है, revolution surplus में चा रहा है, तो PNL में लेके नहीं जा सकते, ठीक है, और अगर downward है, तो use PNL, नुकसान के कोई दिक्कत नहीं, नुकसान record कर लो, PNL में loss ले जो, हमें कोई दिक्कत नहीं, ठीक है न, और अगर, बाद में कर रहे हो, subsequent revolution, तो कहता है, इस पर depend करेगा कि पहली बार क्या गया था, पहली बार increase था, revolution surplus, अगली बार फिर increase था, revolution surplus, पहली बार decrease PNL, अगर पहली बार increase का revolution surplus गया था, और अगली बार में, let's say, decrease हुआ, तो कहता है, पिछली बार का, जितना revolution surplus पढ़ाना, पहले उसे use करो, फिर PNL को use करना, पिछली बार increase किया था decrease था P&L में गया और अगली बार अगर increase है तो पहले जितना loss book किया था उसे reverse करो उससे ज़्यादा अगर है फिर revelation surplus को लिखे जाए तो ये journal point लिखा है questions as such chances अरक है बट फिर भी पता होना चाहिए एक चोटी सी चीज और आती है कि तो आपने asset की value बढ़ाई अलग अलग है तो आप उस case में कैसे करेंगे तो वहाँ पर में बेटा वो हमें कहता है let us say, let us say मैं यहाँ पर समझाने के लिए example लेता हूँ, माल लो asset की original cost है बेटा 5 लाग और accumulated deduction है 1 लाग तो net value तो बेटा 4 लाग ही है cost अलग दिखा रहा हो और इस 4 लाग की आज की market value है 720 तो री value 720 में बेटा एक बात तो पक्की है revolution surplus में 320 जाएगा इसमें कोई doubt नहीं है तो कि 4 लाग की वर्था 720 लगा रहे हो, पर problem याग ही हमारी किताव में cost अलग है, accumulator लग है तो क्या इन दोनों count को छेड़ खानी करेंगे कि सिरफ cost वाले को छेड़ेंगे तो इसके लिए उसने हमें उस तरीका बताए क्या बताए इसने 2 method कहता पहला method है proportionately दोनों को बढ़ा दो तो revaluation से पहले तो यह था 5 लाग, 1 लाग, 4 लाग तो अब यहां पर यह चेक करो कि जो depreciation है वो कितने percent of cost है तो विटा यह 1 लाग कितनी percent है fixed asset की cost का तो यानि कि आज तक क्या मैं कह सकता हूं कि 20% deduction लगी है 1 लाग as a percentage of 5 लाग कितनी value भनी 20% यानि कि 20% लग कि यह value कितनी दिखरी है 80% अगर यह 100% है तो अब यह value 320 होईगी तभी तो यह 720 होईगी मैं 320 से बढ़ाओगे तो तो 720 पहुंचेगा ना अब यह 320 net increase करना है ना तो 720 पहुंचेगा अब 320 के लिए हम दोनों को proportionately बढ़ा रहे हैं तो अगर यह 80% है तो cost को 100% बढ़ाओँगा accumulated को 20% होँगा तो ही तो net में 80 बढ़ेगा तो 320 is now 80% तो 320 divided by 80% करूँगा तो वो होगी cost और उसका 20% होई depiction तो मैं cost और accumulated दोनों को proportionately बढ़ा रहा हूँ सिरफ cost को नहीं बढ़ा रहा तो मैंने पहले ही चेकिए मेरी depreciation जो है वो cost के कितने percent है और net value कितने percent है तो depiction मेरी 20% है cost को net value 80% है अब जो बढ़ाना है वो 80% value है तो दोनों को proportionately बढ़ाया तो entry के डालूँगा asset को बढ़ाऊंगा 4 lakh से accumulated को बढ़ाने के लिए credit और revelation surplus 320 एक बात तो पक्के revelation surplus में 320 जाना है जो मर्जी method फॉलो करो और second method ज्याजा असान लगेगा कहता है ऐसा करो accumulated deduction को किताबों से गायबी कर दो खताम कर दो asset को net पे लिए आओ तो entry के होई accumulated deduction 2 asset 1 lakh या ये entry के डालने से asset 4 lakh पे आ जाएगा और accumulated खतम हो जाएगी या है इस खतम हो जाएगी अब सिरफ asset 4 lakh पे दिख रहा है और आप क्या करो 320 से बढ़ा दो तो asset to revolution surplus 320 या इन दोनों को combine कर दो ये combine हो गई revolution surplus में 320 जाएगा जो मर्जी कर लो जैसे मर्जी देख लो आपके सामने है उसमें कोई फरक नहीं है उसमें कोई फरक नहीं है तो ये entries जालने को बोलता है हमारा standard अगर आप revolution करते हो दोनों में से कोई भी method drop कर सकते हो एक बोला जाता है बेटा proportionate increase दोनों को उसमें ये entry बनी और एक होता accumulated deduction को खतम करो और बाकी cost जो combine entry के थुरू कर हमने अब अगली चीज़ आते है बेटा क्या ये revolution surplus में या reserve में जो पढ़ा होता है ये free reserve तो है नहीं PLM तो लेके जाने है रहे ना तो ये कोई इससे तो dividend बांट नहीं सकते तो क्या ऐसी पढ़ा रहेगा नहीं वो कहता है हम revolution surplus से कब revenue reserve में लेके जा सकते है कहता है अगर तो asset हमने अपने पास में बेच ही दिया डीर कोगनाईज ही कर दिया अब रही नहीं किता हमने तो पूरे का पूरा surplus transfer कर दो अब तो खतम ही होगी बात अब तो बेच दिया नहीं अब तो realize हो गया ना profit या जो भी कम होगा लेट से तो वो अब अपने पास में revenue reserve में लेके जा सकते हो वो free reserve बन जाएगा ये तब है जब asset बेच दिया डीर कोगनाईज कर दिया खतम कर दिया पर अगर इस्तेमाल कर रहे हो जब तक तो उस case में जितनी incremental depreciation है उतनी को लेके जा सकते हो जितनी incremental depreciation है जैसे मेरा asset आज 1,00,00 का था मैंने उसे revalue करके 1,500,00 पे लेके गया बिटा 50 से बढ़ा है तो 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 50 revolution surplus में डाला होगा अब मैं depreciation कर एड़ेट से 10% है तो अगर मैं normal depreciation लगाता है तो 1,00,000,00 पे 10% लगाता है 10,000 अब मैं लगाऊँगा 150 पे 10% तुमने जो मेरा profit है revolution surplus वो तो तो तुम कहरो free reserve नहीं है उसे तो अगर रखो मानते हैं भी कोई दिक्रत की बात नहीं तुम कहते हैं नोशनल के नहीं पर उसके बाद मेरा खर्चा जो 10 की बजाए 15 डल रहा है PNL में उसका तुम benefit नहीं दे रहे उसको बाटने नहीं दे रहे पर खर्चा PNL में आप ज़्यादा डलना शुरू होगे deduction का तो कहते हैं जितना खर्चा normal से आप ज़्यादा डल रहा है जितना access deduction डली access, access मतलब deduction on revalued amount minus deduction on original cost जो original ही आती minus जितनी आप आपकी बन के आ रही है उसका difference उतना amount आप free reserve में भेज सकते हो क्योंकि उतने से आपका PNL में भी तो profit कम हो जाएगा तो उतने को आप maybe transfer करते हो maybe का मतलब यह होता है कि करना चाते हो, कड़ सकते हो नहीं करना चाते हो, मत करो compulsion नहीं है तो उतने को भी सकते हो कहां से revaluation reserve से रहने हो तो उतने से profit कम हो जाएगा पांचार केक्षेंट से जादा उतना ही free reserve बना दो तो वो नलीफाय हो जाएगा ठीक ना वो चीज होगी फिर पेटा हमारी जो अगली चीज आते है that is very very simple depreciation अरे यह तो ऐसा topic तो plus one foundation में कर रहा हो था बिल्कुल वो ही है बेटा कोई फरक नहीं है तो depreciation क्या है sir depreciation बड़ी सरल बात है that is the systematic allocate करना depreciable amount को asset के over its useful life depreciable amount को हो था है that is your cost आपके पास over dose की useful life है depreciable amount जैसे मैंने लिखा cost share value अगर क्या minus useful value useful life क्यों होती है बेटा समय के साथ भी हो सकता है 10-15 साल मेरा asset चलेगा तो वो सालो के हिसाब से कब सक ऐसे चलेगा एक होता है units के हिसाब से units का मतलब होता है मेरा machine है 5,000,000,000 बना के देगी 2,000,000,000 बना के देगी तो वहाँ पर number of units के साब से हो गया units हो गया घंटे हो गया कितने घंटे machine चलेगी वो वहाँ पर समय के साब से नहीं है सालो के साब से नहीं है units arts के भी है deposition कब से शुरू करते है जब asset ready to use हो जाता है, available for use हो जाता है, actually जब से available for use है, हम depreciation के लिए लगाते है, component method, component का मतलब होता है, asset का हर वो हिस्सा, जिसकी cost अपने आप में significant है, significant है in relation to total cost, उसको separately depreciate करेंगे, जैसे हम सबसे popular example, aircraft की बात करती है, aircraft के अंदर बेटा, airframe और जो engine है, दोनों की अलग-अलग है, value, तो हम दोनों को separately depreciate करेंगे, को कि दोनों की useful life अलग-अलग है, engine की 25 साल है, airframe की 15 साल है, मानलो, seat interior है, उसकी तो 5 साल है, जल्दी खराब हो जाती है, तो हर वो हिस्सा, जिसकी cost significant है in relation to total cost, और जिसकी life separated है, उसको separately depreciate करेंगे, तो हर part of PP, जो significant relation to total cost, should be depreciated separately, तो यह component method ह इसका मैं अभी question कराऊंगा, और फिर आता है, cessation, cessation का बेटा मतलब होता है, कब depreciation लगानी, रोक देनी है, बंद कर देनी है, कहता है, एक तो तब, अगर asset की residual value ही, उसकी किताबों की value से जाद है, बही, मेर asset 1,00,00,00 का खरीदा, उसकी residual value जो है, वह आपके पास में 1,500,00, तो adoption क्या लगा होगे, कम होती तो लगाता है, उतने हिस्से को लगाता है, तो अगर residual value ही, उसकी carrying amount से जाद है, क्योंकि उसकी value में appreciation आनी है, ठीक है, तो उस case में लगाऊगे, या earlier off, asset retired from active use and help for disposal, asset of किसी काम कहीं निरा, पढ़ा है, अलग से बिचारा, उसे निकाल के रख अब तो बेच देना है, या asset बेच ही दिया, D recognize, मतब खतम ही कर दिया, फिर तो बेच ही दिया, इन दोनों में से जबहले हो, मतब अब asset को इस्तेमाल ही नहीं कर रहे, किसी काम का नहीं निकाल कर रख दिया, बेचने के लिए, अब तो बेच नहीं है, वो तो मेरे लिए current asset ह अब तो बेचने वाला हो, और या asset बेच ही दिया, उन दोनों में से जो पहले, या फिर एक बात करी थी, asset की residual value, उसकी carrying amount से ज़ाद आ है, डेचन के लिए बेचा कुछ method की बात होती है, वो हमार परस method कौन से follow करना है, method इस हिसाब से follow करना है, जो आपको लगता है कि उस asset से जिस ratio में benefit आने के उमीद है, तो method should reflect the pattern in which future economic benefits are expected to be consumed, अगर आपको लगता है asset से आपको बराबर benefit मिलेगा हर साल, तो आप state line लगा दो, normal, cost minus residual value divided by useful life, या cost into percentage अगर आपको लगता है, अगर आपको लगता हो उससे diminishing utility आएगी, तो फिर WD method लगा दिया, उसमें तो adaption हर साल की कम होती जाएगी, तो WD method, और units of production method तो basic है, बही कितने में उनको adaption करना है, कितने units बन सकते हैं, into इस साल कितने बनाएं, वो आगया, क्या हमारे adaption के method में, क्या asset की cost, चाहे asset की residual value, चाहे asset की useful life, इनमें change आ सकता है, ये, किसी में भी change आ सकता है, कहता है, इनमें से किसी में भी change आएगा न, simple सा नहीं हम याद रखेंगे, ये change in accounting estimate है, ये आपके estimate में change हुआ, तर देखें, useful life तो एक estimate करें तो समझ आता है, cost बगार अगर change होते हैं, किसी वज़ा से वो भी आपके ऐसे price adjustment exchange situation है, वो भी हो गया, बट तो अगर method change क्या method policy नहीं होगा, नहीं, प्रोस्पेक्टिव का मतलब क्या होते है, जिस साल variation आएगी, तब तक तो जैसे पहले चलता आ रहा था, वैसे चलेगा, और जिस साल variation आएगी, आने वाले सालों की depiction change होगी, पिछले साल जो बीत गए, वो बीत गए, आने वाले पे ध्यान लगाएंगे, जो बीत गया, वो बीत गया, पुराने पे जो चल रहा था आ रहा था, वो ही चलता जाएगा, पुराने method straight line था, straight line अपसे WDV लगा दोगे अपसे, पहले जो हुआ, उसमें कोज कर दोगे, सेम तरीके से youthful life, सेम तरीके से residual value, और अगर cost भी है, तो जिस साल change होगी, उस साल change करोगी, तो जब तक पुराना चल रहा है, तब तक पुराना, जब से कुछ change होगी, तब से आने वाले सालों की change करोगी, पिछले सालों का accounting भी separately होगी, चाहे कठे क्यों ना खरीदा, और उसे वो consolidated price वाला बताया था ना, जैसे, अगर इकठे क्रीदा लंब साप्राइज में, तो fair value की ratio बांट दोगे, ठीक है, क्या line पर deduction लगती है, generally no, क्यों, क्योंकि उसकी life unlimited होती है, prehold land, तो कि उसकी life ही fix नहीं है, तो बांट लग जाएगी, normally नहीं बोल रहा तो वो, आपकी unlimited life है, तो freehold है, तो इसलिए deduction नहीं लग जाएगी, life नहीं दे रहा, retirement, retirement का मतलब है, asset अब retired होगे, active use से, और health for disposal, अब किसी काम का नहीं है, उस पर आगे sticker लगा दिया, health for disposal, it is of no use, उस case में कहता है, इस पर current asset का rule लग जाए तो lower of carrying amount और NRV पर record करेंगे, क्यों conservatism, अगर आज उसकी NRV जो है कम है, पैसे आने की उमीद, और किताव में ज्यादा का दिख रहा है, तो loss जो expected लग रहा है, उस पर अपने पास में उसको loss को record करके खतम करो, और इस पर अपसे कोई deduction लग नहीं बंद हो जाएगी, क्यो अभी तो किस पर बोला गए है, लोर पर दिखाने को, जिस inventory का नियम है, और D recognition का मतलब होता है, या वैसे किसी काम का नहीं रहा है, आप उसे बेच दिया, अब वो किसी काम का नहीं रहा है, किताबों से हटा दिया, किताबों से हटा दिया, या तो dispose of कर दिया, बेच की, या ये सारी की सारी जितनी भी चीज़े थी ना, बेटा, इस standard की applicable provision सी, जो हमने समझी, ये standard की सारी की सारी की सारी क्या थी, applicable provision सी बेटा, ठीके ना, अब हम क्या करते है, इसलिए कुछ questions को करते है, जिन से हमार को और better understanding होगी, ठीके न, तो बेटा, question क्या हा रहा है, question number 5 है, मंत चार तक तो I think हमने कर लिये थे न, पहले हाँ, चार तक कर लिये थे, कुछ और questions हारे, before we wind up with this standard, 19-20 में, एक entity ने नई freehold building खरी धी, जिसकी useful life है 25 years, 45 लेकी, entry desires to calculate the definition charge per annum, using a straight line method, और उनने कुछ following components identify करे, कोई residual value नहीं है, lift और fixture के add time, तो उनने 5 component मनाए, land, roof, lift, fixture और remainder, और loose full life डाल दी, infinite और बाकियों की बताई, और cost बताई, क्यारे definition बताओ, as per componentization, componentization का बेटा मतलब होता है, हर component के अलग अलग, क्योंकि 5 components हर को अलग अलग, उसकी अपनी individual life में, तो 10 lakh को divide करना infinite, तो नहीं आएगी, नहीं होगी, क्योंकि life ही नहीं है, free old hand होगी, roof को 5 lakh को divide by 25 किया, तो 20,000, 250 को divide by 10 किया, 250 को divide by 5 किया, और 25 lakh को गो किया, तो यह आगी depthion, simple, obviously कुछ नहीं बोल रहा, तो straight line method ही आगे, simple सी बात है, तो straight line method वैससे उसने बोल तो straight line है, WD में तो rate बगरा देता, ठीके ना, तो हर हिससे को separated depth sheet करा, उसकी खुद की useful life में, कैरे also treatment बताओ, जब roof की replacement चाहिए होगी है, तो simple सी बात है, हमने क्या बोला था, अगर कोई हिससे को replace करोगे, तो उसमें क्या करोगे, new हिससा जो है, उससे recognize कर दोगे, पुराने हिससे को derecognize कर दोगे, तो अगर आपके रूफ की replacement चाहिए, अंत में जाके, तो carrying amount उसका किदाव में zero हो चुका होगा, तो replacement जो करी उसको अब नया component माल लोगे, तो पुराने पार्ट को derecognize, नये पार्ट को recognize, ठीके जी, वो आ जाएगा, तो वो आपके बास seize हो जाती ह अगर कोई replacement हो थी है, पिर अगला question जो बेटा, अगें सरल सा question है, बिल्कुल, इसमें change वगार की बात आईगी, useful life वगारा, residual value, asset खरीद है, जिसकी original cost है 2 lakh, acquisition पर management determine किया कि वैसे life 10 साल थी, और residual value भी 20 जा रहे, तो डेप्शन तो हम इसके साब से निकालेंगे, अब asset 8 साल प बचनी चीए, दस सोची थी ना, 8 निकल के, कहते हैं बड़ हमने अब इपने पास में कोई revision नहीं करी, residual value में, आठवे साल के आंत में जाके management review करी कि useful life, residual value आप change होगी, और useful life वगारा साल तक लेके जा सकते हो, तो पहले तो 10 सोची थी, आठ भी गए तो दस सोची थी, आठ इबर बोलता है, extra, extra कितनी होगी, यानि कि 4, आठ के बाद 4 होगा, आठ तो भी थी गए, अब 4 साल और extra है, और maintenance program जो वो लेकिया है, और इसकी वेसे residual value भी अब कम हो जाएगी, और तो 10,000 रा जाएगी, बताओ क्या फरक पड़े का, change in estimate का, एफेक्ट होता है, प्रोस्पे आठ साल तक आपके बस क्या data available है, तो आप तो उसके साब से लगाओगे, जब 8 साल खतम होने के बाद change आएगा, उस साल से change कर देना, तो पहले deduction कैसे आ रही होगी, सर पहले deduction आ रही होगी, और 2,00-20,000, 180, 180 divided by 10, 18,000 चल रही होगी, ये कितने साल चली, सर 8 साल, तो total deduction लगी 18,000 into art 144, 144, तो हमारा आज asset कितने पर दिख रहा है, 8 years के बाद, तो सर हमारा asset दिख रहा है, 56,000 का, 8 साल के बाद 2,00,000 खरीदा था, 144, total depreciation लगी है, 8 साल की, ये आज दिख रहा है, 8 years के बाद किताबों में, नॉर्मल कोर्स में करते तो हम वही 18 और 18 करके deduction लगाते, 36 बन थ दिख रहा होता, जो residual value थी, पर अब ऐसा नहीं हो रहा, अब हमने life change कर दी, life जो अब हमने उसकी 12 कर दी, तो उससे 8 बीच के तो 4 बचे है, और residual value भी change होगी, 10 होगी, तो हम क्या करेंगे, 56 minus 10, अब आने वाले सालों की deduction change करेंगे, 56 minus 10, अगर ना बोलता तो 20 लेता, और जब तक change होना तो तक पुरा ना, जब change होगा है अब से नहा, बहुत ही basics है, बहुत ही basics है, ठीक हो, तो रगला question देखते बेटा, exam में आया बहुत असान सा है, falling asset से डेप्शन बतानी है, हमें 31 मार्ट 2022 की हर asset की as per asset, machinery crazy 10 लाग की, 1 अपर 2017 को, और residual value 5 साल के बाद बेटा कित बराबर होगी cost के, तो कोई departure amount ही नहीं, तो departure भी क्या होगी, 0 होगी, भई होने के लिए तो वो result value 10 लाग से कम होनी चाहिए, तो उतरी है, तो कोई departure नहीं लगी है, land करीदी 50 लाग की, sir life नहीं दे रहा तो, freehold land है, तो land is non departure, क्योंकि unlimited useful life है, तो non depreciated नहीं लगे, मशिनरी खरीदी 5 लाग की on use के लिए 10 साल लाइफ है, construction complete to 1 April को, but company ने इस्तिमाल नहीं करा, साल के अंतक, तो क्या डेप्शन लगेगी, yes, क्योंकि वो ready to use तो होगी, complete तो होगी, आपने नहीं इस्तिमाल की, actually use, पर ready to use है, तो डेप्शन तो लगेगी, पांच लग डिट पर टेन, 50,000, ठीक है न, ready to use के आपकी लग जाती है, मशिनरी खरीदी थी एक अपर उनने इसको 50,000 की, पांच साल लाइफ लेके, और रेजल वेल लेके, अब एक अपर लिख के इसको, जब 2 साल बीच गए, 1920 और 2021, decide क्या कि इसको, एसेट को यूज़ करेंगे, further 2 years के से लेके, तो 5 थे, तो 2 बीच के 2 बचने थे, 2 बीच के 3 बचने थे, अब वो कहते हैं, 3 नहीं, 2 बचने हैं, तो पहले 2 साल बाद वेल्यू निकालेंगे, कितनी हैं, 50,000 डिएड बे 5 के साब से, बिटा हमारे पास, हर साल की 10,000 चल रही तो 30 डिवाइड बे 2 आपका 15,000 डेप्शन हो जाएगी, अब परेनब, क्योंकि रिवाइज हो, डिवीजन हो गया, तो डेप्शन निकालने के लिए रिजव वेल्यू का रोल होता हूँ, cost minus डेप्शन डेप्शन डिवाइड बे लाइफ करते हैं, ठीके न, जैसे पिछला पॉइंट्स कवर हो जाते हैं, ठीके न, और एक और आपके पस लिएक आरो मेटा, ये भी एक आर्टीपी का इक कोश्चन है, ठीक है जी, ये मरपस आखरी कोश्चन है, इससे मारा सेंड़ फिर कंप्लीट हो जाएगा एक बार के लिए, आरस लिम्टिन ने एक प्लांट ख खरीदा था और उसकी रिप्लेश्मेंट चीए, एस फर्दर मेंटेनेस अनेकनॉमिकल है, तो वैसे टोटल पूरा प्लांट टू करोड का है, उसमें से एक हिस्सा बॉइलर है, फिफ्टी लाग का, टोटल की लाइफ वैसे दस साल है, सिरफ हम बॉइलर को चेंज कर रहे है ठीके न, रिमेंडर हिसा प्लांट का परफेक्ट और उसकी वो अगले आठ साल तक चलेगा, उसमें कोई दिखर निए, पर जो नया बॉयलर आया ना, वो 60 लाग का आया, क्या कॉस्ट अब न्यू बॉयलर को रिकोगनाईज कर सकते है, एसेट के तो और पर अपसलूटली सब्सक्राइब का था, सिर्फ बॉयलर की बात करता हूं, पुराने वाले की, 50 लाग का खरीदा था, दो साल उस पर डेप्शन लगी, आउट ओफ 10 यर्स, तो बेसिकली हमारे पास में बिटा, उसकी वैल्यू तो 40 लाग हुई न, तो हमारे पास में बॉयलर की सिर्फ वैल् इंक्लूडिंग बॉयलर, तो 2 क्रोड का असर था, डिवाइड बै टेन, तो 20 लाग एक साल की डेप्शन है, दो सालों की 40 लाग होगी, तो आज हमारी किताब में ये 160 दिख रहा है, दो सालों के बाद जो टोटल प्लांट है, और क्या इस 160 में अकेला बॉयलर 40 लाग का तो बले 2 क्रोड के आज की 2 सालों बाद वैल्यू कितनी है, 1 क्रोड 60 लाग, दो सालों की 40 लाग डेप्शन लगी, तो 160 लाग, और उसके अंदर में बॉयलर की कितनी वैल्यू बची भी है, तर 40 लाग, जो वैसे भी देख सकते था, कि 2 क्रोड के अंदर 50 लाग है, 1 4th होग पीर में डालके इसे खतम करेंगे, पुराने को डी रिकोगनाइज, हटा दिया, और नए वाले को जो खरीदा 60 लाग, उसे एड कर दिया, वो रिकोगनाइज होगा, तो रिवाइस कोस्ट आजेगी 1 क्रोड 80 लाग, तो ये वाले चीज आ रही थी, पुराने को डी रिकोग आपके साथ में सारे पॉइंट्स कवर किये, तो ओफुली आपका ये पूरे का पूरा स्टेर अच्छे तरीके से रिवाइस होगा इन अप्रॉक्सिमेटली 50-55 मिनिट्स में, और कोई भी ऐस सच पॉइंट नहीं रहता है, ठीके ना, तो मैक्सिमम मैंने अलग-लग प्रका के वराइटी आफ कोईशन भी जो चैनल में आते पूछी जाते वो करा लें, और आपका ये चैनल अच्छे से रिवाइस भी हो गया होगा, आप अच्छे अपनी त्यारी बहुत ही जबर्दस तरीके थे, बहुत ही सिंसियर तरीके से कर रहोंगे, प्लीज अपने आपे वि पाइस करने जा रहे पेटा, एस नमबर 11, इस एफेक्ट ऑफ चेंजी इन फॉरें एक्स्चेंज रेट और एक बहुत ही आपके पास असान सा अच्छेंज रेट जो हम करने जा रहे है, बहुत बड़े स्टेंडर में से भी ये नहीं आता है, एक छोटा स्टेंडर ही है, ब लेके पूरा स्टेंडर बना है, बिसिकली जो अकाउंटिंग बना है, जैसे कि अगर हम बोलते है कि आज एक डॉलर जो है, बन डॉलर एक से 80 का है, कल को जाके वो 85 का भी हो सकता है, 75 का भी हो सकता है, तो उन के साथ में आपकी जो ट्रांजेक्शन सा जो किताबे बन रही ह है, आपके पास जो चीजे डॉलर वगारा के अंतर में हो रही है, तो उनके साथ आप क्या करेंगे अगर एक्चेंज रेट चेंज होंगे, इसी को लेके बेटा स्टेंडर बना है, that is effect of changes in foreign exchange rate, तो बेटा ये स्टेंडर एक्चुली में तीन चीजों को कवर करता है, तीन अ अगर foreign में आपका कोई office है, बहर अपनी कोई branch खुल के बैटे वे है, तो उसकी translation कैसे करने है, क्योंकि वहाँ पे सारी transaction dollar pound में हो तो उसको convert कैसे करेंगे, इसके लिए आप लोगों को chapter refer करना है, ये हम यहाँ पे नहीं discuss करते हैं, हम अलग से कर लेते है, branch account का जो हमारा chapter है, और उसमें जो सबसे last में हम foreign operations का topic करते हैं, तो ये वहाँ पे आपका cover कराया जाता है, तो आप अपने पास में even revision के अंदर में जो branch account की revision है, वहाँ पे जाके देखेंगे, last में तो ये वहाँ से cover हो जाते है, हमें द्वारा करने की जोड़ती हैं, इसमें हम इफो निफो कर करते है, integral और non-integral ठीकिना, यहाँ पे cover हम नहीं करेंगे इस पार को क्योंकि वहाँ cover हो जाता है, फिर एक है accounting for foreign currency transactions, अगर forward exchange contract तो जिसे मैं अलग से आपको बताऊंगा, जो छोटा सा और असा है, नो मेरा जो सबसे पहला मुद्दा है, जो सबसे हमारा जिहां पे time लेगा, that is foreign currency transactions, now what is foreign currency transaction, इसका मतलब होता है, कोई भी transaction जो हो रही है, जो denominated है foreign currency में, जिसकी settlement foreign currency होने, like, मैंने US से goods खरीदे, मैंने किसी को UK में goods sale करे, मैंने foreign से fixed asset खरीदा, मैंने किसी को foreign में fixed asset बेचा, मैंने foreign से service ली, मैंने किसी को foreign में service दी, मैंने foreign से loan लिया, मैंने किसी को foreign म करन्सी में हो रही है जहां पर settlement जो होगी foreign currency है बेसिकली बात को रहे है वो denominated foreign currency में है तो transaction जो denominated है या जिसकी settlement foreign currency में होने examples के तोर पर जैसे में बाइंग and selling goods या service in foreign currency lending या borrowing in foreign currency acquisition and disposition of asset denominated foreign currency तो fixed asset खरीदना बेचना good service लेना देना loan लेना देना यह सारी चीसे अब यहां पर सबसे पहले आता है नियम क्या कहता है कहता है सबसे पहले होता है जिस दिन transaction हो उस दिन कैसे करेंगे तो उसे हम बोलते initial recognition हमें Senate कहता है कि जिस दिन आपकी transaction ही जो भी खरीदने है बेचने की loan लेने की देने की तो उसे किताबों में आपने किस value पर दिखाना है वो तो dollar में हुई है आपने goods खरीदे है 1 lakh dollar के अब आज हमारे पास में dollar का कोई ना कोई rate होगा लेट से आज dollar केट 70 है तो हम क्या करेंगे 70 into 1 lakh से transaction डाल देंगे which is initial recognition जिस दिन transaction ही उस जिनका exchange rate जो चल रहा है उस जिनके rate पे हम क्या कर देंगे अपनी किदाव में entry डाल देंगे और उस rate को हम बोलते बैटा spot rate तो हम transactions को record कि इस पर करेंगे spot rate पर that is the rate of transaction foreign exchange on the rate of transaction अगर वो बाइचांस अवेलेबल नहीं है जो ऐसे हमारे questions में नहीं होता वो question देगा तो हम average rate ले ले लेते हैं उस हफते का या महीने का अगर ऐसे standard ने लिखी थे हमारे questions में लागू नहीं होता फिर आते है बैटाएक सबसीक्वेंट रिकोगनेशन सबसीक्वेंट रिकोगनेशन का मतलब होता है year end पर balance sheet में या बाद में जब आप payment कर रहें payment मिल रही है तब अब वो कहता है year end पर 31 March को जाके हमारी जो basically जो भी वो foreign currency वाली transaction हुई थी उसको मैं year end पर कैसे अपने पास दिखाना है तो उसमें कहते हैं पहले हम यह चेक करेंगे कि क्या वो item monetary है कि non-monetory है monetary का मतलब क्या है पिटा monetary items वो है जो receivable payable है in fixed or determinable amount of money जिनका amount आना या जाना fix है पता है इतना ही इतना let's say मैंने foreign से किसी से goods खरीदे तो जो उसके पैसे देने 1 lakh dollar क्या वो fix है yes मैंने किसी को goods बेचे debtor है वो मेरा क्या वो fix है कि इतने पैसे देगा yes मैंने loan लिया loan दिया ज ultimately यहाँ पर कौन सी चीज आई जिनकी value fix है आपके पास में determinable है जिनका amount पता है कितना है तो यहाँ पर हम लेते हैं सिरफ asset liabilities को किसको asset liabilities को और जिनका amount fix है example के तौर में debtor, creditor, BR, BP, loan given, loan taken, cash, bank basically यह सारी चीज़ आ गए fixed assets नहीं आते, investment in equity shares नहीं आता, share capital नहीं आता, ऐसी कोई चीज़ नहीं आएगी वो non-monetory में आती है ठीक है न, purchase, sales की जो purchase account, sale account है वो तो आते ही नहीं क्योंकि वो तो asset liability में नहीं तो ultimately हमने सिरफ कौन से लेनी है जो मैंना आपको है like cash debtor, creditor, अब इसके लिए नियम क्या है standard कहते हैं, जितनी भी monetary items है न, debtor, creator, BRBP, loan given loan taken, ये values को आपको year end पे balance sheet date पे जो rate है, उस दिन के rate पे दिखाने, तो शायद हो सकता है, जिस दिन आपने goods खरीज है, dollar का rate 70 सा, year end पे 75 हो गया, उने को 65 भी हो सकता है, तो आपने उसे उस दिन के rate पे दिखाने है, जो balance sheet date का rate है तो use exchange rate at the balance sheet है, अजि मैं entries दिलवा कि आपको समझाओंगा, और जो non monetary है, वो सारे है, जो asset liabilities other than monetary है, example fixed asset, inventory, investment insurance, इनको किस पे दिखाना है, जो transaction date का rate होता है, जिस पे थे उसी value पे, इनका कोई rate चेंग नहीं होगा, पर इसके एक चोटी थे exception है, कि अगर किसी item को fair value पे तो basically अगर by chance वो lower fair value है, तो उस case में जिस दिन की fair value आपने drumming करी, उस दिन का rate है वो ले लिया जाएगा, तो वो exception है, general rule यही है कि उनको change नहीं करना, बस general rule यही है, अब सवाल उठा, यानि कि फिर तो monetary item में, अगर मेरा creator था, initial rate 70 था, year end rate 75 हो गया, तो मुझे उसकी value नहीं पड़ेगी, तो sir exchange difference आजाएगा, घली बढ़ाने के लिए, तो exchange difference कहाँ जाएगा monitor item में, बेटा वो exchange difference हमें standard कहता है, जो भी खर्चा या income है, चाहे फायदा है नुकसान है, वो P&L में जाएगा, और non monetary में तो कोई exchange difference आएगा ही नहीं, क्योंकि उसे तो same rate पे दिखा है, पहले में क्या करता हूँ, जितना पता है उसे related question कराता हूँ, एक दो ताकि it become settled down, आपके settled down हो जाएगा दिमाग में चीज़ क्या हो रही है, तो question देखते है, question है, sunshine company ने import करा raw material, dollar 9,000 का, 25 February 2019 को, cousin rate था 64 per dollar, transaction को record किया books में उस rate पे, payment जो हो रही है, वो हमारी कब हुई ज आप तेस मार्च को 69 है, thief accountant ने entry year end पे डाली, adjusting the cost of from till consumed, difference लिया 68 और 64 का, या उसने सही किया, वैसे तो generally company हमेशा गलती करती, यहां भी लग रहा है, गलती किया, क्यों, बिटा देखो, जिस जिन exchange transaction होई थी, उस जिन rate 64 था, मैंने 9,000 dollar के goods करी थे, तो मुझे entry क्या डालने च purchase to creator 9,000 to 64, which is the spot rate, तो मुझे entry डालूँगा, अब, बीच में कौन सी तारीक आगी, sir 31 March, 31 March को क्या करेंगे, sir इस में से check करेंगे, कौन सी monetary item है, क्या purchase monetary item है, no sir, तो purchase को नहीं छेड़ना, कौन सी monetary item है, sir, creator, creator अभी किस पे दिख रहा है, 64 पे, अब year end का rate कितना हो चुका है, 31 30 March को, sir 69 हो चुका है, तो मैं 69 पे लेकर जाना पड़ेगा, creator को, अब 69 पे लेकर जाने के लिए, 64 से, अगर किसी को 69 पे लेकर जाना है, तो 5 रुपे से बढ़ाना है, creator का balance, create होता है, बढ़ाने के लिए और create करूँगा, तो ये मेरा नुकसान हो गया, मेरी liability बढ़ रही है तो मैं entry क्या डालूंगा, exchange difference to creator, 9000 इंटू 5, तो वो 64 से 69 पे पहुँचेगा, creator पहुचेज नहीं, creator, और ये exchange difference कहाँ चला गया, उसी समय, PNL में, तो entry है PNL to exchange difference, जो मैंने बताया था treatment, क्या होगी उस exchange हो, ये मिला नुकसान है, तो अगर dollar credit कम हो तो तो क्या फायदा भी record कर लेते हैं, हाँ पेटा, यहाँ ऐसा कुछ नहीं बोला है, नुकसान है, वो ही record करना है, फायदा होता तो भी, तो बेटा, simple जी बात है, देखो, creator, loan, मेरी liability होती है, तो अगर बढ़ रहे है, कम हो तो फायदा है, debtor मेरा asset है, अगर वो बढ़ रहे है, तो फायदा है, औ और कम हो रहे हैं, तो में entries भी बैसे डल रहे है, अब अगले साल जब जाओंगा, तो मैं 10 April को entry डालूँगा, 10 April को बढ़ डल करेट कितना हो गया 68, तो मेरी जेव से 68 जा रहा है, तो में entry कर डालूँगा, creator तो कितने पर दिख रहे है, 69 पर, 69 के साब से वो इतने पर दिख अगले साल गया, तो हम year end तक सही value पे लाए, और वो हो गया, तो अब हम exchange difference मेरा फायदा हो गया, यह अब कम payment करने पट रहे है, 69 के अगया 68 करने पट रहे है, और यह अब PNL में अगले साल चला जागा, exchange difference तो PNL, यह अगले साल गया, तो हम year end तक cut off date पे उस दिन तक का loss profit record करेंगे, उसके अगले साल जब settle करेंगे तो तब हो गया, accountant ने क्या क्या 68 और 64 का difference ले लिया, वो गलत कर लिया, एक तो यह गलती करी, दूसरी गलती उसने क्या करी, उसने जो exchange difference था, उसे cost of material consume में ले गया, जबकि exchange difference cost of material consume में नहीं जा रहा है, वो परतियस में एडने हो है, अगले साल एक रुपे का है, वो अगले साल है, ठीक है न, तो treatment जो accountant ने करी, वो क्या है, घलत हमेशा की तरह, जनली हमार पास accountant, company जो है, वो गलती ही करती, ठीक है, तो वो आपके पास आया, ठीक है, फिर अगला question देखते है, exam में आवे 5 marks का, असान सा है, कंपनी ने borrow क करें बेटा, 5 lakh डॉलर, एक जनवरी 19 को, और उसे repay किया 31 जुलाई को, मतब 7 months के बाद हम repayment करें, एक बारिंग सीगरी loan लिया, company की किताबें खतम होते, 31 मार्च को exchange rate दे रहा, 1 जनवरी 31 मार्च, 31 जुलाई, कह रहा, general interest जालतो, company की books में, as per AS 11, बहुत ही basic, सासान सा question, तो जिस दिन हमने transaction हुई, उस दिन हमने loan लिया, उस दिन का spot rate लएगा, entry ड़ लेगी, bank to foreign loan, 5 लाग का है, और उस दिन का rate कितना 68.5, तो इतनी value बनगी इन रुपीज, कौन से rate पे, spot rate पे, कौन से rate पे, spot rate पे, फिर सारी 31 मार्च है, 31 मार्च में, बेटा, इन में से कौन सी bank भी to monetary, आपने बोला था, अरे, यार, bank monetary जो है, वो है, जो foreign bank में पैसा पड़ा है, ये पैसा तो इंडन रुपीज में आ गया, वो monitor item है, तो bank is not, bank वैसे monitor item है, यहां bank monitor item नहीं है, रुपीज में पैसा है, इंडिया में पैसा लीका है वेटा, foreign bank में जो पैसा पड़ा है, से 69.5 हो गया तो एक रुपे से बेटा क्या करेंगे बढ़ाएंगे तो बढ़ाने के लिए नुक्चान हो गया फॉरन एक्चेंज डिफरेंस टू फॉरल नोन एक रुपे से तो फाइव लेक से बढ़ा दिया तो अब हमारा लोन किस पर आ जाएगा अधार रुपे कर रहे हो तो 50 पैसे का और हमारा नुक्सान हो गया ने टथी क्या मनी और लोन एक्चेंज डिफरेंस टू गॉपर वाइनली आगया पी एनल टू एक्चेंग डिफरेंस आपका धाईलक जो नुक्सान अगले साल रिकॉट हो गया प्रोप्य का नुकसान अगले साल अधेपैसे का 50 पैसेका नॉस हुआ तो बहाँ पास में आपका कंपलीट हो जाता है तो यह आपका फेज़ा है अब बेटा हमें क्या करना है पिपोर वी मूग फ़धर हमें एक पॉइंट समना है बिटा जब हम अपने पास में केस को पड़ते हैं तो वहाँ पे एक स्पेशल केस आता है वो स्पेशल केस जो आता है न बिटा वो सिरफ और सिरफ एपलाई होने जा रहा है कुछ मॉनिटरी आइटम के केस में और वो भी सिरफ लॉंग टम वाले में वो भी सिरफ लॉंग टम वाले केस में तो उन्होंने एक नियम दिया है पहरा 46 और 46 से वैसे अभी तो पहरा 46 A ही बोला जाता है अगर बोलते हो 46 के एक टाइम लिमिंट थी वो खतम हो गई जनली उसे उन्ली 46 A अगर आप पहरा नम्बर लिखते भी हो और यह कंपनी के लिए अपली के बल होता है सिरफ तो क्या बोलता है वो एक ओप्शन देता है बैटा कंपनी को क्या ओप्शन किस केस में पहले वो बोलता है जो long term foreign currency monitor item से उनके लिए बात करने जा रहा है और यह optional है कुछ यह पहरा है treatment बताने जा रहा है पर वो optional treatment ने पर अगर एक बार exercise कर लिघ कर लिए वो इंद फिर पीछे नहीं अट सकते अगर एक बार apply कर लिया और वो सारी foreign currency monitor item से लागो होगा गर क्या है long term foreign currency बिटा वो होती है ऐसी long term foreign currency monetary item वो होती है जिसका term 12 महीनिया उससे ज्यादा होता है मतलब जो पैसे मिलनेया देने है जो भी है receivable payable वो एक साल के बाद है जैसे हमने loan लिया वो within one year सा बिटा जो क्रेटर के पैसे देने विदिन वनियर देने पर मनेर मानलो loan लिया वो loan के पैसे तीन साल चार साल बाद देने है तो वहां पर यह नहीं हम लागू हो जाएगा और वो exchange difference हमारा normal rule है P&L में जाते है पर वो कहते है नहीं कहते है ऐसे हम आपको एक option देने जा रहे है कहते है अगर वो exchange difference related to fixed asset है मानलो आपने fixed asset खरीदा था उसके पैसे देने किसी को जो fixed asset खरीदा था उसके पैसे देना और वो पैसे देने एक साल के बाद तो वो क्योंकि exchange difference fixed asset related है तो उस case मानलो exchange difference को P&L में लेके जाने की बजाए आप सीधा fixed asset की cost में भी idealize कर सकते हो तो rather than passing entry P&L to exchange difference जो आखरी entry थी उसकी बजाए उडालता हो fixed asset to exchange difference या exchange difference to fixed asset तो आप वो asset की cost को idealize कर देंगे और उसे फिर depreciate कर देंगे यह basically इसलिए आया था पैरा क्योंकि एक समय पर foreign crisis बहुत जादा हुआ था recession टाइप आया था तो वहाँ पर बहुत severe exchange difference आ गया था तो उसकी वेसे MCA ने एक notification निकाली थी इस चीज़ को लेके यह पैरा लेके आया थे क्योंकि यह exchange difference एकदम से आपके profit को increase or decrease कर रहा है depending upon data or greater exchange rate के बहुत significant change था अब अगर dollar का rate बेटा 20 रुपे से change हो जाएगा तो आप समझो कितना exchange difference आजएगा और PNL को hit कर देगा कुनों ने क्या बोला हम PNL में एक बार में लेके जाने के वज़ाए अगर fixed assets related तो fixed assets में जाल देदे और दूसरा अगर वो fixed assets related नहीं है दूसरा case है मालो में normal loan लिया fixed assets नहीं खरीदा normal loan लिया अब जो normal loan लिया वो तो business purpose के लिए अब fixed assets related नहीं है तो उस case में उन्होंने बोला छोटे से account में उसे लेके जाएंगे तो उसमें accumulate करेंगे इस छोटे से account में क्या है FCMITDA तो छोटा है हाँ छोटा ही तो है इसकी full firm क्या है foreign currency monetary item translation difference account क्योंकि यह foreign currency monetary item की बात हो रही है विदेशी monetary item के बात है और किस चीज की बात हो जो उसे translate किया उसका difference account को दिया तो foreign currency monetary item translation difference account और उसे amortize कर देंगे over the balance period तो हम उस account में रख देंगे P&L to exchange difference नहीं कर रहे है FCMITDA to exchange difference कर रहे है अब FCMITDA temporary account रख दिया जिसे over 3,4,5 यह जितने सालों में वो loan के पैसे देने उतने सालों में P&L mark देने तो वो exchange difference P&L में एक बार hit करने के बजाए over the period हो वो split हो गया तो आपका यह कहां दिखे का इसका जो बचा वो balance है reserve and service में तो कुछ disclosures है basically कि आपने option exercise किया कितना वो बचा रहे है वो सारी चीज़े आपको बतानी होती है तर इस related कोई question हाँ बेटा question करते है तो देखो अभी question number हमार पस 3R है let us see वो कैसे करना है तो late से बेटा कहता है एक company ने Indian company ने loan लिया long term www private limited से US company से 30 lakh rupees का rupees में लिया है rupees की rate दे रहा है और उस दिन record किया था जब dollar करेट 60 था taking exchange rate prevailing at the date of transaction balance sheet rate पे वैसे dollar करेट कितना होगा 62 होगा हमसे तो बस यह मांग रहे calculate करो exchange difference को और उसकी क्या बतादो accounting treatment बतादो क्या होगी तो पहले case में एक loan लिया बेटा rupees में 30 lakh rupees है और dollar है 60 का जिस दिन लिया तो 30 lakh divided by 60 आने के 50,000 dollar का loan है तो हमने 50,000 dollar का loan लिया है और उससे दिखाए 60 के साब से 30 lakh पे year end पे dollar करे 62 हो गया अब जो मेरा loan है वो तो monetary item है तो मुझे उसको किस पर दिखाना पड़ेगा closing rate पे तो closing rate पे दिखाने के लिए मुझे उससे 62 पे दिखाने के लिए बढ़ाना पड़ेगा तो मैं एक entry डालूँगा exchange difference to foreign loan कितने से दो रपे किसे 50,000 multiply करके तो वो exchange difference मेरा आ गया 50,000 into 2 के साबसे बना है यह मेरी entry के डाली होगे exchange difference to loan अब यह क्यों की बेटा long term है और यह company का case आ रहा है तो इंके पास एक option है किस चीज का क्या यह fixed asset related है सर उसन कहीं नहीं बोला है fixed asset है तो fixed asset की बात नहीं है और यह other than fixed asset हो गया तो क्योंके fixed asset के related नहीं है और long term है तो उस case में इंके पास option है कि इस exchange difference को जो एक लाग का है PNL में भी लेके जा सकते हैं मना नहीं है पर यह से वो छोटे account में लेके जा सकते है FCMITDA और इ इस option है कि उस exchange difference को यह PNL में लेके जा सकते है तो नुकसान को सीधा पूरा पूरा यह FCMITDA में भी लेके जा सकता है और उसे over the period कर देंगा over the period का मतलब क्या हुआ पिड़ा loan key payment 4 साल बात करनी है तो इसे 4 साल हमें बाट देंगे उस बन लाग को प 4 साल हमें PNL में लेके च रिकॉर्ड करा था जिस दिन रेट था 59 का और यरेंड पर रेट हो गया 62 अगर डॉलर में देखे तो दस लाग डिवाट पर 59 कितना मनता है इतने डॉलर ठीके जी यरेंड पर 62 हो गया तो तीन रुपे से बढ़ाना है तीन रुपे से बढ़ाना है यह हमारा debtor है debtor बढ़ होता है short term ही तो होता है आप current asset debit हो तो जल्दी पैसे मिल जाएंगे लंबे थोड़ना है तो यह long term पे लगता है पर 46 वाली बात यह तो सीधा कहां जाएगा बढ़ पीनल में तो credit PNL हो जाएगा और debit trade disabled हो गया तो हम trade disabled to exchange difference क्या पर exchange difference तो सीधा PNL हो गया यहां पो option वाली बात नहीं है क्यों क्योंकि long term नहीं यह short term है यह थोड़ी नहीं सौर ने बताया अभी long term तो सारे question long term क्योंगे अरे principle थोड़ना बूलना है वह option वाला कभ लाग होगा long term है monetary item है उस case में होगा और साथ में वह optional दिया गया वैसे भी ठीक है और वहां पर fixed asset लेटे तो fixed asset की cost को add less कर दो नहीं तो FCMI TDA में लेज़ो तो अभी हमने FCMI TDA वाला किया ठीक है ना फिर अगले question पर आते बेटा है question में 4 पर question क्या है कहता है legal limited engage in the manufacturing of rubber तो एक company है वो rubber बनाने का काम है for its plant उनको machinery चाहिए होती है latest technology की usually resource to a long term foreign currency borrowings लेते है अपने fund के लिए first day उन्होंने borrow किया 1 million dollar international funding agency USA से जिस इन rate था 63 इन funds को use करेंगे मशीनों को खरीदने के लिए same date पे और तीन different plants पे और useful life मशीनों की कितनी है 10 साल और residual value है 30 lakh ठीक है जी तो basically हमने 1 million dollar मतलब 10 lakh उस दिन का rate है 63 life 10 साल है और residual value 30 lakh है यह उसने मुझे बताई है इस चीज़े और long term है पहले भी earlier also company used to purchase machinery out of the foreign foreign पहले भी ऐसा नहीं first time खरीदे हैं पहले भी खरीदा करते थे ऐसी मशीने foreign से पैसर उठाके exchange difference जो आता था उन borrowings का हम P&L में लेके चले जाते थे और उसे capitalize नहीं करते थे even though company के पस option होता था option तो है पर अभी तक यूज़ नहीं कर सकते थे now इस machine के लिए company अभी इंट्रस्टीड है option को avail करने का कि उसे capitalize कर देंगे cost में तो वो गहरे अब हमारा मन है कि exchange difference को हम capitalize करें capitalize करने का मतब उस exchange difference को हम P&L में नहीं लेके जाएंगे अब उसे क्योंकि long term है fixed asset से लेटेट है machine खरीदे तो हम उसे fixed asset की cost में add less कर देंगे exchange rate year end पर कितना हो गया 62 तो dollar का rate अब आपका 63 से 62 हो गया कम हो गया एक रुपे से assume कि कोई और अमारी long term foreign currency नहीं accept जो पैसा बस यह बार हो किया तो कोई और नहीं क्योंकि करोगे तो सब पे करोगे इसलिए उसे पहली clear कर दो और कोई नहीं है कमेंट करो क्या वो capitalize कर सकते exchange difference को cost में अगर हां तो depiction बता दो तो बेटा क्या कर सकते येस बिलकुल कर सकते उसमें कोई अपत्ती की बात ही नहीं तो येस पहले अपने पास में नहीं क्या पर वो अप्शन को कर सकते है ठीके न तो हमारे पास में उस case में क्या होगा सर वैसे तो हमारी जो machine है वो दिखनी थी 63 into cost जो है dollar में एक million है exchange rate initially था 63 तो 63 million हो गया अब year end पे हमें जो loan है उस पे एक रुपे का exchange difference record करने एक रुपे से कम करने तो क्योंकि उसे एक रुपे हो गया वह एक रुपे से कम हो गया अब asset की cost भी कितनी होगी 62 million तर एड नहीं होगा अरे यार पहले ध्यान से सुनो loan जिस दिल लिया था तो एंटी डाली होगी bank to loan 63 million और asset करीदा तो asset to bank 63 million year end पे loan को 62 पे दिखाना तो loan कम करना है तो एंटी डाली loan to exchange difference 1 million कम कर रहे लोन को अब वह exchange difference मेरा फाइदा है क्योंकि liability कम हो रही है तो मैं exchange difference चूँ P&L नहीं कर रहा हूँ क्योंकि मैं capitalize करने जा रहा हूँ तो बढ़ रहा है चाहिए कम हो रहा हूँ कर सकते है यह और करेंगे तो माइनस होचाएगा और फिर depreciation कैसे आएगी sir depreciation के लिए तो उसने मुझे बुला था 30 lakh residual value और 10 साल है तो 30 lakh मतलब 3 million होगे अगर आप lakhs में जाना जाता ब lakhs में चलो divided by 10 years तो depreciation आगी और बाची यह closing value आगी तो बस यहाँ पर main चीज यही है yes exchange difference can be capitalized क्योंकि long term वाला था fixed asset करीद रहे उससे और पैसे एक साल के बाद देने option बिल्कुल exercise कर सकता और उस case में वह asset की cost में add less हो जागा dollar credit बढ़ेगा तो asset की cost कोई बढ़ा देना क्योंकि liability बढ़ रही है कम होगा तो कम कर दिया जैसे इस question में ठीके न तो यह हमारा question जो है वो एक fixed asset वाला भी मैंने आपको करा दिया ठीके न अब बटा अगला जो हमारा point आना है उसे पहले मैं एक बार के लिए क्या करता हूँ आपको जितना अभी तक पढ़ाया मैं उतने को revise करता हूँ फिर हमारा जो एक topic बचेगा वो तो with the help of chart तो हमारा बेटा foreign currency transaction वाला topic हमने जैसे किया initial recognition होते है first time जो कर रहे है वो spot rate पे जिस दिन transaction उस दिन के rate पे इसमें तो कोई दिखा नहीं है तब second recognition में क्या monetary item को balance sheet date के rate पे दिखाते है तो exchange difference काना जाएगा P&L में normal rule लिए है और non monetary को generally आपके जो cost वाली है वो तो balance sheet transaction date पे दिखते है तो exchange difference नहीं आता तो non monetary को किस पे दिखाना है जो transaction rate का है उसका कोई exchange difference नहीं है पर जो monetary है उसको balance date पे credit, loan given, loan taken, BR, BB यह सारी चीज़े तो उनको balance date पे दिखाना exchange difference पे दिखाना जाएगा और इसकी exception क्या ही para 46 है जो company के लिए optional सिर्फ long term पे apply होगा और अगर वो exchange difference fixed assets related है तो fixed asset की cost में headless हो जेगा चैसे अभी सिखा और अगर वो other का case है जो एक normal loan लिया था भी है question क्या था उसमें वो इस account में कठ्था होगा accumulate in FCMI TDA और amortize over the period हो जाएगा ठीक है तो वो आपके पास भी आ गया अरे optional है यह बात भी बड़ी clear है ठीक है अब जनली दोनों option दे दीजे ठीक है अच्छा foreign operations जैसमें आपको बोला बेटा वो तो branch account के chapter से आपका हो जाएगा तो वो वहां से cover हो जा इस एक लाग dollar और dollar का rate चल रहा है बेटा 80 rupees और मैंने कहा है party को कि मैं तुम्हें 8 मीने बाद payment दूँगा आज 80 rupees का rate है ठीक है नॉर्मल course में मुझे 8 मीने बाद जाके payment दे दूँगा dollar का rate 85 हो गया चलो जी मेरी जेव से 5 रुपे फालतू निकल गया dollar का rate 77 हो गया मेरे को 3 इन रुपे का फायदा हो गया अगर आप सोचो कि हमें तो इस चीज के tension होगी न कल को जाके dollar का rate 95-100 ना पहुंच जाए आज 80 है कल को अगर बहुत जादा बढ़ गया हमारे हातों में थोड़ी नहीं कुछ है तो basically उस case के अंदर हमारे तो basically नुकसान हो जाए का बहुत आप अपने रिस्क को बचाना चाहते हैं आप कवर करना चाहते हो अपने नुकसान को ने रिस्क को तो आप क्या करते हो एक forward contract enter करते हो इसके साथ third party के साथ जैसे western money transfer यह बैंक्स वगयरे इनके साथ ही contract enter थे जिनके साथ आप contract क्या करते हो वही आज मैंने 80 मिखरीद आज का सी है future में जाके 6 मिने बाद 8 मिने बाद लिए जो मट जी हो बही ऐसा है मैं आपके साथ आज 82 में लेट से डील पक्की करता हूं मैं 82 में मैं तुमसे एक लाग डॉलर लूंगा 82 रुपीज देखे चाहे उस दिन रेट अब 75 हो चाहे 100 रुपे हो यह मुझे कोई मतलब नही उस कॉंट्रेक्ट रुम क्या बोलते हैं forward contract तो forward contract क्या है agreement to exchange different currencies at a forward rate forward मतलब जो आपने rate fix किया हूं it is a specified exchange rate for exchange of two currencies at a specified future date from foreign currencies को exchange करेंगे future date पे particular rate पे जो rate हमने आज ही fix कर लिया इस respective उस इन क्या rate है अब इसमें दो बनते हैं एक एविटा not for trading और speculation जो मैं पहले समझाने जा रहा हूं तो normally जो आप जैसे मैंने किसी की generally पैसे देने है या generally मुझे पैसे आने है तो वो होता है not for trading मैंने अच्छी कोई आपके speculation में नहीं करना चाहता हूं जैने generally किसी के पैसे देने तो वो कहता है आपका rate आज 80 था आपने commitment 82 की कर ली तो आपको यह तो पता है आपको 2 रुपे का loss होगा उस दिन जाकर rate जो मढ़ जी हो वो तो बात लग है ना वो तो आपके आपने contract एंटर कर लिया तो आपकी जैसे 82 जाएगा आपको पता है आज ही फैसला कर लिया तो आप उस 2 रुपे के loss को जो 2 रुपे extra जाएंगे उसको over the 8 months जैसे मैं example ले रहे था उसको खर्चा या example के तौर पे बेटा जैसे यहाँ देखेंगे question क्या है राउल लिम्टी ने एक plant खरीदा 22 लाग डॉलर का एक जन्वरी को जिसके पैसे 5 मिने के बात देने है कंपनी ने एक forward contract एंटर कर रहा 5 मिने का 64.75 वैसे जो आज dollar credit चल रहे 64.25 चल रहे है कैसे आप इसको record करोगे तो मैंने commitment कर दी कि मैं तुमसे दो लाग dollar खरीदूँगा किस rate पे 64.75 पे इर्रिस्पेक्टिव उस दिन क्या rate हो या मैंने अपना पक्का कर लिया कि मुझे इतना रुक्सान हो गई है मुझे extra दे रहो that is the premium जितना अब extra 50 पैसे per dollar वो आपका loss हो गया क्योंकि इतना आप दोग मार्स तक चलो सही दिखा कि अब 31 मार्स कर ले तो मुझे अटम का बट यहां तो पक्का हो गया तो वो नुक्सान या फैदा जो भी है वो अबर दा पीरेड बाहन दो एक्रूल कॉंसेट लगा दो तो अबर दा पीरेड बाहन देंगे तो 50 पैसे per dollar है contract कितने का है दो लाख dollar का तो नुक्सान हो गया एक लाख रुपे का इसे पांच महीनों में डिवाइड कर देंगे तो एक जनवरी से लेके बेटा 31 मार्स तक यह साल फॉल कर रहे है एक अपरेल से लेके 31 मही तक अगला साल सरे अपनी कैसे निकाला अरे पांच महीन है तो पांच महीने बने 31 मही जिसमें से 3 मीने इस साल आuchen है दो मीने अगले साल भूल हो करेंगे इसको 3 मीने का प्रोपोजिशनट्रे इस साल रिक्यॉड जो हूगा, दो मीने का प्रोपोजिशनट्रे ले अगले साल जाएगा, जो हम अपना लॉजज जो है वो record कर लेंगे बेटा over the period बस वो इतनी बात बोल था यह अगर कम है तो फाइदा भी हो सकता है कि कम है तो फिर फाइदा हो जाएगा पर वो over the life of contract बना जाएगा over the period of contract बना जाएगा बस इतनी इसी बात आ रही है तो क्योंकि वो fix होगे वो fix होगे अगली चीज कौन सी आती है अगली चीज आते है इसमें अन्तिम वो आती है for trading or speculation trading or speculation का मतलब क्यों आता है कि आप dollar खरीदने का किसी से agreement तो कर रहे हो खरीदने बेचने का जो भी है आपको जैन्रल्ली किसी को पैसे नहीं देने इसके लिए डॉलर खरीदने का contract कि आप ने चेही मिने बाद आप आप यहां पर कर रहे है आप speculation की बात करने जा रहे है आप आज किसी ते कोई चीज खरीदने की बात कर रहे हो मैं तुमसे खरीदूंगा 70 में actually dollar निचे बीच में जाके क्या करोगे उसको किसी और को बेज दोगे जैसे market में उसका भाव बढ़ेगा जैसे share खरीदे बेज तो बिना उस चीज के actually delivery लिए आपको उस चीज के actually में जरूरत नहीं है तो वह आता है speculation करना तो आप अपने पास में trading और speculation purpose की लिए करने जा रहे है तो वह यहां पर बड़ी नियम बात clear बहुत है कहता है ऐसे case में क्या करूँ जो भी आपका जिस price पर आपने contract खरीदा और जिस price पर आप बेच रहे हो उसका बीच का आपका फायदा नुकसान होगा उस फायदे नुकसान को तब record कर लो जिसनों फायदा नुकसान हो रहा है बात खतम तो यहां पे gain और loss जो भी होगा वो PNN में चला जाएगा for the period यहां premium discount record करने की कोई बात नहीं आती क्योंकि actually मैं आपने किसी को passive गारा नहीं देने ठीक है यहां पर simple दी बात है आपका सीधा profit loss आप record कर लिए यहां पर कोई premium discount की बात नहीं आएगी तो इस तरह लेटिड़ बेटा हम अंगर question देखे question क्या है Mr.Y ने एक forward contract बेटा खरीदा है तीन महीने का दो लाग डॉलर करी एक दिसंबर को उस दिन डॉलर करेट 44.9 में और डॉलर करेट उस दिन का वैसे 43.9 में यह एर एंड पर बुक्स क्लोज करी तो रेट हो गया 44.9 31 जनुरी को जाके उसने contract बेज दिया 44.3 बताओ कैसे record करोगे तो बेटा यहां उसने बड़ी clear बात बूली है आपने किसी से कितने रुपे खरीदने में चीज की बात करी थी फैसला किया था सर forward rate था 44.1 और कितने में आपने बेज दिया 44.3 तो बस कहता ही नहीं दो rates को दे और तीन बीने बाद खरीद हूँगा जैसे भी बोल रहा है और 44.1 में मेरी तरफ से उसको commitment होगी मुझे को दूसरी party मिली मैंने उसको वो contract आगे बेच दिया 44.3 में तो आपको तो बैठे बड़ा 20 पैसे का फायदा होगया आपको तो बैठे बड़ा 20 पैसे का फायदा प्रॉफिट होगा 20 पैसे का इंटू दो लाग डॉलर तो 40,000 का आपका क्या आगया यह प्रॉफिट अपना रिकॉर्ड करिए और इसे पील में ले जाए यहां पर वो यही बोलता है इसे trading speculation पता कैसे चलेगा बेटा जब उस वह लिखा ना कि हमने इतने का डॉलर का चीज़ा तो उसके पैसे देने ते 5 मिने बाद यहां ऐसी कोई बात नहीं कर रहा है जब गूर्ट खरीदेगा उसके पैसे देने प्लांट खरीदे तो वह आपके पास नॉर्मल है यहां आपने नॉर्मल बोल है बस contract एंटर कर रहा है कोई ऐसा नहीं बोल रहा कि कि किसी fixed asset की payment करनी है उसके लिए contract वगरा है समझे बात तो वह चीज़ है तो जब आपका forward exchange contract हो रहा है intended for trading speculation तो premium discount ignore हो जाता है आपके पास में और यहां पे speculation के लिए है तो वह आपका difference जो है वो record नहीं होगा premium वगरा का जब उसको बेचा जाएगा तो जो भी profit loss है वो PNL में चला ज नहीं है तो हमको premium discount record नहीं कर रहे है जब बेचेंगे उस दिन profit loss record कर लेंगे that is आपके पास simple ठीक है तो यहां पर चाट में भी अगर मैं जाओं तो मैंने चार्ट में mention कर दिया अगर not for trading speculation है तो जो भी premium discount था आज का rate और जो forward rate है उसको over the period amortize कर दीजी और अगर trading speculation है तो जिस rate पे contract हो रहा forward rate और जिस पे बेचर है उस rate का profit loss PL में चला जाएगा simple उस rate का आपके पास profit loss चला जाएगा PL में that is simple ठीक है तो यह हमारा पूरे का पूरा standard था बेठा जो standard आपका बड़ा ही हसान सा AS11 complete होता है foreign operation का जैसे मैंने बोला please see the branch chapter उसका लास्ट में जो टॉपि अपने विश्वास रखे और मेरी वेश्वीश तो हमेशा या बच्चों के साथ में रहते हैं बस अपना सही नियत के साथ में अच्छे तरीके से अपनी त्यारी को करते जाए ठीक है ना टेकर चुरेंट एंड बाइबाइब सारे accounting for government grant का अब हमारे पास में जो है यहां पर में चीज आती है एस का एस नमर 12 बहुत ही इजी सा है दो चार्ट में पूरा एस कवर हो जाता है तो हम वह करने जा रहे हैं और सबसे पहले accounting for government grant का यह सब को क्या बोलता है यह कहता है सिंपल सी बात है जब government से grant मिलती है ग्रांट का मतलब होते benefit मिलने जा रहे है ग्रांट से तो उसके accounting कैसे करेगी ग्रांट का मतलब यहां पर वाइडर टर्म है state central municipal body यह सब है grant का मतलब होता है assistance किसी प्रकार का फाइदा मिल रहे है य क्राइन काइंड में ऐसे तब गयरा दे रही है क्यों दे रही है आपने कुछ conditions या तो पहले पूरी कर दी होगी आप बादा कर रहे हो कि आने वाले समय में कर दोगे लेट से आप specific machinery करें रहे हो लेट से आप बैकपर ही जाके factory लगा रहे हो कुछ भी आपने गवर्मेंट क इसको चार तरीकों में बांटते हैं हम इसको चार हिस्सों में बांटे सबसे पहले होते हैं जिसमें हमें सबसे आदा टाइम लगता है वह रिलेटिट टू स्पैसिफिक इसे लाइक मशीनरी लैंड बिल्डिंग उसके लिए ग्रांट मिल रही है कि अगर आप वह मिलती है तो अकाउंटिंग ऐसे होते हैं पहला ट्रीट्मेंट है इसमें में आपको जो पैसे मिला आप सीधा एसेट की वेल्यू कम कर दो वह कहता है हमारे पास में वह कहता है कि जब आपको ग्रांट मिलती है आप सीधा ही एसेट की वेल्यू को कम कर दीजे मतला आप जब asset खरीते हो तो entry डालते हो fix asset to bank जब grant मिली तो सीधा entry डालतो bank to fix asset आप सीधा entry अपने पास में डाल दे अपने पास में bank to fix asset इससे क्या होगा हमारे asset की value कम हो जाएगी अब कम value के ऊपर आप deposition charge करेंगे सीधा हमारे पास में उसने बड़ी clear बात बोली कहता है पहला method जब grant मिलेगी सीधा asset की value कम कर दो तो आपके पास asset की value कम कर दी अब आपने क्या करना है डेप्शन जो लगेगी वह कम value के उपड़ एक्जांपल के तौर पर जैसे मैं कहता हूं आपको मान लीजिए बेटा हमारे पास में machinery करीदी 80,00,000 की आठ साल लाइफ है और में चाट साल लाइफ और रेज्वल वेल्यू आट लाग है ग्रांट मिली 32,00,000 की कहता है एंट्री जालो दो सालों की पहले में अभी पहला में बताया तो पहले सी एंट्री डलवाता हूं अब पहले में जब एसेट ख्रीदा बेटा तो मशिनरी टू बेंक एंट्री आई 80,00,000 में जब गरांट मिली तो आप एंट्री कह डालोगे आप मुझे बताओ आपकी मशिनरी की वेल्यू कितने होगी सर 80 में से 32 गया तो 40 80 रहगी रेचियल वेल्यूड आठ्लाक, लाइफ एच्केट साल, आपके पास हमारे पास में कितनी डैवशन होगी, दस लाग, तो आपकी 8,00,00 की रेचियल वेल्यू थी, चाड़् साल आपकी बेटा लाइफ । तो आपने उस case आपसे क्या किया अपने पर्प्राप में अनिकाली क्योंकि value कम ही हो चुके तो सीधा एंट्रि डैप्शन ठॉपम इचिनरी 10 लाग और अगले साल महीकि क्या होगा सेम एंट्री होएगी क्योंकि दो साल की मांगे डैप्शन तू मेशींडी 10 लाग और पी अल्टो ठीक है दूसरा मेंसेड क्या बोलता है दूसरा मेंसेड कहता है ऐसा है आपने क्या करने है । तो उसको grant को एक अलग account में रखे जिसका नाम रख दिया deferred government grant जैसे fixd asset Ch надо जिसे दिरे-दिरे करके write off करते हूं ऐसी आपको ऐसे मिले वो लाइबिल्टी सेड में लिख दू डेफ़र्ट गवर्मन। उसे भी धीरे-धीरे करके राइट आप कर दो उसे इंकम बना दो जैसे डेफ्षन को खर्चा डालते हो वैसे इसको इंकम दिखा दो इससे क्या होगा पी एनल में नेट इफेक्ट सेम जाएगा तो राइस रेशियो में डेफशन चार्ज वह रहे ह्या है उसको वह गने चुछ सेड़ाईट वही ऊंगये तो यहां पर आपर हम उसे प्र इंकम बना दें में यकल् resistant किया बहुत में टो एँड हो रही सो की ह्मारा नेट लिए उसने बोला बताओं एंट्रीच अगर वो देफ बैंक 80 उसमें कोई दिक्कत नहीं है मशीनरी टू बैंक 80 पर जब ग्रांट मिली तो बैंक टू डेफ़ गवर्मेंट ग्रांट 32 अब जब डेप्रीजेशन लगाऊगे ना उसके लिए तो 80 को लेके लगाऊगे ना अब तो 80 को लेके लगाऊगे तो 80-8 divided by 4 सो डेफरिजेशन to Machinery 18 लाग और प्लम कितनी कही गई एफ जो देफ़शन गही अब जो यही इंकम बिली थी 32 की इसे भी दीरे-दीरे करके प्लमें इंकम रेकौरड कर लेंगे इसे भी दीरे-दीरे करके प्लमें income record कर लेंगे सेम तरीके से जैसे स्ट्रेट लाइन है क्टेट लाइन है एससे धी चार साल में बराबर इंकम 10 का यह था पहले में तो सीधा गई डेप्शन दस थी या ठारा की डेप्शन आठ की इंकम गई तो अल्टीमेटली नेट इफेक्ट तो वही आए ना दस का यह सर ठीक है ना और अगले साल भी वही तीने इंट्री दागी डेप्शन प्यानल टूट्री अठारा को प्यानल्ट टूट्रेप्शन अठारा और इंकम टूपीए अथा तो वही रिपीत हो निया उसमें कोई फरक नहीं ठीक है ना अगर बाइचांस बेटा हमारे पास में वह नॉन डेप्रीशेंबल थो बिटा नॉन डेप्रीशेबल में आप इंक तो आप उसे कहा ले जातों कियोंकि नॉन डेप्शन मतलब लाइक लेंड तो मैंसर वन तो बोलते कमी कर दो सौ लाक की लैंड दसलाग ग्रांड मिली नभे पे दिखा दो मैंसर बन मैंसर टूम्हेंड को डेप्शाट नहीं करना मशीन दी को जैसे अभी किया वो कर रहें तो उसकेस में उसे कैप्टर जब में दिखा दो उसे कैप्टर जब में दिखा दो यह होता है अगला होता है बेटा इसी में अगला होता इसमें जब कल को ग्रांट को रिफंड करना पड़ जाए मैंने क्या बोला कल को जब ग्रांट को रिफंड करना पड़ रिफंड का मतलब होता है बेटा आपने गौवर्मेंट की कुछ कंडिशन को वाइलेट कर दिया तो गौवर्मेंट बोला हमारे पैसे वापिस करो तुमने तो कंडिशन को ग्रांट नहीं देनी तो हमारे पास में यहां पर में बेटा जब भी रिफंड होगा कहते है रूटीन की आइटम नहीं है कहता है जो आपके पास में रिफंड हो रहे हैं वह रूटीन की आइटम थोड़ी नहीं वह बहुत रियर केस में होता है या रिफंड बहुत रियर केस में होता है तो कहता है उसे ना अपने एक्स्टॉर्डनरी आइटम मानना है कहता है जब रिफंड होगा न तो वह कि आपके पास में method कौन सा follower है पहला दूसरा question में ज्यादता रेंटरिस मांगता है या treatment मांगता है अब आपके पास अगर fix asset वाला case है तो बेटा अगर method 1 follow कर रहे थे तो हमने asset को कम किया था ना कहता है asset की value को ही बढ़ा दो increase the value of asset increase the value of asset आप asset की value को ही increase कर दीजिए okay sir asset की value increase कर दिया और कहते हैं अब यह depiction भी तो change होगी क्या पिछले सालों के भी change करेंगे ना रहे बाबा ना आज चेंज हुई ना asset की value तो आज से change कर देंगे तब entry तो डाल रहे हो fix asset to bank और आज से आने वाले सालों की depiction भी change कर देंगे so depreciation on the revised book value prospectively future के years की depiction भी change हो जाएगी किसकी future के years की depiction भी change हो जाएगी तो उन्होंने बोला आज entry डालोगे fix asset to bank क्योंकि asset कम किया था उसी बड़ा पिछले सालों की depiction बीद गी उसे कुछ निकरना आने वाले सालों की change हो जाएगी आने वाले सालों की change हो तो question देखा तो मैं आपको मैं इससे related तो हमारा जो question चल रहा था वो उसी में आगे बात करने जा रहा हूं उसी से related machinery ख्रीटी जैसे 80 lakhs की लाइफ सार साल ती रेज़ेल याट लाग थी ग्रांड मिली थी 32 यही हमारा तो बेटा एंट्री क्यों होगी machinery to bank होगी पंड के समय अगर method 1 फॉलो हो रहा है अब बेटा सवाल उठा हमारे asset पे depiction निकलेगी कैसे बेटा उसके लिए मुझे आज की date की उसकी value चाहिए पहले आज की डिट की तो मैंने 80 का बेटा asset खरीदा था 32 की grant मिली थी तो 48 पी लिए था फिर मैंने दो सालों की depiction लगाई थी 10-10 लाग जो आपने मुझे बताई भी थी तो 10 लाग के इसाब से 20 और माइनस होके 28 पे रह गया वो दो सालों बाद वो 28 का दिख रहा है किता हो और अब आपने refund की entry डाली तो 28 में 32 एड होके वो कितने का पहुंच गया 60 का हो गया वो बास समझो 80 का था ग्रांड मिली 32 की हुमने कम करा 48 रह गया उस 48 को आठ लाग की रेजियोर वेलू और चार साल की लाइफ मानते हैं हमने 10 साल की चिक्ष निकाले जो पहले साल भी लगई दूसे साल लगई 10 और 10 कम करने से आज वो कितने पास में रेजिजल वेल्यू से तो तो 60-8 divided by 2 26 लाग से आपके पास में आपकी डेप्शन हो जाएगी 26 लाग से आपकी डेप्शन हो जाएगी ठीक है इस मेथड में इसे निकालने का एक असान तरीका भी होता है आपकी पहले जो डेप्शन चल रही थी वो 10 लाग तो चली र हो जाएगी क्योंकि 10 तो जो पहले थी वो तो ही आपकी वैल्यू जो बढ़ाई आपने उसे बच्चे में दो साल हो बाढ़ना है तो आपकी डेप्शन 26 लाग हो जाएगी कि देखा पर यह सिर्फ चेकिंग के लिए आपने करके पूरा ऐसे दिखाने जैसे मैंने सॉल्व क क्याता है अगर अपके पास में में तू फॉलो हो रहा था क्यातर अगर में नुसाल में तो खतम हो गया हो तो जो एक्सेस रिफंड किया जो एक्सेस रिफंड किया उसे पी एनल मिले जाओ तो एंट्री डालो सिंप्ली डेफट गौर्मेंट ग्रांट टू बैंक डिफरेंस गया पी एनल गूर्ट तो रिड्यूस कर दो डेफट इंकम को यह अगर नॉन डेप्रीशेबल था तो कैप्टर ज चाहीं हो एउन नहीं तो हमारे पास में एक्सेस को कहां से ले जाएंगे फिनल से रूट कर देंगे तो हमारा जो कोश्चन था इस इस चलते हैं अगर यह डाण में था अब में कितना बैलेंस बचा था सर अमें 32 की ग्रांट मिली थी 32 की ग्रांड मिली थी हमने इसे डेफट में दिखा है हमने इसे चार सालों बाटना था तो आठ और आठ करके दो बार हमने कम कर दिया एक बार आठ से इंकम पीनम लेके एक बार आठ से कम कर दिया तो 16 का बैलेंस बचा है आज इसमें दो सालों बाद इसमें 16 का बचा है तो 16 यह हम पने पास में क्या करेंगे डेफट गॉर्मेंट ग्रांड 16 पर टू बैंक कर रहे है थरी टू बाकी गया बाकी गया पीनम में रिफंड के केस में हमेशा अकाउंटिंग ट्रीटमेंट भी जरूर बचा के आएंगे कि अगर मैथ फॉलो हो रहा है तो एसेट की वैल्यू बढ़ानी है एंड डेप्रिसेशन प्रवाइड करने रिवाइज बुक वैल्यू पर प्रोस्पेक्टिव ली अगर मैथ टू हो रहा है तो अकाउंटिंग ट्रीटमेंट बताने है कि पहले यूटलाइज करो जो डेफट गॉर्में करने डेप्शन पर फरक पड़ेगा तो हमारा जो असी लाग का एसेट था वह आठ लाग माइनस रेज़ेवल को चार साल अठारा लाग की डेप्शन थी आज वह 44 का दिख रहा है मतलब दो साल की डेप्शन वह आज 44 का ही दिखेगा तो आपकी फिक्सेट की वैल्यू अभ उतनी है इसमें कोई फर्ख नहीं वह अपने उसको लिकिए नहीं चल रही है जैसे पहले चल रही किम का क्योंकर हमने उसको फरक नहीं डाला है थिके ना थो वह चीज़ की वज़े से उसकी वेल्यू इसमें कोई कोभी फर्क नहीं आएगा ठीके बात ये सर क्या अबात समझ आई मार को सदेन बेटा अगले कोश्चन पर आते हैं ये और कोश्चन आता है जिसमें पर credit करी cost of asset को तो grant मिली और cost of asset में ले गए तो जब grant मिली और cost of asset में ले गए तो मुझे यह बताओ आपके पास में आपके पास में grant मिलने के बाद जब cost of asset में ही ले गए थे आप तो उस case के अंदर में तो यह method no.1 नहीं हो गया answer क्योंकि cost को कम कर दिया method one कहता है मशीन की लाइफ पांच साल है डेप्रिजेशन 20% डवलुडीवी मेथड है ओके स्टेट लाइन नहीं है हां स्टेट लाइन डवलुडीव कम्पनी को रिफरंड करना पड़ा सारा पैसा दो एपरेल 2019 को नॉन फुल्फिल्मेंट की वेज़ से जो अमारी कंडिशन लगी ती उसकी वेज़े कैसे डील करोगे रिफरंड की वज़े से अब बेटा यहां डवलुडीवी एसले हम बात करें तो हमें पहले उस दिन की वेल्यू ची होगी तो दोजार सोलह में एपरेल मिली थी दोजार उन्नीस अप्रेल में तो तीन साल की लगी तो 500 में से 100 माहिने सो तो 400 रहे पहले साल की डेप्षण 20% 80 कितनी रहे की 320 में 20% 64 क्योंकि WD method कितना रहे के 256 256 में 20% 51.2 तो इतना दिख रहे हैं तीन साल बाद आज इतने का दिख रहे हैं और हमने रिफंड दो एपरेल को कर दिया एक दिन बाद तो अगर यही मही में जून में जुलाई में अगस्त में कर रहा होता तो चाहिए आप उतने आप यहां पर में फालो हुआ क्योंकि हमने वेल्यू कम करी थी तो वैल्यू इबड़ा देंगे ना तो रिवाइस वैल्यू कितनी होगी 304.8 और अब डैप्शन कितनी लगेगी 304.8 पर प्रोस्पेक्टिवली ओबर दा रेज्वल्य वैल्यू अब यहां तो इस साल की आएकि 304.8 पर 20 परसेंट पूरे साल की तो पूरे साल की आएकि 304.8 ठीक है न हो तो कोश्चन आपके पास यहीं पर में खटम हो जाता है देखो इसमें सच कुछ भी नहीं आगी था इसलिए बताया गया क्योंकि आपके पास में इसमें डवली वीजा था बच्चे को एक बार आइडिया होना चाहिए बिटा अगर कोश्चन जब तक आपको दोनों मैथन नहीं लिखके देगा प्लीज मेरी बास समझेंगे नाम नहीं लिखेगा कौन सा मैथन फोल और तो आपने अपनी ट्री पंड होने पर आपने डूनों समय बताने दोनों मैथन नहीं मैसरण वन मैसर्ट टू करके ही लिखना अगला आता है आपको अपने पास में अगर ग्रांट रिलेटेट टू रेविन्यू है रिलेटेट टू रेविन्यू का मतलब हो गया मालो किसी रेविन्यू खर्चे के के लिए मालो स्टाफ की medical facilities है उनके लिए government ने grant दी तो यहां पर में क्या करेंगे सर यह तो revenue purpose के लिए आगी न क्योंकि medical facilities का employees के लिए उसके लिए तो यहां पर clear हो गया कहता है करो या तो जैसे हम asset में से कम करते थे आप खर्चे में से कम कर दो या income side पे दिखा दो separately अधर income के अधर मां income side पे दिखा दो या अपने आपके पास में कम कर दीगे ठीके ना तो income side पे दिखा दो या खर्चे में से कम कर दो और P&L account में systematic basis पे जाएगा to match with related अब माल लो grant government ने जो दी वो एक करोड की दिए और का 5 साल तक medical facility का खर्चा करते रो अब यार 5 साल के कठा दे दिया अगर मैं बराबर बराबर भी बोलता हूं तो मैं P&L में जो लेके जाओंगा चाहे खर्चे में से कम करूंगा चाहे income side पे दिखाऊंगा वो तो उस साल क करोड करोगे अगर वो एक साल के लिए मिली थी पर वो मिली है 5 सालों का खर्चा करने के लिए employees के medical के लिए तो उस case के अंदर में उसे deferred government grant में रख देंगे और P&L में उतना ही लेके आएंगे चाहे खर्चे में से कम करो चाहे income side पे दिखाऊंगा बट जितना उस साल का ब और बाकी P&L ले जो तो उसमें कोई दिख्वर नहीं है वो वह सेम चीज है आपके पास में जैसे हमारा है तो उसमें वही चीज आ रहे कि आपके पास में क्या पहले जितना रीफट में पढ़ा उतना यूछ हो गया अगर पढ़ा है नहीं पढ़ा तो सारा पेल में जा चुका प्रिफर्ण के समय सारा पेनल डाल जो तो उसमें वहीज आने आपके पास उसमें वहीज आने ठाखे ना तो यह हमारे पास में जनल कोश्टन भी है कि जैसे ग्रांट मिली बेटा आपको पांच हजार लाकी ये जनल कोशन पर बनता है पिछले साल मिली थी वैसे तो किसलिए welfare activities के लिए welfare activities के लिए to be carried on by the company for its employees ठीके ना तो हमारे पास में यहां पर उसने बोला grant मिली है 5000 लाग की किस परपस के लिए medical facility के लिए इंप्लोई की welfare activities के लिए ग्रांट कंडिशन प्रिस्ट्राइब करें और पुरे का पूर अब यहां पे रेटमेंट में सीम्पल सी बात होरह रही है जब clicking का refund होगा ग्रांट का refund होगा तो यह अपने आप में आइटम है पहले उट्लाइस कर लो जितना अगर डेफट में पड़ा है नहीं पड़ा तो सारा पील जो भी दिफरेंस है तो यहां तो पिछले साल की मिली थी सारा पिछले साल ही रिकॉर्ड कर ली इंकम तो आपका सारे का सारा इस साल लॉच हो गया यहां पर यह बारा के साफ से ग्रांट को कई बारिफंड करना पड़ सकता विकॉस कंडिशन सा नॉथ फुल्फिल गॉवर्मेंट ग्रांट बिकम्स रिफंडेबल गूट एक्स्टॉर्डिनरी आइटम होती है अमाउंट रिफंडेबल रिलेट लोगला काँ दिक जाएगा पीएनल में दिख जाएगा एक्स्टॉर्डॉर्ड्याइटम के तौर पे ढ़ने जो बताने हैं सिंप्ली कंक्लूजं kya बताना है कि अगली बेटा कौन सी ग्रांट आती है अगली बेटा आपके पास में ग्रांट आती है विच फ्र फ्रमोटर कॉंट्रिबुशेट ना प्रमोटर फोन वह सब्रिशिट कॉन्सी है वह कहता है असी घ्रांट है जहां प concerts पैसा दिया ना दे हैं एक दरीके से चैपिटल बिजनस में इनफ्यूज करी जाती है उस तरीके से उन्हें पैसर लाला किसी स्पैसिफिक एसेट के लिए डाला बिजनस के ओवरॉल प्रोजेक्ट के लिए डाला ओवरॉल इन्वेस्टमेंट करी उन्होंने आपने फैक्टरी सेटप करनी है बैकवर्ड एरिया में उस फैक्टरी के लिए आपको सौ करोड चाहिए गौवर्मेंट कहते हैं 20 करोड हम देंगे आप 80 करोड़ी एक्कूटी डालो तो वो किसी एसेट के लिए वो पूरे प्रोजेक्ट के आउट ले या कॉंट्रिबूशन टुवर्ड्स टोटल कैप्टल आउट ले तो यह आपके पास में इस चीज़ के लिए तो रेफरेंस चुझा तो टोटल इंवेस्टमेंट अडेटेकिंग या आपकी कॉंट्रिबूशन टोटल के लिए अब यहां पर एक्जाम्पल के त जाएता है कैपिटल रिजर्व में कहां लेकर जाएंगे वैटा कैपिटल रिजर्व में लेकर जाएंगे जो यह मावंट मिलेगा जाएगा कैपिटरिबूशन सब्सक्राइब और साथ की साथ वे श्मीन और चीज आती है इससे डिविडेंट नहीं बाठ सकते हैं नाहीं इंकम बना सकते हो पीनल में क्योनकि ये capital purpose के लिए पैसा मिला फिरिच्ट के लिए पैसा मिला त्यांव मरें बढ़ाय और इसे डिविडेंट बाइं ये तो इसे ना इंकम बाण सकते दिन रूप में ये project के लिए पैसा मिला तो यह आपके पास में क्या है यह हमारे पास में बात आती है यह पार्ट को अगर इसका रिफंड होगा तो क्या होगा सब्सक्राइब कर देना कि सिंपल दी बात है अगर कल को वाफिस करना पड़ गया तो पैसे मिले तो एंटी के डाली बैंक टू कैप्टर सब्सक्राइब और इसमें लास्ट एक और आती है वह थिया बेटा नौन ग्रांट नौन मोनेटरी ग्रांट नौन्मोनेटरी कहता है ग्रौर्मेंट ऐसेटबर ह cert य खुश कर दो अगर रिकॉड कर दिया लो पकड़ो मशीन हम तुम से कोई पैसे नहीं लेगे तो आपको मेरी जेप से कोई पैसे नहीं एकला मैं क्यों दिखाऊंगा बेटा इसे चैंडर बोलता है के लिए दुक्रोय में ता नॉमनल्य वेल्या देखा आपरन करने अब मार पास एक और कोज़िशन आगे में जंर्र सा कोजिश्वन आठ पाइप समराट लिमिटीड ने बिजनस सेटप के एक बैकवर्ड एरिया में जिसकी वैसे सब्सेड़ी मिलेगी 25% टोटल इन्वेस्टमेंट तो जितने की इन्वेस्टमेंट करें उसका 25% आपको सब्सेड़ी मिलने वाली है ठीक है ना फिर आपके पास में यहां पर में क्या आत है क में एंवेस्ट कर सकते यह तो प्रॉटम लाइन का मतलब हो गया बेटा आपकी और शक्रॉटी ने पैसा कर सकती है यह प्रोजेक्ट के लिए तो प्रोजेक्ट के लिए बिटा आपके पास में पैसा मिल रहा है तो इसे अल्टीमेटली आपका कैप्टर में लिके जाएंगे क्या प्रूब करते हो कंपनी के एक्षन को बिल्कुल भी नहीं हम प्रूब नहीं करते गलत action है जी गलत action है बिलकुई क्या बताओ companies को dividend के तौर पर लेके जा सकती है ना रे बाबना नो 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 companies dividend के तौर पर distribute नहीं कर सकती है यह capital sum में ही टिका रहेगा बस यह capital sum में ही रहेगा तो जब government grants are in the nature of promoter contribution they are given in reference to total investment या contribution towards total capital outlay तो वो capital sum में जाती है विच के ना इदर भी distributed as dividend नौर reference income तो company जो है वो recognize नहीं कर सकती इसको income के तौर पर तो यह से क्या दिखाए कि capital sum में ना dividend ना ही बात खतम हो गई standard खतम हो गया topic हमारा यह वहला कलोज हुओ ठीक है ना है अलो सुरे नमस्कार तो नौर यह गई टो रिवाइस्टर के अंदर में प्रेक्टिकल पार्ट है वो हमारा चैप्टर के अंदर में cover हो जाता है बट कुछ ऐसे standard oriented चीजे है जो हमें यहां पर में सीखनी पड़ते हैं जो standard oriented questions हमारा पास exam में बनता है 5 marks तका तो उसके लिए हमें standard को यहां बेटा revise करने जारे ताकि हम इसको भी proper और अच्छे तरीके से revise कर सको पेपर में पूरे number secure कर सके इस standard से related question में पीटा यह जो standard है इसमें सबसे बात क्या आते कि investments का मतलब क्या होता है तो investment बेटा होते that are the assets जो enterprise के पास है किसलिए बेटा income आ रही है by way of dividend interest rental यह हम बैसिकली बाते सारी की सारी कर्चन chapter करते है तो में मंक्सेद आपका income को माना अगर आप shares खरीद है तो dividend income आएगी debenture bond खरीद तो interest आएगा investment property है तो आपको rental income आएगी capital appreciation जो उस asset की बेसिकली value बढ़ रही है investment की वह या कोई भी और का फायदा investing enterprise को मतलब investor को और जो हमारा stock होता है बेटा वो हमारी investment नहीं होती और उस पर AS number 2 लागू होता है जो हमारा stock होता है यह standard कहां कहां लागू नहीं होता एक छोटा सा point है जो मैं समझने वाला है यह standard deal नहीं होता बेटा with the basis for recognition of interest dividend and rental जो आता है investment का पूरे का पूरा accounting का but यह वो standard नहीं बताता है यह बताता है एस नम बताएं यह एस 13 कवर नहीं करता फिर operating या financial lease इसके लिए एक अलग सा standard है AS 19 investment जो retirement benefit plans की होती है basically उसके लिए retirement benefit को लेके एक अलग सा AS employee benefit का AS 15 तो यह उन पर लागू नहीं हो और एक है mutual funds, venture capital funds, related asset management company, banks and public financial institutions तो जो भी financial institutions उनको लागू नहीं होता तो अगर किसी bank ने कोई shares वगयरा खरीदे डिबेंच अगर बेंक पे standard लागू नहीं होगा बेटा उनके लिए RBI ने अलग से नहीं बना रखिया है माई भाप ने, अगर हमने अगर bank के shares खरीदे, SGFC bank के हम पे लागू यहां तुमार पे लागू होगा मैंने अगर mutual funds करीदे, अगर bank के shares करीदे तो मेर पे लागू होगा बेंक ने अगर कोई investment करी तो bank पर लागू नहीं होगा क्योंकि उनके लगश्य नहीं होगा फिर बेटा forms की बात आती है forms का मदब है किस किस तरीके से देखा जाता है तो कई बार हम बोलते है investments को देखने का नजर्या होता है physical existence बेस्टे तो कई बार कुछ investment की physical existence नहीं होती और भी certificate बारा से रिप्रेजेंट होती है like shares होगे और कुछ की physical existence होती है like building तेम तरीके से कुछ investments की active market exist करती है जिनसे उनकी market value derive हो सकते है जो licit company के जैसे shares करीज हो तुमाँ easily market value पता चल जाएगी और जो बाकी है उसमें active market exist नहीं करती तो आपको दूसरे तरीकों से उनकी fair value निकालने ही पड़ती है तो यह एकाता है investment property that is investment in land building तो अगर आपने land building में investment करी है और वो business purpose के लिए नहीं है डिसके लिए किसली के लिए investment purpose के लिए जिसे आप rental income कमाऊगे उसकी capital appreciate होगे तो वो investment property होता है अब यहां पर इसकी valuation को लेके इसे किस पर दिखाने यह standard नहीं बता था यह standard पता है simple बात क्या बहुता है यह standard कहता है जो AS 10 में बेटा हमें cost model सीखते है यह कहता है उस पर वो लागू हो जाएगा simple सी बात है तो investment property होता है investment in land building which are not intended to be occupied substantially for use or in the operations of the enterprise तो हम अपने business में use नहीं कर रहे हो उसको ठीक है बट हमारे वो investment करी है तो जिससे rental income आएगी capital appreciate होगी value होगी और इस पर हमारी accounting कैसे होगी cost model जो AS 10 कहता है तो हमें AS 10 का cost model इस पर apply करना होता है ठीक है ना तो इसको लेकि हाँ पर standard और कुछ बात नहीं करता फिर classification हम कैसे करते बेटा एक होती है current investment एक होती है long term long term मतलब non current current वो है जहां पर हमारी intention जो है अगर हम कोई चीज़ खरीद रहे हमने shares करीदे adventure के दे हमारी intention यह investor की कि हम उसे एक साल के भीतर बेच देंगे तो वो current है और अगर हमारी intention है कि हम एक साल से ज्यादा पिरिट के रखेंगे तो long term हो जाती है तो बाइट नेचर रेडिली रिलाइजेबल एन इंटेंड इंटेंड वी ओल्ड फॉर नॉर्ड मोर देन वन यह तो बेसिकली क्या हो गया up to 12 months up to one year तक अगर हमारी intention है और क्यी आपके पास में पशकर हो points पर में सिंपल सी बात होती है जिस प्राइस पर आपने खरीदता है अगर कोई खरीदने का खर्या अकुछ के ने ना कमप्रों of securities issued इसका लेके कोई question नहीं आता तो जो आपने issue करी shared अपनी company के उनकी fair market value या fair market value of investment acquired तो जो आया उसकी fair market value या जो दिया उसकी fair market value दोनों में से जो clearly evident है जो दोनों में से जादा आपको बहतर पता है ठीक है न और वो उस दिन की value देने है जिस दिन transaction नहीं है और fair market value देखनी है market value ना कि उसकी किताबों की value ठीक है जी जनरल साब का नहीं है इसको लेके question नहीं होता जो main बेटा बात आती है जिसको लेके मैं questions की बात करूँगा वो ये दो इसमें main मुद्ध है एक valuation को और एक reclassification का तो पहले हम valuation की बात करते है तो बेटा हमें year end पे किस value पे दिखाना है which is दोना ऐसी carrying mode तो बेटा current investments का नियम है lower of cost and fair value लेपर fair value की जगव market value इतने बात एक है हमारे लिए भी यहाँ पे तो cost और fair value whichever is lower lower का principle क्यों होना बेटा conservation के वैसे अगर नुकसान की संभाव नहें fair value का हमें तो नुकसान record कर लो अगर फायदा की उमीद है तो फायदा record मत करो फायदा तभी record करना जब होगा तो वैसे इसको लेके para number 31 बोलता है rule और पर इसमें एक छोटी सी चीज आते है सर लोर तो बहुत तरीके से देखा जा सकता है मतला बेटा यहां पर ना अलग अलग तीन तरीके बनते मेरे साथ समझेंगे तो मैं आप से बात करने जा रहा हूँ यह मैं current investment में आपके साथ बात करूँगा कि current investment हमारी है तो उस case में lower कैसे देखना है तो मैं standard क्या बोलता है तो मान लीजिए अपने equity shares खरीदे वे दो अलग अलग A1, A2 और mutual fund भी खरीदे में MF1, FF2 हम तो खरीदी सकते हैं ना mutual fund वालों को इस channel लागुन होता है मेरे पर तो होगा ना अगर मैंने investment करिए ठीक है ना उसमें doubt मत रखना तो cost दी है market value दी है और मैंने क्या लिया सबसे पहले lower ले दिया तो individual lower लिया 50 of 60 का 50, 75 total होगा 125 ये बहला और 30 और 25 में से 25 40 और 48 में से 40 और total होगा 65 अब बेटा मैं lower देखना कितने तरीके से lower आता है तीन तरीके से lower देखा जाता है पहला lower है जिसे हम बोलते है बेटा individual या script wise मतलब मैंने AK का individually lower देखा बेटा जब मैंने AK का individually lower देखा तो उसे बोलते individual basis script wise basis तो equity वालों का total था 125 mutual funds का 65 तो answer बन गया 190 ये होता है individual basis ये बिलकुल permitted है मतलब ये lower करना ये अच्छल में सबसे बेस्ट सरीक है एक lower का देखने का कि आप individually एक एक अपने पास में security को चेक कर रहे हैं दूसरा हाथ है बेटा category wise category wise में क्या पूरा equity shares को देख रहे है total cost versus total market value तो इन दोनों में से lower क्या है 135 mutual fund 70 और 73 whichever is lower 70 तो lower क्या देखा पूरी category of equity, mutual fund, mutual fund, preferential, पूरी category of adventure जैसे भी है तो पूरी category को देखा उसमें जितनी मर्जी हो 2, 4, 5, 10 कंपनियों के हो तो इक अठे में देखा तो total है 205 यह permissible है, बिल्कुल यह भी permissible है इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है तो standard हमें कहता है lower ले सकते हैं individual basis पे भी category wise भी वैसे दोनों में से ज्यादा better is individual basis पर एक और lower होता है वो होता है total cost ले ली तो यह total cost हुई total value हुई 208 और दोनों में से lower क्या हुआ 208 बेटा यह होता है global basis global मतलब overall basis पर यह permissible नहीं है यह allowed नहीं है, standard इसको बिल्कुल मना करते हैं, तो global is not allowed individual basis allowed है यह category wise allowed है और उसमें से better individual basis है बट global permissible नहीं है यह हमारा rule है, किसका valuation जब हम करते है lower of cost or fair value in case of current investment lower can be taken on individual basis rip wise basis और category wise बट not on the global basis, ठीकिए नो long term का जो नियम है बेटा, यह para number 32 कहता है current का para 31 नहीं, इसका long term का para 32 वो कहता है, usually carried at cost तो इस हम किस पर दिखाते है, cost पर क्योंकि लंबे समय के लिए रखा है, market value तो उपर नीचे होती रहती है, तो इसलिए हम उसकी वाई से loss ने record कर सकते है, आज कमे कल को बढ़ जाएगी हमने तो 2-4 साल के लिए रखा है, पर इसमें exception है, वो कहता है, अगर जो गिरावट हुई है, आज market value fair value कम हुई है, वो other than temporary है, other than temporary का मतलब permanent decline है, अगर जो गिरावट हुई है, वो permanent nature की decline है ना, तो उस case में आपको reduction को अपने pass में charge करना है, तो आप provision नहीं, आप नुकसान record करिए, तो मतलब अगर किसी कंपनी के आपने shares करीद है, बोड़ी बहुत ही market value कम हुई है, कोई दिक्ट के बाद है, पर अगर significant हुई है, और वो इस वज़े से है, कि permanent, permanent decline का मतलब मानलो, उस company को cash losses हो रहे है, उस company का cash flows नहीं है, वो company बहुत बड़ा case हार गई कोई, मतलब these are certain indicators, उसके पास assets वगएरा जो है, वो negative network चल रही है, उसकी basically, तो वो सारी चीज़े आ रही है, तो उसको बहुत भारी मात्रा में losses हो रहे है, तो यह सारे एक indicator से जो यह show करते है, कि उसको permanent nature का decline हो, वो company अब 2-3 साल तक भी हमें लगता है, नहीं खड़ी हो पाएगी, यह routine का temporary नहीं है, वो लंबे समय के लिए है, तो उस case में अगर loss है, तो उसको आप provision बना दीजे, उसका loss record कर लिए, तो यह long term का नहीं हो, normal rule at cost, पर अगर permanent decline है, other than delivery, तो loss record कर लो, current में तो आप सीधा loss अगर बनता है, तो record कर लो, lower of cost और carefree, तो बात यह खतम हो जाती है, इसी से related, मैं reclassification पर बाद में आता हूँ, मैं आपको पहले एक दो questions कराता हूँ, तो एक general हम questions कुछ देखते हैं, यहाँ पर किस प्रकार से आती है, तो Messers Active Builders Limited ने investment करी इंदा shares of another company, एक और company के shares खरीदे, 31st October को कितने में 4.5 लाग से, it also earlier, कभी उन्होंने पहले gold खरीदा था 5 लाग को और silver खरीदा था 2.25 सोन और चांदी खरीदे, 31 March 19 को खरीदे, इन सब की market values, year end पे जो है, वो दे रखी है, shares, gold और silver, कह रहे हैं, बताओ इनको कैसे show करेगे in the books, तो बेटा, year end पे, तो बेटा, shares के case में मारा answer क्या बनेगा, 450 के खरीदे तो market value 375 रहेगी, हम 375 पे दिखा देंगे, अरे या, रुको जरा, थमो जरा, बेटा, जब बेटा, किसी ने बोला कि यह current investment है, यह तो आपने माना, तो हमें दोनों देने है, अगर current है, तो lower of cost or fair value होके 375 बनेगा, पर अगर long term है, तो cost पे दिखाते हैं, unless permanent decline हो, तो हमें basically, बेटा, यहां permanent decline हो, ठीके न, तो उस case के अंदर में हमारे पास, बेटा, valuation जो है, वो normal तरीके 375 हुई, बट अगर long term है, तो 450 है आ जाएगा, ठीके न, second, gold और silver, बेटा, sona, chandi, या, government securities, यह तीन ऐसे चीज़े, जिसे generally, हमारा institute कहता है, और हम भी एक general बात करते है, कि gold, silver, government securities, या ऐसे चीज़े, जिन्हें हम normally as a person, हमेशे एक लंबे समय के लिए खरीत है, मुमी पापस उन्हां खरीते होंगे, उनका मकसद है, आपकी जब तक चादी ने होगी, तब तक के लिए रखेंगे, एक तरीके से, लंबे समय के लिए एक साल तो वैसे हो गया, तो long term ही तो है, वैसे कह रहा हूँ, तो हम उसे generally long term ही मानते है, आपने दोनों देने मुझे तब भी कोई दिखर नहीं, तो gold and silver are generally purchased with intention to hold for long term, until unless की question कुछ और बोलते, तो इसमें आपको किस पर दिखेंगे cost पे, वैसे भी इन दोनों की market value बढ़ी ही दी है, तो आप चाहे current मानते है, चाहे long term मानते है, answer cost ही आना था, तो investment जो है बेटा वो इतने पर दिखेंगी, जो cost पे आ रही है, तो कि NRV बढ़ी ही दी है, तो finally आपके पास में यह answer आ जाएगा, यह हमने बता दिया, तो share में हमेशा दोनों answer दे, और gold, silver में you can go with one answer which is long term, तो general question था, तिर अगला question आता है, X limited ने investment करी रुपीज 500 lakhs की, इन्द एकुटी शेयर था वाई लिम्टी, 10 जन्वरी को, realizable value उसकी अब रह गई सिरफ 200 lakhs, 500 lakhs के share करी दे थे हमने, अब सिरफ वो value रह गई 200 lakhs, क्योंकि वो company एक case आर गई, patent right का, ठीक है जी, हमारे पास में X limited, वो आपके पास में रोज लिम्टी लिख रहा है, वो X limited है, और Y limited, वो follow करते है, financial year को accounting है, कैसे reduction को record करेंगे, तो बे किस पर depend करेंगा, investments current है कि long term है, current है तो किस पर आएगा, current है तो 200 पर आजएगा, long term है तो किस पर आएगा, cost पर अगर permanent decline हो, क्या है permanent decline वैसे लग रहा है देखने में, हाँ sir, क्योंकि एक तो value बहुत गिर गी और उसने लिखा है company patent right का case हा रही है, तो इंडिकेटर है kind of permanent decline का ठीकिना, तो nature of investment पे depend करेगा, nature of decline पे depend करेगा, तो महार पस अगर long term के लिए decline temporary है, तो reduction record नहीं होगी, और cost पी आएगी, और अगर permanent का है तो PNL में जाएगा, और अगर current है, तो reduction जाएगी आपकी PNL में as current investments को cost और fair value विचरल देख से, यहाँ values नहीं थी, आप लीज आंस अगर यह decline temporary है, तो हम 500 पे दिखाएगे, तो अगर यह decline temporary है, तो हम 500 पे दिखाएगे, तो फिर हम loss record कर लेंगे 300 का और कितने पे दिखाएगे, 200 पे दिखाएगे, तो आप बहुत clear ली लिखो, मैं तो फिर भी कह रहा हम one-sided हो सकते decline permanent लग रहा है, बड़ आप दोनों दे द लेंगे, जब तो कोशन खुझ ना बोले हम रिस नहीं लेते हैं, हम सीधा पता देते हैं, ठीक है ना, फिर अगले वाला कह रहा है, एक unquoted long term investment है, जो बुक्स में दिखरी है 2 lakh में, तो यहाँ अप assumption की बात खत्म होगे, लिख दिया long term है, लिख दिया long term है, जो company के published accounts पता 20,000 से ज़्यादा हमें realize नहीं होगा, इसका खरीदे 2 lakh में, बदाओ इसको कैसे deal करोगे, तो क्या यह permanent decline लग रहा है, यह current की तो बात ही नहीं करेंगे, क्योंकि question ने लिख दिया कि कौन सी investment है, long term है, तो यह long term है, तो बेटाब current का मुद्दा ही अडगा, long term है, at cost, पहले provision इसको applicable हमेशा, कि long term investment to be carried at cost, however if there is a decline other than temporary या permanent decline, तो provision हमने बनाने है, reduction की, ठीके न, तो यह नियम है, और फिर हम लिख देंगे कि यहाँ पर ऐसा लग रहा है, कि यह आपका decline जो है, वो permanent है, क्योंकि cash losses होए, तो हम loss record करनेंगे 180 का, ताकि वो 20 पर आजा, तो पहले principle ही लिख इस case, facts of the case, clearly suggest कि provision बना लेनी चाहिए, कितने की, provision कितने की बनाओ के decline, provision for decline कितने की बनाओ के बेटा, 180 की, भई 2 लाग की चीज में 180 का नुकसान record करोगे, तभी तो वो किसने पहुंचेगा, 220,000 पर आएगा, तो कि यह permanent decline आपका साफ प्रतित हो रहा है, बट अगर इसमें मैं फिर भी कहता हूँ, अगर आप यह लिखना चाहते है कि हम यह decline को permanent नहीं मान रहे, तो भी लिखने हो, permanent वाला पका लिखने है, दोनों जरू लिखने है, यह वाला पका लिखने है कि permanent है, क्योंकि main तो purpose ही वही है, question का आप समरे हो, main तो purpose ही है, तो अगर वो लिख रहा ह था, December 21 में 5 marks के, बड़ा ही, असान सा question है, वैसे, बड़ एक्जाम के वैसे तो मैंने बाकी भी exam वाले ICA study met RTP के questions है, पर कुछ जगाँ मैंने फिर भी चलो लिख दिया, Mr. Mohan ने invest करे कुछ पैसा mutual funds में information दे रहा है, चार है, date of purchase कब कब खरीदा है, वो बताया, कितने मैं ख खरीदा brokerage का कर्चा, same duty और उनकी market value बिता दी, classify करो investment को एर 17 के साफ से valuation कर दो, उचल fund की आपके पास में, विड़ा हमारा नियम पहले बता देंगे, कि current investment क्या होती है, long term क्या होती है, और valuation का rule क्या है, वो तुम पहले बताई देंगे, तो यह आपके पास उन्होंने यह applicable provisions क्या है, current कौन सी है, job to one year है, long term जो एक साल स्यादा, current का rule है lower of cost और value long term का rule है, add cost, unless there is a parameter, अब यहाँ पर में, हमने बेटा क्या मान है, वो यह आपके पास हमें assumptions पे चल रहे है, हम वो कुछ assumption ले रहे है, कि हमने इनको, पहली वाली को तो long term इसले माना, वो तो पुरानी पह यह सकते, long term का, क्योंकि वो इस ही साल में खरीद ही, अब यह सारी, rate can be current, in can be long term, हम current लेके खरें, cost के लिए क्या करेंगे, purchase cost, brokerage, temp duty, sub add कर दिया, market value आपको दे रखी है, अब यहाँ पे उसमें क्या करना है, current में तो lower देखा, तो lower यह आया, यह आया, क्यों current माना, अगर long term मानते तो add cost है, जो पहले वाला long term है, उसमें add cost, unless there is a permanent decline, तो हमने add cost दिखा, हमने माना है, decline permanent नहीं है, अगर आप यह मानते, decline permanent है, तो वो भी market value ह production जो value हुई है, वो temporary माना गया, अगर वो भी other than temporary माना होगे, तो वो उतने प्यादा, तो institute ने भी दोनों answer लिख दिए, ऐसा नहीं कि institute एई के answer लिख रहा है, institute ने भी दोनों लिख दिए, तो मैं तो हमें ऐसा suggest करूँ का आपको अगर लगता है, तो आप दोनों answer देओ, त तो वो आपके पास part हो जाता है, अब बेटा, जो अगली चीज आ रहे है, that is something about the reclassification, क्या हमारी intention, change हो सकती है, the intention किस चीज की, कि बेटा, मैं पहले सोच रहा था कि मेरी investment है current है, अब मैं मान रहा हो नहीं है, current नहीं है, long term है, मतलब मैंने पहले सोच रहा था जल्दी बेश या current to long term, वैसे इसके भी para number है, मतलब याद कने जातों कर सकतो 23 and 24 है, ठीक है, तो बेटा, नियम क्या, देखो, current to long term का नियम बड़ा असान है, current to long term में current का rule लगा दो, current का rule क्यार, lower of cost और fair value, और यब उस दिन की fair value चेक करोगे, जिस दिन आपने reclassification करी, जैसे year end पर year end की देखते हो, तो उस जिन की देखो के जिस दिन classification change करी, तो transfer admitted lower of cost and fair value at the date of transfer, तो current to long term में किस का नियम लगा, current का नियम लगा, बहुत ही असान, और long term to current में, sir, long term में तो market value देखती ही नहीं, तो इसलिए उस नहीं बोला नहीं देखेंगे, तो उसने बोला, lower of cost and carrying amount at the date of transfer, तो आँ पेर value नहीं देख रहे है, caring amount क्यों होती है, sir, caring amount होती है, book value, किताबों में कितने का दिख रहे है, वैसे अगर बोलू किताबों में आ, तो cost भी दिख रहा होगा, अगर decline कभी decline record क्या होगा, तो आज, मतलब carrying amount पे दिख रहा होगा, कम value पे दिख रहा होगा, तो basically आपक हमें cost और fair value विच्चवरी लोग रहे है, ठीके न, तो इसमें fair value नहीं देखने का, yes sir, तो अभी इसी से related, बेटा मैं आपके पास कुछ question करा था हूँ, दो questions हमें इस से related कर लेंगे, ताकि हमें बहुत clarity मिल जाएगे, तो ABC limited reclassify करना चाहते है, अपने investments को AS 17 के हिसाप से, decide and state on the amount of transfer based on the information, सबसे पहले, portion of current investment जो खरीजी थी 20 लाग की, उसे reclassify करा as long term, जो कि अब decide के retain करने का, और इनकी market value एरेंट पे कितनी है, 25 लाग, तो 20 लाग और 25 लाग, cost 20 है, और 25, तो कि current to long term है, तो lower of cost और market है, तो 20 और 25 विच्चा भी लोग, तो 20 पे दिखाएंगे, हमने नियाम लिख दिया, current to long term, lower of cost and fair value at the date of transfer, अगला, another current investment है, 15 लाग की, उसे भी reclassify किया as long term, अब उनकी market value 6.5 है, अच्छा, तो 15 लाग और 6.5 लाग, विच्चा भी लोग, सर 6.5 लाग, तो transfer किस पे होगा, 6.5 लाग, और बाकी कहां में loss record करना पड़ेगा, पहले में तो दि 8 लाग का नहीं लिखने जाते हैं, तो भी चलेगा, अगला long term to current है, तो long term to current का नियम लिख दे, वैसे आप यह जो भी नियम आता है, मालो 4-5 case है, आप question के starting में एक बार नियम लिख दो, फिर बार बार लिखने हैं, current to long term का ही है, long term to current का ही है, तो अब long term to current का क्या नियम है इसमें long term का करन मानते हैं, lower of cost and carrying amount, इसमें fair value नहीं देखने, fair value नहीं देखने, long term investments के अब जरुवत नहीं है for holding, उन्हें great classifier करना है as current, original cost 18 लाग है, बट उन्हें लेके चले गए, 12 लाग पर to recognize permanent decline, ओ, तो long term to current में, long term में बिटा, cost 18, wdv मतलब carrying amount है 12, fair value तो दी ही नहीं है उसकी जुरुद भी नहीं है, तो 18 और 12 विच्छल लाग, उसे 12 पर दिखाएंगे, जिस value के ताव में दिख रहा है, उसी पर दिखाएंगे, तो वो उसी पर दिखाएंगे, तो वो उसी पर दिखाएंगे, carrying amount मतलब book value जितने पर दिखाएंगे, एक और आपके पास question में ब दिख दिया, current to long term का ही, long term to current का ही है, ठीकिना, अब portion of long term investments खरीदे थे एक मार्च को, आज reclassify करने है current, original cost वैसे इंकी 14 लाग है, पर इन्हें by 2 लाग का अपना नुकसान record कर चुके पहले, तो 14 के खरीदे थे 2 लाग का decline record किया था, तो कितने में दिख रहेंगे, 12 में, तो market value का role है, नहीं sir, long term to current में cost और carrying amount whichever is lower है, book value तो 12 लाग पर आएगा बिटा, तो हम carry किस पर करेंगे, 12 लाग पर, market value का कोई relevance नहीं है, फिर another portion of long term खरीदे थे, आपके पास में reclassify करने current, original cost कितनी थी 7, but return down 2 रूपी is 5 लाग, तो दिख ही 5 पे रहे, buy नहीं अब, 2 है, तो म market value का लेना देना नहीं है, in case of long term to current, प्लीज इस चीज को याद रखेंगे, ठीक है, फिर अब current आगया, 2 current के, portion of current investment खरीदे थे 15 को, मार्च को 7 लाग है, आज long term आने क्योंकि company ने चाहिए, रिटेन करने का, market value year end पे 6 ती और आज 15 जून को 8 है, तो बेटा, किस दिन की market value द देखनी है, सर, जिस दिन transfer हो रहे है, तो transfer हम 15 जून को कर रहे है, तो उस दिन की देखनी है, तो हमें 7 लाग को compare करने है, पेटा, 6 से नहीं करना, तो 7 और 6 लाग, whichever is lower, 7 लाग, तो हमें 7 पे दिखाना पड़ेगा, transferable meter 7 लाग, तो कि पेर वेल्यू से वो कम है, जिस दिन transfer रोज दिन की, किसी और दिन की नहीं, अगें, another portion of current investment 4 लाग है, reclassify किया long term, market value दे रहे, year end पे 3.3 थी, आज 15 जून को 3.8 है, मेरे लिए ये रेलिमेंट नहीं है, ये रेलिमेंट है, तो 4 लाग और 3.8 विच्चार लिए 3.8, तो reclassification किसम में होगी 3.8, reclassification किसम में होगी 3. 3.8 लाइन में, तो जिस दिन transfer कि, यहाँ पर और भी dates का दे रिया था, confused करने के लिए, इसलिए question कराया, तो नियम बड़ा दिमाग में clear हो, cost or carrying amount, whichever is lower, जिस दिन का transfer लोंग term तो करने हो, और cost or fair value, whichever is lower, उस दिन का, जिस दिन transfer कर रहे हो, current to long term में, ये हमारे नियम है, ठीकि अब इटा, इसी में, चार्ट पर भी आता हूं, दो छोटे-छोटे points थान है, disposal का मतलब क्या होता है, disposal का मतलब होता है, investment बेचना, तो वैसे हम questions जब करते है, वहाँ सिखते है, disposal में होता है, जब हमने investment को बेचा तो, जो भी बेचने का profit loss है, कहां जाता है, sir, PNL में जाता का है तो, कलको अगर वो permanent decline के वएसे loss record किया, और अगले साल जाकर उसकी market value फिर से बढ़ गी, तो आप उस decline को reverse कर देंगे, एक general बात कहता है, तो मानलो मैंने अपने पास में share खरीदा था, 100 खा, आज market value 40 रह गए और वो permanent decline, तो मैं 40 में लिए आउंगा, और लंबे समय के लिए, तो 60 का loss record किया, कल को जाकर लेट से उसकी value 55 होगी अब market value, by chance value बढ़ गी, तो आपने 60 का loss record किया था पिछले साल, इस साल 15 का increase record कर सकते हो, 47, क्योंकि वो तो loss को reverse कर रहे हो, cost से ओपर वे नहीं लेके जा रहे, 100 से ओपर नहीं लेके जा सकते है, पर जितने पिछले वाल provision बनाई थी, उतनी को reverse कर सकते हो, अगर by chance market value कल को बढ़ जाती, तो reduction in carrying amount is reverse, when there is a rise in the value of investment या permanent decline अप नहीं है, by chance वो permanent decline पिछले साल लग रहा था अब नहीं लग रहा, तो आप बढ़ा सकते, ये general समझने के लिए questions में point नहीं होता, मैंने मिटा आपको यहां पर chart भी द current होती है, up to one year, long term होती है, more than one year, खरीदने का जो भी खर्चा आ रहा है, वो add हो जाएगा, exchange में, जो भी fair market value of shares acquired, investment acquired यहां, जो भी चीज दे रहे हो, whichever is clearly evident, right shares से related हम यहां लिखावा जरूरे chart में बढ़ा हम इसके questions पूरे chapter में करते है, practical वाले में, तो यहां role नहीं है, यहा या category wise, but global permitted नहीं है, long term को cost पर exception के decline अगर other than temporary है, मतलब permanent, reclassification, long term to current में बेटा, lower of cost and carrying amount, basically book value, और current to long term में, lower of cost and the fair value, वो मारा, उसका है, and the date of transfer, जिस दिन ट्रांसर करा, उस दिन की fair value check करनी, उस दिन की book value check करनी है, और disposal में जो भी profit law से कहां चले जाता है, तर PNL में चले ज पूरा standard जो है, मैंने कहा था, बैली छोटा, तो कि इसका practical chapter तुम करी चुके है, हुँ तो आपका करी चुके है, तो ultimately इसलह में सिर्फ standard oriented जो मेरे को part बताना था, valuation वाला, या reclassification का, उस से related मैंने इसको करा दिया, तो आपका पूरे का पूरा standard जो है, AS number 13 क्या हो जाएगा, बैटा, revise हो जाता है, पूरे का पूरा, and hopefully आपके पास अच्छे से आपको समझ आ गया होगा, बैटा, तो इसके साथ, we are through with this, AS number 13, hopefully आपको बहुत बढ़िया तरीके से standard बैटा, revise हो गया होगा, thank you, बैटा, thank you. तो सबसे पहले हमारा पेटा सवाल यह उठके आता है कि boring cost का मतलब exactly क्या होता है, sir, boring cost का मतलब क्या सिरफ interest cost होता है, the answer is no, boring cost का मतलब होता है, जो भी आपका borrowing के लिए खर्चा लग रहा है, जो भी amount आपका related to the boring होता है, जिसमें primarily interest चाहता है, पर ऐसे नहीं कि सिरफ interest चाह और क्या क्या चीज़ है, वो भी boring cost का पाट है, so these are the interest and the other cost which are incurred in connection with boring of funds, जैसे आपके पास मेटा related charge लगे, processing piece लगती है, amortization of discount premium, आपका premium on redemption of debentures होता है, अब आपका discount on issue of debentures है, आपने कम पे issue किया, सवाला 96 पे किया, तो वो चार पे भी जो कम मिला, वो भी तो आपका वो Cancillary cost, loan लेते हैं, CA से project report बनाते हैं, CA fees charge करता है, कलको आप charge करोगे, लोगों को loan ची होगा, तो आप से project report बनवाएंगे, तो आप उनसे fees charge करोगे, तो वो भी तो खर्चा ही है, borrowing, तो वो सारी चीज़ होगी, फिर finance charges, अगर finance leads है, वो AS19 मुता आते, जो वो interest कोई finance charges के नाम स बता हूँगा, exchange difference में आपके साथ अलग से example हूँगा, नो हमारे पास बेटा हमारा standard जो है, वो एक general तरीके पर चलता है, वो rule पर जाता है, जैसे मैंने बोला, borrowing cost बेटा हमारे पास में जो है, वो हमने definition को समझा, वो हमने definition के अंदर में 4 चीज़ आई जैसे, पर कहता है, इ यह इस चीज़ पर निर्भर करेगा, कि वो boring cost किस चीज़ पर लग रही है, मेरा ध्यान सुनेंगे, ध्यान से, boring cost, boring cost आपके पास में, कि treatment क्या होगी, यह इस चीज़ पर निर्भर करेगा, कि वो जो खर्चा लगा ब्याज का हमारा primarily और अलग खर्चे जो थे, वो किस asset पर लगे, तो उस case के अंदर में, वो boring cost जो है, asset की cost में add हो जाएगा, मतलब हो capitalized हो जाएगा, सर, बेसिकली, यह qualifying asset का वर्ड इस चेंडर नियूस किया गए, जो की कहता है, ऐसा asset, जिसे बनने के लिए, substantial period of time लगता है, जिसे बनने के लिए, substantial period of time लगता है, जिसे generally हम, यहाँ आप भी basically convenience के लिए 12 मेने, पर अगर 12 से कम भी है, तो आप अपने questions में उसे qualifying ही मानेगे, अगर asset को बनने में 8 मेने, 9 मेने भी लग रहे है, तो भी वो आपके लिए qualifying ही है, questions purpose के लिए, मैं पहले ही clear कर देता हूँ, जिसे बनने के लिए substantial period लगता है, तो वो qualifying asset कहा जाता है, तो substantial period of time to get ready for users, ideally time period given is 12 मिने, आपके questions में कर कम भी लग रहा तो भी qualify है, उस case के अंदर में, क्योंकि वो facts and circumstances में depend करता है, ठीके ना, उस case में आपने क्या करना, उसे asset की cost में add कर देने, उस case में asset की cost में add कर देने, पर अगर आपका non qualifying asset के लिए लग रहा है, एक ऐसे asset के लि building बनानी चालू करें, आपने bank से लोन लिया building बनानी चालू करी, बिटा building को बनने में समय लगना है, जो loan का भ्याज है वो bank को देने, तो यह standard कहता है, वो loan का जो भ्याज है ना, जब तक building बनकर तयार नहीं हो जाती, वो भी आपके पस interest building की cost में add होगा, main standard का मकसर है, पर क खरीदी, तो उसका interest asset की cost में add नहीं होगा, तो उसका interest asset की cost में add नहीं होगा, वो non qualified है, वो ready for use है when acquired, तो वो उसी साल P&L में चला जाएगा, वो P&L में जाएगा, तो हमारा सिरफ simple सी बात है, simple सी बात है, जब तक asset बनकर तयार नहीं हो जाता, तब तक का ही interest हम बोलते, asset की cost में add होगा, जिस दिन asset बनकर तयार हो गया, लोन तो उसके बाद भी चल रहा है, उसके बाद का जो interest है वो P&L में जाएगा, उसके बाद में उसका जो interest है P&L में जाएगा, यहां पे हमारे पास में जब तक asset ready to use नहीं हो जाता, ठीके ना, अब commencement कब होगी, क्या क्या conditions बन रहा है, अभी asset बन रहा है, तो activities in progress है, activities in progress है, अब बेटा यहां पर में, हमें क्या करना होता है, कुछ steps है, जैसे, यह मैंने दो जगा लिखा वे, बार बार में बता दूँगा, सबसे पहला step होता है, क्योंकि खर्चा फज्जे सारा नहीं इंकर कर देते, फज्जे निकालते है, वेटी डेवरेज खर्चा, तो खर्चा इंटू समय को लेते, कितना खर्चा किया, किस देट को किया, तो आपने उसका ध्याम रखना, और फिर हमारी जो बोरिंग से न, वो दो प्रकार की आती है, दो बोरिंग आती है, एक होते है बटा specific, और एक होते है general, ए क्योंकि वो पैसा पहले यूज हुआगा, तो पहले उसको इस्तिमाल करेंगे average खर्चे के लिए, और अगर हमने उसके अलावा भी कोई general बोरिंग लिए, तो उसके हम बात में यूज करेंगे बचेवे खर्चे के लिए, बचेवे खर्चे के लिए, तो पहले specific बोरिंग फ पहले कौन सा पैसा यूज हुँद हुआ, क्योंकि अलग-अलग interest rate पे, तो यह से हम पहले specific बोरिंग को attribution दे रहें, और बाकी किसको दे रहे, general बोरिंग को, और general बोरिंग अगर अलग-अलग rate पे है, तो उसका एक rate निकाल लेते हैं, उस rate से हम apply कर देते हैं, वो rate कैसे न इंकाल लेते, तो यह हमारे पास में उसने चीज बोली है, जिसको लेके बेटा, मैं आपके पास एक question दिखाता हूं, जैसे आपको, यह हमारा question है, जो हमारा question बनता है, जो मैंने इसमें सारी चीज़े cover कर दी, more or less, आपके अलग-अलग points हो, अलग-अलग questions करने की बजाए, कहता है, कंपनी ने building की चालू करी construction एक एपरेल को, उन्होंने दो लाग का special loan लिया, यह तो specific है, वो building के लिए एक एपरेल को, और interest rate कितने पे लिए 8% पे, अब building पे जो खर्चा हुआ है, वो अलग से और भी loan लिए, वे non-specific, उनके ब्याज के rate दे दिये, non-specific है, एक 4 पर्षेंट पे 5 लाग का, 12 पर्षेंट पे 3 लाग का जो था पर्षेंट कहता है, यह हमने खर्चे के बिल्डिंग के ओपर अलग लग डेट पे, एक एपरेल को 3 लाग का खर्चा किया, 31 मही को 2,40, फिर एक जुलाई को 4 लाग, फिर 31 मार्च को, और construction complete 31 मार्च को, बोल रह कहता है, वो यह कहता है, थ्यान से सुनना, कि हमारे पास सबसे पहले हमने क्या करने, इस date को और amount को यूज करके, हमने P into R into, R नहीं है, T कर देना, P or T लेना, तो उसे बोलते है, average fund expenditure, तो हमें amount into time period को relevance देना, amount into time period को relevance देना, तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले, जो पहले 3 ला average expenditure, तो बनता है, 890, क्या करना है, 890, अब इस में से, पहले कौन सा पैसा लगा होगा, सर वो specific boring का लगा होगा, तो specific boring हमारी कितनी की थी, 2,00,000 की थी, तो 2,00,000 की boring आपके पास 8% rate के साब से, तो पहले तो वो ही लगा होगा, तो यह हमारा weighted average खर्चा निकल गया, अब 2,00, के उपर 8% हमने लगा दिया, तो 2,00,000 के उपर 8% पहले तो यह यूज हो गया, 2,00,000 का 8% वो 16,00, अब जो बचावा खर्चा है, which is 690, 890 में से यह गया, तो 690 आया ना, उस पे general boring यूज होगा है, पर problem एक आ गई, अगर general boring बेटा आपके पास जो है, अगर general boring हमारी एक से जाता है, तो मैं इन तीनों में से कौन सा rate लूँ यार, तो मेर को नहीं पता नहीं से कौन से होता है, मैं तीनों का basic average सुरना करना है, simple average, weighted average करना है, so weighted average कैसे नहीं का लोगे, total interest जवाइड by total boring, मतलब मान लोगे, अगर यह एक ही लोन होता, तो कितना भी आज बनता, total interest, 4,00 इंटू 9%, 5,00, 12%, 3,00,000, 14%, तो यह सारे interest चाहे, यह इतना मना, और सारी boring होगे, तो यह हमारा आगया, साड़े 11% capitalization rate, यह आगया हमारा average rate, तो यह average rate आपका लग जाएगा, यह वाला, और यह आपका लग के पता चल गया, कितना interest capitalized होना, यह आपका interest बनता है, जो capitalized होगा पर जो बाकी general boring का व्याज बचा, क्योंकि total तो general boring का व्याज इतना बनता है, स्पेसफिक का तो सारा capitalized होता है, पर जो general का बाकी बचा, वो PNL में चला जाएगा, क्योंकि इसमें से इतना ही capitalized होगा, बाकी PNL में जाएगा, तो यह हमारे पास में कितनी building पे ख़र्चा ल वोग आईपैर आजाती है हमारे एकाउंटिंग एंट्री भी आजाएगी वह counting एंट्री बेटा क्या बनेगी वह counting एंट्री बनेगी building लू आईपी तू बोर्ण कॉस्ट होगि क्योंकि जित्मी बारिंग पॉस्ट के जितने पे̩लाइज करें वह और जितनी बॉरिंग कॉस्टे वहागी तो यह हमारे पास में एंट्री आ जाती है जब वो हमसे एक एक काउंटिंग एंट्री मांगता है तो तो यह आपका एक करने का बेटा तरीका है इस पॉस्चन को आपने वेटी डेवरेज खर्चा निकाला उसके पहले स्पेसिफिक ब का उससे आपके पास में कम की ही होती है सपैसिफिक बारनं जिस और अट्यकलिन वह सारा कर्प हो रहा है मनें खरचा फंस हेपली यह कुद सब्सुक्री गारिन होंता है तो रोलाज की देना तो हम क्या करते हैं है सब्सुर्ठ इक्जाम में से बिएल में 50,000 आ चाल उस अमांट किये उससे कम का खर्चा फस्दे कर रहे हमारा वो उतना यह उससे ज्यादा हमेशा होता है अगर उससे कम होगा तो स्पैसिफिक तो क्योंकि सारे के प्लाइज होने हो तो इस वाजे से आपके पास वह उसका बाकी का बंत है ठीके ना मही 22 का पेपर exception कुछ बच्चे को याद आगी बात येस बिल्कुल तो वह इंस्ट्यूट ने बिल्कुल एक्सेप्शनल तरीके से उसका किया था जहां पर अपने उन्होंने आज तक की सारी एसंप्शन को फॉर्गो कर दिया और बिल्कुल उन्होंने एक तरीके पर लगाया ठीक है अब यहां पर में बेटा इसी में एक आगे भी अगली चीज आती है जो अगला आपके पास बोरिंग आ रही है और स्पेस्टिक बोरिंग का कितना इंटरस्ट होगा जितना खर्चा लगा माइनस अगर कोई आपने टेंप्रेरी इंवेस्ट्मेंट कर दी थी पुछ एवडी के रादी जी मालो दो मीने की एक मीने की आपने का भी सारा पैसा यूस नहीं हो रहा बीड तो वह चीज़ है तो हमारे स्टेप्स क्या थे जो हमने अभी कोश्चन में किया स्टेप्स बेटा मारे पास से वेटी डेवरेज खर्चा खर्चा इंटू पीरिट और आपके असमें पहले स्पैस्टिक और फिजन विच इस एक्सपेंडिचर इंटू इंटू रेट तो य जब वो अलग-अलग एसेट्स पर खर्चा करता है ना बेटा तो वहां पर में कोश्चन के अंदर मैं वहां पर में ना कोश्चन के अंदर में हमें देशिस एकंड टाइप उपोश्चन जिसके में दो करांगा सुपर प्राइट रिम्टी ने ईिशू करें 10% डिवेंचर 25 पैसा इसमाल कर दिया 25 लाग इंट्रस हमने पे कर दिया मार्च में मशीनरी इंस्टॉल रेडी फॉर यूज हुई कंपनी ने आइडल फंड चार लाक इंवेस्ट भी करें उसके उपर इंट्रस कमाया 24 जा कंस्ट्रक्शन जो कंप्लीट हुई वह तो अगले साल जुलाई के अगया अगले तो तो क्वालीफाईं यहां क्यों है सडल की नावर्च मेशन सब्सक्राइब हमारा जो बनता है वो बनता है बेटा 25 लाग के ऊपर दस परसेंट हमारा साल कब खतम हो रहा है बेटा हमारे पास में 1920 है तो नाइन मंस का इंट्रस्ट बन जाएगा कि नाइन मंस का इंट्रस्ट बन जाएगा तो नाइन मंस का जो इंट्रस्ट बना 25 पर दस परसेंट नौ मीने का बना 187 500 में 24,000 आपके पास में जो बेटा वो fd पे कमाया तो आपका एक्चुल इंट्रस 163 500 अब आपके पास में जो हमने ट्रीटमेंट जिसकी दिनी क्योंकि 24,000 वो था जो आइडल पड़े थे फंड्स तो आइडल फंड जो पड़े थे उतने से टोटल इंट्रस्ट में से माइनस हो गया अब हमने जो ट्रीटमेंट बताने 163 500 की बतानी है बिल्डिंग को बनने में समय लगा यह सर तो वो क्वालिफाइंगे वर्किंग केपिटल तो बिजनस के लिए नॉन क्वालिफाइंगे अब यहां पे जो मशीनरी खरी दी उसने वर्ड क्या यूज किया पर्चेस उसने यह निय comida machineBERay बनाई पहले चीज做 और हमारको दूसरी चीज लिख रहा है मार्च में मशीनरी इंस्टाल रेडी फॉर यूजक्ता — अगर आप यह कहते हूं मशीन भी खरीद ली स्टाटिंग में थी पहले दिन बट उसको अल्टीमेटली क्या इंस्टॉल होने में समय लग गया तो वह अपने पास में बन जाएगा तो अगर मशीनरी को आप खरीद के इंस्टॉलेशन में समय लगा रहे हो तो वह क्वालिफाएंगे अगर बनी बनाई ही खरीदी जिस दिन खरीदी उसी दिर एड़ी फॉर यूज है तो अब प्रपोर्शनेट कर देने टोटल 25 लाग के उपर 163 500 बनता है तो आठ लाग पर कितना बना यह होना है और यह वाले दोनों आपके दस और साथ के प्रपोर्शनेट यापके पी एनल में जाने तो हमने उसको स्प्लीट कर दिया 25 लाग के उपर भी आज बना था तो उसमें से आठ दस और साथ लगा था तो प्रपोर्शनेट निकाल लिए अज कितना कितने का किस पर बनता और उतना इसले नॉन कॉलिफाइग यह पॉइंट लिखने लिखने प्रिंसिपल और फिर आपकी को इसमशन जैसे हमने मशीन रिकालिया तो अल्टीमेटली वह सारे पॉइंट आपने बिटा लिखने ही लिखने है इसलिए आपके बास समझेंगे यह आपके पॉइंट लिखने ही ठ ठीके ना हाँ तो इस टाइप के कोश्चन आ मानके चलो तीन नंबर आपके टेबल के जो की बनता इतना ही इतना बड़ा कोई टेबल नहीं है और दो नंबर नीचे के पॉइंट के इंस्चूट आपके रखता है जो आपको डेफिनेशन और यह दीन है सेम लेंगोज नहीं अगली अगर बेटा अगर बेटा हम यहां पर एक चीज कहते हैं जो हमने अपने पास में काम कर रहे थे एसेट के ऊपर और वो ना काम हलका सा रूक गया चलते चलते एक्टिव डेवलपमेंट रूप गई तो बेटा अगर हमने अपने पास मेटा हम एसेट बना रहे थे ब काम रुख जी एकदम से बारिश आगई काम रुख गया डैम ब्रीज बना रहे थे अब इसमें वो कहती है दो कि एसा नहीं है हम चैक एक करेंगे कि जो काम रूखा वह किस वजह से रूखा क्या वह एअधर रीजन वाहिश्वी Dharma कि वहstr रूखा कैता है अगर वह उंदर रिजन कीव देते हो ना उसे वह सूखने देते हो से वह बलिया लगी होती है बड़ी-बड़ी जो लकड की है उसके बाद अगला बनाओगे तो वह पार्ट आफ दी प्रोसेस है वह जरूरी है उसको रोकना अगला काम ना करना उतने टाइम के लिए रोकना उसमें कोई परसन कुछ नहीं करने का मारा हमें अच्छा नहीं लगा आपने हमें कैसे बोल दिया मैं बीवी से लड़के आए हूं आज मेना मन नहीं कर रहा काम करने का अरे भाई तुमारे इन वजाओं से अगर काम रूक रहा है तो बेटा उस केस के अंदर में कैप्लाइजेशन भी नहीं होगी क्योंक इंट्रॉप्टिड में सस्पेंशन हो जाएगा ठीके ना एक्सेप्शन के जब टेक्निकल कुछ एड्मिनिस्ट्रेटिव वर्क हो रहा है डिले पाट आफ प्रोसेस है अनवाइडेबल रीजन से तो उस केस के अंदर में उस केस के अंदर में आपके पास में क्या होगा ज लोन है 64 करोड का टूभी उट्लाइज देंडर 64 करोड का लोन लियाव है इसको यूट्लाइज किस किया कंस्ट्रक्शन कर एक हिल लिंक रोड की कैदारनात में वर्क रुग गया था एक महीने के लिए हैवी रेन की वज़े से जो कॉमन है तो बेटा मुझे बताओ क्या कैपटलाइज होगा आपके पास में जो एक महीने का है वो तो आपके पास में ऐसा नहीं कि नौन क्युत मेंगा पूरा क्याप्तलाइज होगा तो एक करोड शाठ लाक का आपका भी आज लगावे बिटा इस कॉस्चिन के अंदर में और वह लगाए कितने पे 64 क्रोड में स जिसमें से 50 प्रोड इस पे लगाया तो वह पूरे का पूरा ही आपका प्रोपोर्शनेट जो है वह कैप्लाइज होगा यह कैप्लाइज हो बाकी सारे जो है ना वह चीजे खरीदी ही है या बिजनस के वरकिंग के लिए बने बना एसेट खरीदे तो वह अल्टिमेटली नॉन क्वालिफाइंग है तो यह सारे प्रोपोर्शनेटली करते 35 लाग आ गया अगर यह जो एक महीने का भी काम रुका यह एवाइडेबल रीजन की वह से रुकता तो हम क्या करते इस एक क्रोड 25 लाग का भी 11 बाइट 12 कैप्लाइज करते 1 बाइट 12 पी अले में डालते वह मैं पाइन आपको पॉइंट समझा था ठीके ना हां यह है शेशांक विटा ऐसी होता है बुरा नहीं मानने का अ कभी होगा कभी होगा चलो यह बात समझाए इस सर यह बात हमार को समझाए अगला पॉइंट जो बेटा अगला बड़ा जनरल कोश्चन को लेके जनरल कोश्चन है पॉइंट एक कहता है में 19 में आपके पास में अगर सो में 2019 में बेटा हमारे पास में क्या चीज कह रहा हो लेट असी उसने क्या बोला कहता है में 19 में कपैस्टी लिम्टिड ने एक लोन लिया तुबी यूज स्पैसिफिकली फॉर दी कंस्ट्रक्शन ऑफ न्यू फैक्टरी बिल्डिंग कहता है कंस्ट्रक्शन कंप्लीट होगी ती जन्वरी में एंड बिल्डिंग फुट्टू यूज इमेडिटल आफ्टर इंट्रस्ट जो लिया था बिल्डिंग के लिए वह अठारा लाग का बनता है यूज फॉर कंस्ट्रक्शन जबकि टोटल इंट्रस्ट जो बैंक को देना साल के अन तक 25 लाग है मतलब कि 18 लाग का इंट्रस्ट बनता है कब तक का जनुरी तक का जब तक बिल्डिंग बनकर त्यार नहीं और उसके बाद उसके बाद का आपका बनता है मतलब 25 लाग टोटल में कह रहा है क्या 25 लाग को हम अपना पैक्ट्री कॉस्ट की पार्ट मान सकते और कैप्लाइज कर सकते यह क्या है कि लोन तो बिल्डिंग के लिए था हरे नहीं यार सिंपल सी बात है हम कैप्लाइजेशन Ring तब रोक देनी है जब असरे बन कर तयार हो गया जिस दिन असरे बनकर पूरा तयार हो गया तो अगर टुक्डों में भी वह बन रहा है मॉशन की यृज Потом टू and जब वह बंकर तुर रहे है तो उस गलाइक तो जब वो बनकर त्यार हो गया तो यहां पर में क्या है हमारा तो बाकी का आठ लाग कि युद्ट याना और के अगला कर फोरम लास्ट पर चले वह कहता है कंपणी ने क्या इंट्रस कॉस्ट ऑफ होल्डिंग इंवेस्ट्मेंट न और and add किया investment की cost में और understate कर दिया interest cost में company ने किसी और company के shares debenture खरी थे कहां मैंने तो loan लेके खरीदा जी loan लेके दूसरी company के debenture want तो जो loan है न मैं investment की cost में add करूँगा loan जो है loan का ब्याज में investment cost में add करूँगा क्या वो सही कर रहे हैं तो नहीं जी क्या loan आपके पास में जो लिया और उससे जो investment करी क्या investment कोई qualifying asset है क्या जो किसी company के share debenture क्रीजी क्या वो बन रहे थे क्या उन्हें बनने में समय लग रहा था अरे यार कैसी कैसी बाते कर रहे हो सर थोड़ा सारसो समझ कहा यहीं उसने कहा ना question में आपने loan लेके इन्वेस्मेंट करिया अब कोई investment थोड़ी ना qualifying asset यह कोई asset थोड़ी ना जीसे बना रहे हो जीसे बनने में समय लगना इट इस नौट qualifying asset तो ultimately कह investments other than investment property land building को बात अलग है वो qualifying नहीं तो interest cost जो है उनकी capitalize नहीं हो सकती ठीक है ना तो मारे पास में investment properties में भी तभी हो सकती है अगर वो qualifying asset की definition को fulfill करें ठीक है तो यहां पर जो company निक्किया वो गलत है ठीक है न है देखो एक बात तो बड़ी सरल है मैं आपको सही में बताओ पास हो पास हो कान में बताओ कान में इसे हां ठीक है कि कोश्चिन में यह जब भी वो कुछ करती है ना company तो अगर नहीं भी समझ आया और आंसर देख्या आना है तो यह बोलते ना company ने गलती किया ठीक है हां तो यह आपके पास में जो है company ने गलती किया हो बहुत रहर होता है कि company आंगी ने चाही किया कर यह सुनानी थोड़ी नहुता वह इसलिए तो इसलिए मैंने पास आके बुला के आपको बताया यह बात तो यह स्कीम है वह 21 में पैसे डबल वाले स्कीम होती थैं यह सबको नहीं बताने हो देखें यह तिरफ आप लोग है निअनट फारिक ते लास पार्ट यह हमारा अकरने के लिए हमारे पास में लहां पार्ण को समझा ऑप विदेश से उठाया इंडिया के लोग सामें पैसा दे नहीं है में उय Ne वह ऐसा नहीं होता मजाग कर दो तो फॉरन बॉरिंग में ट्रीटमेंट के बेटा मुद्दे की बात चाहते है वो कहता है फॉरन बारिंग आपने लिया मानलो एक लाग डॉलर का ठीक है अब मारे पास रहंके यहां पर में लोन लिया एक जिस दिन लोन लिया उसी डॉला का रेट इसर अलब 50 रुपे औरवश authent के हमारे पात की यून जो इंक्रस फॉर स्वार में पर बंता है वह तहीं होना है तब ही तो हम exchange difference की बात करेंगे एक बास समझ लेना मेरी बात कि हमारे पास में यहां पे जो हमने फॉरन से पैसा उठाया है उस पैसे को तो हमने किसी asset को बनाने में ही लगाया qualifying asset लोगा तो interest ने तो capitalize होना ही होना है मानलों दस लाग है जो foreign लाग डॉलर का ता जिस दिल लिया था 50 रुपे डॉलर का रेट था साल के अंत में पच्पन रुपे डॉलर का रेट हो गया तो लोन को पांच लाग रुपे से बढ़ाना है पचास लाग था रूपे में पच्पन लाग हो गया तो लोन का exchange difference आगे 5 लाग हमें ये standard बताने ज केस बनते इन तीन के लावा कोई और नहीं बनता अगर हमें इसकी treatment जानने के लिए क्या करना पड़ेगा कि अगर मैंने इंडिया से लोन लिया हो था इंडिया से तो कितना ब्याज देता पहली बात तो माल लो इंडिया से जो है वो नोशनल है एक्च्वल निया एक्च्व दे लाग दिया इंडिया से लेता तो 12 लाग बैयाज लएटा तो कहता थो कहता है अगर इंडिया से लेते तो 12 12 लाग का एक्षेंज दिफ्रेंज उस्टब आप डो लाग का एक्षेंज डिफ्रेंज भी क्या कर दो क्या करता है क्या प्याज करता था तो फिर क्या होगा सारा क्या प्लाइस कर दो दस तो करी यह पांच का पांच भी कर सकते हो क्या अब टू पंद्रा लागता क्या प्लाइस कर सकते हो और अगर हमारे पास में इंडिया से लेता तो तो नौ लाग ही बनता तो क्या आप यह बोलोगे कि एक्षेंज डिफरेंस चलो पीलम जा रहे तो दस में से भी क्या नौई कैप्लाइस करोगे नो दस ने तो होना ही था बेटा प्लीज यह समझो यह जो मैंने इंडिया वाला देखा यह सिरफ एक्षेंज जिफरेंस के आप यही आपके पास समय कोश्चन मैंने आपको अभी लेके दी थी नौ है वही म्यल् hät bigger प्रबम इस नीकानने में वहीं कृति करता है बच्चों को अंसर की ट्रीट्मेंट तो पता होती है डेलू अगर कोई देजिते तरह बच्चों को वैल्यू देल्ल्स निकालने acabar करता है तो मेरे साथ में प्ली यू Сп practarken प्ल्र do साल के अंत में देना जिस दिन अवेल किया था उस दिन डॉलर करेट था सिक्स्टीवन और यह एंप होगा सिक्स्टीफाइव यह प्रूतु विल्डर सिम्टी ने लॉन इंडिया में लिया हो था तो इतने में पढ़ता साड़े-दस में बताओ कितना ट्रीप्मेंट होगा ब फॉरन बॉरिंग होगी चार परसंट अब बेटा ध्यान से सुनेंगे मेरी बात को आपके लिए पहले तीन चीज़े निकाल लो आप ट्रीट्मेंट बता दो कि पहली चीज़ इंट्रस्ट ऑन फॉरन बॉरिंग कितने का डॉलर का लोन है सर बीस लाग कि कितना ब्याज बन अब मेरे को बताओ यह जो ब्याज बनता है डॉलर में आएगा ना बीस लाग का चार परसंट यह 80,000 डॉलर हुआ इसको किस तारीक को देना है सर साल के अंत में अब साल के अंतिन दिन का रेट कितना है 65 तो इसलिए 65 का रेट लगेगा प्लीज यह समझ लेना मेरे साथ अब चीज़ है तो आपका यह बना 52 लाग अब याज पॉरन वारिंग के ओपर मैंने अपने एक्जांपल में वैल्यूज कंप्यूट करके दीवी थी यहां आपको निकालनी होता है और बच्चा निकालने में गलती करता है जो हमारी एक्सेंज जिफ्रेंस है वो कितना है हमारा 20 लाग का था 61 फर्स जेरेट था 65 लास जो का था चार पे से दॉडल का रिट बढ़ा है तो 80 लाइक का एक्सेंज जिफ्रेंस है इस 80 लाइक का एक्सेंज रिफ्रेंश की मिरको treatment बतानी होगी depending upon first of all I have to compute कि interest on local warring कितना बनता अब main चीज है interest on local warring जहां बच्चा गलती करता लोकल warring पर ध्यान से सोच हो इंडिया में loan लेता साड़े 10% बनता पर वो पहले दिन लोन लिया था न रूपीज में तो आप loan कितने रुपे का था क्योंकि रुपे भी आज बनाओगा तो लोन चो लिए था 20 लाग रुपे का लिया था लोन जिजी लिया था उसी डॉलकर और रेट चल रहा था तो 20 लाग पर 6 तो लोन फज्जे था ना तो इंडिया में लोन जो लिया था वो तो रुपीज में उतने फज्जे लिया था ना तो साड़े दस परसेंट व्याज दे तो हमारे पास में यहां पर 120.1 है तो अब क्या होगा 120.1 माइनस 52 इतने का आप exchange difference capitalize कर सकते हो तो वह कितना बनता है कि 76.1 तो आउट ओफ 80,000,000 76.1 जितना exchange difference capitalize हो सकता है बाकी पी एनल में चला जाएगा तो आपका 376.1 जो है वह capitalize हो जाएगा तो टोटल में इतना until go है और बाकी का three.9 जो बेटा जो बचा रहे गया वह ऐस-्एर ही treatment लग जाये और पी एनल इस बाकी पी शेर ही treatment लग जाएगा और वह कहां चला जाएगा बेटा पी एनल में चला जाएगा ठीक है यह सर क्या यह बात क्लियर हुई है में आपका जो है बच्चा बेटा यह तो चार्ट तो समझ जी जाता है इसमें कोई दिक्कत नहीं है में यह दस लाख जैसे मेरे में और यह वैल्यू निकालना तो उसके लिए मेरे को आपको कोश्चन भी कराना जरूरी था ठीक है ना तो इसके साथ में हमारा यह वाला टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा यह वाला शेंड़ भी कंप्लीट हो जाएगा अलो सुदेंट्स नमस्कार तो इस पर्टिकुलर बेटा पार्ट के अंदर में हम अब रिवाइस करने जा रहे है अपने एक चैप्टर को जो की बहुत ही असा कह देते हैं but institute इससे हमेशा ही हमेशा एक question जनली पूछ रहाते हैं चाहे वह मैं यह नहीं कहता कि compulsory question में होता है but इस chapter से एक question जनली 5 marks का देखा जाता है there have been certain attempts जहां पर 2 questions भी 5 5 marks के आये हुए है और बहुत ही असान सा topic है और इसके अंदर दो प्रकार के questions बनते हैं एक कु questions है जो मैं आपके साथ पहले ही discuss करूँगा और फिर कुछ practical oriented आपके पास में questions है जो हम अपने पास में discuss करेंगे तो बेटा यह इस particular chapter को discuss करते है तो यहां पर में बेटा जो framework for preparation and presentation of financial statements के बारे में है इसके लिए जो हमारा accounting standard board है ICI को उन्होंने के framework basically layout किया था जुलाई 2000 में जो provide करता है basis for the development of the new standards as well as for the review of the existing standards जो framework बनाएगा कुछ purposes दिए है that are very basic purposes की मदद बगारा में लिए financials जो enterprises उनको financials बनाते समय और बाकी सारी चीज़े accounting standards को formulate करते है वो सारी चीज़े बर में यहां पर points आते है जिनको ले के question बनने की बात होते है वो सबसे पहले आते है components में क्या क्या चीज़े गवर होती है तो आपको क्या करना है सिरफ यह वाले जो मैंने top headings लिखी विए आपको बस वो paper के समय आपको यहाद रखने है अंदर रखा तो आप मुझे अपता है लिखी लेंगे तो मैं वही बताते जाता हूँ components में क्या क्या बेटा balance sheet statement of PNL balance sheet आपके वितार यह financial position statement of PNL पितार है profitability cash flow statement कहा कहा से पैसा आया कहा कहा पैसा गया और जो notes है schedule से जहां पे आप basically notes वगेरा दे रहे है अपने bifurcation दे रहे है significant accounting policies जो इसका part होता है users कौन कौन है किन को financial statement से फरक पड़ता है investors जिन्होंने पैसा लगाया है employees जो basically काम कर रहे stability के लिए growth के लिए supplier creditors creditworthiness जानने के लिए customers जिनकों goods बेशते हैं government को taxes purpose के लिए lenders को जिन से loan लिया वा है और public at large for the basically RCS activities and the other purposes fundamental assumptions हमारी तीन आते जो AS1 भी एवन कहता है which are your going concern consistency accrual तो यह तीन assumptions है जीने basically follow करना पड़ रहा है हमें follow करना पड़ता है और अगर हम follow कर रहे तो कुछ बताने की जूरत नहीं होती है अगर नहीं follow कर रहे तो हमें basically disclosure दिना जरूरी होता qualitative character 6 कुछ आती बटा financial statements की basically यह question कभी ना कभी किसी ना किसी time में 5 marks सक्के आए वह qualitative character 6 कभी एक बार अंडेसेंडेबल होनीची हमारी financial statements उसमें relevant information ही दिखानी हमें कुछ भी ऐसी नहीं दिखानी जो relevant हो reliable हो basically free from the personal bias हो comparability हो सके comparability दोनों होती है intra firm यह आप ही का data आप अपने पिछले साल के data के साथ compare कर सके और आप इस साल का data दूसरे enterprise के साथ में compare कर सके तो दोनों प्रकार की comparison हो सके और true and fair view that is सबकुछ सही सही कुछ भी आपके अस गलत वगरा नहीं होनी चीज़ा फिर आते है elements elements का मतलब है जिस पर पूरी हमारी accounting की की विए तो आपके अस basically 5 चीज़े आते है elements में asset, liability, expense, income या आपके पास आ रहा है equity so आप एक accounting question approach भी सीखते है बच्पन में अपने accounting में that is equity plus liability is equal to asset तो वही चीज़ आ रही है और वह elements का पार्ट है बच्चे जो confused होते है इस पूरे topic में मैंने जो जनली देखा है elements का question आता है बच्चे components लिखाते है balance sheet PNL component का question आता है तो वह elements लिखाते है बस उसका थोड़ा सा ध्यान रखना अपने पास में बाकी कोई दिकत की बात नहीं है एक चोटा सही आटीवी का question है बिटा repeatedly एक दो बड़ टेम्स में आटीवी में आया भाई आहां तो यह question क्या है कि company का एक binding agreement हुआ है P limited के साथ में तो buy a machine for Rs.40,000 साल के अंत में delivery होने से पहले company ने अपना method of production change कर दिया और नए method में यह सब machine की कोई जूरत नहीं है और उसे हम scrap कर देंगे after delivery और उससे कुछ value वी generate नहीं होगी वैसे machine री कर इंदें का contract हो चुका है पर हमने method of production change कर देंगे हमें machine की कोई जूरत नहीं है जिस दिन machinery आए गया हम उसी दिन उसे scrap कर देंगा और हमें बेच कर कुछ नहीं बलेगा that means our dead loss है तो कि आप इसे अपना asset दिखा सकते हैं नहीं क्योंकि इससे future economic benefit नहीं आना तो will we create our liability the answer is yes तो liability को recognize करना पड़ता है जब outflow of resources जो होते है बेटा उन्हें anticipate कर सकते हैं और value को measure कर सकते हैं यहाँ पर agreement हमारा हो चुका है हमने machine decrease नहीं है उसका agreement हो चुका है that is a binding agreement on us तो we have to create the liability and we have to also recognize the loss तो basically यहाँ पर में यही बात लिखिवी है कि company को liability recognize करना ही चाहे 40,000 की P को करके पैसे तो उसे दे नहीं है ठीक है और इससे benefit कोई नहीं आने flow of the future economic benefit जो है वो improbable है तो सारे के सारे purchase को क्या दिखाएंगे अपना खर्चा तो entry डल जाएगी P&L to P limited वैस cost debit किया P limited credit करी लैबिटी और फिर P&L to loss basically आप second entry के उसको आपने transfer कर दिया P&L में तो आप दो separate entry टाल या combine दिखा दी वह एकी बात है फिर अगली चीज़ आती है measurement basis जो ही हमारे elements होते है basically your asset liability, expense, income and equity इनको हम किनकी तरीके पर value कर सकते है किताव में उसके रहे की बात हो तो क चार basis होते है historical cost के मतलब होते है originally कितने में खरीदा हमने asset 5-10 साल पहले current cost के मतलब है अगर आज उस asset को market से खरीदता हो तो कितने का मिलेगा it is आज की purchase value, realize value होता है आज अगर मैं उस asset को बेचूंगा तो कितने का भीकेगा it is sale angle और present value होता है जो उस asset से मुझे future में economic benefits derive उनकी आज की present discounted value वो आपके पास होता है जिसे हम P factor लेके निकालते है तो चार basis दिये गए है ठीक है ना और ये measurement basis हमें क्या बता रहे है कि हमारी जो financial statements में चीज़े हम दिखा रहे है उनको किस value पे दिखाना है वो measurement basis है ठीक है ना तो asset liability expense income और इकुटिको तो उसको लेके बात हो रही है फिर एक topic बिटा इसमें आता है about the capital maintenance बहुत ही असा topic है और इस प्रेक्टिकल कोशन बन जाता है तो capital maintain करने के बिटा अलग-अलग तरीके दिया हुए एक है financial capital maintenance एक फिजिकल capital मेंटेनेंस में दो आते है एक historical cost और एक purchasing power current purchasing power और एक physical capital maintenance है इसको हम सीखते है कैस इसके to explain you कि ये point क्या आ रहा है तो पहले हम historical cost वाले को सिमझने जा रहे है और इसी से मरपत बाकी भी clear हो जाएंगे वो कह देख ट्रेडर ने अपना business शुरू किया एक जन्वरी को 12,000 रुपीज से और 6000 units अपने पास में है और वो 2 रुपे के हिसाप से उसने खरीद लिए पूरे साल में इसने उन units को 3 रुपे में बेच दिया और उसने 6000 पे withdraw कर लिये तो उसे क्या एक रुपे का profit हुआ the answer is yes तो उसे एक रुपे के profit के हिसाप से उसे 6000 का profit बना 2 रुपे की चीज़ 3 में बेची तो उसने खरीदे 12,000 में बेचे 18,000 में उसने 6000 बिजनस से निकाल अब अगले साल जाके यह वाला दरीका कहता है कि इसमें price नहीं बढ़ेगा प्रोड़क का आज 2 रुपे बाद में भी दो ही रहेगा historical cost तो अगले साल फिर से उसके पास कितना रुपे business में रह जाएंगे 6000 निकाल लेगा और फिर वो 12 के खरीदेगा 18 में बेचेगा 6000 फिर निकाल लेगा अपने drawings उसने कमाया तो यहाँ पर में आपके पास में ultimately वो business में retain कुछ नहीं कर रहा हूँ रिटेन कुछ भी निकाल रहा वो maximum 6 निकाल सकते हैं उसने पूरे 6 निकाल लिए तो क्योंकि price change नहीं हो ना तो हमारे पास में retain profit एक तरीके का अन्य लो गया क्योंकि business में पड़े 12 है और चाहिए भी 12 ही चाहिए अगले साल के लिए क्योंकि price change नहीं हो रहा हूँ तो अगले साल वो फिर से शुरू करेगा 602 रुपे के साब से अगेन आपको तीन में बेचेगा और यह process चलता रहेगा जब तक हमारा कोई price में चाहिए तो यह simple सी बात करता है हम यहाँ पर एक बात जाना चाहता है maximum कितना निकाल सकते हो और आपने कितना निकाला maximum आप कितना निकाल सकते हो maximum आपको 12,000 पर अगले साल पे ले चाहिए और पड़े आज 18 है तो अब 6,000 विड्रॉव कर सकते हो और आपने विड्रॉव कितना करा पूरा 6,000 तो रिटेन प्रॉफिट आपका 0 है ठीक है ना अब अगले में आपको और क्लारिटी होगी हम यह क ओपनिंग में कोई चीज अगर 100 की है तो अब अगले साल येरेंट पे बेसिकली अगले साल के ओपनिंग में आप कह दीजिए वह 120 के होगी इंफलेशन की बात हो रही है तो 100 से 120 हो गया अब मुझे बताओ जो 6,000 उनिट हमने खरीदे थे 2 रुपे के साब से क्या अगले सा जाके वो 6,000 यूनिट आपको जो मिलेंगे बेटा 120 डिवाइड बाइंड़ के साब से हम बात कर रहे है और ये दो रुपे हो गया हमारा प्राइस तो हमारा प्राइस अगले साल कितना हो जाएगा 2 इन्टू एफेक्टिली 1.2 2.4 हो जाएगा जो आज दो रुपे के चीज है वो कल को 20% बढ़ जाएगी एक तरीके से 2.4 हो जाएगी आज जो 100 की चीज़ है वो कल को 120 के तो दो वाली चीज़ कितने के होगी 2.4 की तो 6,000 यूनिट्स के लिए आपको कितने पैसे चाहिए वो चीए बेटा 14,400 तो this is the required funds कितने पैसे आपको चाहिए इतने पैसे आप को चाहिए तो basically बेटा आप जो अपने पास में है आप जो अपने पास में है आप maximum कितना पैसा विड्रॉ कर सकते हो maximum permissible drawings यहां पर सारी कहानी लिखी है वो यही लिखी भी है तो basically बेटा हमारे को चाहिए 14,400 और मेरे पास पड़े 18,000 है मैंने कमाए 18,000 थे बेच के 3 रुपे पर और मुझे अगले साल के लिए 14,400 चाहिए तो मैं maximum में 36,000 ही विड्रॉ कर सकता हूँ अगर मैं 36,000 विड्रॉ करता हूँ तो मेरे पास बच जाएंगे 14,400 और मैं अगले साल यूनिट्स खरीदता हूँगा पर मैंने विड्रॉ कितने कर लिए एक रुपे के साब से पूरे 6000 अच्चुल में तो आपने तो ज्यादा निकाल दिये तो आपने बिजनस में जो रेटेन प्रॉफिट है वो छोड़ा ही नहीं कुछ उल्टा की नेगेटिव है हमारे पास में 2400 शॉट पॉल पड़ रही है बिजनस के अंदर में फंस की और वो ही ये निकल क्या रहा है कि रेटेन बात यह की है तो नेगेटिव रेटेन प्रॉफिट इंडिकेट की ट्रेडर एस वेल तो मेंटें दर कैप्टन अवेलेबल फंट इस नोट सफिशेंट तो बाय दा यूनिट्स इस प्राइस इन फैक्ट ही शूट रिस्रिक्टिटिड इस द्रॉइंग तो तो इतने निकाल अगले वाले मेंटा बिल्कूल सेम बात है इसले में प्राइस इंडेक्स दे दिया था आपने उसे इसमें सीधा प्राइस दे रहे तो किया प्राइस ऑफ दी प्रोड़क्ट जो है साल के अंद में कितना हो गया 2.5 जो चीज दो की थी शार्टिंग में वह धाई रिफेक हो होगी तो अल्टिमेटली आपको फंड्स जो चाहिए बेटा वो कितने चाहिए छेहजार इंटू डाइग कि अंद्राजार चाहिए तो मैक्सिमम पर्मेसिवल ड्रॉइंग्स आपको कितने निकालनी चाहिए थी सर 18 हमारे पास पढ़ा है 15 मुझे चाहिए तो मुझे 3000 पर ही विड्रॉव करने चाहिए थी पर मैंने निकाल कितने लिए वही मैंने तो निकाल लिए 6 और 6 निकालने की वज़से आपके पास में 3000 नेगटिव बढ़ा है तो आपका रिटेंट प्रॉफिट माइनस 3000 हो गया अल्टिमेटली आपको निकालनी चाहिए थी द्रॉइंग्स 3000 तीन हजार विड्रॉव करते तो बचते कितने 15,000 और 15,000 तो आपने उनिकाले पूरे 6000 तो आपके पैसे कम पढ़ गे तो यह बात यही लिख रहा है कि आपक आपको कुछन देखा आपको कुछ जानने की जोती है historical cost है current purchasing power में क्या index दे रहा है तो आपने उस surprise निकाल आप physical capital maintenance में क्या सीधा price ही दे दिया बस इतने इसी बात हो रही है इसी जरे लेटिड एक बार question आपके सामने है exam में आवा है for five marks का बड़े असांस है explain how the financial capital is maintained at historical cost historical cost में तो simple सी बात ही same ही था तो उसमें कोई problem की बात ही नहीं है तो opening और closing जो है वो आपके respective cost पर ही दिखते है जानने के लिए opening closing की कुटी ठीक है न अगर वो retain profit हमारे पास में 0 से जाद है तो maintain किया वह और अगर वो आपके पास में नहीं है तो आपके पास में दिखत है य और इस साल में उनको बेश दिया 30 में in order to maintain calculate the amount जो withdraw कर सकता है अगर वो historical cost में तो सबसे थान होगे पूरे को पूरे 10 रुपे निकाल सकता है क्योंकि price change नहीं हो रहा ना 20 की चीज़ को 30 बेचा 10 रुपे का profit कमाया मेरे को अगले साल के लिच यह 20 के साब से तो पूरा आपके पास में पड़े कितने हैं इतने चाहिए कितने आपको वही सेम तो आपके पास में permissible drawing पूरे साड़े साथ लाग निकाल सकता है which is 10 रुपीस के साब से अगर उसे historical cost में और अगर price बढ़ जाता तो हमें पैसे थोड़े ज्यादा चाहिए होते तो फिर drawings कम हो जाती होते ठीके ना तो यह हमारे पास question आता है इस प्रकार का paper के अंपने बेटा then अगले वाला जो आ रहा है that is important यह हमारे ले पेटा एक important question आ रहा है और इसे इस chapter का सबसे important question मान के चलना क्योंकि यह हमारे पास में थोड़ा ध्यान देने वाला question आ ठीके ना और ऐसा question exam में भी आता है 5-5 marks का बारबाद मैं इसमें सारे cases cover कर दूँगा बड़ पेपर के अंदर में आप देखेंगे आ एक्जाम में जनलीज होता है इसमें से कोई एक आया होता है यह थोड़ा बड़ा वज़ेगा करमें सारी possibility बात कर दूँगा हमें एक बात सीखते है fundamental accounting assumption के अंदर में कि हमारा business लंबे समय तक चलता रहेगा और वो बंद नही अगर आपका going concern follow नहीं हो रहा तर इसका मतलब यह फैसला कर चुके हो कि business आपका अगले एक-दो मीने में बंद हो जाएगा अगले दो मीने में बिजनस बंद हो जाएगा इसका आपको पता चल गया तो going concern follow नहीं हो रहा तो उस case में हमारा जो framework है हमारे जो norms है वो यह कहते ह है कि अब चीजों को cost पर नहीं दिखाएंगे आप चीजों को सीधा ही सीधा nrv पर दिखाएंगे reliable value पर दिखाएंगे चाए plus है चाए profit की बात है चाए नुक्सान की बात है तो अगर going concern बेटा follow हो रहा है तो primarily चीज़े किस पर आ रही है at cost पर कुछ चीज़े आती है cost या nrv reliable value whichever is lower पर दिखाएंगे बात होती है inventory वगारा या current investments होंको cost और nrv which is lower लग जाता है fair value बट अगर going concern follow नहीं हो रहा तो सारी चीज़े किस पर आएगी nrv पर this is the basically हमारा principle जिसको ध्यान में रखना है अब इसको लेके हमारा एक क्या question आ रहा है आपको question में balance sheet दिये trader की 30 March 21 की एक opening balance sheet है बेटा है जिसमें कुछ आपकी normal चीज़े दिये additional information में point दे रहा लगला और नीचे बता रहा है कि P&L बनाना है और balance sheet बनानी है trader की दो cases में अगर going concern follow और going concern follow नहीं हो रहा एक basics आपके पास में उसने point दे दी हमारा पस सारे में के करके पढ़ेंगे और इससे clear करेंगे अब एक एक point को देखते जाते बेटा जब हम P&L आपको balance sheet दो no cases की तो हमें एक एक करके point को डालते जाएंगे और tick करते जाएंगे ठीक है ना सबसे बहले जैसे बटा आप balance sheet में देखेंगे तो आपको stock दिया वह opening shock तो ये 30,000 है तो ये तो normal opening shock की तरह आ जाएगा आपके पास में two opening shock 30,000 तो ये two opening shock आ गया 30,000 में एक एक क trader की purchase और sales इस साल की पूरी थी 4,000,000 and 450 पेटा हम तो जो balance sheet बनाएंगे वो year end पेए हम तो उस समय की बात करेंगे वो और ये तो पूरे साल की purchase से ले तो exit आजाएगी दोनों में same तो purchase इस आगी दोनों में 4,000,000 चार ला और sales आगी 450 and 450 तो बिलकुल साधारन बिलकुल normal उसमें कोई फरक नहीं है ठीक है फिर पेटा हमारे पास में उसने closing shock दिया cost और एनर्वी year end पे stock का कितना है 32 and 40 respectively अब पहले बात करतें going concern की going concern में क्या है cost और एनर्व विच्च विच service load 32 यह going concern में going concern नहीं है तो क्या load देखेंगे नहीं सर उसमें तो एनर्वी देखना है उसमें cost का कोई लेटा देना नहीं क्या NRV जात है मुझे कोई मतलब नहीं है मैं NRV पे दिखाऊंगा which is 40 तो अगर going concern follow हो रहा है तो lower का loan लून लगाया तो 32 दिखाया going concern follow नहीं हो रहा तो आपका सीधा 40 है सीधा 40 है और यही value सीधा कहां दिख जाती है बेटा balance sheet में दिख जाती है बात में closing stock 32 and 40 closing stock एक effect आ जाता है trading पेनल में और एक effect आ गया balance sheet में ठीक है ना फिर अगला बेटा है को उसने असान सा point देते है expenses including interest on loan 14,900 है तो इस साल का normal खर्चा 14,900 वह interest on loan जुड़ा वाई क्योंकि एक उपर ना loan दिया वह बेटा है यह 10% का इसके loan के principle की तो हम बाद में बात करेंगे उसमें वह interest जुड़ा वाई खर्चिन में अगर specifically excluding लिखेगा अब पहले point पर देखते है बेटा हमारा PPE को लेकि है मैं उस प्यार हूँ property plan equipment opening में जो मारा tangible fixed asset value 65 है यह point में कहता है जो remaining life है वो 5 साल है और pattern of use asset का even है मदब बराबर है तो इसका मदब straight line होगे तो हमें asset से बराबर level का benefit मिलेगा तो straight line लगा देंगे और realizable value वैसे जो PP की है वो year end पर 60 है तो मैं पहले बात करता हूँ normal तरीके से which is going concern follow है फिटा going concern follow हो रहा है तो life 5 साल है अब normal depiction लगाते हो और बराबर आपको even use आ रहा है तो straight line लगा तो 65,000 पर हमने 5 साल से divide किया क्योंकि हर साल की depiction बराबर है तो 13,000 बनती है तो हमारी depreciation in a normal scenario 13,000 आएगी और अगर 13,000 की depiction डालोगे तो balance sheet में कितनी value बच ज यह normal case है normal case है अब बात करें अगर going concern follow नहीं कर रहेगा तो अब सीधा NRV देखनी है तो हमें उसे 60 पे ही दिखाना है 60 पे दिखाना है ना कम ना जादा अब वो 65 का दिख रहा है दिखाना 60 पे ही है तो depiction का लफड़ा ही नहीं हमें दिखाना ही 60 में तो यहां पहले balance sheet की value डली 60 अब जो difference है वो फायदा या नुकसान बनके PN में डल जाएगा तो कम ही हो रहा है क्योंकि opening में तो 65 है अब दिख पहले closing डला फिर different deception है ठीक है ना क्योंकि उसमें दिखाना ही नर्पी पर उसकी जो reliable value यह point भी clear हो जाएगा अगला point है पेटा है deferred cost को लेके यह deferred cost देख रहें deferred cost क्यों होती है तर कोई revenue खर्चा किया होगा पिछले सालों में हमारी policy बता रहा है कि deferred cost को mortise करेंगे equally over four years like deferred revenue expenditure जाब बोलतो है प्रिटीशेस ऐसे बोलतो है like preliminary expenses है जो write-off नहीं किया underwriting commission है discount on issue of debenture है ऐसी advertisement suspense ऐसी जिसे तो आजकल तो exist नहीं करती हम उन्हें पूरा उसी साल write-off करते है पर यहां question में दे रहा है तो 10,000 को हमने तो इसे चार सालों में करना है तो हर साल 25-25 hundred करते जाएंगे जैसे fixed asset का करते है अब मुझे बताओ क्या इसकी not going concern में कोई NRV है और NRV तो है नहीं यह तो खर्चा था तो बेच के पैसे मिलने थे तो आज उसकी वर्थ है इतनी यह तो खर्चा था जिसे चार सालों में बाट रहे तो इसकी NRV automatically का है जीरो है तो यह जीरो है तो अगर यह जीरो दिखेगा balance sheet में तो उस case के अं NRV जीरो है अगर पूरा राइट अफ कर देंगे अगर no going question follow नहीं हो रहा है not assuming going question तो निल डला क्योंकि NRV जीरो है तो पूरा खर्चा राइट अफ हो जाएगा ठीक है न हमारे पास एक point आता है debtors को लेखे debtor opening दे रखे है opening का हमारे लिए कोई relevance नहीं है क्योंकि वह हमें closing नहीं तो मैं closing निकालने पड़ेंगे debtor account बना के opening, sale, collection वो ऐसी चीज़ी नहीं दे रहा है तो closing directly दे रहा है तो opening का relevance खतम हो गया तो debtor year end पर वैसे 25 है जिसमें से 2000 के doubtful है तो आप 2000 के provision बनाएंगे ही बनाएंगे और collection of another 4000 depend करते हैं on successful reinstallation of certain products applied to customer और जो बाकी 4000 भी है वो इस चीज़ पर depend करता है कि आप customer के उस जो आपने product उसे बेचा था जिससे पैसे लेने है उसको आप उसको वो reinstall करके देंगे बेसिकली मानलो जो product आप एचरो उसको हमें हर एक साल बाद reinstall करना पड़ता होगा तो उसमें उसने बोला मैं 4000 तभी दूँगा आपको अगर आप reinstall करेंगे तो क्या normal course में आप reinstall करेंगे अगर business चितारे करोगे बही तो आप जब reinstall करोगे तो 4000 तो मिलेंगे ने उसमें क 2000 के उसमें से 2000 की provision बनाई तो कितने के रहेंगे 23,000 के तो आप better presentation तो debtor minus provision separate करके ही दिखता है तो वही दिखा दिया institute ने नेट करके लिखा बनाए अब अगर business बंद कर दोगे कि तो क्या आप जाके उसके product को reinstall करो अब तो फॉरण बेटे होंगे आप तो घूम फिर रहे होंगे तब विजनस बंद कर रहे हो जा कोई और कार्ण हो सकता है बंद करने का तो basically आप तो बिजनस करी नहीं दे अब जब बिजनस करी नहीं दे तो आप reinstall नहीं करोगे तो तो पाकी पैसे नहीं देगी तो पाटी पैसे नहीं देगी तो उसकी प्रोवीजन बिना आधा है और डेटर कम पर डिखोगे कितने पैसे डेटर मिझे गे डी तो डो तो वैसी नहीं आने बाकी चार भी नहीं आएंगे तो 6000 नुकसान हो जायगा तो some prohibition कि क्लोसिंग ट्रेड पेवल 12,000 तो तभी आपके बास ओपनिंग का कोई रेलिमेंस यहां नहीं है क्योंकि ओपनिंग का रेलिमेंस तब होता अगर वो मुझे क्रेटर की इंफोर्मेशन देता परचेस कितनी है क्रेडिट वाली पेमेंट कितनी है तो क्लोसिंग निकालता वो द काम से दोगे तो अल्टिमेटली वहां पे नॉर्मल केस में तो बिटा आप 12,000 रुपी दिखाओगे ट्रेड पेवल को अगर बिजनस बंद करने वाले हो फिर तो आप उनको कल पर 104 पे करोगे और पे करोगे तो आपको क्या मिलेगा 5% का डिसकाउं तो वह आपकी क्या इं क्या हो जाएंगे कम हो जाएंगे और वो कितने में दिखेंगे 11400 पे क्योंकि अब एच्छुली में जो उनको पे करोगे 11400 पे करोगे थे बारा के पर 600 क्या इंकम हमने रिकॉर्ड कर लिए अपने पास उसको माइनस करके हमारी जो उनके आज की नेट पेबल वैल्यू जो पेबल वैल्यू है रिलाइजबल नहीं बोलू हो बेसिकली क्योंकि वो मिलने की होती है यह पेबल वैल्यू होगी जो देना होंकि करेक्ट आज की वैल्यू 11400 जो मेरी दरफ से उनको पैसा जाएगा ठीक है नहीं हो पिर क्लोजिंग कैश बैलेंस कितना है यह रेंड का 37100 तभी आपका ओपनिंग का कोई रोल नहीं होगा ओपनिंग का कोई रोल नहीं होगा क्लोजिंग बैनक बैलेंसे वह ती रहे 27100 जीट में दिख जएगा 37100 बैलेंस एक वह और रख दें समय है पेड़ एक seminar है लृग प्न MOREर लोड़ वे यह से वर लोग कराश हो यह बड़ ल लोन हमारा दे रखा है 35,000 का तो नॉर्मल कोर्स में तो लोन की बेटा जो इंस्टॉल्मेंट्स होगी उसी में दोगे ना 2, 3, 4, 5 साल में जब भी दोगे तो अभी तो हमार पस लोन का इस साल तो कोई रीपेमेंट करी नहीं तो अभी ये एरेंट पे लोन कितना है दिखेगा 35 भी दिखेगा सर बैलेंशीट में नॉर्मल कोस में तो 35 भी दिखेगा बट कहता है जो कई बार बैंक से ऐसा करते भी है अर्ली रीपेमेंट पेनल्टी ये क्या है अगर आप लोन को आज ही क्लोस करना चाहते हो अपर पेनल्टी लगेगी डिसकाउट नहीं पेनल्टी है भीड़ा बैंक वालों को इंट्रस का लॉस होगा इतने सालों का जो मिलना था इसलिए बैंक वालों पेनल्टी लगाते है विした ह 울न्मारी लोंकती लगी तो हमारी दुरना लगी है तो आपके पास में लोन की पे अल में खर्चा ड़ला 25 और इसी वएसे बैलेंस शीट में भी अब लोन की पेबल वैल्यू कितनी है टोटल में 35,000 तो दे नहीं है अब बचीवी चीज़े क्या रहेगी बचीवी चीज़े रहेगी बचीवी चीज़े रहेगी सर देखो ट्रेड रिसेवल बैंक और ट्रेड पेबल का कोई लेना देने तो वो क्लोजिंग चीज़े थे अचीज़े बचीज़ेगी अचीज़े कोई इंग्रेज इंग्रीज नहीं है जड़ प्रॉफिट लॉस पर अलग से दिया उसने प्री आनल जाता क्या प्र वो अलग से दे रहे और यह ओपनिंग में 25 है वो एक ट्र्मीड इसको बैलेंस करेंगे तो ये वेल्यूस निकल के जाएगी तो अब ये वैल्यूस में 35,000 पर ओपनिंग एड कर देना है वो तो सेम ही है तो वो एड करने के बाद आपकी क्लोसिंग वैल्यू आ जाएगी विच इस केस में 44,300 है इस केस में 47,200 तो उपनिंग प्लस करंटियर का प्रफिक और वो करके आप चेक लिए आपकी सारी चीज़े टिक हो जाएगी most of the cases में जो exam में आता है वो not going concern ही आता है क्योंकि ultimately तो वहीं पर knowledge test हो रही है normal going concern तो हर बच्चे को बता है not going concern वाला बहुत ही important है मैंने दोनों को अकरा दिया और कई पर ऐसा होते है सिरफ PNL आता है पर मैंने आपको पूरा एक रा दिया going concern not going concern PNL भी बैंचर पॉइंट यही आते इसके लावगा कोई और पॉइंट आज तक नहीं आया कभी के सामने यही पॉइंट होते है जो हमने इस कोशन में किये इस साल में उनकी कुछ transactions हो रही है चार के रहा है आप शेटमेंट में बनाईए of the effect of the each transaction on the closing balance in sheet in the form of after each transaction हर transaction के बाद बस ये बताओ क्या ये एक्वेशन हो रही है कि नहीं हो रही है तो आपने एंट्री सोचने और effect सोचने किस में आ रहा है तो ओपनिंग में कहा है 10 lakh है 4 lakh liabilities दी है और 6 lakh की कुटी है जो पहले दी है अब transaction पढ़नी है और उसके effect देखना है 20% dividend मिला on 10,000 shares of 10 each held ऐसा investment तो कितना dividend मिला बेटा 10,000 share है 10 वाले 1 lakh के होगे उसका 20% means आपका 20,000 20,000 dividend मिलने से bank balance बढ़ जाएगा एक तो asset बढ़ गया तो 10.2 हो गया ठीक है और दूसरा ही मेरा फायदा है तो फायदा capital में चला जाएगा तो मेरी capital बढ़ गया 6.2 liability same ही रहेगी तो equation match कर रहेगी ठीक है आपने इतना ही दिखाना है कोई entry नहीं डालने amount of 70,000 creators को pay किया for settlement of 90 तो हमने creators को देना 90 था पर उन्हें 70 में ही रफा दफा कर दिया तो 20,000 का हमें discount मिल गया तो liability कितने से कम होगी 90 से तो 4 से 3.1 आगी पैसे कितने दिये सर्फ पैसे दिये 70 तो asset आपका कम होगे 0.7 से 9.5 रहेगे और 20,000 का profit होगया तो उससे capital बढ़ गी वो 6.2 से 6.4 होगया तो यह आगी value तो match कर रहेगे salary pending है 20 से pay नहीं करी pending है तो pending entry होते है salary to outstanding salary यह खर्चा डलेगा तो capital कम होगी और liability बढ़ जाएगी तो asset में कोई फरक नहीं है liability बढ़ गी 0.2 से तो वो 3.3 होगया 3.1 से और आपके पास में capital कम होगी क्यों खर्चा डलने से profit आपका कम होगया capital आपके reduce होगी तो 6.2 रहेगे 6.2 रहेगे मैं सी देखिए खुद की drawings भी है 20,000 फर personal use तो drawings की वैसे क्या होगा पैसा कम होगया bank balance कम होगया और एक capital कम हो जाएगी तो 20,000 से आपका bank balance कम होगया तो इतना रहेगा liability में कोई change नहीं है और capital भी कम होगी तो आपकी equation पूरी की पूरी टैली कर रहे है तो यह question सच में पांच नमर का जाता है मैं जूट बोल रहा हूं कि पांच नमर का दिख नहीं रहा है तो ऐसा question भी कभी आ सकता है तो इसलिए करा दिया आपको ठीके ना तो यह question भी आपके पास हो जाता है और इसके साथ में बढ़ा यह प्रिवर चैप्टर जो आपका आपका बहुत बढ़िया तरीके से चैप्टर रिवाइस हो गया होगा बेटा तो फाइनली मैं यह उमीद करता हूं कि बेटा इस अंट तक अगर आप पहुंचे हैं अंट तक वीडियो के तो आप लोगों ने सारे चैप्टर को बहुत ही अच्छे से कवर कर लिया होगा य उन बच्चों के विए मैंने जो दो सेग्मेंट के sentiments नाता हूं एक assignment कुश्यं क्लास कुश्यं वमेएक के करते और एक homework के question. तो आप बच्चों क्या करना है? जो मैंने marathon में बेटा cover किये, उन questions के मैंने अलावा बताई है, मैं बोलने जा रहा हूँ जो मैंने questions आपके cover कराई है इन marathon sessions में, उसके अलावा मैंने और questions आप लोग को दे रहा हूँ, जो मुझे लगता है important questions है, जिन्ने आप करके जाएंगे तो आप लोग के कोई भी और नहीं रोक सकता आपके 85, 90 and above marks जो है paper में लाने के लिए, वहाँ इस से आपकी पूरी की पूरी तयारी बड़िया तरीके सोजेगी वैसे मैंने marathon session में आप लोग उने देखा होगा इसी particular वीडियो में कि आप लोगों के लिए बेटा मेंने coverage जो है कम से कम समय में maximum output लाने के कोशिश करी है and आप बच्चे बस अपनी अच्छे तरीके से त्यारी करते रहिए, अपने ओपर विश्वास रखेंगे, लगे रहेंगे डटे रहेंगे और घबराएंगे नहीं, घबराएंगे बिल्कूल भी नहीं बस अन तक अपनी त्यारी करते चलो जैसे मैं कहता हूँ करम करते चलो, फलके इच्छा मत करो, just believe in your preparation and साथ की साथ ज़रूर अपनी health का भी ध्यार न करो, ठीक है जी, तो बस बड़ी आतरीके से वेपर आप लोग को करके आने मेरी best wishes हमेशा से आप बच्चों के साथ में so take care students and bye bye